A culture is a identity of a civilization तो इसको आप तोर नहीं सकते हैं इनमें सरीर और आत्मा का रिस्ता है ये तीनों याद रखना इस टाइम में भारत cave architecture से proper structural temple में transition करता है company खुद चाहती थी कि हम ऐसा ऐसा photo बनाग बेचें जिससे मेरा purpose था वो England के लोग सांत रहे हूं अब लेकिन तांतरिक philosophy जब मैं बता रहा हूं तांतरिक philosophy में एक चीज और याद कर ले ना तांतरिक philosophy अकेला शायद सिखिसम भी है जो पूरा non-patriarchal philosophy है हम लोग आट एन culture की prelims की series पूरी complete करेंगे इस वीडियो में आट एन culture जो अपने को पढ़ना है वो prelims के लिए important है important इस हिसाब से है कि इससे questions भी आते हैं और जो questions आते हैं ये static nature के ज़्यादा होते हैं तो आप easily उसको कर सकते हो तो आट एन culture को करना जरूरी होता है although मैं आपको बता दू साथ में कि आट एन culture करने में जिनरली बच्चे कत रहते हैं उसके कुछ रीजन है मेरे अपने preparation के time में भी ये हुआ था कि जब मैं although इतना difficult है नहीं बट मैं भी 3-4 एटम तक आट एन culture को निगलेक करके चलता था reason being कि जब मैं आया तो कुछ में के एक-दो senior थे वो बोले कि यार आट एन culture थोड़ा difficult होता है याद करने में छोड़ दो इतना जरूरत नहीं है तो आट एन culture लोग छोड़ भी देते हैं इस चक्कर में तो आप जब experiment करोगे मैं 2-3 बार experiment किया था although मेरा fortunately भगवान की कृपा से प्री निकल गया था तीनों बार but point यह है कि जब मैं 2019 फाइनली आट एन culture पर हा तो में को यह लगा यार इतना difficult था नहीं जितना मैं बना लिया और दूसरी बात है कि आप आट एन culture छोड़ते हो तो वो किसी ना किसी stage of examination पर आप पर पक्का आसर करता है तो मैं यही आपको कहना चाहूँगा कि बाहर की बातों ध्यान मत दो एक important topic है इसको भी उत्ती seriously करना चाहिए जितने बाकी topics है तो art and culture मैं चाहूँगा कि आप उत्ता है seriously पर है जितना आपको यह और topic परते हो तो हम सुरू कर सकते है art and culture prelims हा रहा है चीजें करनी तो है बट फिर भी मैं आपको बता दू पहले मैं खुद को थोड़ा इंट्रोड्यूस कर दू मैं नितिन गौतम हूँ मैं आपके साथ art and culture incident और medieval की journey complete करूँगा आपको prelims के लिए पूरा complete कराऊंगा तीनों topics एक एक करके art and culture से start करेंगे फिर series बनाएंगे अपन incident की और फिर series बनाएंगे अपन medieval India की कोई दिक्कत नहीं है complete कराएंगे questions इससे जोर के 15-16 ancient medieval art and culture से 10 तो आ नहीं है 15-16 नहीं 20 मालीजे history का रहता है तो modern मालीजे 7-8 रहेगा तो 12 questions इन 3 topics से तो आ नहीं है 12 आएंगे 13 आएंगे 14 आएंगे 10 आएंगे 10 से नीचे तो नहीं आएगा तो ancient medieval art and culture अब point यह है कि छोड़ने से कई बार ये topic में क्यों बारवार छोड़ना बोलना हो कि कई बच्चे इसको निगले कर देते हैं कि यार economy, polity, geography कर लेते हैं but that doesn't work that doesn't work in that way कि यार economy, polity, geography में भी तो कहीं नहीं आप गलत करोगे ऐसा थूरी है कि सारा marks उठा लोगे तो यहां का marks लेना जरूरी है अब इसमें से कई बार जो आपके मान लीजे 13-14 questions आते हैं उसमें सारे easy नहीं होते है difficult भी होते but point क्या होता है अगर आप 13-14 questions expect करते हो इससे 14 questions की अगर मैं बात करो तो कम से कम इसमें 7-8 doable होते हैं जो आप आराम से कर सकते हो बट चुकी आप पढ़के नहीं जाते हो आप इसको छोड़के आ जाते हो 7-8 question मतलब 14-16 marks छोटी बात है क्या भीया अरे 80-90 number cut off जा रहा है 16-85-20% number तो यहीं सुठा लोगे तो छोड़ना मुर्खता है मेरे हिसाब से मैं तो नहीं छोड़ूँ आप आजकल जो स्थिती चल रही है किस subject में easy question है या किस में difficult अपन नहीं जानते है तो भीया सारा कर लो छोड़ने की मतलब कोई है नहीं मैं खुद कई बार pre निकाला हूँ पांच बार मेरा जीयस में जो marks थे पांचो बार तो बहुत अच्छे नहीं थे लेकिन पांच बार मतलब मैं clear किया लेकिन point यह है कि तीन बार मेरे marks बहुत अच्छे नहीं थे बट दो बार जैसे ही मैं art and culture ancient medieval परहा उसके बाद मेरे number dramatically बढ़ गए prelims में तो इसको छोड़ना सही नहीं है ठीक है अब subject पर आते हैं इसी पर घूमते नहीं है यह marathon वीडियो होगा हम complete करेंगे इसमें art and culture पूरा फिर एक second वीडियो लाएंगे उसमें ancient complete करेंगे उसके आगे एक वीडियो लाएंगे उसमें medieval complete करेंगे अब मैं art and culture को शुरू करने से पहले जो पहली चीज आपको बोलना चाहूंगा वो यह है कि art and culture पढ़ने से पहले थोड़ी सी नजर यह डाल देते हैं कि culture basically होता क्या है what do you mean by culture culture is nothing but way या design of life life का design किसी समाज में लोग हैं वो किस तरीके जीते हैं उनका एक जीने का तरीका है जिस तरीके वो जीते हैं वो उस समाज का culture shape करता है अगर मैं human journey की बात करो तो इनसान भी एक जानवर के रूप में start किया जब जानवर था तो इनसान society नहीं था individual people individual people civilized नहीं होते हैं उनके भी societal norms नहीं होते हैं societal cohesion नहीं होता है लोग अकेले रहते हैं अकेले लोगों में न culture होता है ना civilization होता है लेकिन जैसे जैसे इनसान जानवर से आगे evolve किया उसका cognitive development होता है मानसिक विकास cognitive development cognitive development इनसान को सोचने की छमता देता है इनसान सोचना चालू करता है और जब इनसान सोचना चालू किया तो यही main part था जिससे दोनों चीज़ ग्रो करते हैं क्या-क्या civilization सभिता, इनसानी सभिता civilization and culture यह साथ-साथ ग्रो करता है कहने का मतलब civilization और culture में एक ऐसा रिष्टा है कि सभिता संस्कृती के बिना नहीं बन सकती civilization और culture को separate नहीं कर सकते हो कोई भी civilization हो सबका अपना एक distinct culture है एक flavor है वो culture यानि उस civilization में जो लोग रहते हैं उनके जीने का एक तरीका है उसके जीने के तरीकों में बदला होता है अलग-अलग civilization में अलग-अलग cultures develop होते हैं but there can be no civilization without a culture and a culture is a identity of a civilization तो इसको आप तोड़ नहीं सकते हैं इनमें सरीर और आत्मा का रिस्ता है इसको अलग नहीं किया जा सकते हैं civilization और culture को आप अलग नहीं कर पाएंगे तो जब civilization और culture की में बात करता हूँ way of living हमारा focus इंडियन कल्चर पे है तो हम आगे इंडियन कल्चर पे प्रोसीड कर सकते हैं इंडियन civilization का sign इंडियन culture है अब क्यों हमको इंडियन कल्चर पढ़ना है क्योंकि इसके कुछ कारण है पहला ये हमको इंडियन civilization पढ़ने में help करता है इंडियन civilization भारतिय सब भिता दूसरा ये history of India history of India को construct करने में help करता है अगर मैं culture के elements की study करता हूँ तो मैं भारत के past की भी study कर रहा हूँ अगर मैं architecture भारत में कैसे बना पुराने समय से अभी तक इसका study करता हूँ अगर मैं pottery की study करता हूँ तो ये पता चलता है कि पहले एक लोग कैसे pottery बनाते थे उससे उनका technology लोगों के बीच organization कैसा था उनका social structure we can interpret things in multiple ways इसलिए culture history of India पढ़ने में भी help करता है Indian civilization को समझने में भी help करता है तीसरा हमको कई बार modern phenomena's को समझने में भी help करता है आपको लग रहा होगा ये सब important है क्या बिलकुल है अगर आप organically चीज़े नहीं समझोगे culture क्या है तो आपको आगे सवाल करने में prelims हो या में हर जगे दिक्कते आएंगे modern phenomena के understanding में भी help करता है for example अगर मैं बोलू कि भारत में गाई को मा का दर्जा दिया गया है क्यों है Indian past और Indian culture पढ़ना परेगा वो समझने के लिए अगर मैं बोलू कि people का जो पेर है उसको भारत में लोग आज भी पूजा करते हैं क्यों करते हैं उसके लिए भी आपको एक बार culture पढ़ना परेगा culture के बिना आप आज का context नहीं समझ सकते हैं आज का भारत समझने के लिए भारत की culture पढ़ने की आपको ज़रूरत पढ़ेगी तो अब मैं सीधे घुस्ता हूँ culture पे बिना जादा time waste किये हुए अब आपको मैं बताता हूँ कि हम लोग culture परेंगे कैसे अगर मैं culture की बात करूँ हमारा पूरा ये lecture culture का पूरा culture complete करेंगे चिंता नहीं करनी है कोई अपना जो ये पूरा culture का lecture होगा इसके एक format होगा हम अपने lecture को कैसे structure करेंगे सारी चीजें cover करेंगे एक साथ पहला हम क्या करेंगे हम evolution of culture in India सबसे पहले हम ये समझेंगे evolution of culture in India यानि इंडिया का cultural history का एक overview लेंगे यानि एक बार में पूरी चीजें बताऊंगा मैं time के साथ साथ कैसे grow की है cultural history का है time zero से लेके अभी तक कैसे कैसे चीजें develop हुई है ये बताएंगे अब इसके बाद culture के कुछ aspects है other उनको एक एक करके हम परहेंगे मतलब अगर मैं बोलू culture overall एक abstract concept है clearly सामनी नहीं रखा है तो culture को समझने के लिए हम कुछ कुछ चीजें देखते हैं उन चीजों को हम इसके बाद cover करेंगे उन में से एक चीज है पहला architecture architecture मतलब कोई structure बनाने के पीछे का जो science और art है जैसे आप एक building बनाते हो तो उसके पीछे बनाने का कोई तरीका होता है कुछ art होता है कोई lentil डालता है कोई art बनाता है यह सब आगे समझोगे इसको complex मत करो architecture हम cover करेंगे इसके आगे sculpture sculpture जो की आप मुर्ती उर्ती बनाते हो देखते हो अगर हम उसको भी देखें पुराने time के मुर्ती से लेके अभी तक का मुर्ती सब परें तो हमको समझ आएगा कि इंडिया में sculptural development कैसे हुआ है ठीक है उसके बाद जो हम आगे पढ़ेंगे उसमें pottery पढ़ेंगे pottery से भी pottery छोटा सही है उसके बाद हम dance पढ़ेंगे उसके बाद हम music पढ़ेंगे यह सारा cover करेंगे भाई लोग चिंता नहीं करना है यह होगे आपका music इसके बाद यहाँ आगे ही लिख देता हूँ यार music के बाद एक important चीज जो छूट रही है वो painting पढ़ेंगे paintings और paintings का history इंडिया में कैसे grow किया है इससे आपको सब समझ आएगा Indian culture का evolution paintings paintings के बाद अपन क्या पढ़ेंगे religion and philosophy religion and philosophy उसके बाद अपन क्या पढ़ेंगे literature ठीक है उसके बाद कुछ miscellaneous topics है वो cover कर लेंगे अगर मैं miscellaneous की बात करूँ तो miscellaneous में puppetry puppetry हो गया martial arts हो गया etc. कई सारी चीज़े इसको पढ़ेंगे और जो last में पढ़ेंगे हम उसमें क्या है कि UNESCO ने नहीं पता है UN का important cultural organization है UN के अंडर काम करता है ये cultural elements को across world important cultural elements को recognize करता है जिसका दो group है एक tangible tangible मतलब जो दिखता है plus intangible दोनों art को ये recognize करता है tangible cultural landscapes को ये recognize करता है और intangible cultural arts को ये दोनों भी इंडिया के context में UNESCO ने इंडिया के जिन जिन cultural elements को recognize किया है उसको भी हम last में cover करेंगे यही हमारा मोटा मोटी lecture का format होगा ठीक है अभी आगे चलते हैं और अपना जो पहला था चलो पहला क्या था evolution of culture in India यही है ना तो यहाँ से चालू करते है evolution of culture in India वहाँ से हम अपना coverage start करते है तो पहला topic लिखो evolution of culture in India यह जितनी चीज़ें पिछले slide पे लिखा था मैं जितनी भी चीज़ें सब को cover करेंगे सारा अच्छे सुनना है दो तीन बार सुनना है जाके art and culture का सारा सवाल तोर के आना है करने लाइक सवाल आएंगे पाच्छे छोड़ना नहीं है वहाँ सारा नंबर उठाना है पहले बता दे रहा हूँ एक भी नंबर नहीं छोड़ना है देगी UPSC पक्का यहाँ पे नंबर उठाने के लिए कुश्चर चिंता मत करो evolution of culture in India अब धोड़ा गौर से सुनो क्योंकि अब actual में culture स्टार्ट हो रहा है अभी तक तो एक context बना रहे थे बट actual culture की सुरुवात अपनी पढ़ाएं यहाँ से होगी तो अगर मैं culture की बात करता हूँ सबसे पहले culture का evolution evolution मतलब time के हिसाब से development इसका मतलब कहीं न कहीं पर तो जाके cultural सुरुवात हुई थी अगर आप पिछले slide से पिछले slide जाओगे तो मैंने आपको एक बात कहीं कि culture की सुरुवात कब होती है culture की सुरुवात होती है cognitive development से cognitive development मानसिक इंसान जब जानवर से आदमी बन रहा होगा में दिखाना चालो किया जब thoughts actions में manifest होने लगे तो उसका बाहर बहुत सारा प्रतिरूप दिखने लग गया बहुत सारी चीजें सामने आने लग गई वही culture का पहला sign था तो अब actual में cultural क्या हुआ था वो तो अपने को नहीं पता बट जो पहला sign अपने को मिलता है cultural development का वो मिलता है lower paleolithic age में lower paleolithic age जिन लोगों को नहीं पता है उनके लिए लिख देता हूँ history pre history होती है और जब script हो जाता है तो proper history होती है तो जो stone age है जो pre history है जब stage नहीं ता इंसान पत्थर उत्थर के बीज जानवर type काम कर रहा है ठीक है pre history को team to grow पे बाटा गया है paleolithic age paleolithic age जल्दी में बता रहा हूँ उसके बाद वहाँ से आगे बढ़ने एक बाद आता है misolithic age और उससे आगे बढ़ने एक बाद आता है neolithic age ठीक है इसके बाद से आपका चैलकॉलिथिक copper age bronze age iron age और proper civilization iron age से अल्दो सारा ही उससे पहले भी copper age में भी civilization था bronze age में इंडिया में काफी strong civilization था बट generally world में paleolithic age जो है यानि सबसे पुराना paleolithic age होता है उसके बाद misolithic ये stone age का बात कर रहा हूँ prehistory paleolithic age misolithic age neolithic age उसके आगे जाके चैलकॉलिथिक या bronze age फिर iron age आता है इसका अभी exact पता ने बस समझाने के लिए बुलाओ तो paleolithic मतलब जब stone age ही चल रहा है तो lower paleolithic age में दो cultures की बात की गई है जिसमें अच्छे बता रहा हूँ note कर लेना पहला है echelian culture echelian culture और दुसरा है sohanian culture सुनने में लग रहा होगा भाई ये सब क्या है sohanian, echelian है कुछ नहीं खाली word यसी लिए art and culture लोगों डर लगता है कि word ऐसा ऐसा आता है लगता है भगवान जाने क्या है और जब पर होगे तो पता चलेगा कुछ नहीं था बस हवावाजी है गौर से सुनो क्या है जब इनसान पहली बार सोचना चालू किया और जानवर को मारने के लिए इनसान अपने पत्थर वथर जो असपास होते थे उसको shape करना चालू किया ठीक है तो उस shape करने में दो अलग type के group emerge हुए यह ऐसा लोग मानते हैं एक echelian culture echelian culture का मतलब बस simple होता है hand axe culture यहां के लोग पत्थरों को hand axe की तरह use करते थे उसको बना के sohanian culture का मतलब होता है choppers and pebbles पत्थर का धेला बना के रखते थे धेला बनाते थे पत्थर का ठीक है और उससे जानवरों का शिकार करके खाते थे दो अलग टाइप के लोग थे एक जो पत्थर को hand axe की तरह mold करते थे दूसरे choppers की तरह उसको sohanian culture बोलते है इसको echelian culture बोलते है echelian culture की यदि मैं बात करूँ अच्छे समझना दो मिनट है इसमें खास है नहीं जल्दी इस बता देता हूँ यह अपना रहा भारत इधर से माल लो चाइना यह रहा अपना यह यूरोप इधर मेडिटरीनियन यह हो गया आपका अफरीका और यहां माल लो ऐसे कुछ ताम जाम यह अपना इंडिया है for that matter जस समझने के लिए बना रहा हूँ ठीक है यह जो पूरा रीजन है अगर मैं इसको थोड़ा और बढ़िया दिखे आपके लिए बता रहा हूँ यह जो एडिया है अफरीका है यह नहीं पता है जान लो यह इंडिया है अफरीका है यह पूरा जोन यहां तक यह सब एक्यूलियन कल्चर जब यहां पर आर्के लोजिस्स देखे तो उनको एक्यूलियन कल्चर मिला यानि हैंड मेड एक्स उस टाइम में लोग इस पूरे रीजन में मेडिटरेनियन यूरोप से लेखे अफरीका, मिडिल इस्ट इंडिया तक ठीक है आपको हैंड एक्स उस करते थे हैं एक्यूलियन कल्चर लेकिन इंडिया में एक और कल्चर पाया जाता था जो मैं आपको बता दे रहा हूँ वो था यहां और यह एरिया कौन सा है इसको बोलते हैं यह जो था आपका सिवालिक्स वाला एरिया था सिवालिक्स वाला एरिया हिमालियाज में सिवालिक्स तो यह यहां इन एरियाज में अपने को सोहैनियन कल्चर मिला है नाम सोहैनियन क्यों है पता है पाकिस्तान में सोहन वैली में पहली बार ये मिला था तो इसलिए इसका नाम सोहैनियन कल्चर है तो ये एक्यूलियन कल्चर है ये सिवालिक सिवालिक वाले जोन में इंडिया में सिवालिक्स प्लस आपका पकिस्तान भी रख लो थोरा सा एरिया पकिस्तान में जहां पहली बार मिला था यहाँ Sohanian culture है तो initially इसको archaeologists दो अलग-अलग zone मानते थे कि इधर hand axe मिलता था यहाँ मिलेगा आपका क्या hand axe, यहाँ क्या मिलेगा यहाँ पे मिलेगा choppers तो पहले लोग मानते थे कि यह दोनों culture एकदम distinct अलग-अलग area में हैं, लेकिन recent findings में यह पता चला है कि इस area में, यानि Echulean culture में भी Sohanian की चीज़े मिल रहे हैं, Sohanian culture में भी Echulean की चीज़े मिल रहे हैं, तो दोनों में कोई अब difference, historians या archaeologists नहीं मानते हैं ठीक है, तो यह difference खतम हो गया है, सीधे सीधे सवाल आएगा UPSC पूछेगी Echulean culture या Sohanian culture is related to चार option आएगा, मार देना कुछ नहीं है बस यह दोनों term याद रखना और कुछ नहीं है, इसमें, बहुत simple है ठीक है, तो अभी मैं क्या आपको बता रहा था कि अगर मैं बात करूँ Paleolithic Paleolithic इसके उपर क्या आएगा Mesolithic इसके उपर क्या आएगा Paleolithic, Mesolithic, अब Neolithic तो अभी जो मैं दो कल्चर का बात कर रहा था जिसमें रॉक का इंडस्ट्री था जो रॉक का कल्चर आया था वो Paleolithic के Lower Paleolithic में Lower Paleolithic एरा में Lower Paleolithic एरा में आपको क्या मिला था Stone Industry दो टाइप का और बाद में पता चला कि दोनों क बीच कोई डिफरेंस नहीं है ठीक है लेकिन Paleolithic में ही जो Upper Paleolithic टाइम है Upper Paleolithic अगर मैं बात करूँ Upper Paleolithic की तो Upper Paleolithic के टाइम में ठीक है पहली बार एक बंदा था नाम याद रख ले न कार ले लिए ये एक बंदा सोहागी गाट सोहागी गाट कहा है पता है मिर्जापूर सीरियल देख रहे हो न कुछ नहीं ये भी प्रिलिम्स में पूच सकता है इसलिए नाम लिख ले न ये एक इंग्लिस आर्कियोलोजिस्ट था जब ब्रिटेन और इंडिया में रूल कर रहा था ति ये 1867 में 1867 में मिर्जापूर डिस्ट्रिक में पता ने किस कारण से एक पत्थर के एडिया में गूम रहा था और भाई को एक पेंटिंग बना हुआ मिला पत्थर पे पत्थर पे पेंटिंग मिला पत्थर पेंटिंग को क्या बोलते हैं पत्थर पेंटिंग को क्या बोलते हैं भाई पेट्रोग्लिफ बोलते हैं ठीक है तो पेट्रोग्लिफ पत्थर पेंटिंग को क्या बोलते हैं पेट्रोग्लिफ पेट्रोग्लिफ मिला सोहागी घाट मिर्जापूर पे पहली बार तो यहाँ से क्या हुआ यहाँ से खोजने का एक नया एरा चालू हो गया सब लोग इंडिया में रॉक पिंटिंग्स खोजने लग गए और यहाँ से यह पता चला कि अपने जो इंसेस्टर्स थे इंसियन टाइम के रॉक इस एरा का बात कर रहा हूँ मैं यह सब है क्या स्टोन इज यह सब स्टोन इजेज थे स्टोन इजेज के लोग पत्थरों पे पेंटिंग करते थे यह इनके खोजने के बाद अपने को पता चल गया कि भाई इस टाइम के लोग पेंटिंग करते थे इसके बाद लोग सारे आर्कियोलाजिस्ट भीर गए कि और पेंटिंग ढूनो पूरा पता करो और जब यह लोग ढूनना चालू किये तो एक के बाद एक बहुत सारे पेंटिंग मिले इसमें से तीन-चार साइट्स एक्जाम के लिए बहुत इंपोर्टन्ट है तो वो मैं लिख दे रहा हूँ पहला भीमबेटका भीमबेटका मद प्रदेश में है यहाँ पे पाथ सौ केवज पाए गया है और खूब सारे पेंटिंग है इसमें तीनों एरा के पहली ओलिथिक मिजोलिथिक नियोलिथिक जो दूसरा केव है वो है लखुदियार केव्स लखुदियार केव्स कहां मिले है लखुदियार केव्स आपके कहां मिले है लखुदियार केव्स उत्तरा खंड में मिले है लखुदियार केव उत्राखंड में मिले हैं ठीक है सुयाल एक रिवर है उसके बैंक पे ये भी केव खो जा गया ये जो भिम बेटका खोले थे इनका नाम साथ वी एस वाकंकर है देख लिजेगा एक बार यही है साथ नहीं पता है मेरे को मैं ड्रामा कर रहा था ठीक है अभी चलते हैं तीसरा नर्सिंग गर नर्सिंग गर कहां मिला है महाराष्ट्र में ये भी important site है जहां पे stone age के rock paintings petroglyphs find किये गया है चौथे की यदि मैं बात करूँ तो चौथा आपका पच्मरी ये भी कहा है ये भी नहीं पता ये भी मध्य प्रदेश में है ठीक है ये सब important sites है और भी जगें अभी हम detail में पढ़ेंगे अभी आपको सब पता चल जाएगा इस जगा पे भी बहुत सारा rock paintings मिला है paleolithic stone age के time का अब उन सारे paintings के बारे में थोरा थोरा detail से अपन देख लेते हैं ठीक है sorry तो सबसे पहले हम चलते हैं आपके paleolithic paintings तो paleolithic era में ही दूसरा culture का sign मिल गया पहला क्या मिला था stone वाला culture जो दो बताया यह पत्थर का culture देखने एक बाद दूसरी finding की गई कि इस time में यानि अपर paleolithic time में paleolithic जब थोरा समय बीत गया लेकिन paleolithic age में ही paintings भी इंसान करना चालू कर दिया था तो paintings पाई गई paleolithic paintings paleolithic paintings में कुछ-कुछ चीज़े हैं जो आपको याद रखनी हैं यह मैं खटा-खट बता दे रहा हूँ note कर लो सबसे पहले इसमें animals humans and geometric patterns इन तीनों चीज़ की painting की गई है यार कुछ simple है इंसान बनाया है जानवर बनाया है कुछ-कुछ cross, cross, triangle, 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 गोला, वोला इस सब बना देते थे ठीक है कुछ खास नहीं है colors जो use किये जाते थे इस टाइम पर red, green और white यह तीन color अब यह देखो उस time में तो camel का crayons मिलता नहीं था उस time लोग क्या use करते थे वो भी जानना जोड़े रेड color कहा अस लाते थे लोग hematite hematite का पत्थर पत्थर उठाते थे hematite यूज़ करते थे उसी से painting करते थे green एक group of पत्थर है chalcedony इसका use करते थे chalcedony का green color के लिए और white color के लिए limestone यूज़ कर लेते होंगे हो गया कहानी खतब यही है यह तीनों चीज़ यूज़ किया जाता था अच्छा थीम क्या होता था पता है paintings का जो थीम इस एराम पाया गया है ज़्यादा तर लोग दो ही काम करते थे नाचते थे dancing and hunting अब आपको लग रहा होगा यह सब याद करना होगा अरे भाईया उस time tribal थे लोग घर मार था नहीं क्या करते थे hunting करते थे जानवर मारते थे मिल के खाते थे खा के नाचते थे और क्या बनाएंगे यही था थीम dancing and hunting tribal war क्या होगा देखे नहीं है मूवी में बस कुछ नहीं hunting और dancing hematite chalcedony limestone और बनाते क्या थे animal human geometric pattern इतना ही खेल है ठीक है clear रहे इतना सा रटने में दिक्कत हो रही है वही है collector कैसे बनोगे भाई खेल थोड़ी है इतना तो रटने ही बरेगा अभी आजाओ mesolithic age पे mesolithic age mesolithic age mesolithic age की अगर paintings की बात करें इसमें थोड़ी बहुत चीज़ें आपको याद रखने हैं जो नया चीज उसमें हुआ बाकि जो उस समय चल रहा था पहली ओलिथिक की continue करेगा बस इस समय देखा जाता है कि size of the paintings जो painting करने लगे न mesolithic में वो small हो गया smaller इस बार लोग छोटे छोटे painting करने लगे but number of paintings number of paintings जो है वो increase कर गया increased और area areas जिसमें painting मिले areas of painting expand मतलब पहले जो punch मड़ी या MP के कुछ areas में limit था इसमार नए ने areas मिले जैसे कि एक दो example लिख देता हूँ orisa के कोई orisa से है भाई तो बता देना संबलपूर संबलपूर area में भी पाया गया है आंधरा में पाया गया है आंधरा में यानि पहले जो हम MP और ये दो-तीन areas आपको बताए थे MP था लखुदियार था महराश था इस वाले टाइम में और जब मिजॉलिथिक पेंटिंग्स हम देखते हैं तो वह और areas में फैला है number of paintings भी बर गया है और size of the painting छोटे हो गया है इसमें भीमबेटका में भीमबेटका में हर era का फिर से बता दे रहाँ caution हर era का photo मिला है लेकिन इस era का एक photo काफी interesting है इसमें एक wild boar एक wild boar का image काफी popular है तो अगर ये पूछेगा कि भीमबेटका में sorry wild boar image misolithic painting में पाया गया है वो कहा पाया गया है वो भीमबेटका में पाया गया है कोई दिक्कत नहीं है बस इतनी चीज़ें याद रखने है भाईया नंबर पाने के लिए इतना करना ही पड़ता है यार लोग क्या क्या करते हैं जिन्दगी में आपको चार लाइन याद करना है दिक्कत कहा है बढ़ें आगे अब चलते हैं अपन नियोलिथिक नियोलिथिक पेंटिंग में ज्यादा कुछ है नहीं छोटी सी चीज़ बताऊंगा आगे बढ़ जाऊंगा नियोलिथिक पेंटिंग में बस एक लाइन याद रखना है कि इसमें एगरी कल्चर बांकी जो जो पहले चल रहा था वो यहां भी चल रहा था लेक है agricultural themes included यह जो एरा है neolithic era इस time में लोग बोलते हैं start लोग मतलब historian रास्ते चलते लोग neolithic age discuss नहीं करते historians discuss करते हैं neolithic painting का जो एरा है neolithic age यह start of settled agriculture इसी time में settled agriculture start होता है तो इसी लिए आपको paintings में agricultural themes भी मिलेंगे इस time में कुछ-कुछ agricultural themes आने लग गए अगर मैं अब लेकिन overall थोड़ी सी paintings की बात करूँ जो अभी वाले paintings हम देखे paintings of क्या गंदा हो गया paintings of stone age अगर मैं stone age की paintings की बात करूँ paintings of stone age की यदि मैं बात करता हूँ जो painting stone age में होते थे इसके बारे में कुछ-कुछ interpretations है इसको जल्दी से समझ लेते हैं ठीक है paintings of stone age को कई सारे historians कई रूप से देखते हैं कुछ लोगों का कहना है कि ये उस समय के लोगों का leisure activity हुआ करता था कि यार बैठे बैठे क्या करें painting बना देते हैं leisure activity के लिए बनाते थे कुछ लोगों का कहना है कि ये religious purposes के लिए बनता था belief system religious purpose अब religious purpose में आपको लग रहा होगा अरे tribe और जिपते अभी भी रहते हैं उनमें एक concept है totem वो एक sign बनाते हैं जिसको वो लोग religious मानते हैं लोग उसके इर्दगिर्द जुडते हैं तो इसका religious purpose भी हो सकता है यानि belief में भी हो सकता है कि एक role हो तीसरा चीज़ जो अपने इससे समझ सकते हैं हो सकता है ये social solidarity का तरीका हो social solidarity का तरीका मतलब लोग जितने समाज में बिखरे हुए थे उस समय समाज था नहीं समाज बन ही रहा था तो जो इनसान जानवर की तरह था ये images उन सब को एक जगा लाके जोडते थे उनको बीच एक coordination एक understanding बनाने के लिए यानि ये हो सकता है कि ये images were helpful in creation of human society, Indian society लोगों को एक जगा लाते थे ये image जहां बनता था सारे जाते थे देखते थे और उसमें themes में भी आप देखोगे जितने paintings हैं उसमें लोग हाथ से हाथ पक्रे हुए हैं साथ dance कर रहे हैं साथ hunting कर रहे हैं ठीक है तो ये themes दिखाता है कि ये लोगों के बीच solidarity बनाने का भी काम करता होगा जो समाज बनाने में ultimately help किया होगा ये आपका stone age painting की बात हो गई अभी हम basic सी कर रहे हैं इसके बाद जो next phase of cultural development आता है वो है आपका इंडस वैली civilization ओवर्वियू ही अभी दे रहा हूं बाद में ये सब एक एक करके topic by topic cover होगा किसी sculpture में कहीं architecture में तो अब थोड़ा जल्दी से इसको समझते हैं इंडस वैली में हम क्या क्या पाते हैं तो इंडस वैली में architecture भी मिलता है architecture अभी बता रहा हूं सारा ठीक है उसके बाद sculpture भी मिलता है उसके बाद उसके बाद आपको sculpture हो गया है ये हो गया seals मिलेंगे तीन यहां discuss करते हैं तीन आगे तो आर्खिटेक्चर में इंडस वैली में हम क्या क्या देखते हैं town planning भाई इंडस वैली अगर परहे हो इसके बाद जो इंडस वैली age है इंडस वैली में हम देखते हैं हरपा हो मोहन जुदार हो इसमें town planning है drainage system बना है drainage 90 degrees पे roads planned ह roads planned, roads planned है, multi-story building भी मिलते हैं दो तल्ला, multi-story buildings भी है, burnt bricks कभी use किया जाता है, burnt bricks नहीं समझते हो औरे, eat जो होती है भाईया, कई सारे civilization में, इस जमानी में नॉर्मल मिट्टी को eat type use करते थे, कई-कई लोग पत्थर use करते थे, but इंडस वैली में यह देखा गया कि burnt bricks नहीं proper eat, भट्थी जलाया हुआ, proper eat use होता था, जो कि दिखाता है कि architectural scale पे काफी development हो गया था, मांकि detail में granaries, great bath, यह सब जो बना है, वो हम architecture में cover करेंगे, sculpture में भ एक, आपके stone sculptures, stone sculptures भी है, stone sculpture की यदि मैं बात करूँ, इंडस वैली में, तो दो है, एक, मोदी जी, bearded man, मोदी जी जैसा इमेज़ भीया, BJP समर्थक नहीं हो, मजाक में नहीं बोल रहा है, आप देखना एक बार इमेज इसका खोल के, मोदी जैसे दिखते हैं, stone sculpture, bearded man भी द में आए, दूसरा stone sculpture की बाद, जो दूसरा है, वो है metal sculpture, metal sculpture में, metal sculpture में क्या क्या है, dancing girl, यह सर्व important है, बाकि हम detail में इसको cover करेंगे, जब sculpting करेंगे, ठीक है, और तीसरा stone हो गया, metal हो गया, terracotta, terracotta, यह तीन टाइप के sculpture इस era में मिलते हैं, terracotta, terracotta sculpture में कौन है, mother goddess, ठीक है, mother goddess, उसके बाद में क्या बता है, seals, seals में दो तीन important है, एक पशूपती seal है, पशूपती seal, पशूपती seal, एक seal है, जिसके बारे में हम परहेंगे, इसमें कई सारे जानवर और योगी मुद्रा म एक आदमी बैठा हुआ है, तो वो कही लोग उसको शिप भगवान से भी compare करते हैं, कही लोग यह बोलते हैं, वो बस योगिक मुद्रा है, भगवान जाने जो भी है, बट हम इसको detail में परहेंगे, पसूपती seal और unicorn seal, यह दो important चीज़ें पाई गई है, unicorn, unicorn जो जानवर होत ठीक है, यह तीन चीज़ यहां हो गया, इसके आगे अगर हम Indus Valley के time का culture discuss करें, तो जो तीन वहां cover हुआ था, चोथा pottery, pottery जो होता था इस समय use, इसका नाम होता था red and black wear, यह याद रखना direct पूछता है, लगेगा यह क्या लाल काला लिख रहे हैं, लाल काला important है बाई, red and black wear exam पूछेगा फिर याद आएगा लाल काला important था, इसलिए गौर से red and black wear मिलता था इस time में, और pottery दोनों होते थे हैं handmade, और handmade ठीक है, और बाकी वो जो चक्की पर बनता है ना, ठीक है, मतलब वो अरे जो खुमार एक handmade क्या होता है, हाथ से बनाए और एक थुरा घुमा के, तो वो चक्की वाला भी इसमें आएगा, दोनों type के आते थे, और pottery के कौन-कौन से types मिले हैं, तो pottery के types, normal pottery तो था ही, normal था ही, ठीक है, polychromatic भी था, चक्कर आ रहा होगा भाई, polychromatic pottery क्या होता है, लग रहा होगा ना, बहुट difficult, बताता हूं, miniature, miniature, miniature pottery भी था, perforated, perforated, और incised pottery भी थी, incised pottery, अब मैं बताता हूं, इसका मतलब क्या है, कुछ हैने simple simple है, normal pottery मतलब तो पता ही है, मटकी, simple मटकी, polychromatic मतलब, रंगीन मटकी, उस पे color वलल मारा हुआ, चार पांच, लाल पिला हरा करा हुआ, polychromatic pottery हो गई, उसके बाद miniature pottery मतलब, बहुट छोटे seismic pottery, perforated और incised मतलब, जो pottery रहेगी, उसमें कुछ छेदवेद, होल वोल बना रहता था, ठीक है, तो यह यह भी दिखाता है, कि उस time पे surplus agricultural production होनी लगा था, क्योंकि इतनी pottery लोग रख रहे हैं, यानि कुछ store करते होंगे, खाना, पीना, पानी, जो भी है आपके, वो सारी च sculpture हो गया, pottery हो गया, बाकि जो important और कुछ हमको मिलता है, वो है religion, religion को लेके, बहुत ज़्यादा तो अता पता नहीं है, ठीक है, बट एक female DT, मिली है, और वही mother goddess मिली है, इनसे हम थोरा बहुत, उनके religion के बारे में जान सकते हैं, इनका, इन में language था, although उसका script deciphered नहीं है, क्योंकि वो बहुत image centric script है, इसलिए हमारे पास info, उनके literature से नहीं आ पाता है, इन ही चीजों से, हम इनके बारे में जानकारी लेते हैं, ठीक है, तो अगर मैं एक बार फिर से आपको जल्दी सबता दू, तो Indus Valley के architecture भी आपके इसलिएं यहां दिखती हैं हमें, sculptures भी दिखते हैं काफी, stone, metal, terracotta, तीनों important, और उसके बाद seals, seals भी बहुत important हैं, पसुपती और unicorn जो इनके साथ belief system, seals का use, बहुत लोग बोलते हैं, दो तरीके से होता होगा, एक तो seals वो जो जैसे अपन तावीज नहीं बांते हैं, amulets, amul अब पौटरी बता दिया, red and black wear, handmade chuck की, normal polychromatic miniature, perforated in size, सारा पौटरी मिलता है, छेद वाला पौटरी, छोटा पौटरी, miniature, religion में female dating यह वो, जब Indus Valley Civilization को देखें, तो यह urban culture था, यानि इंडिया उसी टाइम में एक level of urbanization अचीव किया था, जो पहला urbanization था, वो Indus Valley Civilization था, जब Indus Valley Civilization का decline हुआ, तो जो next phase important इंडिया हम सुरू होता है, वो है, हम सबका प्यारा, वेदिक age, वेदिक age, जो चालू होता है, वेदिक age के culture के बारे हम पर रहे हैं, अभी हम history भी पर रहे हैं, जब ancient पर आऊंगा, तो हम दूसरे angle से परहेंगे, timeline परहेंगे, क्या हुआ ह नहीं हुआ है, वो पर हैंगे, अभी story नहीं, अभी cultural चीजों के ध्यान दो, वेदिक age के बारे में, जो जानकारी मिलती है, वो ज़्यादा तर जानकारी हमें literary sources से मिलती है, literary sources, literary मतलब किताब उताब, और इसके लिए सबसे important source क्या है, जो अपने चार वेदाज है, चार important व भात है, भारत में होके, चारो वेद का नाम नहीं पता है, तो यह दिक्कत है, रिग वेद, साम वेद, यजूर वेद, अथर्व वेद, अथर्व वेद, यह चार वेद थे, वेदिक age के बारे में, जो भी हमको जानकारी मिलती है, वो यहीं से मिलती है, क्योंकि architecture के ज्याद रिमेंस बचते नहीं है, वेदिक age का जो एरा है आपका, इसमें urbanization देखने को नहीं मिलता है, दूसरा important point, lack of urbanization, मतलब समझ रहे हो, क्या बोल रहा हूं है, पहले इंडस वैले civilization आया, वहां urbanization हुआ था, बट वेदिक civilization में urbanization नहीं हुआ था, तो lack of urbanization देखने को मिलता है इ ठीक है, अब जो हम इनके वारे में कुछ-कुछ important चीज़ें जानते हैं, जो literary sources से हमको पता चला है, यहां कुछ-कुछ चीज़े अरली जो वेदिक period था, अरली की बात पहले कर लेते हैं, अरली वेदिक period में 3-4 चीज़े थे, पहले लोग pastoral थे, pastoral मतलब वो खेती वेती क के move करते रहते थे इधर उदर, settled नहीं थे अपना अपना गाउं बनाओ, वहीं पे बैठ जाओ, पेस्टोरल्स थे, दूसरा, वर्णा सिस्टम का जन्व अभी होता है, वर्णा सिस्टम इस टाइम पे आया, ठीक है, religion में, religion में, इस point पे, जो आपका था, वेदिक religion, इसमें इंद्र, वेदिक religion, इंद्र हो गए, अगनी हो गए, नेचर गॉड्स, ज्यादा इंपोर्टेंट थे, नेचर गॉड्स को ज्यादा इंपोर्टेंस मिलता था, ठीक है, वर्णा सिस्टम, फैमिली यहाँ पे जो अपना बना था, ये पेट्रियार्कल सोसाइटी था, पेट पेले, अच्छा था, फिर खराब हुआ, फिर कहां खराब हुआ, वो भी बताते हैं, ठीक है, ये आपका टाइम आ गया, और जब वेदी केज के आगे हम बढ़ते हैं, लेटर वेदी केज में, यानि थोड़े टाइम और जब बीता, लेटर वेदी केज, इसके बारे में भ कुछ-कुछ बदला हुए, पहले, पैस्टोरल्स, क्या होने लग गया है, सेटल्ड होने लग गया है, वर्ना, कास्ट में बदलने लग गया, अब वर्ना और कास्ट में क्या था, वर्न सिस्टम को कई लोग ये मांगते हैं, कि जो आज हमारी कास्ट सिस्टम है, वो एक्ज के rules बहुत strongly implement किये गए समाज में और काफी discriminatory थे open नहीं था आप जहाँ पे पैदा हुए आप वही रहोगे हमेशा वर्ना system on the other hand ज्यादा open system माना जाता था यहाँ पे आपको social status आपके occupation के हिसाब से मिलता था जो caste में भी मिलता है बट अंतर क्या है अंतर यह है कि यहाँ अप फ्रीली अपना occupation चुन सकते हैं ऐसा कुछ लोग बोलते हैं maximum लोग यही बोलते हैं वर्ना के बारे में although मतलब caste system although इस पे भी काफी debate समय यह बता रहा हूँ but जो majorly accepted वो यही है कि वर्ना system open system था वहाँ पे रोक नहीं था लोगों के जिन्दगी पे बहुत ज़्यादा but caste system इस समय डवलप होता है later vedic ages में और इस समय से इंडिया में जाती विवस्था जो बनती है वो आज तक तूटनी पाई है ठीक है? उसके बाद आते हैं later vedic age के बाद अगर हम बढ़ है तो यहां का religion में भी change होता है religion में the holy जो अपना trinity of god trinity of god कौन? ब्रह्मा विश्णु महेश जी इनकी entry होती है ब्रह्मा विश्णु महेश जी यानि जो trinity है ये वाले god को ज़्यादा वर्शिप किया जाने लगता है आपके इंद्र वाला जो nature वर्शिप था वो कहीं न कहीं पीछे छूड जाता है religion के आगे यदी मैं बात करूँ ठीक है तो religion हो गया, caste हो गया अब जो woman था, woman का status woman का status decline होता है woman decline कैसे होता, इसका sign क्या है ये जो literary sources की बात मैं कर रहा हूँ पहले सभा समीती होती थी जिसमें महिलाई allowed थी कब? वेदी कहरा में वेदी कहरा में देखे, woman patriarchal था family patriarchal था but woman का status relatively इससे अच्छा था इस वाले टाइम में woman को सभा और समीती से exclude कर दिया जाता है उसके बाद उनको वहाँ पे entry नहीं दी जाती है ठीक है? और यहाँ पे बहुत ज़्यादा कुछ जानने के लिए है नहीं अब जैसे की एक चीज और बचता है वो है pottery वेदी केज का pottery pottery अगर आपको याद होगा इंडस वैली में red and black wear बताया था red and black wear यही बताया था यहाँ पे PGW के नाम से याद रखना है painted gray wear यह भी पूछ देगा directly भाया कि यह pottery किस से related है जिससे भी याद होगा कर देना यह important है PGW ठीक है? इस समय PGW pottery आती है ठीक है? लेटर वेदी केज से अब हम थोड़ा अभी overview ही चल रहा है डीटेल में आर्खिटेक्चर करेंगे लेटर वेदी केज के बाद जो एरा है इंडियन सोसाइटी में important उसको बोलते है महा जन पदाज महा जन पदाज का जो एरिया है महा जन पद सोला है वेदी के एरा के बाद सोला महा जन पद यानि बड़े बड़े महा जन पद मतलब जन पद क्या वो नूँ सिटी स्टेट्स टाइप छोटे छोटे किंडम से मर्ज किये ठीक है 16 इन नंबर कल्चर के एंगल से इसमें जो सबसे ज़्यादा important है वो मौरियास रहेंगे ठीक है पटली पुत्रा में मर्ज किये थे बड़े एंपायर है बट कल्चर कल्चरल कॉंट्रिब्यूशन इनका बहुत है कल्चरल कॉंट्रिब्यूशन इस एरा का अगर हम कल्चरल सेग्मेंट्स की बात करें तो जो कुछ-कुछ चीजें पहले अगर हम आर्किटेक्चर के अंगल से देखते हैं पहला कल्चर में अगर हम आर्किटेक्चर के हिसाब से देखते हैं आर्किटेक्चर के हिसाब से तो पहला आता है केव केव में आपको लोमस रिशी केव लोमस रिशी सुदामा केव ये सब मिलता है ये गया में है, बिहार में ठिक है, ये मौरियास के टाइम्स में बनाया गया था, अजीवका करके एक छोटा सा रिलिजन था, प्रॉपर रिलिजन नी था बट religion ही मालो उनके लिए Lomas Risi Cave, Sudama Cave ये सब गया में बनाया गया था आर्किटेक्चर के लिए ये था और जो दूसरी चीज आर्किटेक्चर में important इस time की मिली है वो है स्टूपाज अब स्टूपाज क्या है सुने ही हो गए स्टूपाज मतलब जैसे कि मालीजे बुद्धिजब में generally बनाया जाता था कि मालीजे कि बुद्धा हूँ या कोई बड़े बुद्धिस लीडर जो लीडर बोल रहा हूँ God type के लोग उनके कुछ remains जो सरीर के थे उसको डालके उसके उपर एक structure बनाया जाता था जिसको लोग जैसे मंदीर होता है उस तरीक से एक धार्मिक आस्था से देखते थे उसको स्टूपाज बोला जाता था इस टाइम में स्टूपाज काफी बनाये गए स्टूपाज में यदि आपको इस टाइम का बात करना है तो जैसे ठीक है यह सब स्टूपा इस टाइम पर बने थे आर्खिटेक्चर में एक केव हो गया ठीक है जो दूसरा हो गया वो स्टूपाज हो गया लेकिन आर्खिटेक्चर में बस यही दो चीज नहीं थे एक और इंपोर्टेंट चीज है जो आपको मैं परहाऊँगा अभी आर्खिटेक्चर चल रहा है किस टाइम का महाजन पता है टाइम का तो आर्खिटेक्चर समझ रहे है आर्खिटेक्चर डिटेल मोर करेंगे तीसरा चीज जो था वो पिलर्स पिलर्स बहुत इंपोर्टेंट है अशोकन पिलर्स नाम सुने हो गए अशोकन पिलर्स अशोकन पिलर्स वाला जो कंसेप्ट था यह इरान वाले अम्पायर से उस समय इरान का अम्पायर बहुत बड़ा था इरान जो आप इंडिया के बगल में है जैसे आप इंडिया देखोगे यह वाला जो area था तो यहाँ पे इराण का एक empire था एक्यमेनेट्स ठीक है और यहाँ पे Greek empire था ठीक है Greek empire था यहाँ पे pillar pillar इनका एक capital था Prespolis अभी भी वो जगह है Prespolis जो इराण का जगह था यहाँ चा-चा pillar लगाते थे यहां से मौरिया सायद influence होके अपने सारे जगा पे important pillars गारने लग गए कि हमारे area में भी हम ऐसे pillars लगाएंगे यह समझने के लिए था मुद्देपव तो अशोकन pillars शायद इरान से influence था अशोकन pillars की यदि मैं बात करूँ तो इसमें पहले मैं जगें लिख देता हूँ कहां कहां था फिर हम बात कर लेते हैं बसरा बखीरा नाम याद रखना पड़ेगा भहिया इसमें इस कहां कहां pillar था मैं मदद नहीं कर पाऊंगे इसमें याद कर लो तीन वार देख लेना वीडियो याद हो जागा बसरा बखीरा लोडिया नंदन गर ठीक है उसके बाद सारनात संकीसा रामपुर्वा साब बिहार बिहार के आज़ पास में है ठीक है और कुछ बताए सारनात हो गया संकीसा हो गया एक अपना वैसाली तो है भाई और दो तीन है यह पढ़ाएंगे तो और एक बार बता देंगे बट यह याद करना पड़ेगा इसमें कुछ ने नाम है बसरा बखीरा, लोडिया नंदनगर सारनात, संकीसा, रामपुर्वा और वैसाली अब यह जो असो का पिलर बनाते थे उसी से अपना एंबलम लिया गया उसका मैं एक बार स्ट्रक्चर बता देता हूं कैसे करते थे यह एक अपन रखते थे पिलर यह जो पिलर होता था यह एक पत्थर का होता था जोड-जोड के नहीं बनता थे यह आपका पिलर हो जाता था इसके उपर क्या करते थे यहां पर कुछ full wool type बना देते थे pillar एक पत्थर होता था monolithic monolithic था, monolithic एक पत्थर, इसके उपर यह full पत्ता बना दी है, fuul पत्ता को उपर एक avacas रख देते थे यह था avacas इसके उपर जानवर जैसे अपने सेरवेर हैं वो रहते थे ठीक है और उसके उपर एक क्राउनिंग एलिमेंट चक का जो इस टाइप का रखने हो ठीक है इस पूरे को क्यापिटल बोलते है असोका अपने पूरे अंपायर में ऐसे ऐसे पिलर्स गार दिया था बताने के लिए कि यह मेरे ऐरिया है और यह यह भी दिखाता था जंता को या अगर कोई असोका के टरिटरीम घुसना चाहे तो उसको यह पता चलेगा कि राजा का कंट्रोल कितना ऐरिया में तो यह साइन होता था पावर का power का भी और economy का भी sign था तो इस तरीके से image दिखता है कल जब architecture पढ़ाएंगे तो इसका image भी आपको PPT पर दिखा देगे कोई दिक्कत नहीं अभी समझने के लिए ठीक है, asokan pillars हो गया architecture में, और भी एक चीज था जो important है बाकी यार इस समय का ज़्यादा वो बच्चा नहीं है क्या नाम है आपका, architectural remains, reason being कि ज़्यादा तर जो घर वर इस टाइम में बन रहे थे वो लक्री या पेरिशेबल मेटिरियल के थे और ये जो बात कर रहे हैं, ये हम इस वैली हम पर रहे थे, वो इस एडियाम था था क्या, इन्डास वैली बट अब जो महा जनपत का बात कर रहा हो, वो यहां का है East India, ये था West India ये East India, rainfall ज़्यादा होता है यहाँ, rainfall is high ये क्या थोड़ा सूखा एडिया है कम बारिस होती है, सूखा नहीं है इधर आपका जो इंडास वैली है ये क्या थोड़ा ड्रायर है ड्रायर है, मानते हो और यहाँ ज़्यादा rainfall होती है तो यहाँ जो उस जवाने में चीजें बनी थी वो ज़्यादा तर चीजें ज़्यादा बारिस के कारण मतलब खराब हो गया वो धीरे धीरे अब खतम हो गया वो मिलता नहीं बट यहाँ का archaeological evidences easily मिलते हैं, यहाँ थोड़ा difficult है reason being पुराने time के चीजें ज़्यादा बारिस के कारण decompose हो गई, ठीक है इसको हटा देते हैं, यह बस समझने के लिए था अरे इंडिया का map यार अब हाथ से तो यह सही बनेगा अपने हिसाब से तो अच्छा ही बनाने कोसिस किया हूँ थोड़ा बहुत देख ले ना यार किसी को बुरा उरा ना लग जाए ठीक है एक और चीज जो आर्किटेक्चर हम कंटिन्यू कर रहे है ठीक है ठीक है आर्किटेक्चर अभी कंप्लीट कर रहे थे हम आर्किटेक्चर कभगा आर्किटेक्चर में दो चीजें important हैं और जो मैं बता देता हूँ, एक था Megasthenis Megasthenis चंद्रगुप्त मौर यह जो असोका के दादा जी थे परंपूज दादा जी उनके कोट में रहता था और इसने अपनी किताब में क्या लिखा था कि जो पाटली पुत्र था पाटली पुत्र को बहुत मैगनिफिशन्ट बताया है कंस्ट्रक्शन के हिसाब से कि वहाँ बहुत जबरदस्ट कंस्ट्रक्शन था साइध वर्ल्ड के बेस्ट कंस्ट्रक्शन में although remains नहीं मिलते हैं but Megasthenes ये mention करता है कि partly putra का infrastructure वो काफी जबरदस था लेकिन जो दूसरी चीज़ मिलती है वो Asoka का wooden coat pillars के remains मिले है wooden coat के pillars के remains कहा मिले है पटना मिले है और इसका जगह का नाम है कुम रा हार कुमरा हार पटना में कुमरा हार पटना में Asoka के पिलर के जो coat रहा होगा दर्वार उसके थोड़े बहुत लकडी के remains मिले है तो यानि यह sure है कि तब architecture था बट वो रहा नहीं और reason यह भी था कि तब लकरी का use ज़ादा कर रहे थे बंट ब्रिक्स का use इंडस टाइप नहीं किये तो यह decompose होके खराब हो गया As simple as that ठीक है यह तो हो गया आपका architecture बट अगर मैं बात करूँ इसी time पे जो मौरियाज है मौरियाज के time पे मौरियाज टाइम पे जो popular art है अब आपको लग रहोगा यह क्या सर बोल रहे है popular art जो पिछला बता रहा था वो coat art था जो बराबरा pillar था या जो आप बात कर रहे थे कि असोका का अपना building था यह सब असोका बनवाए होंगे या राजा वाजा बनवाए थे बट लोग भी तो बैटके कुछ-कुछ बनाते रहते ना उसको popular art या folk art बोलते है उसको court art बोलते है court art अलग चीज है popular art popular art में architecture से हम आगे बढ़ चुके popular art में दो-तीन चीज़े मिलती है यक्षा यक्षिनि ठीक है बेस नगर एक जगा है और दीदार गंज एक जगा है इन तीनो जगा यक्षा यक्षनी इमेज मिले यक्षा यक्षनी कौन होते थे यक्षा यक्षनी कुछ नहीं होते थे जब आपका ब्राह्मिनिजम हुआ या हिंदुईजम हुआ जैनिजम बुद्धिजम से पहले कुछ naturalistic कुछ चल रहा होगा belief system उसमें कुछ male और female images को god या demi god type का belief system रहा होगा वैसे कुछ images बनाए गए थे तो ये काफी मिले हैं इस era में morian या asokan time में परकाम एक चगए है बेस नगर और दिदार गंज और ये सब चीज़ें asoka के time में एक चीज़ बहुत stand out करता है पता है क्या highly polished हर चीज़े बहुत polished और चमकीली बनाई जाती थे चाहे वो pillar हो या फिर ये सारे sculptures हो ये सारी चीज़े well polished होती थे एक और चीज़ जो मिला है इस time में sculpture की बात करने लग गया sculpture में आपको धौली और इसा में एक जगह है धौली ठीक है धौली में एक elephant मिला है elephant की मूर्ती बनी हुई है first class sculpture बड़ा सा एक दम elephant बना के रखे हुए थे तो ये एक बार आपन जब करेंगे तो उसको देख लेंगे यहाँ पर धौली और इसा में elephant ये आपका मोटा मोटी मौरिया पिरियट का एक description था तो अब जब इसके बारे में अपन पढ़ेंगे detail में तो एक एक चीज का detail structure किस चीज से बना है उसका क्या है वो बता देंगे अब जो next चीज चालू होगी वो होगी post Morian era देखो यार Morian era बारे में तो बताई दिया सब कुछ Morian era की यदि बात करें कहा गया अरे यही तो है कितनी चीज़े बताया है और महाजनपद में आपको architecture के बारे में बताया stoopas के बारे में बताया इस सब को detail पढ़ेंगे घवराओ मत asokan pillars के बारे में थोड़ा सा समझाया क्या क्या है उसके बाद आपका क्या आ गया Megasthenes ने जो बुक में अपनी indica इसकी बुक का नाम था Megasthenes का पाटली पुत्रा का description दिया है वो बताया asoka का जो आपका court room मिला है कुमराहार में वो बताया और उसके बाद ये कुछ-कुछ आपको polished ये वो मिले थे sculptures मूर्ति-ूर्ति टाइप का तो वो सब के बारे में भी कहां-कहां मिले हैं बागी detail में इसको आगे discuss करेंगे अब जो next phase of cultural development इंडिया में चलता है उस पे चलते हैं वो है post-morian era post-morian era में जो जो और इस era से आप देखोगे कि पूरा बहुत सारी cultural चीज़ें यहां से फिर गुपतायस से चालू हो जाती है ठीक है तो morian post-era के बाद जब हम post-morian era चालू करते हैं इसमें एक चीज़ में उस समय बताना भूल गया था वो अभी बता दे रहा हूँ pottery जो अपन साइड से discussion रख रहे थे pottery important है morian period का यह बताना रह गया था चोटा साही है अलांकि but important है तो morian times में एक pottery आता है northern black painted where लिख दे रहा हूँ nbpw northern black painted where मजाक में ले रहे होगा direct पूछेगा nbpw किस era से related है morian era ठीक है northern black painted where अब यह जो pottery था जो pottery हम देखें इंडस वैली से अगर हम देखें तो pottery का evaluation कैसे हुआ था red and black उसके बाद क्या आया था northern black where northern black painted where जो आपका last पहुचा यह इससे पहले painted grey where आया ठीक है एक बार ऐसे red and black where हो गया आपका यहां से painted grey where हो गया और northern black painted where यह जो morian pottery था यह distinct था distinct कैसे था कि यह एकदम finished form of pottery था बहुत ज्यादा shine तो अगर मैं morian pottery का बोलूँ जो मैं पहले भी आपको moriaz बारे में कल बताया जो आपका moriaz का देखा जाए आपका highly polished यह बताया ना highly polished highly polished जो है moriaz का उसमें इनकी pottery एक बहुत बड़ी example है इनके sculptures भी बहुत painted है sculptures ठीक है और जो pillars बनते थे यह सोकन वो भी बहुत painted है तो यह एक चीज़ ध्यान रख लेंगे अपन कि pottery जो है moriaz का वो distinctly बहुत shiny था और इसको nbpw बोलते हैं लेकिन morian empire के decline के बाद culture का एक नया era चालू होता है क्योंकि morian empire जब decline होता है तो उसके जो successor states आते है successor states में वैसे तो politically बहुत सारे states आते है साकाज, पार्थियंस इंडो ग्रीक्स थे अपने धर कुशांस थे, सुंगाज इक्स वसूस, अभी इसको छोड़ते हैं यह हम इंसियंट में cover करेंगे जो जो culturally important थे हमारा focus उस पे रहेगा post morian में जो पहला important होगा वो है शुंगाज शुंगाज moriaz को हटा के East India में अपना empire बनाते हैं इनका जो cultural सबसे important contribution है वो stupas है stupas जो moria बनाते थे बुद्धिस stupas, उसको ये continue करते हैं और इनके major contribution में बरहुत और sanchi का stupas ठीक है बरहुत और sanchi इसमें और भी बहुत सारे बने थे जैसे मतुरा में बना है इस टाइम पे विदीसा में बना है एकसेटरा एकसेटरा बट ये दोनों सबसे important है बरहुत और sanchi sanchi वाला जो था वो moria नेरा में चालू हो गया था बनना बट ये लोग इसका finishing का icon सुंगा उसका gateway लगवाए उसके boundaries लगवाए तुरान ओरान जो gate होता है वो आगे बताऊंगा वो sanchi में ये लगवाते हैं ठीक है और जो बरहुत का stupa है उसमें एक चीज याद रखनी है वो मैं लिख दे रहा हूँ इसमें एक sculpting है queen maha maya's dream इसको याद रखना है ये जब हम पढ़ेंगे फिर से बता दूँगा queen maha maya's dream very important for बरहुत इसको याद रखना है सांची में जो stupa है वो special इसलिए सांची स्टूपा के बारे में थोड़ा सा बता ही देता हूँ वैसे आगे भी बताऊंगा सांची स्टूपा में दो तीन चीज याद रखनी है important है सांची स्टूप का अगर मैं बात करूँ सांची स्टूप में दो प्रदक्षिना पत है प्रदक्षिना पत आपको लग रहा होगा यह क्या है कुछ नहीं आगे बताऊंगा बट प्रदक्षिना पत मतलब क्या होता है कहीं भी जैसे मंदिर है तो उसका चकर काटते हो ना उसी को प्रदक्षिना पत बोलते है तो सांची स्टूपा में दो है एक नीचे एक उपर लेवल पे और दूसरा जो हिसमें है एक इसमें अशोकन लायन पिलर सदन गेट पे लगा हुआ है जो आपका स्टूपा है अगर मैं बोलू यह स्टूपा है यहां इसका बाउंडरी है ठीक है इसके उपर अपना यह यह माल लिजे स्टूपा है तो इसके चार गेट बनाएगा है चार गेट है इस तरीके से और एक पीछे तो जो सदन वाला है उसके बगल में एक अशोकन लायन पिलर बनाया गया है ऐसा ठीक है तो यह आपका सांची में हो जाएगा बाकी यह कवर हो गया तो जो आपको इनके सुंगाज बारे में जानना है उसम साथ सदन एरिया में सत्वाहनाज इमर्ज करते हैं पावर में आते हैं सत्वाहनाज सत्वाहनाज भी स्टूपा बनाने का काम ले लेते हैं जिम्मा तो सत्वाहनाज जो स्टूपा बनाते हैं ये वेंगी में अमरावती में एक जगाया पट्टा करके जगाय है यह सब आंध्रा का एरिया है यहाँ पे सत्वाहनाज बनाते हैं आपके स्टूपाज बट इनके स्टूपा थोड़े अलग होते हैं इनके स्टूपा सत्वाहनाज के जो स्टूपाज हैं अगर मैं स्टूपाज की बात कर उससत वहा नासके स्टूपाज की बारे में यह डॉमिकल है मतलब डॉम टाइप का स्ट्रक्चर है पूरा ऐसे गोल दूसरा वाइट मार्बल्स में बना हुआ है और जो पूरा स्टूपा है उसके उपर स्कल्प्टिंग की हुई है स्कल्प्टिंग उन्दा स्कूपा यानि जैसे आप अलग से स्कल्प्चर बनाते हो न मुर्ति इसमें यह लोग क्या किया है कि स्टूपा पे ही स्टूपा पे ही बहुत सारे इमेज निकाल दिये ठीक है यह सत्वाहनाज का कंट्रिब्यूशन होगा ठीक है और सत्वाहनाज में एक स्कल्प्टिंग का भी स्कूल इमर्ज करता है जिसको अमरावती स्कूल के नाम से जानते हैं आगे वो भी आपको स्कल्प्टिंग में परहाए जाएगा अमरावती स्कूल अमरावती जो स्कूल है इसमें दोनों चीज बनते हैं स्तूपाज भी और थोड़ा स्कल्प्टिंग भी होती है डन जो तीसरे इस एरा में आपके पोस्ट मौरियन एरा में जो तीसरे कल्चरली बहुत इंपोर्टेंट है उनका नाम है कुषनास कुषन्स नाम सुने हो कुषन, कनिशका इनका जो सबसे फेमस राजा है कनिशका ये आपके अगर मैं एरिया वाइस थोड़ा सा बता दू इरिया वाइस जान लो जैसे ये अपना इंडिया है इधर ले लो यह अपना गुजरात हो गया यह ऐसे आगया कुछ माल लो ऐसा तो यह वाला जो एडिया है और यह वाला जो एडिया है और यह वाला एडिया है तीन माल लो तो अगर मैं बता दूँ इसमें इतना डिफिकल्ड नहीं है ये वाला एरिया पूरा कुशांस का होता है इधर आते हैं शुंगाज इस्ट में ये सारा एरिया पहले मौरियाज के पास था बट अभी तूट जाता है ये वाला एरिया कुशांस लेते हैं ये वाला एरिया शुंगाज लेते हैं और ये वाला जो आपका एरिया है ये सत्वाहनास के पास जाता है तो इनका जो cultural contribution है वो हम अभी discuss कर लिए है कुशान कनिश्का कनिश्का वाले time में दो तीन चीज़े important है वो मैं बता दे रहा हूं पहले कुछ तो स्टूपास भी बने ही है जैसे पाकिस्तान में एक दो है इनके time पे बना हुआ बट जो major contribution है वो sculpting में यहां से दो school कुशान के time में emerge करते हैं पहले का नाम है गांधारा school of art गांधारा वाला एरिया अफगानिस्तान से related है कुशान देखो यहां थे ठीक है तो गांधारा school और दूसरा जो बनता है वो है मतुरा school यह सब detail में हपन sculpting में cover करेंगे चिंता नहीं करनी है ठीक है तो जो गांधारा school है वो यहां है ठीक है पाकिस्तान एरिया में इसमें बुद्धा की मुर्ती उर्ती बनाई जाती है और इसमें पाया जाता है ग्रीक influence थोड़ा ग्रीक हेलेनिस्टिक वेस्ट पार्थियंस इन लोग का जो cultural elements है वो गांधारा school में पाया जाते है मतुरा पता ही है अपना यूपी यहां मतुरा तो मतुरा वाला जितने sculptures हैं वो ज्यादा indigenous है उसमें ज्यादा Indian characteristics of culture पाये जाते हैं बाहर की culture नहीं पाये जाते हैं इसको detail में cover करेंगे image भी दिखा देंगे चिंता मत करो अभी आपको एक overview दे रहे है कि cushions के time में ये major चीजे cover हुई ठीक है लेकिल ये सब political ये जो time था न मौरियास के बाद ये political नहीं बहुत सारे kingdoms इसमें emerge कर रहे थे तो इस बीच cave architecture में काफी developments हुआ तो थोड़ा सा cave architecture को यदे discuss कर ले मालो तो cave architecture की बात करें cave architecture की बात यदी करते हैं इस era में तो इंडिया पे ही देख लेते हैं थोड़ा सा क्योंकि बहुत detail में अभी करना नहीं है जब अपन architecture इसके just बात स्टार्ट कर रहे हैं फिर अपन करेंगे ही एक इस बार अपन ये इंडिया पे देख लेते हैं मामला ठेक है यह आपका जगह है अगर मैं caves की बात करो यहां मैं आपको क्या बताया था बिहार में लोमस रिसी केव यह सब मौरिया के टाइम मतलब अशोका के डेथ के बाद ही हुआ था बट पोस्ट मौरिया ले लो या मौ में आ जाएगा ठीक है अब इसी मोटा मोटी एरिया में मैं कब की बात कर रहा हूं 200 BC से लेके करीब आप मालो 300 CE तक AD तक इस 400-500 साल में यहां पे बहुत सारे वेस्टन इंडिया में अगर हम देखे ठीक है इस वाले जोन में तो महराष्ट यह वाला जो एरिया है का MP वाला एरिया सब जो है यहां कई सारे केव में क्या बनाए जाने लग गए थे बता दे रहा हूं केव के अंदर कुछ structures बनाए जाने लग गए थे जहां लोग रहते थे इसमें दो चीज़ें बनती थी मेली एक चैत्याज एक विहाराज अब यह क्या होते थे बुद्धिष्ट और जैन जो मौंग होते थे जो गुरु होते थे बोलो क्या करते थे गुरु बोलो बिक्चुक बोलो जो भी मौंग जो आपके बुद्धिष्ट और जैन होते थे चैत्याज में अपना वर्सी प्लेस बनाते थे और क्या करते थे प पढ़ेंगे तो इस एडिया में कई सारे important caves हैं जैसे कि आपको मैं बोलू तो अजंता नाम सुने होगे अजंता caves एलोरा caves बैदसा कारला पांडू लेनी पांडू लेनी को नासिक caves भी बोलते हैं ठीक है उदैगिरी caves एक्सेटरा एक्सेटरा बहुत सारे caves इधर आते हैं इस्ट इंडिया के तरफ बर होगे तो यहाँ पे भी कुछ important caves ही मार्ज करते हैं अच्छा यह जो caves है ना इसमें बहुत सारे kingdoms का रोल है जैसे कि आप गुपताज मालो राष्टकुताज मालो ठीक है और आपके वहाँ पे चालुक्याज भी थे चालुक्याज के cave आपको यहाँ मिलते हैं बदामी caves बाद में चालुक्याज आते हैं अभी सब एक एक करके करेंगे cover हो जाएगा चिंता मत करो ठीक है हिस्ट्री में सारा order पढ़ लो उनके बाद चालुक्याज आये हैं किनके बाद ये जो एरा मैं बात कर रहा हूँ ये जब बरहेगा सत्वानाज का decline होगा सत्वानाज सौरी साउथ में सत्वानाज है जब सत्वानाज decline करते हैं तो यहाँ पर राश्टकुताज, चालुक्याज, पल्लवाज साउथ में आते हैं आपस में भिरते रहते हैं ठीक है और एकदम नीचे जाओगे चेराज, चुलाज, पांडियाज, बचपन से ही सुने हो इस एरिया में उदैगिरी, खंडगिरी, केव्स important है इधर same south में जाओगे south अपना, deep south में तो तिरुची केव्स है आहां, गलत हो गया ठीक है, तिरुची केव्स तिरुची केव्स है सितान वसाल केव्स है और भी 3-4 है, सारा कवर कर देंगे चिंता मत करो ये मोटा मोटी आपका caves फैलता है इसमें जादा बुद्धिस्ट और जैन influence है जैसे नीचे जैन वहता है बाकी major बुद्धिस्ट रहता है हिंदुईजम का भी असर चालू होता है तो ये आपका caves के बारे में मैं बता दिया थोना सब अब अपन चलते हैं टेम्पल टेम्पल आर्किटेक्चर की भी सुरुवात पोस्ट मॉर्यन पिरियट में ही होती है याद रखना लेकिन टेम्पल्स बनाने यानि मंदिर बनाने की भी सुरुवात caves से ही हुई थी स्टार्ट्स विट caves ठीक है इसमें से तीन चार आपको important caves अभी बताया एक तो एलोरा हो गया दूसरा आपको हिंदू caves में कहा मिल जाएंगे चालुक्याज वाले बदामी caves बदामी में आपको मिल जाएंगे बदामी caves में हैं चालुक्याज के ठीक है caves से ही सुरु होता है और जो इस समय सुरु के एकदम सुरु के जो temples हैं एकदम जो start हुए basic temples उसका वैक दो चार का जगे का नाम लिख रहा हूँ उसको देख लो देवगर देवगर नचना कुठारा और इरान नाम भाही रटना पड़ेगा collector बनना इतना तीन नाम नहीं याद कर सकते देवगर नचना कुठारा इरान उदैगिरी भी इसमें आता है ये सब जगे जो पहला science of Hindu temple है वो इस time में बनना चालू होता है और तो इसमें कुछ है नहीं इसके आगे अपन चल सकते हैं जो एक और चीज़ इसमें में को बताना था वो sculpting और paintings है तो सबसे पहले paintings की बात कर लेते हैं इस era में जो आपका post-morion era है इसमें अजंता caves अजंता caves में fresco paintings मिलते हैं fresco painting फिर एक नया term आपको लग रहा हो क्या है fresco painting थोड़ा सा इसको side में बता रहा हूँ पहले समझ लो एक tradition of painting होता है जिसको बोलते mural painting mural paintings आगे painting जब पराएंगे detail पराएंगे अभी बस overview दे रहे हैं जल्दी जल्दी हम सुन ले focus लगा के रखना भूल जाओगे mural paintings mural paintings मतला wall paintings बहुत ही simple wall paintings को ही mural paintings बोलते हैं इसमें हम क्या करते हैं wall लेते हैं उस पर करते हैं तो mural paintings के बहुत सारे type होते हैं उसमें एक होता है fresco's दूसरा आपका जैसे graffiti आज कल देखते होगे graffiti बनाते हैं लोग ठीक है तो अभी जो अपना मुद्दा है वो फ्रेसको बाकि सारा types mural का अपन परहेंगे आगे दो तीर और है fresco में क्या होता है fresco में आप wall को freshly lime डालते हो plaster करते हो उसी पर painting करते हो जब वो सूख जाता है तो वो काफी दिन टिकता है अजन्ता केवस जिसकी शुरुवात 2nd century BC भी हुई थी हलांकि ये ancient का है बट मैं अभी बता दे रहा हूँ और ये करीब 7th या 6th century 6th century AD तक इसमें construction और काम वाम चलता रहा 2nd century BC से लेकिन start हो गई थी इसमें बहुत सारे fresco paintings पाए जाते है उस time में जिसमें से कुछ famous paintings हैं जो मैं आपको बता देता हूँ Dying princess Dying princess दूसरा आपके पद्म पानी ठीक है? और क्या है? Preaching Buddha Preaching Preaching Buddha यह सारा नाम है याद रखना डाइरेक्ट आएगा यह सब paintings के नाम है इसमें खुछ ऐसा समझने करने पेंटिंग खोल के एक बार देख ले ना Dying princess पन पानी Preaching Buddha यह सब यह सब painting यहाँ मिले है लेकिन अजंता caves में अभी मैं overall idea दे रहा हूँ कि अजंता के उसमें architecture भी है Cave भी है Painting भी है Sculpture भी है Sculpture के form में एक मार विजय है मार विजय का Sculpture है मार विजय मतलब जब बुद्धा मार नाम के सैतान illusion को capture कर लेते हैं उसका एक Sculpting किया गया है ठीक है मार विजय है तो उसका जो Sculpting है तो अजंता उस हिसाब से unique है अजंता cave में architecture तो है इस cave बना प्लस painting भी है paintings के कुछ example दे दिया प्लस sculpting भी है कौफी unique site है इसलिए अभी भी tourist से भरा रहता है जो अगला important आपको मिलेगा वो है Elora अच्छा अजंता caves पूरे buddhist type के caves है बट Elora caves उस मामले में खतरनाक है इसमें buddhist भी है buddhist elements प्लस jainism और हम सब का प्यारा हिंदुईजम तीनो buddhist jain भी प्यारा है ऐसे मजाक में बोल रहा हूँ मैं गलत समझ रहे हूँ buddhism, jainism, hinduism सारे जो religion है उसके elements आपको Elora में मिलेंगे Elora के paintings है बट वो preserve नहीं हो पाए है खराब हो गए but sculptures sculptures यहाँ पर अभी भी है जिसमें दो-तीन important है जो exam में direct पूछा जा सकता है वो दो लिख देता हूँ एक रावना रावन shaking mount kelas यहाँ पर एक sculpture बना हुआ है यह painting नहीं है sculpture है यहाँ के paintings खराब हो गए है लोरा के लेकिन sculptures है sculpture में रावन shaking mount kelas का sculpture है यानि एक पत्थर पे ही उसको कार्व करके बनाया गया उसमें रावन mount kelas हिला रहा है और जो दूसरा है यह भी याद रख लोगियों के important है हलांकि में को भी कभी याद नहीं होता है बट याद तो करना परेगा अंधका सुर्वद कोई अंधका सुर राक्षश रहा होगा उस जमाने में अंधका सुर्वद इसमें दिखाया गया है कल्चरल हाइलाइट्स थी अब अगर जो अगला कल्चरल फेज आता है वो किसका आता है थोरा color important है अरे थोरा बढ़िया color बना लेते हैं बढ़िया color लेते हैं ठीक है अब गुपता एज को थोरा सा जल्दी से खीज लेते हैं गुपता एज अगर मैं गुपता एज की बात करूँ गुपता एज में जो major चीज़े गल्चरल ही हुई है वो सब एक बाक देख लेते हैं ठीक है तो अगर गुपता एज में मैं अरे यह क्या हो गया भाई गुपता एज में अगर मैं आर्किटेक्चर की बात करता हूँ आर्किटेक्चर में गुपताईज में एक काफी अच्छा डिवलप्मेंट हुआ जिसका नाम है प्रॉपर स्ट्रक्चरल हिंदू टेम्पल्स बनने लग गए इसके एक्जाम्पल्स अभी बताया देवगर में है अब जो दूसरी चीज इनके टाइम में हुई वो है कॉइंस अच्छा कॉइंस के बारे बताया नहीं इंडिया में कॉइंस मॉरिया के टाइमस चालुए पंच माक्ट कॉइंस प्रॉपर जो ऑटिस्टिक कॉइंस है उसका आइडिया ग्रीक्स से आया वो कुशंस ने रिलीज किया कुशंस ठीक है कुशंस जो अभी बताया था चलो पीछे चल लेते हैं भाई एक सेकेंड गवराना नहीं है कडिश्का ये वाला जो कुशं वाला था न ये फर्स्ट गोल्ड कोईन्स इंडिया में लाई फर्स्ट गोल्ड कोईन्स और ये लो कुशं जो थे इसमें ग्रीक आठ का इंफ्लूएंस भी था इंपेरर इंपेरर का फोटो वोटो बनता था बरावर तो जो कॉइन का लेकिन आठ है कॉइन पे जो आठ किया जाता था जिसमें फोटो बनाना कुछ लिखना कॉइन के उपर सिख्य के उपर वो सबसे उसका जो पीक आया सबसे अच्छा वो घुपताएज में आया तो जनित ओफ कॉइन आठ इसके बाद डिकलाइन होने लग गया मेडाइवल पीरियेट में घुपताएज में कॉइन आठ सबसे उपर था अर्टेक्टेक्चर, केव्ज, आपके बुधिस्ट, बुधिस्ट एंड जैन दोनों में, तो गुपता जैसे किसी के अगेंस्ट नहीं थे, इनके केव्ज में भी काफी योगदान दिये, जैसे आपका अजंता हो गया, क्या बोलते हैं, लोरा हो गया, इस सब में गुपता का भी थोड़ा थोड़ा योगदान था, हलाकि राश्टकुताज बाद में उसमें मेजर रोल प्ले करते हैं, लोरा में, बट अभी उसको जाने दिजे, बट केव्ज में अगर जाईएगा, तो आजंता में इनका योगदान काफी सराहनी था, अजंता में, ठीक है, ये हो गय दूसरी गुपता एज में अगर आप देखिएगा, तो आपको ये कवर हो गया, लिट्रेचर के फील्ड में काफी काम हुआ, लिट्रेचर में अगर मैं बात करूँ तो दोनों लिट्रेचर पे काम हुआ, एक होता है सेक्यूलर, एक होता है रिलिजियस, दोनों फील्ड मे बहुत काम हुआ, secular में जैसे आप भासा देखोगे, भासा एक writer थे, बहुत important, ठीक है, confused मत हो, भासा हो गए, आपके अमर्सिम्हा, और जो सबसे अपने important आदमी, कालिदास, ये सब गुपताहेज में लिखते थे, secular writings, religious text में, महाभारत और रमायन, ये finalize हुई गुपताहेज में जाके, तो ये सब important इस समय का contribution था, दूसरा हम science and tech की बात करें, science and tech में decimal system, astronomy, mathematics, इन सब में काफी developments हुए गुपता एज में, तो गुपता एज को एक point तक इंडिया का golden age बोला जाता था, golden age of Indian civilization, golden age of Indian civilization, भारतिय सब बेता का, सबसे शांदार समय, गुपता एज में था है, ऐसा historians का मानना रहा, लेकिन, कुछ समय के बाद इस पर debate उठने लगा, क्योंकि slaves का number बरहा, इस era में, ठीक है, महिलाओं और आपके जो so-called lower caste से उनका position, डिटोरियेट किया, डिटोरियेट किया, या फिर कहिए, exactly डिटोरियेट तो नहीं किया, कुछ अच्छा भी हुआ, बट कुछ बुरा भी हुआ, तो बहुत लोग इसको question करते हैं, कि slavery है, आपके untouchables बढ़ रहे हैं, आप इसको golden age कैसे कह सकते हो, तो इस पे तो debate है, लेकि ये Indian art architecture का 100% golden age था, इसमें कोई doubt नहीं है, इससे ज़्यादा cultural developments किसी एरा में नहीं हुए, तो इसलिए आप clearly ये कह सकते हैं, it was the golden age of Indian art and architecture, no doubt with that, ठीक है, अभी चलते हैं, इसके बाद अपने incident को जल्दी से rap कर लेते हैं, बाकी क्या बचते हैं, आपके इस समय में अगर मैं देखूं, तो जो एक दो important बचते हैं, उनको बता दे रहा हूं, जैसे कि अपने हो गए चालुक्याज, चालुक्याज के बारे मैं आपको बताया, ये caves बनवाए हैं, बदामी में, एहोल में, इनके caves में भी, मंदिर वंदिर था, religious theme था, ये सम हम परहेंगे चालुक्याज, उसके बाद जो दूसरे थे, अपने राष्ट कुताज, राष्ट कुताज उनसे उपर, एलोरा केव इनका greatest contribution है, ठीक है, एलोरा केव, अभी तो बताया, एलोरा केव, जो आपका बना है, एलोरा केव, राष्ट कुताज का contribution है, साइधिन के राजात नम कृष्णा टू था, वो बनवाए थे, वहां का सबसे important जो temple है, कैलाष्णाथ temple, एलोरा का, तो ये राष्ट कुताज का contribution था, अगर और नीचे जाएगा तो पल्लवाज, पल्लवाज आपको deep south में थोरे मिलेंगे, deep south यानि northern तमिलाडू के आसपा समझ लेजे, तो पल्लवाज, पल्लवाज का काफी contribution किसमें था, बहुत important, महाबलिपूरम, अब गुपताज का एक चीज सारा बताते बताते, एक चीज रहे गया, वो मैं बता देता हूं साथ में, कि गुपताज एज में sculpting का भी important काम हुआ था, जिसमें सारनाथ स्कूल इमर्ज किया था, सारनाथ स्कूल, अगर मैं कन इसका का बात करूँ, तो मैं क्या बताया, क्या-क्या इमर्ज हुआ था, गांधार स्कूल, मतुरा स्कूल, नीचे अमरावती स्कूल, इनके टाइम में सारनाथ स्कूल आया, जिसमें बुद्धा भी बने थे, ठीक है, और इसमें एक सुल्तान गंज बुद्धा बने है, व सारनाथ बनारस में है, यूपी में, अगर किसी गुन ना पता हो तो, बाकी ये पलवाज हो गए, मोटा-मोटी, यहाँ पे आपका, इंसियन्ट इंडिया का कुल्च्रल चीज़े, कम्प्लीट हो जाती है, अब एक बार हम ओवर्वियो जल्दी से ले लेते हैं, फिर हम आर करता है, कल्चर क्या पता है, आज इंसियन्ट है, कल मेडाइवल है, तो अपने को बस कंटीन्व क्या करता है, यहाँ से जो आर्किटेक्ट्रल डेवलप्मेंट है, उसमें इनका रोल इंपोर्टेंट है, इनमें जैसे चंडेलाज, सुलंकीज, जैसे कि खजुराहू इस एरा में बना है, खजुराहू टेंपल सब जो है, बहुत इंपोर्टेंट है, वो आपका इस टाइम में डेवलप्म होता है, ठीक है, फिर थोड़ा डीप मेडाइवल में जब और जाओगे, तो आपके क्या होता है, दिल्ली सल्तनत से, इंडियन आर्किटेक्ट्चर मे एक नया एरा सुरू होता है, दिल्ली सल्तनत से, जिसको इंडो इसलामिक आर्किटेक्चर का नाम दिया जाता है, इंडो इसलामिक, सब इंपोर्टेंट है, आर्किटेक्चर में इसको बहुत डिटेनल डिसकस करेंगे, चिंता मत करना है, इंडो इसलामिक आर्किटेक्चर ठीक है, प्लस miniature paintings भी काफी जोर पकड़ता है miniature painting हलांकि मुगल में जाके ये सब अपने एकड़म peak पे पहुँचेगा, बट इस time से ही चालू हो जाता है ठीक है, इनके architecture में जो दो-तीन चीजें important है, वो है arch का use, ठीक है, domes का use ठीक है, और कुछ जो नए developments होते हैं, जैसे कि tomb बनना चालू होता है, मकबरा जो सुनते हो, ठीक है tomes, fort का era शुरू होता है, हलांकि fort building में राजपूट्स भी काफी contribute किये हैं, तो ये era में fort building, tomes, etc ये सब चालू होता है, ये सब हम अभी discuss कर लेंगे इसके आगे आपको पता ही है मुगा ले रहा मुगा ले रहा इन में काफी cultural development हुआ है बट अगर मैं paintings की बात करूँ तो ये books में books में painting start करवाते हैं, books, painting and illustration बताऊंगा क्या कुछ नहीं, इनकी जो किताबें लिखी जा रही थी जैसे की जिस समय मुगल अंपायर सेट हुआ तो इनके books में images, photos use होना चालू हुए portraits बनने चालू हुए, ये क्या गया ठीक है portraits portraits भी इसमें चालू हुए थे ठीक है, और miniature painting पूरा ही institutionalize हो चुका था ठीक है, secular painting यहाँ पे जोर पकराराजा अपना photo बनवाते थे hunting hunting करते हुए, secular paintings ठीक है, इधर हो गया और दूसरा चीज है, architecture ये तो आज आप देखी पा रहे हो, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ताजमाल हो red foot हो, हुमायूस, टॉम्ब हो ये सब हम इसमें discuss करेंगे मुगल्स में, बाकी और भी दो-तीन मेडाइवल में बहुत important है, जिसमें एक पालाज है पालाज का वजरियान बुद्धिजम बजरियान बुद्धिजम में काफी contribution है, इनका जैसे बुद्धिस्ट यूनिवर्सिटी बनाने में, विक्रम सीला काफी वरा रोल रहा है विक्रम सीला में ठीक है अब इनका एक sculpting का school आपके East India में पाला स्कूल आया था, वहाँ पे भी बुद्धा के और यह सब बहुत images है, तो ये भी बहुत important है पालाज नीचे अगर south में जाओगे deep south में, तो चोलाज ये sort of the greatest temple builders मैं कहूँगा इंडिया के हैं greatest temple builders हलांकि इसमें debate है भाई, ये मेरा opinion है बहुत लोग नहीं मानेंगे बट चाहे आप तंजोर देख ले गंगाई, कॉंडा, चोला, पुरम देख ले greatest temple builders मैं मानता हूँ at least कुछ नहीं तो south के द्रावेड स्टाइल के तो greatest temples चोलाज ही बनाएं मेरी opinion में बाकि पता नहीं बहुत लोग अपने अपने हिसाब से interpret करते होंगे बट, इनमें एक temple builders थे और plus इनका एक sculpting school भी था sculptures जिसमें आपको Shivji ठीक है? Shivji का dance, Tandav उसको दिखाया गया है नटराज इसको बुलते है वो आपको काफी देखने के मिलता है bronze statues में इसको भी अपन थुरा cover कर लेंगे चोलाज हो गए, पहलाज हो गए उधर हो चुके थे अब जो और player बचते हैं important एक Vijaynagar empire है Vijaynagar ठीक है? और Vijaynagar school जो influenced हुआ था, वो होई-सालाज से हुआ था होई-सालाज जो है इनके temples अलग style बें बने हुआ है stealet plan का है stealet मतलब इनका temple का base होता था वो star shape में होता था ठीक है? soap stone से बनता था ये सब अभी अपन detail में करते हैं जैसे ही खोलते हैं बस एक आइडिया दे रहा हूँ तो होई-सालाज से आगे जब हम बढ़ते हैं south में जो आपका अंधरा करनाटक वाला जो जून है वहाँ विजय नगर अंपायर आता है विजय नगर का भी architecture अपने को देखना पड़ेगा इनके भी temples हैं काफी important plus इनके sculptures भी है और paintings भी है जिसको अपने को cover करना है पूरा तो ये एक पूरा आपका almost इंडिया का सारा चीज थोड़ा बहामनीज जो इनके enemies थे साथ में बहामनीज order से देख लो यार ऐसा बोलोगे क्या लिख रहे हैं बहामनीज और कौन हो गई अपने विजय नगर इनका सेम एरा में काम था तो ये साथ-साथ इधर भी कुछ-कुछ cultural developments हुए थे ये भी अपन cover कर लेंगे अभी सारा हो जाएगा ये सारा एक बार story समझ गए ना अब खीचने में दिक्कत नहीं होगा इस सब के बाद अगर हम आज के भारत तक पहुँचते हैं तो इस बीच में एक और ग्रूप था जिसके बारे में हम बात नहीं कर रहे हैं वो कौन थे अपने अंग्रेज भाई ब्रेटिश अर्स ब्रेटिश अर्स भी तो इंडिया वाके लंबे टाइम रहें कुछ कल्चरल कंटिब्यूशन तो इनका भी रहा होगा ना तो अगर मैं पेंटिंग्स की बात करूँ हालां कि अंग्रेजों का अगर ग्रेटेस्ट कल्चरल कंटिब्यूशन इंडिया में कुछ है मेरे हिसाब से तो वो इंग्लिश लैंग्वेज इससे ज्यादा कल्चरली सिग्निफिकेंट कुछ भी ब्रेटेस अर्स नहीं दिये इंडिया को मेरे हिसाब से इंग्लिश लैंग्वेज सबसे इंपोर्टन है बट पेंटिंग्स वाइज अगर आप देखोगे तो पेंटिंग्स में कंपनी कलम कंपनी कलम पेंटिंग है इसको अपन पढ़ेंगे अभी आगे चिंता मत करिएगा बाकि आर्किटेक्चर में आर्किटेक्चर भी है राश्पती भवन हो चाहे आपका मुंबई का विक्टोरिया टर्मिनल हो चाहे कोलकाटा में बनाए हुए ब्रिटिस बिल्डिंग्स हो इसमें दो तीन स्टाइल में ये लोग काम करते थे एक को गोथिक अर्टेक्चर ठीक है गोथिक हो गया इंडोस अर्शनिक हो गया गेटवे ऑफ इंडिया जैसे इंडोस अर्शनिक सारा कवर करेंगे या घबरा इस टाइम पर इस तरीके से इनका काम होता था इस तीनों में ये लोग आर्टेक्चर में काई सारी बिल्डिंग्स ब्रिटिस बनाए थे उसको अपन डीटेल में करके अभी स्टडी करेंगे कोई दिक्कत नहीं है ब्रिटिस एरा में ये हुआ था और इसके रिस्पॉंस मे जो ब्रिटिस पेंटिंग है उसके रिस्पॉंस में राजा रवी वर्मा अपनी पेंटिंग बनाया उसके बाद एक बेंगॉल स्कूल ऑफ आर्ट डिवलप हुआ इंडिया में उसके बाद एक प्रोग्रेसिव आइटिस परेंटिंग्स में कवर करेंगे अभी तक हम क्या क क्या-क्या हुए उसके ऐक ओवर वियू बना लिए यह कंबाइन आधाइद है अभी तक व हमने stone culture से और painting से start किया और जितने भी significant cultural developments इंडिया में हुए Paleolithic age से लेके British एरा तक या कहने का मतलब contemporary age तक भी बोल दोगे तो कोई दिक्कत नहीं है Paleolithic age से British एरा तक कई सारे dynasties आये सबका कुछ-कुछ cultural contribution था तो हमने एक बार vertical view culture का complete कर लिया है कि हम एक बार पूरा देख लिये अब हम एक एक चीज़ इसमें से उठाएंगे जैसा कि मैं आपको बताया था कि इसके बाद हम क्या cover करेंगे architecture sculpture एक एक करके यह सारा अब यह जो पूरा अपन combined पर है उसमें अब हम detail में एक एक करके सारे चीज़ों का एक horizontal वियू बनाएंगे यह आपका vertical वियू बन गया complete अब एक एक करके ऐसे अपन horizontal वियू बनाएंगे ठीक है horizontal वियू बनाएंगे अब सारी चीज़ों का तो ready है अब इसको खतम कर देंगे यह चिंता मत करो बहुत अराम से cover होगा पूरा exam में फोर के आओगे एकड़ लोड नहीं लेना है ठीक है तो अभी आप अपन horizontal वियू का start करते है horizontal वियू में जो पहली चीज़ हम pick करेंगे वो है architecture architecture पूरा pick करते है architecture cover करने की इसकोसिस करते है ठीक है तो अभी architecture पर straight चलते हैं बिना time waste की हुए सीड़े architecture start करते है ठीक है तो architecture की बात करें ये काफी important है सबसे लंबा यही है अप लोग पता ही होगा सबसे ज़्यादा time इसमें लगेगा सबसे important यही है architecture और भी चीज़े है बट architecture cover करना ज़रूरी है तो architecture straight चालू करते है तो architecture अगर आप देखोगे तो architecture में कुछ-कुछ aspects है पहले rock cut rock cut अपना काम होता है कोई भी rock के अंदर यह अपन काटते हैं इसमें caves भी है rock cut caves भी बनते हैं और rock cut structure अपन निकाल के से जैसे temple टाइप की चीज़ें भी निकालते हैं ठीक है और जो दूसरा है वो structural temple या free standing temple यह अपने को पढ़ना है इस era के architecture में और फिर आगे जब अपन ज करेंगे structural temple structural temple मतलब free standing rock से काट के निजैसे अभी आप construction करते हो किसी जगह पे complete scratch से construction करना उसको structural temple बोलते हैं ठीक है तो सबसे पहले अगर मैं rock cut को ही pick करो rock cut architecture की बात करें rock cut architecture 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 start हो गया आप focus रखना है पूरा सबसे important है वही rock cut architecture अगर मैं rock cut architecture की बात करूँ तो इंडिया में इसमें total तीन phases में काम होता है जो पहला phase है जो मैं आपको बताया था second century BC से लेके आप मान के चलो fourth century AD तक जैसे कि लोमस रिसी से start होता है लोमस रिसी से start होता है जो मौरियास के बाद लोमस रिसी बताया था ना बिहार में जो था ठीक है लोमस रिसी से start होता है ये वाली जो चीजें चलती है इसमें जो जो important चीजें अपनलो माजभे 6 साथ cover किये थे वो एक बार मैं फिर से बता देता हूँ जैसे आजंट स्टार्ट होता है ना गर जुने केव इसी टाइम लुमा सरी के साथ दो और केव स्थे वह भी बता दे रहा हो सुधामा और करंचौपर करंचोपर ठीक है करंचौपर हो गया अजंता केव हो गया और बाकि बाद में तपन प्रहे थे बैदसा, कालरा, सारा कल बताया था, आप एक बार देख ले ना, जूनागर, पांडू लेडी, उदैगिरी, एक्सेटरा, एक्सेटरा, ये सारे जो केव्स थे, ये स्टार्ट हुआ, केव और के टेक्चर यहां से, जो सेकेंड फेज आता है, उसमें, जो आपका अजन्ता है, वो complete होता है, फिर, एलोरा केव्स बनते हैं, इसी टाइम में, चालुक्याज के, एहोल केव्स बनते हैं, ठीक है, ये सब important है, अपने केव के point of view से, और जो तीसरा फेज आता है, ये आपका, मैं बात खब का कर रहा हूं, 5th century से, 6th century AD, ठीक है, 6th century AD की बात कर रहा हूं, और जो 3rd अगर आपन देखें, तो 3rd phase जो आता है, उसमें कुछ important है, elephant, mahabalipuram, ये आपके 3rd phase, last phase of cave architecture, यार एक time के बाद तो cave बनना बंद होगा ना, सुरू से अबन caves से start किये, फिर caves से और development हुआ, फिर caves के बाद proper structure बनने लगया, उसके बाद caves के example नहीं है, महabalipuram का credit पलवाज को जाता है, पलवाज, ठीक है, और elephanta में जैसा कि मैं बताया ही था, बहुत लोग involved थे, बट major इसमें जो player थे वो गुपतास, और सबसे important player इसके राष्ट कुतास थे, ठीक है, राष्ट कुतास थे, ये चीज़े, इसको note कर लीजे, ध्यान से याद र कि, ये आपका cave architecture का time हो गया, अब cave के बाद क्या बना होगा, temple architecture, तो पहले थोड़ा सा temple architecture समझ लेते हैं, temple architecture, तो जब freestanding temples बनना start हुआ, यानि structural temples, जो scratch से बनते थे, ये गुपतास के time से start हो गया था, गुपतास के time से आपका freestanding सुरू हो जाता है, ठीक है, गुपतास के times है, और जोई temple बनाने का style है, वो इंडिया में तीन तरीके का major style सिमर्ज किया, three major styles, तो इसकी मैं बात करूँ, तो मैं थोड़ा थोड़ा सारा बता दूँगा, उसके बाद अपन एक एक करके घुसेगे temple में, तो जो पहला था इसमें, three major styles, वो है नगारा को North Indian style भी बोल सकते हैं, हालांकि पूरा North Indian नहीं है, East में भी, West में भी इसका impact है, बट North Indian style आप बोल सकते हैं, ठीक है, नगारा North Indian style, इसके जो कुछ features हैं, वो मैं बता देता हूँ, ठीक है, तो सबसे पहले इसमें क्या होता है, जो North Indian style का temple है, मैं एक बार आपको ब बनता है, ठीक है, पहला चीज़ या होगे आपका, प्लेटफॉर्म पे बनेगा, उसके बाद, माली जे यहां आपका DT भगवान रहते हैं, इसको गर्वगरी बोलते हैं, इसको गर्वगरी बोलते हैं, इसके उपर रूम होगा, और इसके उपर आपका सिखर होता है, जो temple अपने तरफ देखते हैं, इसको शिखर बोलते हैं, यहां पे एक crowning element type का अमल का होता है, और इसके उपर कलश होता है, ठीक है, यह आपका हो गया मोटा मोटी, और इसको अंतराल बोलते हैं, अंतराल मतलब जहां पे भगवान रहते हैं, और जहां लोग यहां इसके आगे म मन्डप हैं, जहां पे लोग रहते हैं, तो माली जै यह आपका मन्डप वाला एरिया हो गया, और यहां और यहां stairs, सीडी, ठीक है, तो इसको मन्डप बोलते हैं, मन्डप मतलब जो मंदिर तक जाने का जो रास्ता होता है, इसको मन्डप बोलते हैं, और यह बीच का बनता है टेंपल उसको जगती बोलते हैं जगती मंडप अमलका कलस सिखर गर्वगरी जहां पर भगवान रहते हैं अंतरा यही आपका मोटा-मोटी लुक होता है चेंजेज होते हैं अलग-अलग मंदीर में बट बेसिक स्ट्रक्चर नगारा स्टाइल का यह होता है नगारा स ठीक है प्लस जो औरिशा स्टाइल है वो भी इसी से इंफ्लूएंस्ट है प्लस जो आपका सॉलंकी आठ गुजरात में अभी अपन पढ़ेंगे चिंता मत करो सोलंकी बट इसको याद रखना है कौन-कौन इंफ्लूएंस्ट है सुलंकी आठ खजुराहो टेंपल उरिसा स्टाइल यह सारा नगारा स्टाइल से इंफ्लूएंस्ट है इसमें और कुछ बताना लाइक तो है नहीं ठीक है अब इसके अंदर माल लिजिए यह आपका भगवान मंदिर में है ठीक है यह आपका मंदिर यहां भगवान है और यह आपका सिखर है तो कई जगे अपन परिकर्मा करते हैं न भगवान के तो परिकर्मा करने के लिए जगे छोड़ा जाता है ठीक है तो इसके हिसाब से तीन सब टाइप और बन निरंधार और सर्वत्रो यह क्या हो गया भी यह सर्वत्रो ठीक है तो यह आपको एक बड़ पूरा मैं बता दे रहा हूं कि सर्वत्रो ठीक है अब इसमें क्या है सांधारा स्टाइल निरंधारा स्टाइल यह तीनो स्टाइल का जो आपका अंतर है इसमें क्या है कि इसमें इसमें परिकर्मा का जगे ही नहीं होता है सर्कम बुलेटरी पाथ एबसेंट है सर्पत्रो भद सरकम बुलेटरी स्टाइल इसमें absent होगा इसमें present होगा यानि इसमें आप परिकर्वा इस स्टाइल के temple में कर पाएंगे इसमें नहीं कर पाएंगे और इसमें जो गर्वग्री है भगवान वो हर तरफ से हर direction से आप access कर सकते हैं from all directions right सांधारा, निरंधार, सर्वत्रुभद ठीक है यह आपका तीन स्टाइल हो गया ठीक है इसमें आपको नगारा का एक basic idea लग गया नगारा temple कैसा होता है अभी आपको जब मैं आप दूसरा style बताऊंगा तो आपको ज़्यादा difference समझाएगा कि इसमें और द्रविड style में क्या अंतर है जो second style temple building का है वो south India में develop हो अच्छा जो नगारा style है ने यह 5th century AD से develop होना चालू हुआ तो लिख देता हूँ बैसे बता दिया हूँ बट फिर भी from 5th century AD 5th century AD से यह start होता है ठीक है अब अपन जो दूसरा style लेते हैं दूसरा style है द्रविडा style द्रविडा style और इसको अपन south Indian style भी बोल सकते हैं इसम में कोई दिक्कत नहीं है यार मंदिर बनाने का तीन style है एक north Indian एक south Indian एक विसारा जो mix बताएंगे तीनों बता दे रहा हूँ इसमें क्या दिक्कत है द्रविडा style इसके features की अगर हम बात करें ठीक है तो इसके feature में सबसे पहले जो आपका शिखर था वो विमान बन जाता है straight रहता है उसमें क्या beehive जैसा ऐसे कर्वी linear सा था इसमें थोड़ा straight piramidical होता है ठीक है इसके उपर वाले element को यहाँ पे सिखर बोलते है तो यह ध्यान रखना North India में इस पूरे को सिखर बोलते थे इसमें इसके उपर के सिखर बोलते है ठीक है मालो ऐसे कुछ है यह आपका temple हो गया यह आपका गर्वगरी हो गया ठीक है अब यह आपका structure होता है बड़ जब temples में जाओगे तो इसका क्या होता है compound बनता है जो North India में नहीं है एक compound पूरा बनाया जाता है उसके अंदर water tank होता है water tank ठीक है छोटे छोटे shrines के लिए अलग से जगे दे दिया जाता है ठीक है ठीक है अब यह जो gate है और जो आपका main gate है अलग से main gate बनता है यह बहुत significant feature है इसको बोलते है गोपुरम यह आपका गोपुरम है अब यह जो मंदिर है इसका overall structure अगर मैं side से देखू तो यह आपका विमान हो गया यह आपका temple हो गया ठीक है बेसिक अगर बता दो फिर यहाँ पे अंतराल होगा और फिर यहाँ पे मंडप होगा मंडप अंतराल और इसमें raised platform कई बार जगती absent होता है जगती absent यानि raised platform पे जो वहाँ बनाते थे उचे एक height पे लेके मंदिर construct करते थे वो south में नहीं होता है generally कहीं कहीं है बट ऐसे नहीं होता है यह pyramid shape का होता है generally सारा generally बता रहा हूँ कई लोग अलग type से भी करनेंगे यह pyramid shape का आएगा यहाँ शिखर है विमान है water tank सारा हो गया यह आपका south indian style है तो south indian style में अगर मैं बात करूँ examples की अगले slide पर कर लेते हैं तो इसमें जो major आपको लोग मिलेंगे चोलाज हैं पंडियाज हैं और पलवाज भी हैं यह सब आपके major players है किसके dravind style architecture के ठीक है अब अपन चलते हैं तीसरे type पे जो तीसरा type है इसको बोलते हैं विसारा style विसारा style क्या दोनों के बीच का है mix जैसे इधर आप माल लिजे अपना भारत यह अपना भारत हो गया कुछ भी माल लो यार तो इधर क्या ये वाला जो आपका जोन था इधर नौर्थ इंडियन style था इधर आपका मैं बता रहा हूँ साउथ इंडियन style था ये जो बीच वाला जोन था यही पे ज़्यादा तर विसारा style इमर्ज किया इधर हो गया नगारा विसारा और इधर द्रविडा style तीन तरीके समंदिर बनाया जाता है तीनों का एरिया आपको दुखा दिया अब इसारा style बोलू तो इधर सा क्या बोलू कल्मिनेशन बोल दो कल्मिनेशन इग्जैक्ली नहीं है या फिर mixed method of temple building temple architecture लिख लेते हैं temple architecture ठीक है अब इसके बीद कुछ example बताने परेंगे न तो इसके example है चालुक्यान style ठीक है उसके बाद होई सालाज ठीक है ये दोनों में चालुक्याज ठीक है और होई सालाज ये आपको विसारा style में मिलेंगे ये तीन style में temple बनता था ये आपका major क्या बता दिया मैं ये आपको बता दिया हिंदू temples बनाने का तीन style अब जो बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर है वो भी एक बार जल्दी समझ लो फिर पूरा history खटा का खीज डालेंगे कुछ नहीं है अब आजाओ बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर पे बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर अगर बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर की बात करूँ ते इसमें दो तीन चीज मेजर थे पहले अपन सीधे कवर करते हैं स्टूपाज स्टूपाज मेजर थे तो स्टूपाज कैसे बनते थे नहीं बनते थे वो एक बार में बता देता हूँ बहुत इजी है कोई लोड मी लेना है माल लो ये तुम्हारा boundary है ठीक है boundary हो गया यहाँ पर आप gate लगा दो इसको बोलते है तुराना इसको क्या बोलते हैं वेदी का अब यहाँ पर आपका माल लो कहीं पर इधर हो गया आपका तुराना अब यहाँ पर अंडा कार सापका हो गया इसको अंडा ही बोलते है ठीक है ये जो boundary है और ये अंडा है इसके बीच में एक घूमने की जगह होती है वही परिक्रमा चक्कर काटने की इसको बोलते है प्रदक्षिना पत और ये वाले area को इसको मेड़ी बोलते है मेड़ी हो गया तुराना हो गया आपका अंडा हो गया अब इसके उपर एक area enclosed रहता है इसको हर्मिका बोलते है हर्मिका बोलते है और इसमें कुछ अंदर थोड़ा तिरसूल सूल टाइप कुछ बना रहता है उसको छतरी बोलते है यही आपका स्टूपास का generally structure होता है बट जब मैं कल्ब आपको परहा रहा था तो मैं आपको अमरावती के बारे में बता रहा था ठीक है अमरावती अमरावती का स्टूपा में मैं बोला था कि डॉमिकल सेप है राइट डॉमिकल सेप बताया था तो आप domical shape क्या होता है ये बस एक बार बता दे रहा हूँ ठीक है समझ जाओ अच्छे से याद रहेगा हमेशा क्या होता है domical shape normal जो stoopa बनता है मालो इसको मैं 2 में बताता हूँ normal और domical दो type का stoopa होगा normal में क्या है normal में कुछ नहीं ये धरती है यहाँ से आपका normal अंडा टाइप निकल गया ये आपका क्या है normal stoopa domical stoopa हम क्या होता था कि कुछ slabs लगे होते थे जो आपके plank type काम करते थे तो कुछ time तक ये ऐसे सीधा उठेगा ठीक है कुछ slabs यहाँ लगे रहेंगे ये और उसके बाद ये कर्व हो जाएगा थोरा सा shape अलग नहीं लग रहा है ये आपका हो गया अंडा वाला shape और ये आपका हो गया domical domical वे क्या है यहाँ नीचे base पे slab type कर रहता है यही अंतर है अमरा वती stoopa इस shape का होता है domical का बाकि सारे stoopa आपको इस shape के मिलेगे अंडा shape के ठीक है अभी आगे बढ़े बुद्धिस्ट में आपन stoopa कर लिए अब दो चीजें और आपको बताया था फिर से बता दे रहा हूँ एक विहाराज बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर में जेनरली यही चीजें बनती है तो यही बता रहा हूँ विहाराज और चैतियास यह caves में ही बनते थे चैतियास में क्या होता था कुछ नहीं कि कहीं पर पत्थर काटे और उसके अंदर पूजा पाट करते के लिए एक जगे बना लिये थे यह चैतियास एक तरह से prayer halls होते थे राइट prayer halls की तरह यूज होते थे जबकि आपके जो विहाराज है विहाराज जो माली जे मौंक्स है वो जहां रहते थे यह रेसिदेंशियल quarters type का काम करते थे विहाराज यही major चीज़ें आपको constructed मिलती है इस time पर ठीक है अब अपन इसको types cover हो गया types में मैं आपको क्या क्या बता है एक बर वो देख लेते हैं फिर अपन गुश्टें आपके टेक्चर में types में अगर मैं आ जाओ कहां से चालो किया है यहां से चालो किया है ठीक है यह बता दिया यहां से आपको rocket architecture का evolution बता दिया temple architecture गुपताज से चालूआ और यह इसका end तो हुआ नहीं है यह तो अभी भी चल रहाए राम मंदिर भी बन गया है तो यह तो चलता रहेगा temple architecture और इसके जो सब टाइप्स हैं वो अपन कवर कर लिए उसके बाद आपके नगारा और नगारा कहा गया नगारा स्टाइल, तीनो स्टाइल कवर कर लिए नगारा, द्रविडा, विसारा स्टाइल ठीक है, और बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर के जो मेजर चीज़े हैं, वो हम एक बड़ डिसकस कर लिए अब यह गुड टू गो फोर आर्किटेक्चर तो सबसे पहले हम स्टाइट करते हैं केव वाले सिस्टम में केव आर्किटेक्चर एक बड़ फिर से रिविजिट कर रहा हूँ, अब यह क्लोज हो रहा है, इसके बाद फिर से विजिट नहीं करेंगे तो इसलिए ध्यान से सुनते जाना ठीक है, केव आर्किटेक्चर की बात करते हैं, तो पहला आता है लोमस रिसी नागरजुनी, देख लो अगर पहले भी देखना है, तो नागरजुनी सुदामा करंच उपर यह अपन कहां बात किया थे? बरावर हिल्स गया में, बिहार में हैं बिहार में हैं यह सारे गया में मैं बताया था ना कि यह अजीव का सेक्ट के लिए अजीव का सेक्ट के लिए बनाया गया था, Morian Empire के टाइम में ठीक है, यह केवस से सुरू हुआ था, उसके बाद ओरिसा का में बताया था, उदैगिरी खंडगिरी उदैगिरी खंडगिरी केवस उदैगिरी कारवेला किंग्स बनाते हैं, जैनिजम को डेडिकेटेड है, उसके बाद मैं बोला था, उदैगिरी, MP में, इसमें क्या था, वरा, विश्नु को वरा, एक वाइल्ड बोर के फॉर्म में दिखाया गया है, ठीक है, ये इंपोर्टन्ट है, बाकी वेस्ट इंडिया में आपने डिसकस किये थे, कई सारे केव्स, जिसमें, ठीक है, इसका सारा नाम में एक वर देख लो, कुछ छोटे नहीं, कनहेरी छोटा तो, कनहेरी लिख देतों, भजा हो गया, कनहेरी हो गया, ये साम, सेकेंड सेंचुरी, BC से लेके, थर्ड, पोर्ट सेंचुरी, BC तक बनते जाते हैं, और ये सारा, आपको कहा मिलता है, वेस्टन इंडिया में, जिसे की MP और महराष्ट मीजर हैं, वेस्टन एरियाज में आपको, ये मिल जाता है, ठीक है, ये सारे केव्स, आपको मिलते हैं, वेस्टन एरिया में, इसमें से और कुछ रहता है, कवर करने के लिए, I don't think so, चीजें यहां कवर्ड हैं, ठीक है, ओके, I guess ये वाला पार्ट डन है, सुरू के केव्स, अब सुरू के केव्स तो कवर्ड हैं, अब यहां से जो मेजर केव्स आते थे, अजन्ता, अजन्ता बता चुका हूँ, सेकेंड सेंचुरी, बीसीस चालू हुआ था, और फिप्थ स सेंचुरी, एडी तक चलता है, कुल मिला के इसमें पच्चिस, उन्तिस केव्स हैं, ठीक है, पच्चिस, आपके, पच्चिस हिनायान के हैं, यह एक बार देखना परेगा, पच्चिस प्लस चार है, I guess, पच्चिस, एक मिनट बता रहा हूँ भाई, मैं भी भूलता हूँ, नॉर्मल चीज है, ठीक है, यहां भी मिनसन नहीं है, यह देखना परेगा, खेर आप एक बार देख ले ना, पच्चिस और चार है, हिनायान प्लस महायान है, कौन जादा है वो आप देख ले ना, I guess, इतना पूछे जायान है, कि पॉइंट किया है, कि अजन्ता के जितने केव से हैं वो बुद्धिजम से रेलेटब है, यहां पे हिंदुई़िजम और जैनिजम नहीं है, यह ध्यान रखना है, ठीक है, उसके बाद यहां पे आपको क्या-क्या मिलते हैं, एक डी अर्टेक्छिर सायन तो हे फ्लाइंग प्रिंसेस, पद्म पानी, ये सब पेंटिंग है, स्कल्प्चर मार विजय का है, और लिख देता हूँ, पहले भी लिखा हुआ है, स्लाइड जाके देखो, अगर याद नहीं है तो, मार विजय और महापरी निर्वान, इसका स्कल्प्चर बना हुआ है, यहाँ प डाइंग प्रिंसेस, ये सारी चीज़े हैं, और आपके पद्म पानी, ये सब फ्रेस्को वाल पिंटिंग्स अजन्ता में मिलते हैं, ठीक है, क्या बता रहा था, पद्म पानी, ठीक है, अजन्ता बता चुका हूँ, अब चलते हैं, अगला एलोरा, ये भी बता चुका इसमें कुल मिला के 34 है, 34 केवस पाए गया है, 17 हिंदू है, 17 हिंदू है, अगेन ये नंबर से एक बार वेरिफाइ कर लेना भाई, मैं भी बूल सकता हूँ, 12 बुद्धिस्ट बूलता ही हो यार ये सब तो, 17 हिंदू, 12 बुद्धिस्ट, 5 जैन, हलांकि नंबर इतना इंप तीनो के आपको क्या मिलते हैं, तीनो रिलिजन मिलते हैं, और एलोरा की बात करें, तो ये 5th सिंचुरी, AD से 7th सिंचुरी AD रख लो, 7th नहीं, एक्चुली इसका पूरा कंस्ट्रक्शन तो 10 तक चलता है, 10th सिंट AD, ठीक है, उसके बाद, जो रावन, शेकिंग, Mount Kailas, ये यहाँ पर है, ये भी very important, ठीक है, उसके बाद, इसमें contribution, गुपताज और राश्टकुताज का है, ये भी very important, और इसका जो main आपका temple है, कैलाशनात temple, कैलाशनात, ये कौन बनाता है, कृष्णा, One, Krishna One किस के है, किस dynasty के है, राश्टकुताज, ठीक है, ये किस phase का बाद कर रहा हूं है, ये caves बन रहा है, Second वाले phase, अपन cave architecture का, तीन phase का बात किये, पहला phase में, वो सारे, आपके, Lomas Rissi और ये सब थे, Second phase ये है, जनता है, लोरा का चल रहा है, इसी time में, चालू क्यास भी cave बना रहे थे नीचे, चालू क्यास ने, ठीक है, चालू क्यास ने इसी time पे करीद, आप माल लो, 6th, 7th, century, AD में, बदामी, और एहोल, वाले जगह पे caves बनाए हैं, इसमें आपको, रावन फाडी caves, याद रखना परेगा, ठीक है, रावन फाडी caves और इसमें, दुरगा temple ये सब था, ये सब आपको, याद रखना परेगा, चालू क्यास का अभी, इस time पे ये चल रहा था, इसी time पे south में पहले बता चुका हूँ, south में, अपने पंडिया वाही लोग लगे हुए थे, पंडियाज भी caves बनाने में लगे हुए थे, पंडियाज जो बना रहे थे, पंडियाज टैनास्टिफ, 4th century C से सुरू हो गई थे, ठीक है, तो ये भी उस time में caves कहां बना रहे थे, बता चुका हूँ, तिरुच्ची, सीतन वसाल caves, डन है, तिरुच्ची, सीतन वसाल और एक इलाडी पटम भी था, और भी है, गरवर हो गया है, इलाडी पटम, इलाडी पटम caves, ठीक है, इसमें जैन caves है ज्यादा, जैन caves है, ठीक है, बाद वाले caves में हलाकि, जब पंडिया के caves बागत, यानि डीप साउथ की मैं अभी बात कर रहा हूँ, यह यहाँ, यह वाले जोन की बात कर रहा हूँ, यहाँ के जो caves थे, यहाँ पे बाद में जब थोरा समय बीचता है, तो गनपती इमेज, गनपती इम इमेज, caves के बाहर दिखने लग जाते हैं, बाद में, शुरू में ने, शुरू में तो पूरा जैन डेडिकेटेड था, लेकिन बाद में और caves जब बनते हैं, हिंदुईजम तरफ शिफ्ट होता है, तो उस समय आपको cave इंट्री पे गनपती इमेज दिखने लग जाता है, I guess इसमें और कुछ है नहीं, तो ये भी अपना sorted हो गया है, काफी तेज अपन cover कर रहे हैं, इस से जादा याद नहीं रखना है, इतना ही आपको cover करना है, और इतना तियाद रखना ही परेगा भाई, एक्जाम में जा रहे हो, मजाक करने थोड़ी जा रहे हो, ठीक है, अब अपन एक बार, अब अपना जो format यहां से होगा, हम architecture को अभी तीन टुकरों में पहले तोर देते हैं, incident को, अपन ऐसे पढ़ लेते हैं, जैन, बुद्धिस्ट और हिंदू, और बाद में इंडो-इस्लामिक आएगा, वहां से वो कर लेंगे, तो इस से चार में आपका मोट और बाद में बुद्धिस अरस, तो पांच टाइप का architecture अपन परेंगे, सारा कहानी खतम हो जाएगा, तो सबसे पहले, बुद्धिस्ट architecture की मैं बात करता हूँ, तो बुद्धिस्ट architecture की यदि मैं बात करूँ, तो caves waves तो अभी तक यार चार बार बोल चुका हूँ, तो पहला है बोध गया, बोध गया, बोध गया में महाबोधी temple है, महाबोधी temple का अगर image देखोगे, तो इसका जो सिखर है न, वो एकदम करीब सीधा सा खरा होता है, और लास्ट में थोड़ा कर होता है, तो ये ना नगारा है, नगारा जैसा भी नहीं है, नाइधर नगारा, नाइधर नगारा, नौर द्रविडा, इसका जो शिखर है, वो अलगी टाइप का image खोल के देखना, image मैं पिपी टिप लगा सकता था बड़ मैं नहीं लगा है, आप जाके खुझ से देखो बुक में, पढ़ने के बाद, जो image है, वो जो इनका महाबोधी temple की बात कर रहा जो आपके बोध गया में है, जो बुद्धा को dedicated है, वो almost straight आता है, उचा सा है, और एकदम उपर जाके कर्व करता है, तो वो एकदम pure नगारा beehive shape में नहीं है, तो बोध गया महाबोधी temple, महाबोधी temple की बात करोगे, तो इसका शुरुवात मौरियाज नहीं कर दिया था, मौरियाज के टाइम से चला, इसमें थुरा बहुत गुपताज contribute किये, और बाद में major contribution, इसमें किसका आया, पालाज का, जो बाद में emerge करते हैं, 9-10 century का सपास बिहार बंगाल के region में rule करते हैं, पालाज वज रियान बुद्धिजम के बहुत बड़े proponent, ये महाबोधी temple में contribute करते हैं, तो एक ये हो गया, दूसरा आपका नालंदा, नालंदा युनिवर्सिटी जो देखे हो, वो भी कोई बनाया होगा, कौन बनाया था, कुमार गुप्त बनाये थे, कुमार गुप्त, गुप्ता डानास्टी का रोल था इसमें, गुप्ताज, गुप्ताज वेर न आनिम उनका रोल था, तो नालंदा युनिवर्सिटी भी उनका major एक architectural contribution है, ये दो चीजें हो गई, और कुछ इसमें जो major बचता तो नहीं है, बाकी तो पन cover कर ही चुके हैं, ठीक है, अब थोरा सा आपन distinct में देख लेते हैं, जैन, फिर combined में देख लेंगे, जैन architecture, जैन architecture क बात तो करना जरूरी है, खारवेलाज की बात कर चुका हो, मैं खारवेलाज क्या किये थे, कहां पे, कहां पे भाई, फिर से नहीं बताओंगा, उदैगिरी, खंडगिरी, ये खारवेलाज उरिसा में बनवाए थे, अभी बताया हूँ, थोरी दिर पहले, खारवेलाज, उ माउद में किस ने बनाया भाई, पांडियाज ने, पांडियाज ने केव्स बनाया, अभी बताया हूँ, तिरुची, इलाडिपटम और सितानवसाल केव्स, ठीक है, ये तीन केव्स हो गए, अब जो इनके टेंपल्स मेजर है, वो देख लो, माउंट अबू में, माउंट सोलंकीज ने बनवाया है, ये अभी जब हिस्ट्री में अभी एके करके अभी तुरंत करेंगे, इसके जस्ट बाद, याद हो जाएगा, रैंडम फैक्ट नहीं है, चिंता मत करो, सोलंकीज ने बनाया है, माउंट अबू राजस्थान में, वाइट मार्वल में है, काफी ख गजरात, सारा का इमेज खोल-खोल के देख लेना, वीडियो देखने के बाद, खुज से भी महनत करना होता है, स्पून फीडिंग से एक्जाम ना निकला है, ना निकलेगा, सितरुण जै हिल्स, कठियावार गुजरात, ठीक है, कठियावार गुजरात में, सितरुण जै ह पे आपको जैन टेंपल्स मिलते हैं, I guess जैन में भी और ज्यादा कुछ, दिमाग लगाने लाइक है नहीं, एक मेजर चीज जो छूट रहा है, वो कर लेते हैं, वो आगे कर लेते हैं, जैन में ही कंटिन्यू करते हैं, वो बहुत इंपोर्टेंट है, वो है आपका गोमतेश् जो मुर्ती है, गोमतेश्वर, स्रवन, बेल, गोला, करनाटका में हैं, सायद वर्ल्ड का लार्जेस्ट, मोनोलिथिक, लार्जेस्ट मोनोलिथिक, हुमन फिगर जो बनता है, हुमन हलागी गौड है, हुमन बोलना गलत होगा, इनका दूसरा नम बाहुबली रिथा, बाहुबली, किसी की याद ना होती है, तो याद होई जाएगा, तो ये याद कर लेना लार्जेस्ट मोनोलिथिक, फ्री स्टैंडिंग, फ्री स्टैंडिंग, स्टैच्यू, ठीक है, डन है, और ये कौन बनवाए थे, ये बनवाए अपने वेस्टर्न गंगा डाइनास्टी, वेस्टर्न गंगा डाइनास्टी बनाई थे, ठीक है, गुमतेश्वरी ये करीब, I guess, नाइन्थ या टेंथ सिंचूरी एडिम बना होगा, ठीक है, बहुत बड़ा सा इमेज है, खोल के देखना है इसको, ठीक है, यहाँ पर अप अब एक चीज जो मैं address करना चाहता हूँ, जो कि हलांकि architecture से related नहीं है, बट यह छूट जाएगा, तो छूटी जाएगा, उसका नाम है, अशोकन एडिक्ट्स, वो एक अलग चीज है, उसको भी अपन एक बार देख लेते हैं, फिर अपन आगे continue कर लेंगे, अशोकन एडिक पिलर्स बारे मैं बता चुका हूँ, shaft होता था, structure देख लो, एक monolithic shaft होता था, बता चुका हूँ भाई लोग, याद नहीं है, तो दिक्कत है, ठीक है, इसके नीचे, monolithic shaft के नीचे क्या होता था, यहां, यहां से आपका capital चालू होता था, यहां पर अपन कुछ पेर पौधा टाइप lotus lotus लटका देते थे, यहां पर अपन evacas डाल देते थे, इसके उपर share wear बैठा देते थे, ठीक है, और उसके उपर crowning element होता था, crowning element होता था, और इस पूरे को जोर के, capital का नाम दे देते थे, राइट, यह था, असोकन pillars, असोकन pillars में Iranian civilization का influence बताया था, कि एक्के मेनि बनाने का influence आया था, वहीं से इन pillars पे message भी लिखा जाता था, जनता के लिए, असोकन edix, इसी को बोलते हैं, असोकन edix, यानि, असोका ने कुछ-कुछ message जनता के लिए लिए लिखे थे, वो सारे आपको असोकन edix में मिलेगे, मैं यह क्यों discuss कर रहा हूँ, क्योंकि पहला, जब असोका की बारे में हम बात करते हैं, तो असोका का चो पहला जानकारी हमको मिलता है history में, वो हमको मिलता है कहां से, कुछ texts से, texts, literary sources, अगर मैं literary sources की बात करूँ, तो चार important हैं इसमें, दीप वम्ष, महा वम्ष, दिव्या, वदना, और अशोक वदना, यह दोनों स्री लंका हम पाये जाते हैं, और यह जो literary source है, यह आपके North India का है, इस दोनों से हमको पता चलता है, इन चार किताबों से, यह सारे बुद्धिस्ट टेक्स्ट है, अशोक है, अशोक, अशोक, ठीक है, इस चारों से हमको अशोका के बारे में पहले पता चला, अशोका के बारे में, जब हम यहां से पढ़े बुद्धिस्ट टेक्स से, तो हमको यह लगा कि अशोका जो है, वो एक महान बुद्धिस्ट सासक रहे, यानि इंपेरर पार एक्सिलेंस ऑफ बुद्धिजम, बट यह सारे बुख्स यह भी दिखाते हैं कि अशोका वस प्र पढ़ा गया, उसको decipher करना बोलते हैं, जब decipher किया गया, और उसको decipher कौन किये थे वाई, आ चुका है question, ठीक है, यह question आ चुका है, ठीक है, प्रिंसेप, जेम्स प्रिंसेप, पता होना चाहिए था यह, बट नहीं है तो कोई बात नहीं, जेम्स प्रिंसेप, ठीक है, यह इस religious spreader की नहीं थी, he was more than that, और उसके बारे में अशोका ने डिक से हमको क्या info मिलता है, कि अशोका अपने pillars पे केवल बुद्धिस्ट को address नहीं करते हैं, तो जो उनका message of dhamma है, it is addressed to all, not just to Buddhists, addressed to all, इसके अंदर जो आपके अशोका जो message देते थे, उसमें universal law, good behavior, good behavior बोलू, या secular ethics, कैसे behavior होना चाहिए, कैसे दूसरों के साथ behave करना चाहिए, सब धर्म का respect करना चाहिए, अशोका खुद को एक fatherly figure की तरह बताते हैं, जो अपनी जनता को बहुत सारी चीजें एक तरह से सिखाते हैं, ठीक है, यह हमको यहां से पता चलता है, तो अशोका का बुद्धिजम के beyond क्या personality है, वो अशोका नेडिक्ट से पता चलता है, मस्की एडिक्ट, एक important एडिक्ट है, जिसमें से यह पता लगया गया कि देव, जो आपका असोका का नाम था, वो इस पे लिखा है, बाकी जगा, पीम दासी, देव नाम परिये, इस टैट के उसके नाम दिये हो थे, बट मस्की से हमको पता चलता है, वो सारे नाम असोका के हैं, तो मस्की एडिक्ट, इसके लिए याद रखना, इससे ज़्यादा कुछ है नहीं, पूरी कहानी क्लियर है, इसके आगे अपन बढ़ जाते हैं, अब हम आते हैं, अपने में गिव में, वो है, गुपता एज, जहां से हमारा टेंपल एक्चुल में शुरू होता है, ठी हैं, अपन गुपताज में, गुपता एज, यहां से ही अपना, अभी तक देखो, बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर और जैन आर्किटेक्चर का मैं एक ओवर व्यू दे दिया, अब मैं गुपता एज से आपको, हिंदू आर्किटेक्चर में ले के जाओंगा, जहां पे होगे वो भी discuss कर लेंगे और मोटा मोटी यहां से अब अपन एक stretch में पूरा ancient India और Hindu architecture खतम कर देंगे उसके बाद Islamic और modern pick करके कहानी खतम कर देंगे गुपता age is the start of free standing structural temples structural temples के सुरुवात यहां होती है cave architecture से हम structural temples में कहां गुशते हैं गुपता age में तो गुपता age की जब शुरू होती है गुपता age का जो time होता है उस time में हमने अभी परहा कि आपके caves भी बनते थे in fact caves बाद में भी बने जो मैं आपको एक cave बताना पीछे चाह रहा था बट उसको मैं सोच रहा हूँ अभी आगे ही cover करूँगा elephant वो रह रहा है उसको कर लेंगे तो गुपता age से free standing temples बढ़ाने start होते हैं तो इसका जो पहला sign मिलता है गुपता age में जो temples हैं उसके तीन phases हैं एकदम तीन distinct phases पहला जब आप एकदम flat roof से सुरू हुआ था मंदिर बनाना यहीं से Hindu temples का सुरुवात होता है flat roof पे temple बने उसके बाद square base square base पे temple बनाये गया और साथ में क्या square base के साथ थोड़ा सा जो आपका प्रदक्षी ना पत है circumulatory path ambulatory path कुछ भी लिखत हो यार सब लिखते हैं लोग पता नहीं क्या मतलब होता है but point वो है जहाँ पे जो दर्शन करने आते हैं लोग वो परिकर्मा करते हैं भगवान के मूर्ति का ambulatory path ठीक है यह दिखने को मिलता है और जो third phase है वहाँ proper temples प्लस पंचायतन style पंचायतन style का जन्म होता है अब यह तीनों चीज क्या है फिर दिमाग घुम रहा होगा चकर आ रहा होगा कोई दिक्कत नहीं बहुत ही simple सी चीज़े हैं सबसे पहले हम first stage की बात करते हैं early flat roots इसके example है भीतर गाओ दूसरा है गाजीपूर में भितर भितारी ये है गाजीपूर में सब यूपीक बात कर रहा हूँ गाजीपूर ठीक है और तीसरा तो अपन पढ़े हैं जहां सी में देवगर और यहीं बाद में डेवलप होता है देवगर वाला टेमपल बताता हूँ ठीक है फिर स्कॉयर बेस से आपका टेमपल बनने लगता है स्कॉयर बेस जो आपका है एम्बूलेटरी पाथ इसमें वरा टेमपल जो इरान एमपी में है यह देखने को मिलता है इरान एमपी में आपको स्कॉयर बेस टेमपल मिलता है और जो लास्ट आपका टेमपल है जिसमें पंचायतन स्टाइल लेते हैं यह आपको दसमतार टेमप जो विश्णु जी को dedicated है obviously दसवतार की बात कर रहे हैं तो दसवतार temple में आपको गुपताज का temple पंचायतन style तक अपन पहुँच जाते हैं अब अपने लग रहा होगा कि भाई पंचायतन style क्या होता है यह बता ही नहीं तो पंचायतन style भी समझ लेते हैं प्राइमरी डीटी यह मैं टॉप व्यू ले रहा हूं उपर से मंदिर को देख रहा हूं ठीक है तो आपका माल लिजेए यहां प्राइमरी डीटी है अरे कहीं होता है विश्णु जी को मंदिर में जा रहे होती है आप विश्णु भगवान है तो पंचायतन क्या होता था कि बाकी एक भगवान है उनके चार और भगवान का सबसीडियरी स्राइन रख दिये ठीक है तो यह चार सबसीडियरी स्राइन होता था अब सबसीडियरी स्राइन में कौन लोग होते थे या तो मालो विश्णुजी से related जो God है mythology में उसको यूज करते थे या फिर जो local वहाँ के डीटी हों किनी को भी यूज कर सकते हैं इसी को आप बोलते हो पंचायतन स्टाइल ठीक है ज्यादा कुछ है नहीं पंचायतन स्टाइल पंचायतन स्टाइल का example अगर मैं बोलू एक तो अभी हम discuss किये दसवतार टिम्पल ठीक है बाकी आप खजुराहों में जाओगे खजुराहों में आपको लक्ष्मना टिम्पल यह भी लिखी देता हूँ भूल तो जाओगे दसवतार टिम्पल ठीक है खजुराहों में भी अपने को पंचायतन टिम्पल देखने को मिलता है यह मोटा मोटी आपका गुपता एज टिम्पल बिल्डिंग के perspective से यहाँ पे खतम हो जाता है तो गुपता एज को अगर हम देखें तो एज ओफ ट्रांजिशन है तो मैं एक बार एज ओफ ट्रांजिशन बता देता हूँ आपको वो important है क्योंकि कई बार लोग confuse होते हैं कि ट्रांजिशन हुआ कब एज ओफ ट्रांजिशन एज ओफ ट्रांजिशन किस चीजों से केव से इसको मिटाओ केव से structural temple का structural temple की transition की बात कर रहा हूँ है केव से हम structural temples की तरफ किस एरा में बढ़ते हैं ये समझना चरूरी है तो इसके लिए वापस से अपन चलते हैं अपन अपना भारत बना लेते हैं ठीक है ये ले लो यार समझने के लिए दिल पे मत लेना ठीक है इस वाले जोन में इस समय गुपता सासन कर रहे हैं गुपता नौर्थ इंडिया में transition देखते हैं temples का एक end से दूसरे end यहाँ पे एक दूसरे लोग है जिनका नाम है चालुक्यास नाम सुनया हो दस बार बता चुका हूँ चालुक्यास चालुक्यास के टाइम में cave से temple का आपके डेकन वाले area में cave temple से structural temple का movement चालुक्यास के time में होता है और नीचे जलते हैं यह वाला area यादा रहा है कुछ पल्लवाज पल्लवाज यहाँ है और इस वाले area में पल्लवाज पल्लवाज इसको carry करते हैं पल्लवाज जब महावली पुरम बनाते हैं तो वो cave structure में होता है rock monolithic rock को cut करके करते हैं और वहाँ पे महिसासूर मर्दिनी caves जो है cave से सुरू करके later stages में पल्लवाज के rean में हम free temples structural temples, free standing temples तो यह तीनों याद रखना इस टाइम में भारत cave architecture से proper structural temple में transition करता है ठीक है यह बता दिये तो अब गुपता तो कर लियो अब क्या करना है चालू क्यास करता है तो चलू करते हैं चालू क्यास ठीक है अब आते हैं आपाएं चालू क्यास पे चालू क्यास देखो भाई चालू क्यास समझना है पहले यह चालू क्यास थोड़े complex है complex क्यों है क्योंकि तीन लोग चालू क्यास थे एक जो पहले चालू क्यास थे इसको बोलते हैं early चालू क्यास early चालू क्यास यह कहां से rule करते थे वटापी से बदामी से नहीं पता है मैप पे देखो, सारा काम मेरा नहीं है आप एक बार मैप पे देखो, किताब भी खोलो वो जरूरी है, अरली चालुकियाज के बाद जो अगले चालुकियाज आते हैं वो आते हैं, इस्टन चालुकियाज इस्टन चालुकियाज ये बता ही दे रहाओ यार ये करणाटक में है खुर्श हो जओ जओ करणाटक इस्टन चालुक्याज आंधरा आंधरा में रूल करते थे और ये एरिया इनका जो capital था वो था वेंगी वेंगी इनका लिख दिया वटापी बदामी और जो late चालूकयाज जो later चालूकयाज थे उनको western चालूकयाज बोलता है वेस्टन चालूकयाज थे चालूकयाज of कल्याणी चालूकयाज of कल्याणी जो थे वो आपको 11th 12th सेंचुरी तक rule किये हैं और यहां से transition होता है होई-sala's का वो अपन अभी देख लेगे ठीक है कोई दिखकत नहीं है अब अपन cover करते हैं early चालो एक-एक करके इनका architecture ठीक है तो पहला जो अपने हैं यह है early चालो क्यास early चालो क्यास पहले caves से start करते हैं और caves में जो major है वो दो नाम याद रखना है एक है बदामी और एक है eye hole ठीक है इसमें रावन फाडी caves याद रख ले ना direct आएगा रावन फाडी caves कहां से related है यह important है रावन फाडी caves देखने को मिलता है दूरगा temple भी मिलता है hole में यह भी important है ठीक है यह start करते है cave architecture से इनका जब थोड़ा time भीता है तो धीरे धीरे यह structural temple की तरफ move करते है structural temples में अच्छा जो इनके caves है उनमें एक और important चीज़ होता है caves के बारे में अगर मैं बात करूँ caves में एक important development है जो यहाँ काम नहीं आएगा बट sculpture परते हैं काम आएगा यहाँ नटराज sculptures पाए गए हैं नटराज मतलब शिवजी टांडव करते हुए और यह बाद में चोलाज के sculptural tradition में बहुत बड़ा role play करेगा तो नटराज का sculpture यहाँ पे पाए गया है start करने में इनके caves में ठीक है अब इसके बाद early चालो क्यास के temples में यदि घुस है temples यार इनके eye hole में है पट्टे डकल में है बादामी में है और जो important temples है दो तीन लिख लो यार एक तो बोल दिया दुरगा temple दुरगा temple लाद खान टेंपल और वीरुपक्षा टेंपल वीरुपक्षा टेंपल इंपोर्टेंट है भाई बहुत इंपोर्टेंट है वीरुपक्षा टेंपल दुरगा टेंपल पर question आ चुका है वीरुपक्षा टेंपल अभी बचा हुआ है तो वेरुपक्षा टेंपल पे आ सकता है लादगान डेंपल, इससे ज़्यादा इसमें दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, और भी दो तीन है बट उसको जाने दो, अभी इस्टन चालूकियास चलते हैं, इस्टन चालूकियास कल्चरली थोड़े कम सिग्निफिकेंट है इसपे ज़्यादा फोकस नहीं करना है, दो चीजन याद रखनी है, वो मैं लिखा दे रहा हूँ, बहुत दिमाग इसमें लगाने की ज़रूरत है नहीं, इस्टन चालूकियास इतने इंपॉर्टन नहीं है अपने लिए कल्चरली, बट इसमें दो टेंपल्स, दो जो हैं, वो मैं बता देता हूँ, एक द्रक्ष्रमा ट्रमपल है, रटना ही है यार इसमें तो कुछ क्या ही है, द्रक्ष्रमा टिमपल, ये आपको याद करना पड़ेगा, हलांकि मैं को लगता नहीं है कि ये आएगा, तो इसमें चिंता मत करो, इस्टन चालूकियास अभी तक तो आया नहीं है, बट कौन जानता है, रठी लेना, एक है गोगिलेश्वर टेमपल, गोलिंग, गोलिंगेश्वर, गोलिंगेश्वर टेमपल, ये दो टेमपल आपको याद रखना है, ठीक है, और इसको विक्कावोलू टेमपल भी बोलते हैं, भाई देख लेना बता रहा इंपोर्टन है नहीं, बट मेरा काम है परानत मैं पराऊंगा ही, विक्कावोलू टेमपल, ये इतना इंपोर्टन नहीं है, बट फिर भी आप एक बर याद रख लेना, इस्टन चालुक्यास ये है, ठीक है, आब अपन चलते हैं, जो तीसरे थे, वेस्टन चालुक्यास, वेस्टन चालुक्यास पर बात करें, तो वेस्टन चालुक्यास पर अगर बात करें, तो ये अगें थोरे इंपोर्टन है, ये कल्याणी में है, ये गडग स्टाइल ओफ आर्किटेक्चर बोलते हैं इनको, आर्किटेक्चर, अभी ही बताया था, पूरे चालुक्यास वेस यानि ना नौर्थ इंदियन ना साउथ इंडियन मिक्स ठीक है और इनका जो काम है इसको गडग स्टाइल ऑफ अर्गिटेक्ट्चर भी बोलते हैं ठीक है बाकी इसी से गडग स्टाइल से ही लेटर इंफ्लूेंस्ट यह होईसाला जिनके बाद जो आते हैं जिनका एक मंदि का अलग ही style है वो अभी करेंगे discuss वो गडग style से influence था later influenced होईसाला architecture होईसाला architecture को यह influence करते हैं अपने western चालू कियास और इनके अगर temples की बात करूँ जो major तो major इनके temples है महादेव temple इटांगी में है महादेव temple इटांगी में है और कलेश्वर temple वो भी important है कलेश्वर temple कलेश्वरा temple photo देख लेना खोल के एक बार net पे अगर याद रहते हैं यह नाम तो नाम नहीं याद रहे अगर फोटो याद करके करोगी भी ख्यार फीक है मलिका अर्जुन temple मलिका अर्जुन temple यह तिन जीज़ें याद रखनी है ज्यादा लोड है ने महादेव temple कलेश्वरा temple और मलिकार जुन टेमपल इसके साथ ही अपन इसको भी लाइक ले सकते हैं कल्चरली आर्किटेक्चर के पॉइंट ओव व्यू से इससे ज़्यादा कुछ जानने की ज़रत नहीं है अभी अपन चलते हैं अपने अगले प्लेयर जो है वो है राष्ट कुताज राष्ट कुताज भी इसी टाइम पर आसपास थे मैं आपको पहले बता चुका हूँ ये था साथ इंडिया माल लो सत्वाहनाज सत्वाहनाज गिरा तो यहाँ चालू क्याज इमर्ज हुआ इधर राष्ट कुताज यहाँ पल्लवाज ठीक है और इसी समय में यहाँ पर वैस गंगाज भांगाज घूम रहे थे यहाँ आपके यह क्या होगे राष्ट कुताज माल लो यह आपके यह राष्ट कुताज हैं यह समझने के लिए भाई इसलिए अच्छे इसनी लिख रहा हूँ कि ये किस era की बात कर रहा हूँ ये clear होना चाहिए ये पल्लवास ये पल्लवास थे ठीक है हटा देता हूँ इसको बस समझने के लिए था ताकि तुमको era का पता रहे अभी राष्टकुतास की अपन बात कर रहे है इसमें कहीं कोई doubt नहीं है इनका जो रीन है वो 700 से लेके 1000 माल लो नहीं 1000 AD सारे 900 AD है वैसे वर ठीक है इतना माल लो राष्टकुतास राष्टकुतास का कल्चरली बता चुका हूँ जो सबसे important contribution इनका है वो है Elora और बाद में Elephanta Elora में कैलाशनाथ टेंपल monolithic है एक पत्थर से काटके बनाया गया है एक पत्थर को काट काटके यह पूरा टेंपल खरा किया गया multi-story टेंपल है फोटो देख ले ना काफी important है ठीक है कैलाशनाथ टेंपल इसको कौन बनवाया है Krishna 1 ठीक है बाकी एलोरा केवस बारे में अपन पर चुके है एलिफेंटा केवस के बारे में थोरा सा बताना चाहूँगा यह 5th century AD से अगें 10th century AD तक काम हुआ है इसमें ठीक है कहा जाता है कि यह Buddhist केव था बाद में इसको Hinduism वाला केव बनाया गया Buddhist केव बाद में Hinduism वाला केव बनाया Buddhist केव से Hinduism केव में यह converters हो गया और यहाँ एक sculpture है जो काफी important है वो है महेश मूरती महेश मूरती sculpture स्कल्प्चर इसमें शिव जी का तीन मुव एक साथ बनाया गया है जिसका अलग-अलग इंटर्पर्टेशन है कुछ लोगों मा बोलते हैं कुछ शिव बोलते हैं वो देख लिजे इतना ये लिफेंटाम आपको जानना है इतने सापका काम यहां पर हो जाएगा राश्टकु यह फ्यूडेट्री थे फ्यूडेट्री ओफ राश्ट्र कुताज फ्यूडेट्री थे राश्टकुताज के ठीक है फ्यूडेट्री जो थे आपके राश्टकुताज के यह फ्यूडेट्री थे और इन्होंने श्रवन वेल गोला गोला में आपके गोमत भगवान गोमतेश्वर गोमतेश्वर वाली मूर्ती बनवाई थी वेस्टन गंगास इससे ज़्यादा इसमें भी कुछ जानने ज़रुत नहीं है अब बिना टाइम खराब किये अपन सीधे चलते हैं पल्लवाज में पल्लवाज आर्किटेक्टिर पल्लवाज पल्लवाज 2nd century AD मा गय थे हलाकि सुरू में आर्किटेक्टिर नहीं कर रहे थे आ गय थे बस और थे 9th century AD तक 9th century AD तक पल्लवाज अभी में क्या वतलओ या transition वाले period south में cave से लेकर कहां तक ले जाएंगे अपने को हम तीनों फेज में इसको एक बार देख लेते हैं तो जो पहला फेज होगा वो केव टेंपल वाला होगा तो इसमें महिशा सूर मर्दिनी केव महिशा और ये पल्लवाज का कैपिटल महाबलीपुरम था कैपिटल नहीं था भाई ये गरवर हो जाता महाबलीपुरम इनका कल्चरली सबसे सिग्निफिकेंट साइट था वैसे तो कांची के थे ठीक है कांची इनका कैपिटल था ठीक है केव टेंपल महिशा सूर मर्दिनी आपका जो है महिशा सूर मर्दिनी मतलब दुर्गाम आता है महिसासुर एक सैतान है जो अपनी religious story है उसमें महिसासुर का बद दुर्गा माने किया है तो खुल मिला के यही है महिसासुर मर्दी नहीं है उसका आपको cave temple भे एक वो मिलेगा ठीक है और इसमें कुछ खास था नहीं इस टाइम पर मंडब बनाए गए थे दुर्गा cave हो गया और एक पंच पंडव cave भी थे यह भूल रहा था मैं यह देख लो आप पंच पंडव cave यह दो चीज़ें यहाँ caves मिले थे बहिसा सुर मर्दी नहीं और पंच पंडव caves यह cave temple था और इस समय मंडब बनना स्टार्ट हो गया मंडब तो यह cave temple है तो पहले यह cave temple बनाए फिर अगले stage में क्या किया जब second stage आया तो यह पत्थर को काट के उसी से temple निकालने लग गया cave बनाने के बज़ा उसको काट के temple निकालने लग गया जिसका नाम रत temples दिया गया रत temples ठीक है रत temple कही सारे बनाएं जो सबसे बरे रत temple है उनका नाम है देवरज I guess धर्मराज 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 रत धर्मराज रत किस को dedicated है युदेश्टिर को धर्मराज रत और यह सबसे बरा रत है biggest और जो smallest है वो क्या है द्रौपदी रद भाई याद करना पड़ेगा क्या कर सकते हो भारतिय कल्चर है संस्कृती है एक्जाम में आएगा तो लिखना तो पड़ेगा द्रौपदी रद ध्यान से सुन लो के दो तीन बार तो याद रह जाएगा ऐसा कोई दिक्कत नहीं है अगर पूरा मुझवानी याद नहीं रहेगा सामने आके देखो गे चीज़े तो याद आने लगेगे तो चिंता मत करो गोर से सुनो क्योंकि करना तो पड़ेगा यह क्या किये थे कि पत्थर को काटके छोटे-छोटे से टेंपल्स निकाल लिए उसी को यह लोग रथ बताने लग गए ठीक है और जो एक और सेकेंड में ही एक और चीज़ किये थे इसमें एक पत्थर को काटके जो महाबली पुरम में आप देखते हो जो सबसे फेमस है मह मावलिपुरम में, ठीक है, वो sculptural panel है, एक पूरा पत्थर है, जिसपे खूप सारा sculpting किया घया है, 30 मुटर लंबा, मावलिपुरम में 30 मीटर long sculpture का sculptural स्कल्प्छुरल पैनल है स्कल्प्छुरल पैनल पर मतलब हेवी sculpting की गई है और ये जो आपका sculptural panel है sculptural panel इसका उस पर जो भी sculpting की गई है उसका दो तरह का interpretation है वो जान लो क्योकि वो पूछा आ सकता है उस पर कुछ image बनाए गए है sculpting करके उसको लोग दो तरीके से interpret करते हैं ठीक है एक बोलते है arrival of Ganga on earth कि वो जो उसमें दर्साया गया है उस sculpture पे वो इस mythological event को depict करता है mythological या religious so as to say जो भी arrival of Ganga on earth और जो दूसरा उसका interpretation लोग निकालते हैं वो अर्जुनाज अर्जुनाज Penance अर्जुन चमा मांग रहे हैं ठीक है जो भी मानना है यह आपको choice देता हूँ जो आपको मानना हो माल दो बट याद दोनों रखो क्योंकि multi correct में पूछ देगा तो आप क्या मानते हों को important ने ठीक तो दोनों मारना पड़ेगा और जो third phase था पलवाज का उसमें यह प्रॉपर टेंपल स्ट्रक्चिरल टेंपल्स बनाने लग गया है जिसमें से कैलाशनाथ टेंपल काफी important है कैलाशनाथ टेंपल और एक दूसरा और था यह कांची में है कांची में ही है कैलाशनाथ टेंपल दूसरा यह भी याद रख लेना हलांकि यह ज्यादा important है यही याद रहता है यही में को भी याद है बट यह भी एक बार पढ़ी रहे हो तो रख लो वैकुंट पेरूमल टेंपल ये दो टेंपल important है पलवास के लिए कहलासनात याद रहना चाहिए कांची में एक कहलासनात वहाँ भी था अलोरा में वो राश्ट कुतास बनाए थे ये जो बनाए कहलासनात टेंपल ये पलवास बनाए और कहां भी जाता है कि यहां ये देखके ही बनाया गया एक दूसरे को तो who knows सही है या नहीं एतिहां से guess लोग की है कुछ पर लिख्के ही guess किया होंगे ऐसे तो नहीं किया होंगे तो उस दोनों में एक दूसरे को देखके बनाया गया है वो कोई दिक्कत नहीं है अब जो आर्खिटेक्चर में थोरा से अपने को जाना परेगा वो इस्टन इंडिया भी अपने थोरा देख लेते हैं उदर छूट रहा है अपना मामला तो पहला पालाज पाला आर्ट में अगर में जाओं पालाज 8-11th century में काम करते हैं ठीक है अब पालाज का जो फोकस था वो वजरियान बुद्धिजम पर था पहले ही बता चुका हो वजरियान बुद्धिजम पर पालाज का फोकस रहता है पालाज कौन है पालाज आपके जब गुपताज डिकलाइन करने लगते हैं तो इस्ट इंडिया में बंगाल, बिहार, कुछोडीसा, बंगलादेश इस वाले रीजन में पाला किंडम इमर्ज होता है ये वजरियान बुद्धिजम के इंफ्लूएंस में होता है या वजरियान बुद्धिजम मेजर रिलिजन होता है पाला रूलर्स का और इसलिए ये महा विहाराज बनवाते हैं महा विहाराज विहार अभी तक बन रहा था केव में ये भाई बोले कि अब हम स्ट्रक्चरल विहाराज बनाएंगे महा विहाराज जिसको बोलते हैं महा विहारा में एक दो तो आप जानते ही होगे विकरम सीला विकरम सीला में उनिवर्सिटी भी खुला महा विहार भी खुला इसको रख लो उदान्त पुरी उदान्त पुरी सोमनात पुरम एक और था यार इतना ही याद है अभी तो ठीक है इतना स्काम हो जाएगा इससे ज़्यादा उदान्थपुरी जग्गा दला ये भी रट लो यार सब रटी रहे हो ये क्यों छोड़ना है भाई एक सब रटना है रट जाओ ये भी विक्रम सीला उदान्थपुरी सोमनातपुरम और जग्गा डला ये महाविहाराज बनाते थे महाविहाराज मतलब विहारा क्या होते थे जहापे बुद्धिस्ट मौंक आखे रहेंगे तो वो पहले केवस में बनता था तो इसको महाविहारा के फॉर्म में ये लोग बना दिये और बाकी जो ये लोग कंट्रिब्यूट किये थे ये मैं बता ही चुका हूँ महाविधी टेंपल जो बुद्धा का टेंपल है गया में महाविधी टेंपल में मौरियाज गुपताज के बाद पालाज ने भी कंट्रिब्यूट किया था यह अभी बताया हूँ थोड़ी दिर पहले तो महावधी टेंपल कंपलेक्स में भी इनका रोल था एक और इनका कहीं कहीं दिया हुआ है तो रट लो एक टेंपल ये खुद से भी भाई लोग बनवाय थे उसको अपन एक बार देख लेते हैं वो है सिदेश्वर सिदेश्वर महादेव I don't know important है या नहीं बट दिया हुआ था कहीं तो लिख लिया भाई लिख लो सिदेश्वर महादेव सिदेश्वर महादेव कहां का है बर्दवान एक टेंपल खुद का भी तो इनका रटो वे ना कि कुछ टेंपल भी बनाएं महाबोधी में तो ये लोग रिनोवेट कर दिये जो बना था उसी को और फैला दिये एक सिदेश्वर महादेव टेंपल खुझ से भी बनाएं ये लोग ठीक है अब चलते हैं अपल ये हो गया पालाज थोरा सा उरिसा भी चलते हैं बिहार के बाद थोरा उरिसा की भी जर्णी कर लेते हैं उरिसा भी जरूरी है अपना ही है उरिसा में भी चलते हैं तो उरिसा की अगर बात करें तो उरिसा में सबसे पहले तो जैन केव खारवेला वाला बता चुका हूँ जैन केव, खारवेलाज के टाइम, खारवेलाज के टाइम, जैन केव बना था, कहा बना था भाई, उधैगिरी, उधैगिरी, खन्डगिरी, उधैगिरी Harley में ये बन चुका था, ठीक है, अब, जो आपका, ओरिया टेमपल होता है, यह नगारा स्टाइल का ही, नगारा style का modification होता है इसके एक दो term होते हैं वो रख लो याद तो इसमें क्या बोलते हैं सिखर को dual बोलते हैं थोरे से अलग shape का होता है but almost नगारा style ही होता है शिखर को dual बोलते हैं मंडप को JAG मोहन बोलते हैं JAG मोहन इस तरह से इनका अपना एक indigenous नाम है और थोड़ा थोड़ा सा different रहता है ठीक है तो orisha style में आ गए है यह हो गया नगारा style अब इनके जो major temples है वो देख लेते हैं एक राजारानी temple है राजारानी temple है ठीक है राजारानी temple आजारेडीम बना था वो नेश्वर में है यह जो दूस रहा है लिंगराज temple लिंगराज temple ये भी इसी टाइम बना था और इसको जो डाइनास्टी बनाई थी उसमें दो डाइनास्टी थी इसलिए बता दे रहा हूं एक सोम वंसी डाइनास्टी थी ठीक है एक इस्टन गंगास थे सोम वंसी और गंगा डाइनास्टी गंगा डाइ जरूरी है, ऐसे ही नहीं पर आ रहो हूँ, आपको लग रहा हूँ वह time pass कर रहा हूँ, time pass हो नहीं रहा है, very important, ठीक है। पूरी जगनात पूरी तो पता होगा, पूरी में अभी जो जगनात भगवान का पूजा होता है, वो जगनात पूरी टेंपल है, very important, और जो सबसे अलागी सब टेंपल ही है बट एक टेंपल जो काफी नाम में है और काफी I guess आर्किटेक्टर के वाई से या कल्चर के वाई से साहथ सबसे इंपोर्टन यह है सन टेंपल सन टेंपल है कोनार्क में कोनार्क में इसको ब्लैक पगोडा भी बोलते है क्योंकि इनका जो पत्थर वत्थर है वो कुछ ब्लैक कलर टाइप का है सन टेम्पल कोनारक में ब्लैक पगोडा ठीक है इसमें रत बने हुए रत चैरियट एन वील ठीक है और तो कुछ इसमें जानने का ज़र्वत नहीं है और ये बना कब था 13th century AD अच्छा जो आपका Orisa style of architecture है Orisa style of architecture में जो मंदिर होता है उस पे मिथुनाज बने होते हैं carvings, erotic carvings जो मिथुनाज होते हैं वो मंदिर पे बने होते हैं ये सेम चीज खजुराओं में होता है बट दोनों में अंतर है दोनों में अंतर क्या है जो आपका Orisa का जो style है उसमें जो मिथुनाज होते हैं मिथुनाज ये केवल outer outer walls पे बनाए जाते हैं जैसे घर है या मंदिर है तो मंदिर के बाहर के walls पे बनाए जाते हैं अंदर के walls पे नहीं बनाए जाते हैं ठीक है उसका reason और जब की खजुराओं में देखोगे तो खजुराओं में अंदर और बाहर दोनों बनाए जाते हैं तो पता नहीं बट Orisa style में कुछ लोग ये interpret करते हैं वो एक तरह से sign है कि आप eroticism और erotic behavior को मंदिर में आने से पहले walls पे लगाने को मतलब वहाँ पे entry बन वहाँ से आप एकदम pure होके हो ऐसा यहाँ बोलते हैं but interpretations है maybe जो भी reason हो बट ये केवल outer walls में मित्धुनाज का use करते हैं कि खजराहों में दोनों walls पे use होता है ये आपका orisa style हो गया I don't think यहाँ पे और कुछ भी important है जो आपका और एक eastern में बचता है वो है आपका a home style छोटा सा ही है अहोम असम में है ठीक है इसमें बर्मा आर्ट प्लस लोकल अपने नौर्थीस्ट का प्लस पाल आठ इन तीनों का influence रहता है इसमें एक मंदिर काफी important है जिसको याद रखना है कामख्या देवी मंदिर ये बहुत important है इसको याद रखना परेगा कामख्या देवी इसका shape थोड़ा अलग होता है देख लिजेगा बर्मा आर्ट और पाला आर्ट के मिलने के कारण जो इनका architectural style है वो कुछ unique ही निकल के आए थोड़ा कर्व सा होता है अलग size shape है इसमेर आप उसको image जरूर देखिएगा ये आपका a home style है ठीक है और तो कुछ इसमें है नहीं अब अपन वापस आ जाते है जो अपना code चल रहा था पलवाज चालू क्याज ये सब cover हो चुका था गुपताज हो गया था तो अब जो बचते हैं major उस era में वो बचेंगे चोलाज, होईसालाज ये अरास्कुताज भी होई चुका है तो ये cover कर लेते हैं तो इसमें चोलाज चोलाज को कई लोग कई लोग इंडिया का greatest temple builders मांगते हैं पलवाज के style का इनके style पे काफी important असर परा था यानि पलवाज को succeed किये थे चोलाज वहाँ पे तो जो चोलाज है ये जो art वाला face बोल रहा हूँ 9 to 13 century AD की बात कर रहा हूँ हलांकि चोलाज पहले भी थे ये imperial चोलाज की बात कर रहा हूँ चोलाज का एक अर्ली चोलाज भी होते हैं ठीक है उसके बीच में कालवरा से जाता है चोलाज थोरे disappear छोटे से हो जाते हैं फिर से re-emerge करते हैं इंपीरियल चोलाज इनको बुला आता है 9 to 13th century AD पलवाज का आठ का यहाँ पे continuation होता है और द्रविड स्टाइल द्रविडा स्टाइल चोला में पीक करता है इस दपीक दए एपिटम इससे अच्छा द्रविडियन स्टाइल में मंदिर हलांकि again subjective opinion है but most of the people मानते हैं कि चोलाज सबसे अच्छे मंदिर सबसे सुन्दर दिखने वाले मंदिर सबसे grand मंदिर चोलाज ने बनवाया है ठीक है चोलाज का जो early phase है early phase में marked पलवा influence दिखता है इनकी मंदिर में जिसका एक example है अलांकि वो ऐसे important नहीं है बट उसमें पलवा का influence बहुत ही major है जिसका नाम है विजय यला चोला स्वरम विजय यला चोला स्वरम बाई नाम देख रहे हो याद रखने में दिक्कत तो होगा ही इन हाँ सामने लिखा रहेगा तो पहचान जाओगे विजय यला चोला स्वरम टेंपल इस टेंपल में काफी initial टेंपल था चोला डाइनस्टी में जो imperial चोला जाए और इसमें पलवास का काफी influence दिखता है उनके culture और उनके architecture style का हलांकि with time इस चीज से free हो जाते है ठीक है और उसके बाद जो greatest achievement चोलास का है वो दो टेंपल है ब्रेदेश्वर टेंपल और गंगाई कॉंडा चोलापुरम टेंपल ठीक है तो ये दोनों एक बार कर लेते हैं तो जो अगला है वो है ब्रेदेश्वर टेंपल इसको तंजोर टेंपल भी बोल सकते हो ठीक है राजा राजेश्वर टेंपल भी बोला जाता है राजा राजेश्वर जो इसको बनवाए राजा राजेश्वर और गंगाई कॉंडा चोलापुरम जो अगला बताऊंगा ये दोनों main temple है इनके तो ये राज़ा राजेश्वर temple है इसके बारे में कुछ बताऊंगा तो जो सबसे पहले चीज़ बताऊंगा कि इसमें पहले तो 70 मीटर हाइट का विमान है बहुत उचा है ठीक है इसका जो main आपका विमान है उचा है बाद में हम देखेंगे जब हम और South Indian में देखेंगे तो वहाँ क्या होगा gate core जो मंदिर है उससे उचा gate बनने लगेगा नाइकाज में ठीक है आपके पांडेयाज में लेकिन चोलाज में यह नहीं था चोलाज तक पलवाज और चोलाज में जो core मंदिर है वो उचा बनता था बाद में gate उचा बनने लग जाएगा later dynasties में बट इनमें ऐसा नहीं था 70 मीटर का विमान था ठीक है उसके बाद pyramidal है काफी straight उठता है एकदम ऐसे सीधे से उसमें curve नहीं है एकदम सीधे से उठता है ठीक है तो pyramidal हो गया इसमें जो आपके नंदी है शिव का मंदी रह चुकी तो नंदी बाहर monolithic यह इंडिया के second largest monolithic नंदी है अब आपको लग र होगा कि first largest कौन है monolithic second largest monolithic नंदी बुल ठीक है तो जो first largest है उले पाक्षी टेंपल में वह आगे बताएंगे भी यह second largest है तीसरा चीज़ पता है यह granite में बनाया गया था जबकि granite वहाँ नहीं पाया जाता है granite hard होता है थोड़ा तो granite तो काफी resilient भी है यह granite में बनाया गया था और इसमें कुछ बताने लाइक है नहीं एक चीज़ और है कि इसमें ब्रिदेश्वर टेंपल के बारे में एक लाइन और लिख देता हूँ जो अभी बताना ही था इस टेंपल में तंजोर टेंपल में ब्रिदेश्वर टेंपल में राजा राजेश्वर टेंपल में पिलर्ड हॉल देखने को मिलता है पिलर्ड हॉ and sculptures अब ये जो पिलर्ड हॉल है ना पिलर्ड हॉल यानि आप माल लो की जैसे आपका मंदिर है गर्वगरी है तो उसके सामने जो पूरा पिलर्ड हॉल है आगे बरा सा मंदब ठीक है उसके हॉल्स पे जो sculpture है उसमें नाटिर सास्तर से चीजें लेके sculpting की गई है तो मैं भी वहाँ पे dance once organize कराया जाता होगा religious obviously ठीक है या social activity की तरह भी who knows पिलर्ड हॉल और sculpture जहाँ पे नाटि सास्त की चीजें डेफिक की गई है जो अगला temple था वो गंगाई कॉंडा चोला पुरम टेंपल गंगाई कॉंडा चोला पुरम टेंपल ये राज राज के बाद उनके संतान राजिंदर चोला ने बनाया था राजिंदर वावु का है ये राजिंदर चोला जी ने बनवाया था इसको राजिंदर चोला जी थोरा सा बदलाव की बोले कि यार पिताजी पूरा सीधा बन वा दिये तो बोले यार मैं हलका सा कर्व से इंट्रोडियूस करूँगा तो ये हलका कर्वड है ये मेजर अंतर है उसमें और इसमें किसमें? टंजोर टेंपल और इसमें मेजर अंतर है कि ये हलका सा कर्वड है बाकी कोई और इसमें कुछ जानने लाइक नहीं है यह इनका मेजर था अभी अपन चैन से बर सकते हैं आगे किस पर जो अगला है पंडिया भाई पंडियाज को छोड़ दोगे क्या पंडियाज वित इंपोर्टेंट है यार पंडियाज काफी इंपोर्टेंट है काफी लंबे टाइम तक रूल किया 14 से लेके आपका हो जाएगा 14 बोल रहा हूँ भाई 14, 15 जो भी है 15 के रख लो मुद्धे पाते हैं पंडियाज ने केव्स बनाये थे यह तुम्हें बता ही दिया था पहले पंडिया में भी काफी लंबे जैसे चोलास थे एक टाइम रूल किये फिर थोड़े वीक हुए फिर और रूल किये सेम पंडियाज का भी कहानी था बीच में ना एक्च्वली साउथ इंडिया जो आप प्रॉपर तमिलाडू और केरला जाओगे उसमें ये तीन डाइनास्टी चलते हैं और बीच में एक एरा आता है 300-400 साल का कालवरास एरा जिसको बूलते हैं उसमें एक अलगी ग्रूप इमर्ज होता है तब तक ये लोग पूरे खतम नहीं होते हैं फिर वो एरा खतम होता है ये वापस से रिसर्जन्स हो जाता है पांडियास चूलास का तो ये वही है मुद्दा थिक हैं अब इसमें जो आपका केव सोगी गया था ये सब तो किया हुआ है अब आपका इनका टेम्पल्स पे आ जाते हैं केव इनका फिर से बताऊं कहा है केव तो किया हुआ है न, लो यार लिखी देता हूँ, ये सुरू में करवाये थे न, इलाडी पट्टम, भाई पाँच पाँच वार एकी चीज करवा रहा हूँ, तिरुच्ची सितुन वसाल और इलाडी पट्टम, ये हो चुका है, अब आते हैं अपन मेन इनके मुद्दे पर टेंपल, टेंपल जो इनका मीन है, वो है मिनाक्छी टेंपल, मिनाक्छी टेंपल इनका मीन चीज है, मिनाक्छी टेंपल, मिनाक्छी टेंपल जो है आपका, वो मदुरही में है, मदुरही, मदुरही में पारवती जी को डेडुकेटेड है, मदुरही में टेंपल बना ह पांडियाज का ठीक है और इसी में देखते हैं गोपुरम वोपुरम का साइज बढ़ते हुए ठीक है एक दो और इंपोर्टेंट है वो लिख देता हूँ यह जो मिराक्षी टेंपल है यह एक चीज स्पेसल इसमें इसमें 14 गोपुरम है गोपुरम मतलब साउथ इंडियन मंदिर का गेट 14 गोपुरम बनाएगा एक के बाद एक एक के बाद एक 14 गोपुरम है टोटल 14 for all my people who are not understanding in the 14 गोपुरम ठीक है अभी चले आगे टेंपल यह हो गया मिनाक्षी और दो तीन जो और नाम एक दो रट लो रट रहा है तो नहीं भी रट होगे चलेगा क्योंकि सवाल अगर आना होगा तो मिनाक्षी टेंपल आएगा मैं बता दे रहो चिदम बरम टेंपल चिदम बरम टेंपल है और एक स्रीरंगम टेंपल है यह भी बनवाए थेल हो देख लीजेगा मन करें तो आपकी इक्छा आपका स्वाद बाकी पांडेयाज में यही अपने देखने जरूत है मिनाक्षी टेंपल मदरोई में परवती जी डेडिकेटेड है 14 गोपुरा में गेट में में स्पेसलाइजेशन यही है इन फैक्ट जो लास्ट गेट इसमें जुरेगा वो नाइकास जोडते है वो अपन देख लेते है ठीक है अब जो एक किंडम है यह भी मंदिर बनाने में माहिर थे इनका नाम था होई सालाज होई सालाज चालुकिया डाइनास्टी के बाद डिकलाइन के बाद आपके मैसूर रीजन में इमर्ज करते है मैसूर रीजन में इमर्ज करते है करणाटक ठीक है करणाटका राइट और इनके जो इंपोर्टन मंदिर है यह I guess ठीक है जगा देखने दो होई सालाज में आपके बैलूर हालविध हाँ ठीक है बैलूर हालविध और सोमनात्पुरम में है अच्छा पहले क्या बताया था ये किससे इंफ्लूएंस्ट हुए थै गडग स्टाइल से गडग से इंफ्लूएंस्ट है गडग किन का था western चालुकियाज का western चालुकियाज उनके स्टाइल से influenced है और बताओं तो यार ये format अपन सेम रखेंगे ना एर तुरह देखने में अच्छा सा लगता है घडग influence western चालुकियाज और उसके बाद जो इनका main चीज था क्या लिखते हूं गडग influence western चालुकियाज हो गया और और क्या था इन में यार बस कुछ नहीं इनका एक temple का नाम बता देता हूं temple इनका था केशवा temple और होई साला जो नाम है होई सालेश्वर होई सालेश्वर होई साला और जो और इस्वर होई सालेश्वर temple ये देख लो हो गया गतम भाई सारे dynasty ऐसे उरेगे तो कुछ पर होगे कैसे इन में परना परेगा थोरा क्योंकि ये कुछ अलग कर रहे थे जो अलग करेंगे वो परना परेगा होई सालास क्या कर रहे थे ये अपन थोरा सा देख लेते हैं होई सालास सबसे पहले soft soap stone यूज करते थे मंदिर बनाने के लिए जिसके कारण इनकी मंदिर जो है soft soap soap stone यूज करते थे इसके कारण sculpting इस पे काफी easy थी तो काफी अच्छी और heavy हुई है sculpting is very heavy ठीक है दूसरा जो इनका base था मंदिर का मालो जैसे मंदिर बना रहे तो उपर से यदि मैं देखूँगा तो base ऐसे ऐसे हो जाता था star type ठीक है तो इसलिए जो base था इसको still it plan बोलते हैं star like star like plan था दूसरा ये south india में होने एक बाग जो जगती यूज़ करते थे जगती क्या था platform जो north india में यूज़ होता है नगारा style वे कि platform पे रखके मंदिर बनता है ये जगती यूज़ करते थे मंदिर बनाने में ठीक है इसलिए ये dravid style नहीं है कौन सा है वेसारा style क्योंकि इनमें north और south दोनों का elements पाया जा सकता है और दोनों missing and दोनों coming ठीक है तो वेसारा style हो गया इसमें स्टीलेट प्लैन हो गया दूसरा इनकी मंदिर ड्वार्फर है मतलब थोड़ी छोटी है ड्वार्फ है compare to बाकी उस time में चोलास जैसे बनाये ये सब उची बिल्डिंग्स बनाते हैं ये छोटी बनाये और उसमें हर जगा बहुत हेवी सकल्प्टिंग किये हैं ड्वार्फ अब जैसे पंचायतन style परे थे पंचायतन style में क्या था कि एक primary dT था और 3-4 dT और रखके 5 जोड़के पंचायतन style बनाये जाता था वैसे ही इनका एक कुटा दूई कुटा मंदिर बनता था अब ये क्या है ये एक बार समझ लो जैसे मैं क्या बोला कि पंचायतन style में एक main मंदिर होगा मालो विश्नु भगवान का मंदिर है तो विश्नु जी main होंगे और 4 और बगवान होंगे इन में क्या होता था कि तीन भगवान का मंदिर combined बना दो और तीनों को equal बना दिये और इस सब को एक ही building में include कर लिए तो ये त्री कुटा हो गया दो होगा तो दूई कुटा हो जाएगा एक होगा तो एक कुटा हो जाएगा बात समझे जैसे पंचायतन नौर्थ में evolve किया था पंचायतन style एक तरीके से वैसे ही आपका इन में होई सालाज में एक कुटा दूई कुटा तीन कुटा इसमें क्या होता था कि सारे जो shrines हैं उसमें कोई primary और secondary shrines नहीं होता था सब को एक ही temple complex में include करके अपन जोड लेते थे और combined वो बनाते थे आपके temples तो ये इनके कुछ specialized features हैं और तो I don't think इसमें कुछ पढ़ने की जरूरा था इतना कर लोगे यार तो सब हो जाएगा इससे ज़्यादा होई सालाज नहीं है कहानी लिखा हुआ है पूरा और बाकी तो कुछ बचता नहीं है इसमें बाकी आपको timeline एक बार लिख लो 11 से 14th century AD तक इनका कहानी चलता है ठीक है? वे सालाज भी हो गया तो बचता ही क्या है? अब तो खतम करने पा चुके हो अब थोड़ा नौर्थ में आ जाओ या नौर्थ को अपन निगले करके चल रहे हैं तब चंडेलाज खजु राहो खजु राहो टेंपल भाई इसको कैसे छोड़ सकते हैं अपन? चंडेलाज खजु राहो ये जो टेंपल बनता है ये चंडेलाज बनाते है नाम में लिखा हुआ है इसमेंट कोई बात ही नहीं है चंडेलाज में ठीक है 85 टेंपल बने थे हलांकि अब 25 रह गए है 10th 11th century AD में था 10th 11th century AD में था 85 टेंपल थे 25 लेफ्ट अभी है ठीक है इसमें जैन और हिंदुईजम दोनों का influence है जैन में बोलू तो 64 योगिनी मंदिर है एक 64 योगिनी मंदिर जो अगला इसमें होगा वो कंदरिया महादेव कंदरिया महादेव लक्षमना टेंपल लक्षमना टेंपल ये सारा नाम याद रखना पड़ेगा कोई और चारा नहीं है पारसवनाथ और विश्वनाथ दो और बच्चते हैं इंपोर्टेंट पारसवनाथ टेंपल और विश्वनाथ टेंपल याद करना पड़ेगा ये चार पाच टेंपल है इसमें आपको जैन इंफ्लूएंस दिखता है बाकी प्रैमेडली हिंदू है और इसमें लक्षमा ये पहला इंपोर्टेंट चीज ये पूरा नगारा स्टाइल फॉलो करता है पूरा प्रॉपर नौर्थ इंडियन स्टाइ दूसरी चीज नगारा स्टाइल लिख दिया दूसरी चीज पंचायतन स्टाइल यहां पर काफी देखने मिलता है जैसे लक्षमना टेंपल हो गया हलांकि चालुकियास के जो दुर्गा वह बताया था आपको केव में दुर्गा टेंपल वहाँ पर पंचायतन दिखता है याद रखना चालुक्याज वे सारा है न तो वो चालुक्याज क्याज साउथ इंडियन एलिमेंट भी लेंगे नौर्थ इंडियन भी लेंगे तो नौर्थ इंडियन पंचायतन दिखता है चालू कियाज में भी, यहाँ भी दिखता है पंचाइतन स्टाइल आपको दिखेगा जैसे लक्षमना टेंपल यह सम्में ठीक है, नगारा स्टाइल हो गया पंचाइतन स्टाइल हो गया और मिथुनाज जो इरोटिक पेंटिंग्स हैं, वो inner plus outer, दोनों walls पे दिखती है जबकि ओरिसा में केवल कहाँ दिख रही थी outer walls पे, ठीक है इसमें और कुछ बचता है, क्या कुछ नहीं बचता है, तो बढ़ जाते हैं, ज्यादा टाइम नहीं लेते हैं, हजार वजार AD 950 AD के आसपास यह सब काम चल रहा अपना, ठीक है चंडेलाज के बाद ज्यादा नहीं है इनका सोलंकी थोड़ा सा इसको देख लो सोलंकीज, सोलंकीज का माउंट आबू में दिलवारा टेंपल सोलंकीज का भी एरा यही थायर 10th century AD के आसपास रख लो सेम टाइम, जिस टाइम उधर यह चल रहा था यहाँ पर सोलंकीज जो आपके चालू क्यास थे चालू क्यास के डिकलाइन के बाद निकले हुए ग्रूप माने जाते है ठीक है वो डिबेट है माउंट आबू पर जो दिलवारा टेंपल जैन का बताया था वाइट मारवल में वाइट मारवल में जो बना था माउंट आबू पर दिलवारा जैन टेंपल यह अपने भाई साब बनवाये थे सोलंकीज और जो अगला था वो मुधेरा टेंपल गुजराथ मुधेरा सन टेंपल मुधेरा सन टेंपल जो है गुजरात भी काफी मतलब ये भी काफी अच्छा दिखने वाला मंदिर है इस एज में हलागी लोग मंदिर नहीं जाना चाहते मटिर सच में ही अच्छा है देखोगे तु जाने का मन करेगा ठीक है तो मुधेरा टेंपल मुधेरा टेंपल में स्टेप्ड वाटर टैंक देखने को मिलता है स्टेप्ड वाटर टैंक टैंक नहीं है भाई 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 गलत बोल दिया स्टेप्ड वाडर पॉंड जील टाइप का पूरा पानी बना के steps है काफी अच्छा देखने में लगता है देख सकते हो plus जो main मुद्धा है जब equinox आता है यह ऐसे बनाया गया है कि equinox के दिन पूरा sun rays falls on the dt in गर्वग्री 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 में जो dt है equinox के दिन सूरज का रोशनी सीधे उनके उपर जाता है और इसको और कुछ तो नहीं बताना इसमें नहीं इसको सूरी कुंड भी बोलते है बस और कुछ याद नहीं रख रहा है इतनी सी चीजे यार दो दो लाइन है दो दो लाइन बस दो लाइन रट होगे आर्ट अन कल्चर में सारे नमबर पा जाओगे चिंता कोई करनी ही नहीं है अभी अपन आ जाते हैं अल्मूस्ट जो लास्ट चल रहा है अपना विजय नगर में spelling mistake का scope नहीं है विजय नगर अंपायर का आर्किटेक्चर तो विजय नगर जो है अगर आप देखोगे तो विजय नगर एक तरीके से आर्किटेक्चरल कॉन्फ्लूएंस है इस टाइम में विजय नगर देखोगे विजयनगर थोड़ा लेट है 15-16 सेंचुरी के आसपास चल रहा है 15-16 सेंचुरी इस टाइम में जो आपके बाहमानी किंग्डम है मुगल है सारे लोग आ चुके है तो इनका जो आर्किटेक्ट्चर है इसमें कॉन्फ्लूएंस है कॉन्फ्लूएंस किसका है all previous dravid style plus Islamic influence भी इनकी आर्किटेक्ट्चर में आपको देखने को मिलेगा आर्च वार्च का use किये है यह ठीक है आर्किटेक्ट्चर में अगर आप देखोगे तो इसमें आपको वो भी देखने को मिलेगा इनका जो प्राइमिरिया था वो हम्पी था इनके मैं temples की बात करूँ तो विधर्व temple और विध्थल स्वामी temple यह सब important है कर लेते हैं तो इनके temples की बात करूँ तो विधर्व और विध्थल स्वामी विध्थल स्वामी temple विध्थल स्वामी temple और विधर्व temple दो आपका important है विठल स्वामी जो है हम्पी में है और ये लेपाक्षी में है ये है विठल स्वामी आपके विधर्व हो जाएगा लेपाक्षी और यहां हो जाएगा विठल स्वामी आपका हो जाएगा हम्पी में राइट अब अभी जब मैं आपको चोलाज परहा रहा था तो वहां बताया था तंजोर टेमपल जो भ्रियत देश्ट टेमपल है वहाँ पर नंदी बुल है वह सेकेंड लार्जेस्ट लुटीदिख बुल का है largest लिपाक्षी टेमपल का है largest आर्किटेक्चर में भी ग्रेनाइट यूज होता था, लार्जेस्ट मोनोलिथिक बुल था, अब इनके आर्किटेक्चर के 3-4 एलिमेंट से जो अपने को डिसकर्स करने, पहला है कल्यान मंडप, कल्यान मंडप ये बनाते थे जिसका नाम था, जो किस काम आता था, मैरेज हॉ ठीक है, उसके बाद ये अम्मान स्राइन बनाते थे, अम्मान स्राइन क्या होता था, जो प्राइम स्राइन है, सेकेंडरी स्राइन्स, मालो एक मंदिर में जो प्राइमरी स्राइन है, उसको छोड़के, बाकि अम्मान को सेकेंडरी, अमानस राइन्स हो गया 3-4 इम के टर्म है एक राए गोपुरम है राए गोपुरम गोपुरम मतलब गेट और जो विजये नगर जब गेट बनायाी वही गेट जो बाकी लोग गोपुरम बोलते हैं वो जब विजये नगर बनायेगा तो हम उसको राय गोपुरम बोलेंगे कृष्ण देव राय के रस्पेक्ट में ऐसा ही है राय गोपुरम गेट्स को बोलते है ठीक है इसके बाद एक hall of music hall of music hall of music and dance था वो hall of dance दिखता है जहाँ पे pillar का एक hall बना गया है जहाँ सिवजी है और सिवजी के आसपास dance वाले सारे images बने hall of dance भी है सिवा प्लस dancing elements ये भी एक रख लेना ये सब चीजें अगर पूछे कहां मिलता है भाई कुछ है ही नहीं सिंपल सिंपल बोल रहा हूँ difficult फालतू का बना के रखे हो और एक और वसंथ मंडप ये लास्ट टर्म बता रहा हूँ वसंथ मंडप वसंथ मंडप मतलब open pillar hall इतना चीज याद करना परेगा कल्यान मंडप marriage hall है अमान स्राइन सेकेंडरी स्राइन है राइगोपुरम gates है hall of dance सिवा प्लस dancing elements है और वसंथ मंडप open pillar hall है अगर मैं बात करूँ पहले की तो जो pillar की मैं detail में बात किया था वो बात किसकी किया था चोला से चोला जब तंजोर में बनाए थे तो अपने मंडप में pillar डालके वहां dancing space रखे थे और जो आपके नाट सास्त है उसके elements को वहां पे depict किये थे वो pillar बनाने वाला tradition विजयनगर ने भी तो विजयनगर काफी चोला से देखे गात influence थे ग्रेनाइट भी यूज़ कर रहे थे अब pillar भी यूज़ कर रहे है ठीक है यह pillar का खेल इनके जो बाद आये थे नाइकास वो अलग लेवल पे ले जाएंगे उसको अलग लेवल पे आपको नाइकास ले जाएंगे तो next अपने जो है वो है नाइकास नाइकास विजयनगर के बाद उसी एरिया में आये थे उन्हीं के future tree हुआ करते थे बाद में थोरे दिन सासन भी किये तो ये लोग क्या करते थे नाइकास ये ज़्यादा नया का इंस्ट्रक्शन नहीं किये ये क्या किये कि जो मंदीर बना हुआ है उसी गोपूरम बरहा दो और गेट बढ़ा बढ़ा बना दिये तो इस चकर में जो आपका मिनाक्षी टेमपल है उसका largest गोपुरम बाहर जो बना है बहुत massive gate ये नाइकाज बनवाए थे मिनाक्षी टेमपल जो पांडियाज बनाए थे उसमें ये लोग gate add कर दिये ठीक नीं मिनाक्षी टेमपल का गोपुरम ये add करते है नाइकाज और जो इन में distinct element था वो क्या था पता है यह 100 या फिर 1000 पिलर वाला structure या मंडब बनाते थे 1000 पिलर डलवाते थे और यह direct पूछा जाएगा कि पिलर सेंट्रिक पूरा structure नाइकाज का काम था ठीक है और तो कुछ है ने एकाड टेमपल खुद भी बनाये थे वो लिख दे रहा हूँ आपको सुन्दरेश्वर टेमपल सुन्दरेश्वर टेमपल नाइकाज ने खुद बनाया था ठीक है मिनाक्षी टेमपल आपका हो गया 17th century में मिनाक्षी टेमपल में गोपूरा में आड कर दिये यह लोग जो की पहले से बना था थे ये विजयनगर के बाद इमर्ज किये थे चेला थे उनके तो वो लोग जो करते थे ये लोग भी वही करते थे तो पिलर इनको बनाना था तो पिलर बना दिये उसमें गोपूरा में आड कर दिये पंडिया वाले में यहाँ पिलर डाल दिये और लास्ट में एक मंदिर खुद भी बना डाले तो मूटा मोटी यहाँ पर नाइकास खतम होता है अब अपना बचता है इंडो इसलामिक आर्किटेक्चर और उसके बाद ब्रिटिश वाला करके आर्किटेक्चर खतम कर देते हैं ठीक है आर्किटेक्चर अब इसके बाद ख इंडो इसलामिक आर्किटेक्चर ठीक है इसमें टोटल चार अपने कुछ चीज़ें पढ़नी है इंडो इसलामिक आर्किटेक्चर में वो चारों मैं एक बार आपके लिए लिख दे रहा हूं जो पहला है वो आपका डेली सल्टनत डेली सल्टनत स्टाइल जो दूसरा है वो डेकन स्टाइल जो तीसरा है उसका नाम है रीजनल स्टाइल और जो चौथा है वो अपना है मुगल स्टाइल राइट यह चारों कर लेते हैं उसके बाद ब्रेटे सर्च करके आर्किटेक्चर क्लोस कर देंगे तो बिना टाइम वेस्ट किये हुए अपन सीधे चलते हैं तो अब जब टर्क्स आए जो पहले लोग अपने मुसलिम सबसे पहले आया तो यह लोग जो स्टाइल आफ आर्किटेक्चर लेके आए अगर मैं उसकी कुछ फीचर्स की बात करूं जो बाद में इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर के फीचर्स बने उसको एक बार देख लेते हैं समझने में इजी रहेगा पहले नो हुमन रिप्रे प्रोहिबिट करता है आदमिक बनाना तो वो बंद कर दिये जो सेकेंड चीज है सेकेंड चीज क्या है आर्च और डोम्स इंट्रोड्यूस किये गए जो टर्क्स थे उस टाइम में वहां पे आर्क का यूज होने लग गया था उनके टेक्लोजी में आर्च और वो बता दू क्या होता है तो जैसे माली जे नॉर्मल अपना बिल्डिंग होता है उसमें इसको ट्रिविएट स्टाइल बोलते हैं इसको लिंटल बोलते हैं कुछ आप च्छतवर डालते हो लिंटल डालते हो और ये प्रिवेट स्टाइल है आर्च वाला स्टाइल है वो ऐसा होता है ये इस तरह का gate जो बनेगा इसको archuate style बोलते हैं तो arch को introduce किये gate पे यह आपका arch बना था और dome जो roof होता है तो पहले अपना क्या flat roofs बनता था flat roof इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर इंडिया में जैसे मालो यह है यह है तो इस पे इस तरह का dome introduce कर दिये dome बनाने लग गए ठीक है यह इनका था arch बाट dome introduce किये calligraphy again चुकि जो आपका वो बनता था sculpting होता था उसमें human representation नहीं allowed a calligraphy करने लगे इसमें flowers, leaves यह सब दिखाने लग गए जिसको arbes cue अरे मतलब आर्वेस्क्यू बता दू normal अगर इसको हटाता नहीं हूँ चलो आर्वेस्क्यू दिखाई दे तो आर्वेस्क्यू कुछ नहीं होता है मालो जैसे यह एक panel बनाए है slab है तो इसमें क्या ऐसे ऐसे एक line निकल जाएगा इधर से full पत्ती इस टाइप से बना रहेगा तो ये लोग अपने जो दिवाल वह वालता उस पर ये सब डालने लग गए ठीक है ये डालने लग गए human form दिखाना बंद कर दिए फिर एक pietra dura इसमें क्या करते थे कि मालो दिवाल पर ये डाल रहे तो बहुत सारे पत्थरs multi color के डालके मालो जैसे ये दिवाल बनानी है तो दिवाल पर अलग-अलग design जाता रहे और यहाँ पर पत्थर डाल देगे blue, यहाँ red, यहाँ blue, यहाँ red छोटे-छोटे चम्कीले पत्थर ठीक है? तो वो use करने लग गए प्लस इनकी architecture में क्या? कुछ है क्या simple सी बाते हैं यार ठीक है, जाली introduce कर दिए उसके बाद और देखे तो मिनारेट्स मिनार्स बनाने लग देए, मिनारेट्स यह सब नया introduction हुआ मिनारेट्स मतलर अरे जितना देखे हो मस्जिद या ताजमहल उस पर यह मिनार मिनार्स इसको इंट्रोड्यूस कर दिए उसके बाद gardens चार बाग स्टाइल में अब यह कुछ नहीं मालो यह कुछ बना रहे थे compound बना लेंगे उसमें pond wand डाल के चार टुकरे में garden को बाट देंगे चार और बाग चार बाग हो गया और यहां पर मालो pond wand बना हुआ है तो यहां से यह भी आ गया कि pond swans इनके architecture में आने लग गया tombs बनाने लग गये tombs बनाने लग गये forts यह introduce हुआ ठीक है तुगलग का बाद जैसा पहला fort city था तुगलग जो बनाए थे इंडिया का tombs बनाने लग गये कि डेथ के बाद उस पर tombs बनाने लग गये और अगर इसमें और इनका distinctive feature पूछोगे तो और तो कुछ था नहीं यहीं सारी चीज़ें थी अच्छा यह तो हो गया कि यह क्या क्या लेकर आए बट इसमें कुछ-कुछ indigenous यानि इंडिया से भी चीज़ें पिक की गई indigenous fusion Indian जो आर्किटेक्चर था उससे कुछ-कुछ चीज़ें ली गई जिसमें सबसे prominent कौन सा था खतरी खतरी राजपूत स्टाइल से लिया गया था अब खतरी सोच रहे होगा क्या है कुछ नहीं जैसे मालो मिनार बनाए यहां पर नहीं देख्यों कैसा खतरी सा होता है जिसमें सिपाही आपको लगता होगा खारे होते हुँगा उसे को छत्री बोलते हैं ठीक है छत्री जो गया लोटस बेटल जो इंडियन आर्किटेक्चर वी यूज़ उस होता था जैसे यह डोम बना रहे हैं तो यहां लोटस पेटल इसके उपर लगा रहे हैगा ठीक है वहां पे lentils का heavy use है regional kingdom में तो lentils का भी use lentils को combine करने का कोसिस की है या फिर अकबर में जाओगे तो अकबर कहीं कहीं पर dome का use करने एक बजाए अपना पुराना tribute structure का use करते है तो खुल में लाके fusion भी हुआ यही मोटा मोटी distinctive features है तो अगर मैं distinctive features एक बार पूरा कम्प्लीट बोल दूँ उसके बाद मिनार चारवाग पॉंड्स पॉंड्स अंदर यूज करते थे गाडन यूज करते थे यह सब तो होई गया है ठीक है टोंब फोर्ट और इंडिविजियस जो आपका इंडिजीनियस यानि जो इंडिया का पहले सार्किटेक्चर चल रहा था उसमें कुछ चीजें पिक है जैसे कि छत्रीज लोटस लिंटल यह चीजें ठीक है यह आपका फीचर हो गया अब हम सीधे स्टार्ट कर सकते हैं सल्तनत तल्तनत आर्किटेक्चर अच्छा इसी को इंडो सार्सेनिक भी बोलते हैं इंडो सार्सेनिक अब आप इंडो सार्सेनिक बाद में ब्रिटिसर्स भी इसको यूस करेंगे सार्सेनिक इंडो इस दी वर्ड यूस पर इंडियंग एंड सार्सेनिक मुस्लिम्स को बोला जाता है उधर ब्रिटिसर्स बोल रहा है यूरूपियंस ला इंडियंस और सार्सेनिक मुस्लिम्स मुस्लिम्स अरे अर्ये गंदर यह से हो रहा है रो को अच्छे से लिख दे र हिंदूज या फिर इंडियन्स बोल लिजिए दोनों में से कोई भी आप यूज कर सकते हैं उस जमाने में और सार्सेनिक यूज करते तक मुस्लिम के लिए इसको इंडो सार्सेनिक भी बोला जाता है शुरू में इसमें तरक्स आये थे अपने यहां जो स्लेव डैनास्टी आ क्या क्या ओ को एक कोवते का इसल्हां मुस्ख मस्जिद बना वो इस नाइम में बनाया गया और जो दूसरी चीज है वो कुटुब मिनार यहां पर पहले जैन टेंपल था कुबत इसलाम मौस की जगह कुटुब मिनार की जगह हिंदू टेंपल था थो उसकी जगह फ्लेव डैनस्टी में इल्थुत्मिस जो आते हैं वो ये दोनों चीज कराते हैं इसके बाद इनके डैनस्टी में एक जो सिग्निफिकंट चीज है वो है बल्वन का टॉंब बल्वन बाद में राजा बना इलतुतमिस जो आपके स्लेव डैनास्टी कोई ममलूक भी बोलते हैं ममलूक डैनास्टी इन में एक बंदा था बल्वन जो इनका राजा था बल्वन का टूंब बना मकवरा टूंब इसमें फर्स्ट ट्रू आर्च यूज किया गया आर्च वही आर्च बताया यह हुआ आपका गेट पे यह यह ठीक है पहला ट्रू आर्च बल्वन के टूंब में यूज होता है यह याद रख लो ए डैरेक्ट ए क्विश्चन है बल्वन के टूंब में फर्स्ट टू आर्च यूज होता है ठीक है राइट तो आपका स्लेव डैनास्टी के बाद अगले कोन आते हैं अगले आते हैं खिल जी जो अपने कल्चरली इंपोर्टेंट है आपन बास उसी डिस्कस करेंगे ज्यादा इधर उदर हिस्टी नहीं पर रहे हैं तो इसमें अलावदीन खिल जी दो चीज़ें की हैं पहला कुवते इस्लाम लिखी दे रहा हूं भाई पिछले इस्लाइट पर बनाया था इल्टु इल्लार्ज किया इस मौस को बरा किया उस टाइम में हो सकता है जब नहीं नहीं इलतुत में साय हो तो मुस्लिम पॉपलेशन बहुत छोटा हो दिल्ली में तो वह उतने से मौस से काम हो जा रहा था लेकिन बाद में और बड़े की ज़रूत परित अलावदीन भाई उसको ए ठीक है आर्किटेक्ट्रली काफी इंपोर्टेंट है ठीक है अलावदीन खिल जी नतिंग मच इंपोर्टेंट इतना से आपका काम हो जाएगा अलावदीन खिल जी बाकी खिल जी इसके टाइम एक दो चीज़ और हुए एक सिरी फोर्ट बना बस याद रख लो सिरी इसलिए बोना जाता है कि इस टाइब पर मॉंगोल से टैक करते थे इंडिया में तो उनके सर काटके फोर्ट के गेट पर लटकाया हो था इसलिए इसको सिरी फोर्ट बोलते हैं और एक होजखास दिल्ली में है जानते हो होजखास यहाँ पर रॉयल टैंक बनवाया दिल्ली फिल्जी के टाइम में यह मेजर चीज़ें आपको आर्किट्रेक्ट्राली ज़रूरी है ठीक है और कुछ बचता है इसमें हो गया कुवत इसलम मौस कुतुब मिनार बल्वन का टॉम हो गया फस्ट रू आर्च तब बनता है ठीक है खिल्जी हो गया अब चलते हैं अगले जो है अपने वह है तुगलक तुगलक में आर्ट इन कल्चर के परस्पेक्टिव से फिर से जब इंसियंट और मेडाइवल परहेंगे तो इनका डिटेल में सब कुछ परहेंगे यहां बस हमको वह चीज़ें आर्किटेक्ट्र के पॉइंट ऑफ व्यू से कल्चर के पॉइ तो अगर इनके बारे में चाहोगे तो यह बत्तर का यूज करते हैं बत्तर अभी बत्तर क्या है थिक लोपिंग वाल तो मालो जैसे एक फोर्ट बनाना यहां पे घरवर है और यह आपका बाउंडरी है थीक है तो जो बाउंडरी होगा इस बाउंडरी की यदि में बात तो यह जो आपका बाउंडरी होगा मालो यह बाउंडरी है अपका ठीक है ऐसा कुछ समझ लो यार यह जो बाउंडरी है अगर इसको हम देखेंगे तो वो ऐसे बनाते थे यह बाउंडरी की दिवाल है जो गेट होगी और यही चारो तरफ से तो यह थिक भी बनाते थे और sloping होता था इसी को बत्तर बोलो था ऐसी दिवाल बनाने पीछे कारण कुछ थे पहला तो इस टाइम में rugged structures बनते थे rugged structures rugged structure पता है क्यों क्यों कि ये medieval time था इस टाइम पर attacks ज़्यादा होने लगे थे मंगोल attack के दर से जो force बनाय जा रहे थे ज़्यादा मजबूत बने इसके लिए पत्तर heavy use किया जाता था और ये बत्तर का structure इसलिए था था कि उनको लगता था कि यार बहुत बड़ी बड़ी उची दिवाल डाल रहे हैं तो stable रहे हैं इसके चकर वे नीचे ये वो डालते थे हलांके engineering wise वो सही नहीं था but anyways उनको लगता था base चोरा कर देंगे तो ज़्यादा stable होगा वैसे भी stable हो सकता था बट उसको जाने दीचे बत्तर हो गया दूसरा जो काम ये किये ये multi-dome roofs लाने की कोसिस किये multi-dome roofs इनके में दिखता है तीसरी चीज जो ये लोग किये वो क्या tapering minarets जो minare बनाते थे same इसमे जब मालो यहां minare होगा तो वो भी tapered होता है tapered मतलब मालो दो तरीके मिनार बन सकती है ना यारी एक ऐसे है और यहां ले जाके कुछ चतरी टाइप का लान दिए एक minare ऐसे भी बन सकता है एक minare ऐसे भी बन सकता है तो वो ये बनाते थे tapered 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 मिनार बनाते थे इसको हटा दो इसकी ज़रुरत नहीं समझने के लिए था तो tapered minarets बनाते थे दूसरा ये arch के principles को lintel के principle से combine करने की कोशिस किये arch प्लस lintel principle इन दोनों को same structure में लाने की कोशिस किये ठीक है और nothing much important here इतना अपना काम का चीज़े हैं और ये grey sandstone यूज करते थे ये पहले जितने थे अपने ये इससे पहले सारे red sandstone यूज कर रहे थे ये grey sandstone यूज करते थे इनका architecture wise इसको हटा दू समझने के लिए था एक ही जगा सारा इनका cover करना है ठीक है ये हो गया और जो इन में कुछ इनके important जो example है इनके architecture के वो तुगलकाबाद पोर्ट है उसके बाद ठीक है तुगलकाबाद फोर्ट है और एक पूरा पूरा स्थेहरी बना दिये थे फिरोजाबाद तुगलकाबाद भी पहला फोर्ट सिटी था ये इनका major कहानी है इसके बाद अपन बढ़ सकते हैं लोदीज लोदीज इसके बाद आये थे अफगान्स थे तो अभी सारा तो करा दिया है सबसे पहले slave dynasty ममलूक होई गए उसके बाद आपके खिलजी होई गए उसके बाद तुगलक होई गए अभी लोदीज लोदीज कौन थे अफगान्स थे इन्ही को हरा के बाद में मुगल्स आएंगे तो पहले लोदीज थे अफगान्स थे ये सासन करने लग गए इन्हों ने क्या किया इनका architecture में double dome introduce किया अब डबल dome क्या है मालो ये आपका एक building है और ये आपका एक building है simple तो single dome कैसे होगा right single dome एक तरीके से ऐसे होगा अरे कुछ नहीं एक normal सा dome उठा दिया right ये single dome में ये उतना शांदार नहीं दिखता है इन्होंने क्या किया इन्होंने इसको ऐसे बनाने कुछिस की देखो difference इसमें क्या एक ऐसा है एक ऐसा है ये dotted रख लो रोको अभी समझ जाओगे तो अगर इसमें देखोगे तो दो dome एक structure यहां से उठता था अब ये इतना बड़ा जाना चाहिए जो यहां से उठा है ये इतना बड़ा होना चाहिए बट फिर थोड़ा उपर जाके वहां से एक अलग radius पर खीच देते थे तो एक देखोगे तो यहां से उठा रहे हैं तो ये इतना बड़ा होना चाहिए था बट वो नहीं करते थे फिर एक छोटे निकाल लेते थे ठीक है ये समझने के लिए था फिर से इसको erase कर दिया जाए केवल वो बना रहूँ जो आपको समझने के लिए जरूरी है double dome इसको बोलते हैं double dome double dome को introduce किये अफगांस जो दूसरी चीज़ ये इंट्रोड्यूस किये वो octagonal octagonal structure तो अफगां का आर्किटेक्चर देखोगे जैसे पुराना किला है दिल्ली में पुराना किला ये सब जो देखोगे इसमें क्या ये जैसे square दिखा रहा है इनका overall building इस टाइप का होता था समझ गए आठ side होगा पुरा जो building होगा वो octagonal होगा और हर face पे जैसे ये एक face हुआ ये एक face हुआ एक face ये हुआ 8 side हुआ न भाई octagonal structure का ये अगर face देखोँ मैं तो जो octagonal structure का एक face होगा इसमें ये लोग तीन आर्च बनाते थे हर face पे ठीक है तो triple arch triple arch on faces हर side पे तीन आर्च बनाते थे ठीक है और कुछ अब इसमें अगर आप देखोगे तो सिकंदर लोधी इसका जो example है सिकंदर लोधी ने आगरा establish किया था आगरा establish किया लोधी garden आप देख सकते हो और जो ये समझने के लिए था ये पुराना किला लिखी चुका हूँ बाकि एक जो important है वो इक्वरनेट पे exactly जो जो चीज़े बता रहो न उक्टागनल शेप है डबल डोम है और उसमें आपका ट्रिपल आर्चेस हैं ये सारी चीज़ें आपको दिख जाएंगी और चारवाग स्टाइल और गार्डेंज भी इसमें लेके आया जैसे लोधी गार्डें ये अभी अपना कहानी दिल्ली सल्तनत का खतम होता है अब जो दूसरा स्टाइल है वो है डेकणी स्टाइल डेकणी स्टाइल में हम दो स्टाइल परहेंगे जो important है ठीक है डेकनी स्टाइल में ये बहामनीज बहामनीज जो की विजयनगर के टाइम पर रूल करते थे विजयनगर के एनमी थे ठीक है बहामनीज उनके दो किंडम में जो आर्किटेक्चर वाइस से इंपोर्टन्ट है एक है आदिल साहिस ठीक है एक है आपके आदिल साहिस ठीक है और दूसरा यहाँ पर आदिल साहिस डिस्कस कर लेते हैं इनका जो जगह था वो था बीजापुर में अब इनके अगर कुछ फीचर्स देखें ठीक है इनके अगर कुछ फीचर्स देखें तो इसमें भी ट्रिपल आर्च है इनमें जो डोम है वो बलवस डोम है तो अगर आप गोल गुमबच खोल के देखोगे तो गोल गुमबच पे जो डोम है वो ऐसा सा है अल्मोस्ट पूरा स्फियर पूरा तो नहीं रहेगा ओवियसली बट मैं अगर अच्छे से बताओं तो माल लो यह यहाँ पर अल्मोस्ट पूरा स्फियर ही वहाँ पर आ जाता है तो इसको बलवस डोम बोलते हैं जैसे कि गोल गुमबच पे हुआ है अच्छा जो ट्रिपल आर्च इनका रहता है उसमें भी एक खासियत है जैसे माल लीजे ट्रिपल आर्च है ट्रिपल आर्च है तो जो सेंट्रल आर्च होगा सेंट्रल यह लार्च होता है बाकी दोनों आर्च से इन दोनों से और इसी से entry होती है बागी बस top style बागी style के लिए entry के बल सेंट्रल आर्ट से होती है और वो सबसे आपका क्या है बरा gateway भी है ठीक है और बागी यह जो आपके मिनार भी डालते है मिनारेट्स यूज होता है छत्री यूज होता है यह सब इसमे लिए गए ठीक है आदिल साही हो गया आदिल साही में गोल गुमबज एक फेमस एक्जामपल है गोल गुमबज ठीक है बीजापूर स्टाइल हो गया आदिल साही के बाद अपन कुतुब साही पे चलते हैं जो दूसरे इसमें हैं दूसरे ने इसको इनके एक्जामपल आपको कहा मिल जाएंगे अरे चार मिनार हैदराबाद चार मिनार हैदराबाद में ठीक है जो दूसरा है वो आपको जो गुलबर्ग जामा मस्जिद है गुलबर्ग में जामा मस्जिद गुलबर्ग इससे ज़्यादा इसमें कुछ याद रखने लाइक है नहीं ठीक है इसको याद कर लो और ये लोग एक चीज़ जो करते थे वो स्टको पेस्ट का स्टको प्लास्टर का बहुत हेवी यूज़ करते थे मैक्स यही पूछ सकता है इससे बाकी कुछ काम का नहीं है ठीक है स्टको प्लास्टर का बहुत हेवी यूज़ करते थे राइट अभी जो तीसरा है वो प्रोविंसियल स्टाइल है ये भी इतना सिग्निफिकेंट ने इसमें बस तीन-चार में फैट्स लिख दूँगा वो आपको एक बार ध्यान में रखना है फिर मुगल्स में गूसेंगे प्रोविंसियल स्टाइल की बात करें प्रोविंसियल स्टाइल तो प्रोविंसियल स्टाइल की यदि बात करें तो सबसे पहले जॉनपूर जौनपुर में सरकी रूलर्स अटल मस्जिद ठीक है इसमें जो डिस्टिंक्टिव फीचर है वो है नो मिनारेट्स मिनार्स है अर एपसिंट या मिनार नहीं है ठीक है जो दूसरा है वो है आमधाबाद अमधाबाद में एहमध साह ने बनवाया है और इसका जो मेन डिस्टिंक्टिव फीचर है वो क्या है पता है लिंटल्स ठीक है एंड पिलर्स का हेवी यूज हेवी यूज जैसे हिंदू आर्किटेक्चर में होता था लिंटल और पिलर का बहुत हेवी यूज एहमधाबाद में एहमध साह के टाइम में हुआ है और इसके हिंडोन महल यही है और तो कुछ नहीं हिंडोन नहीं हिंडोला है यह देख लो यह सब यार बस याद ही रखना इसमें कुछ है नहीं ज्यादा ज्यादा कुछ समझने लाइक इसमें है नहीं है एक एक लाइन याद रखना है उसमें भी मिनार एपसेंट है वो भी लिखी लो मालवा में मालवा में भी नो मिनार्स और एक बेंगॉल स्कूल है यह चार करके इसका कहानी भी क्लोज कर देते हैं ठीक है चोथा जो आपका है वो क्या है बेंगॉल स्कूल यह हम रीजनल अभी कवर कर रहा है रीजनल में बेंगॉल आएगा बेंगॉल में एक दखी दरवाजा है दरवाजा इसमें ब्रिक्स एंड ब्लैक मार्वल यूज किया है इससे ज्यादा इसमें कुछ है नहीं यह चारो एक बार आपको रटना पढ़ेगा इसमें दो प्योर रटना ही है रीजनल वाले में यह खैर इतना देखिए इंपॉर्टन्ट है नहीं बट कभी पूछी दे यार तो इतना तो याद करके जाना चाहिए ही आटलिस्ट आपको एक क्रोनोलाजी भी पता होता है यह भी पता होता है कि कुछ तो किया ही है तो थोड़ा बहुत याद रखने में बहुत चिंता की बात नहीं है अब अपन चलते हैं जो इस टाइम में सब से important है वो है Mugals Architecture इसी टाइम में विजयनगर भी हैए दिजयनगर अपन हिंदू आर्किटेक्चर में covering चुके हैं नाइकास cover कर चुके हैं तो कोई चिंता की बात नहीं है अभी हम सीधे चलते है Mugals Architecture में अगर देखीगा तो symmetrical Architecture है इनका दोडों तरफ बीच से एक्वल एक समान बनाने कोशिस करते हैं गार्डेंस जो आपके लोदीज ने इंट्रोड्यूस किया था अफगान ने वो इन में भी देखता है जिसका एक्जामपल शाली मार बाग शाली मार बाग पाकिस्तान में है प्लस निशद गार्डें है अपने हाँ ये कश्मीर में है ये अपने हाँ है कश्मीर पूरा अपना है तो निशद गार्डें अपने हाँ है सालिमार बाग पाकिस्तान में है ठीक है उसके बाद जाली कैलिग्राफी ये सब तो बताई चुका हूँ यह सब यहां भी देखने को मिलता है कुछ nothing much ठीक है इसमें कुछ ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं जो materials use हुए वो red sandstone से बाद में हम marvel में shift करते हैं देखा जाता है कि red sandstone का use asoka बोल रहा हूँ अकबर तक होता है अकबर white marvel का start कर देते हैं use in fact अकबर से पहले भी अकबर से पहले तो ज़्यादा नहीं है अकबर में ही थोड़ा use होता है बट जो proper white marvel का काम चालू होता है वो जहांगीर से चालू होता है ठीक है तो मोटा मोटी यह है अब अपन सीधे एक एक करके देख लेते हैं देखिए जो आपके बावर जी थे उतों चार साल में मर गए इंडिया आने बाद तो उससे ज्यादा कुछ अर्किटेक्टरली कुछ हुआ नहीं उसके बाद जो अगले राजा थे हुमायों वो भागे दोरे में रहे उनको सेरसा सूरी हरा दिया था तो इरान में जाके बैठे हुए थे तो आर्किटेक्टरली बहुत सिग्निफिकेंट कुछ हुआ नहीं था आर्किटेक्टरली जो सबसे सिग्निफिकेंट चीजें चालू हुई वो अकवर के टाइम से चालू हुई तो हम अकवर सारा चीज है इसमें इंडियन स्टाइल भी इंक्लूडेड है ठीक है लेकिन जो फिर अकवर का जो में कंट्रिब्यूशन है वो आगरा में है आगराम क्या बनवाए आगरा का रेड़ फूर्ट ये अकवर ने बनवाया ठीक है रेड़ फूर्ट अकवर ने बनवाया ठीक है और इसमें डूम अकवर की अकवर डूम में ज्यादा विश्वास नहीं करते थे अकवर ज्यादा छत्रीज बनवाते थे राजपूर्ट स्टाइल से impact influence थे काफी राजपूर्ट स्टाइल ओफ आर्किटेक्चर में ठीक है आगरा में रेडफोर्ट बनवाए और उसके बाद जो अगला इनका main जगे है वो है फतेपूर सिक्री पतेपूर सिक्री में यदि हम इनका contribution देखें ठीक है तो पहला है बुलंदरवाजा नाम सुने हो बुलंदरवाजा उन अब दी largest gate है शायद largest ही है ठीक है उसके बाद जामी मस्जिद एक बनवाए जामी मस्जिद सलीम चिस्ती सलीम चिस्ती का टॉम बनवाए ठीक है और इबादत खाना जहां पर religious discussions होता था तारे religion के बीच एक इबादत खाना बनवाए और लास्ट पंच महल पतेपूर सिक्री में अकबर का काफी contribution है ठीक है और यहां पर सलीम चिस्ती के टॉम में वाइट मार्वल का यूज़ पार्सियली किया गया पार्सियली बागे रेड सैंड स्टोन में ही ज्यादा काम चलता था कवर के टाइम ठीक है वाइट मार्वल का यूज़ पार्सियली किया गया पंच महल और जो लास्ट इस था वो सिकंद्रा यहां पर अखवर ने अपनी ही मुसेलियम अरे वही टूम जहां मरने एक बाद यह ताज माल वाज माल यह सब वहीं है जहां मरने एक बाद अपना ग्रेव डलवा के structure अपना चालू कर दिये थे ठीक है इसमें भी टॉंग नहीं है टॉंग absent अपना बनवा रहते हैं फिर बीच में विचारे नहीं रहे तो फिर जहांगीर वही भाई करेंगे पिताजी का छूटा काम जहांगीर ने काम पिक किया इसको complete वंप्लीट कराया आपका सिकंदरा में ठीक है लेकिन जहांगीर जो में थे आशिक थे तो नूर जहां नूर जहां के इनकी जो बेगम थी नूर जहां उनके पिताजी थे इतमाद उद्दौला इतमाद उद्दौला यह important क्यों है यह कहानी क्यों बता रहा हूं कि जहांगीर के टाइम पे इतमाद उद्दौला जो नूर जहां के पिताजी थे इनकी टौम बनी और यह प्योरली वाइट मार्वल में बनी और यह पहला structure था जो completely वाइट मार्वल में बना गया फर्स structure और यह जहांगीर के टाइम में हुआ बाद में हम देखेंगे जो ताज महले वो इसके बाद बना वंत ये पहला वो शोड़ा वह स्ट्रयक्षर था जो प्योर वाइट मार्बल में बना इससे पहले सेंडस्टोन में काम हो रहा था ठीक है और जहांगीर के टाइम में एक मोती मस्जिद और बनी थी मोती मस्जिद लाहॉर में है ये तो पता नहीं पूछ दे तो कौन जानता है ठीक है ये सारी चीजें हो गई इससे ज़्यादा जहांगीर में कुछ जानना नहीं है आर्किटेक्चर की इंडियन आर्किटेक्चर में मुगल में जो सबसे ज़्यादा केंट्रिव्यूशन है वो अकबर का है और फिर साजहा का है अकबर अपन कवर कर चुके हैं अब बारी आती है साजहां की है साजहां ने एक चीज़ बता देता हूँ पहले फोलियेटेड आर्च बढवाना चालू किया फोलियेटेड आर्च क्या आर्च तो समझ चुके उत्ते टाइम से बता रहा हूं आर्च भी नहीं समझे हो अरे भाईया लिंटल और आर्च ये ये नॉर्मल आर्च है फोलियेड आर्च में कुछ नहीं है फोलियेटे आर्च में ये ऐसे ही जाएगा लेकिन ये यहां से यहां की जो जर्णी है ये ये वाला जो एरिया है गौर से देखना ये ऐसे ऐसे फूल जैसा बनाया जाएगा चीख है और यह नहीं रहेगा, यह हटा दो, मतलब सब्सक्राइब नोब इस तरीके तो इस तरह की खिर्की दर्वाजा जब बने तो इसको फॉलिएटेड आर्च बोलते हैं फॉलिएटेड देखो इसको foliated arch बोलते हैं पहला दिये foliated arch introduce किये ठीक है अब इनका अगर जो main चीज देखें ते इनका दो जगा खेल है एक आगरा इसको हटा दू foliated arch का एक ही structure रखते हैं समझने के लिए इसको हटा देते हैं this is just for understanding यह है foliated arch foliated arch इसको बोलते हैं foliated arch अभी आगरा और दिली यह इनका दो major zone of interest है आगरा और दिली आते जाते रहते थे आगरा में जो इनका सबसे बड़ा contribution है यह अगर आपको नहीं पता है तो इस साल एक्जाम मत देजिएगा ताज महल यह तो पता ही है बहुत जादा बताने ज़रुत नहीं है साजहाने आगरा में ताज महल बतवाया यह अगर नहीं पता है तो वीडियो छोड़िए पेपर भी छोड़ दीजे सब कुछ छोड़ दीजे यह तो पता होना ही चाहिए यह सब को पता है ठीक है यह हो गया और दूसरा जो रेड़ फोड आगरा में कौन बनाया आगरा स्टैबलिस कौन किया सिकंदर लो दी वहाँ पे रेड़ फोड कौन बनाया अभी बताया हूँ अकवर और उसके अंदर यह भाई जाके एक मोती मस्जिद बनवा दी है एक मोती मस्जिद वहाँ पे बनवा दिये रेड़ फोड में आगरा रेड़ फोड के अंदर सा जहां सौडी सा जहां बिल्डर था आगरा में देखा कि इसके पिताजी बहुत कुछ बना गये है तो यह बोला हम मैं दिल्लीम कुछ-कुछ बनवाँगा तो यह दिल्ली पहुँच गया और बोला दिल्ली में रेड़ फोड बनवाँगा दिल्ली में रेड़ फोड बनवाया और जामा मस्जिद बनवाया जो सारा दिल्ली में अभी है पुरानी दिल्ली में उस एरिया के बात करो और उस सब का नाम सा जहाना बाद रखा जहाना बाद में रेड़ फोर्ट बनाया जामा मस्जिद बनाया और रेड़ फोर्ट में एक चीज जो important है वो है रंग महल उसी के अंदर एक रंग महल भी बनवाया इसको भी तो दिखाना था कि मैं अर्किटेक्चर बढ़िया कर रहा हूँ अकबर किया होगा अगरा मैं तो ये भी अपना एक रेड़ फोर्ट मस्जिद वस्जिद पुरा एकदम लेगेसी बनाने के हिसाब सार्किटेक्चर करा गया था सारा पैसा जोग दिया था बनाओ पुरा लग के ठीक है अब इसमें ताज महल वाज महल में जितना भी इन लोग का स्ट्रक्चर है सब में बता चुका हूँ जाली वर्क भी है केलिगराफी भी है मिनार भी है डबल डॉम का यूज है जो कौश लाइथ है डबल डॉम का यूज कर रहेंगे लोग अफगान असे यह लोग डबल डॉम का यूज करने लग गए ठीक है अब इसके बात जो अपने sadist भाई, वर अग्जेव भाई आए जिनको ये सब में interest नहीं था ये सब नहीं बनवाना है आर्किटेक्टिर और ये तेक्टिर में ज्यादा interest नहीं था इनको culture में ज्यादा interest नहीं था, ठीक है? तो ये सब चोड़ दिये इनको यह समय तो music हो गया painting हो गया आर्किटेक्ट्चर हो गया इसमें ज्यादा इंट्रेस्ट नहीं था फिर भी बीवी से थोड़ा प्यार तो था तो बीवी का मकवरा बनवा दिये आलाकि कमी इंट्रेस्ट में इंट्रेस्ट में जब कमी होती न अधमिस्ट उसे कुछ अच्छा नहीं बनता है तो बीवी कमकवरा अगर फोटो देखिएगा तुछ ताजमाहल कॉपी करने का कोसिस कर रहे थे को democrat बहुत ही गण्दा बना है बीवी कमकवरा गवित ताजमाहल के के रेड फोर्ट में मॉस्क बनवाई यह तो चलिए मस्जिद है धार्मिक रिजन्स पर तो इस पर दो कोई दिक्कत नहीं है बाकि आर्किटेक्ट्चर में कोई इनका ज्यादा इंट्रेस्ट नहीं रहा तो मस्जिद तो ढंका बन गया बट बाकि जो ताज महल का कॉपी करने बुक्त किये थे इन से नहीं हो पाया यहाँ पर आपका जाकर के इस्लामिक अर्किटेक्ट्चर की भी कहाना है खतम हो जाती है यह क्या हो गया हो गया अभी अपन चलते हैं जो लास्ट है ब्रिटिश आर्किटेग्चर यह भी हिंपॉर्टन्ट है बृटेइन वाले भी रहे तार्किटेग्चर आर्किटेग्चर कर्वाएं तो उसको भी तो थोड़ा पढ़ना ज़रूरी है तो पहला हम पढ़ेंगे Greco-Roman style Greco-Roman style Greco-Roman style भी क्या होता था? कुछ नहीं कि एक Geometry Geometrical Shape Plus Pillars Lot of Pillars इसके हिसाब से बनता था जैसे कि Town Hall देखोगे मुंबई का तो वो ऐसा है एक मस्सा ट्राइंगल है यह CD है और यहाँ खुब सारे पिलर लगया हुआ है बढ़ देखने में अच्छा लगता है देख सकते हो यह भी अच्छा ही है तो कुल भिला कि इनका बहुत Simple इसमें फंडा था Greco-Roman जो Old आपका Roman और Greek style था उसमें Simple Geometrical Shape ट्राइंगल ले लिए यह ले लिए और इसमें पिलर्स लगा के तो इसका एक्जामपल आपको Town Hall मुंबई है पी-सी-पी दिल्ली कनाट पालेस सीपी जो भूमते हो वो भी इसी स्टाइल का है ठीक है Greco-Roman स्टाइल का है सीपी ठीक है यह सारा चीज हो गया अपना Parliament House जो अब तो खेर नया वाला मुदी जी बनवाए है अभी जो बना है बट जो पुराना अपना जो Actual तो अब वही है जो historical अपना Parliament का बिल्डिंग था वो Greco-Roman style में बना हुआ था उसमें भी circular लेके lot of pillars का structure है तो वो Greco-Roman style में है ठीक है सेकेंड अगर चले तो सेकेंड गोथिक या Victorian style बोलते है ठीक है तो गोथिक और Victorian style की बात करें तो यह 12th century AD में France में इसका खूब यूज होता था चर्चेस बनाने के लिए चर्चेस इस style में बनते थे अब यह कौन सा style है example आपको बताऊंगा फोटो देखोगे समझ आ जाएगा Victoria Terminus जिसका नाम अब खत्रपती सिवाजी महराज Terminus है ठीक है मुंबई में यह आपका हो गया Victoria Terminus कहीं दिक्कत इसमें नहीं राइट यह हो गया आपका इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है अब जो तीसरा में आपको बताया था वो है Indo-Sarsenic style Indo मतलब Indian जो Indigenous लोग थे Sarcenic मतलब Muslims तो Indian और Muslims का जो Architecture था वो मैं आपको Delhi सल्तनत के टाइम में भी बूला था Indo-Sarsenic बट अंग्रेजों ने भी Indo-Sarsenic Indo-Sarsenic style of architecture का यूज किया अगर इसका एक Simple सा एक्जामपल देख लोगे तो समझ जाओगे वो है Gateway of India इसमें Arch भी है छत्री भी है तो ये कुल मिला के जो India और जो Hindu और Muslim Architecture के मिलने से जो चीज़े आई थी उसी का यूज करके Gateway of India अंगरे जोने बनवाया ठीक है ये आपका मोटा मोटी खतम हो गया भाई ठीक है Architecture अब इसमें दो तीन जो Miscellaneous इंफो है वो देख लो एक कस्मीर और हिमाचल प्रदेश में एक wooden style of architecture है जो wood से बनता है आज कल लेकिन पहले भी करकोटा डाइनास्टी जो कस्मीर में था उनका अपना एक दिस्टिंक्टिव तरीका था जो कि आपको पंड्रे थन पंड्रे थन temple में देखने को मिलेगा बाकि आज कल wooden style में तो चली रहा है आपका जो भी चीज़े बनती है वो wood से बनती है ठीक है बाकि पंड्रे थन टेंपल आपके लिए वहाँ important होगा और सोमनात मंदिर के बारे में culturally जो important है बाकि तो history में अपन पढ़ेंगे ये सब चीज़ें फिर से बट ये चालुकियन स्टाइल से inspired है चालुकियन स्टाइल चालुकियन स्टाइल इस वे सारा स्टाइल का चालुकियन स्टाइल चालुकियन स्टाइल से अपना सोमना टेंपल inspired है ठीक है अभी इसके बाद थोरा सा बेंगॉल का जो distinctive है वो देख लेते हैं बेंगॉल का आर्किटेक्चर जो है ये hatched roof से inspired है इसके ऊपर रूफ टाइप का कुछ बना देंगे connected समझ रहें किस टाइप का कुछ आप image देखोगे तो समझ आ जाएगा और इसमें कई बार two roof कई बार four roofs use किये जाते है ठीक है इसका example है विश्नुपूर temple बांकुरा में विश्नुपूर temple बांकुरा में इसको आपको देखने को मिल सकता है और जो लास्ट एक चीज़ बताना है वो है musical stone musical stone pillars जो pillars मंदीर में मंडप में बनवाते थे उससे पूरा music type का acoustic सी उस होता था निकालने के लिए खट-खट-खट-खट मारके यह आपको विजे नगर वाले temples में कापी talented लोग थे उसी से बनवा दिये थे विजे नगर के temples में देखने को मिलता है musical pillars ठीक है आर्किटेक्चर की कहानी यहाँ पर समाप कर सकते हैं ठीक है तो आर्किटेक्चर की कहानी यहा में को पढ़ना होगा बिणा time spent किये अपन घुषते हैं वो है sculptures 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 की यहीं मैं बात करूं तो sculpting पुराने टाइम से ही चल रहा है sculpting का आपन आई वी सीम देखते हैं तो अब मैं थोड़ा थोड़ा उसको architecture से भी mix करके बताऊंगा क्योंकि sculpting दो तरह से होती है एक होती है attached एक होती है free attached मतलब कहीं पर कोई building बना कोई architecture है उसमें हम sculpting कर दिये मार मार के तो on walls या building से combined ये भी एक तरह का sculpting हुआ जो free हुआ उसमें free आपके sculpted ठीक है free sculpted कुछ भी objects या articles बनते हैं या human का green जो भी आप बनाए तो sculpting में हम दो तरीकेस देखेंगे एक जो freely कुछ बनाया गया है एक कहीं कहीं के sculpting किये हुए है दिवालवाल पे या मंदिर पे या स्टूपा पे सब पे हुआ sculpting तो उसके हिसाब से हम sculpting को देखेंगे तो बिना time waste किये हुए है अपन कहांस चालू कर सकते हैं sculpting की यदि मैं बात करूँ पहले ज्यादा घुसने की ज़रूवत है नहीं आई वी सी से पहले तो अगर मैं इंडस वैली civilization को revisit करूं sculpting के angles फिर से हम चलते इंडस वैली और इंडस वैली को अब मैं दोनों चीज़ें आपको एक साथ बताते चाहूँगा रिवाईज भी थोड़ा सा हो जाएगा चिंता नहीं करना है आर्किटेक्चर के हिसाब से बता दिया था 90 डिग्री रोड्स है टाउन प्लैनिंग है टाउन प्लैनिंग है बर्न्ट ब्रिक है मल्टी स्टोरे बिल्डिंग है ठीक है टाउन के दो टुकरे हैं कौन अपर टाउन अपर सिटाडल ये वेस्टन साइट में होता था और यहां लोवर टाउन यहां मासेस रहते थे यहां पर पावर्फुल पीपल सिंपल नॉर्मल जो हर जगया होता है ठीक है और इसके बाद अगर हम देखें तो अपर सिटाडल हो गया ये हो गया और जो जो इनके फेमस आर्किटेक्चर के हिसाब से चीज़े हैं उसमें ग्रेट बात है ग्रेनरीज बनवाए थे श्टेडियम बनवाए है रिपřीज मात कर., और आर्किटेक्चर otherwise यह चीजे वहां से हमको important मिलती है तो इनके architecture पर such sculpting अपने को बहुत ज्यादा नहीं मिला है लेकिन जो sculpting के angle से important है sculpting के angle से जो तीन चीजें important हैं वो मैं आपको अगले slide पर cover कराता हूँ Indus Valley का sculpting number one number one में stone sculptures है stone sculptures stone sculptures की बात करो तो दो important है एक है red torso यानि एक bust है human body बना हुआ है ठीक है इस type से कुछ ठीक है मुंडी नहीं है उस पर ठीक है और यह red sand stone से बना हुआ है यह stone का होगे है stone sculpture में और दूसरे bearded man है bearded man जो बताया था आपको यह steatite के बने हुए steatite के बने हुए है आँखें elongated elongated eyes bearded है तो obviously beard होगा ठीक है एक sawl और हुए है sawl और हुए है sawl left कंधे पर है right हाथ free है इस type से इधर से इधर sawl आता है left कंधे पर या left पर इता आएगा right से काम करेंगे न तो sawl ठीक है और sawl के उपर trifle pattern trifle pattern से कुछ-कुछ images आपके केलिग्राफी टाइप ऐसे इसे चुटा चुटा बना हुआ है ठीक है यह आपका हो गया stone sculpture आगे चलें चलिए तो दूसरा जो आपका है वो है metal sculpture metal sculpture अगर metal sculpture के एंगल से देखें तो dancing girl बनी हुई है dancing girl जो है यह बैंगल्स वैंगल्स पहनी हुई है fashion fashion दिखाता है उस टाइम में चल रहा था यह sculpture very important इसका भी image देख लिजेगा बहुत जरूरी है ठीक है dancing girl हो गया बाकि copper का bird मिला है और एक bull मिला है copper का bull copper का bull मिला है यह तीन चीज मेटल में आपको important है ठीक है अभी चले अगला अगला metal तीन तरह का मिला है एक पत्थर का मिला पत्थर पर कुछ चीज़ें बनाई गई थी फिर आपका metal sculpture हो गया और तीसरा टेरा कोटा टेरा कोटा वाला थोड़ा less finished है less finished इसमें sharpness कम है ठीक है finishing अच्छी नहीं है टेरा कोटा वाले सबकी बट इसमें जो सबसे important है वो है mother goddess उनका एक टेरा कोटा का फिगरीन है उसको देखिएगा जरूर वो यहां पर इंडस वैली के sculpture में important है इससे अगर आगे बरहें इंडस वैली का sculpting क्योंकि दिवाल पे तो था नहीं इसके बाद जो next era आपने पास आता है वो आता है important वैसे तो दाइमा बाद में भी कुछ-कुछ चीज़ें मिली है sculpting के बट वो हम बाद में एक पर इंडिया कवर करके कर लेंगे इसको छोड़ो आइविसी हो गया ब्रॉंज एज का कहानी इसके बाद वेदिक एज आता है वेदिक एज में ज्यादा कुछ आपको मिला नहीं है बट एक चीज़ मिला है वो है पायर अल्टर्स ओफ वेदिक एज पायर अल्टर नहीं समझा रहे हवन कुंड वाई हवन कुंड तो हवन कुंड अलग-अलग जोमेट्रिकल सेप्स के होते हैं अलग अलग geometrical shapes क्यों होते हैं हलांकि इस पर बहुत ज्यादा sculpting नहीं है बट उसको shape तो दिया गया है फैरल टर्स को geometrical shapes में तो यह आपके लिए important है और इसका use क्यों होता था obviously जो आपके वेदिक जो पूजा होती थी haven ठीक है तो वेदिक वर्सिपिंग में था अलग अलग shapes जो में ट्रिकल shapes में पाया जाता है fire elders ठीक है यह वेदिक age के sculpting में important है उसके बाद जो next age आता है वो महा जनपद करता है महा जनपद में अगर फिर से मैं sculpting की बात करूं तो सबसे important है अपने भाईस मौरियाज मौरियाज के sculpting की यदि मैं बात करूं तो pillars है इनके pillars पे जो lion, abacus, edix, capitals जो finish किया जा रहा है यह भी sculpting का example है अरे है की नहीं 100% है ना pillar पे pillar पे sculpting carving करके ही तो चीज़ें बनाई जा रहे है भाई इतना shock surprise क्यों हो रहे है बट अगर मैं popular art की बात करूं यह ज्यादा important है sculpting point of view से popular art में यक्षा और यक्षिनी के human representation है यह ध्यान रहे कि इस time तक मौरिया time तक बुद्धा को human figure नहीं दिखा गया बुद्धा human figure में कब आएंगे कडिश्का काने एक बाद कनिश्का के time कुसंस के time इस time में जो human figures मिलते हैं वह यक्षा यक्षिनी के मिलते हैं यक्षा यक्षिनी के अगर मैं बोलू परकम बेसनगर और दीदार गंज फोटो इंटरनेट पे अवलेबल है खोल के एक बार देख लिजे किताब में अवलेबल है किताब खोल के देख लिजे इस समय यक्षा है यक्षिनी के पॉपुलर और इसमें फिर से बता चुका हूँ हेवी साइन है ठीक है highly polished असोकन टाइम में चीज़े मिलती है highly polished highly polished ठीक है यह हो गया बाकि इस समय पर जो स्तूपा बना था उसमें स्कल्टिंग इत्ती थी नहीं आगे स्कल्टिंग हुई और इसमें कुछ भी बचता है इनका आर्टिटेक्ट्टर वाइस में वुडेन जो आपको मिलता है कुम्राहर पतना में असोका का फोर्ट उसमें कुछ स्कल्टिंग है नहीं तो स्कल्टिंग यहाँ पे I don't think इस time में और कुछ भी है sculpting में important तो आगे बढ़ सकते हैं इसके बाद sculpting का actual era जो शांदार era है वो है post-morean post-morean जो era है यहीं से sculpting भी जोर पकरती है ठीक है तो अगर मैं post-morean era की बात करूं तो पोस्ट मोरियन एरा में जो आपके सुंगाज हैं और सुंगाज स्टूपाज बनवाए थे बता चुका हो सांची वांची में जो बनवाए थे ठीक है सांची हो बर्भुत हो इसमें बनवाए थे हाँ तो इसमें जो स्टूपाज थे उसके गेट पे स्कल्प्टिंग करके स्कल्प्टिंग दिवालुवाल पे गेट पे स्कल्प्टिंग करके इसके स्तूपा पे स्कल्प्टिंग नहीं है बट जो बाउंडरी था वेदिका हो तुराना हो गेट जो बताया था यह है आपका स्तूपा यह है आपका तुराना यह है आपका वेदिका इस सब पे स्कल्प्टिंग करके क्या क्या लिखा हुआ है तुराना हो वेदिका हो इन चीजों पे स्कल्प्टिंग करके स्कल्प्टिंग में क्या है स्कल्प्टिंग में स्कल्प्टिंग में अगर इस एरा में जाएंगे तो शुरू में आपको images of बुद्धा मिलेंगे ठीक है जैसे कि आपको बरहुत में Queen महा मायाज dream मिलता है इसमें हाथी के रूप में बुद्धा को आदमे के रूप में अभी तक नहीं दिखाया गया है जब तक कुशंस नहीं आएंगे जब तक महायान नहीं आएगा तब तक बुद्धा को इंसान के रूप में नहीं दिखाया गया है इसी में बाद में हो सकता है कि बाद में कोई लोग आएं तो करें सारे स्टूपा पे भी चीज़े चेंज हो लेकिन era important है क्या चीज़ कब बना है हलांकि स्टूपा बना नहीं है बट बुद्धा first century AD तक केवल आपको representations हाथ ही है कहीं कुछ है उस तरीके दिखाये जाएंगे आपको human form में बुद्धा कम मिलते हैं जब महायान जो आपका बुद्धिजम के अंदर महायान है वो जब तक start नहीं होगा तब तक human form में बुद्धा represent नहीं किये जाते हैं ठीके और ये महायान हिनायान ये सब कब आया ये हम religion में परहेंगे घवरानिक ज़रूत नहीं religion और philosophy अभी cover करूँगा मैं ठीके तो ये हो गया यहाँ पे आप देख लो और बाके इसमें जो लिखा रहता है वो क्या लिखा रहता है बता है जटक stories जटक stories का sculpting करके represent किया गया जटक stories क्या है बुद्धा के past life की stories को मतलब ancient जो buddhist literature है उसमें जटक stories बहुत important है heavily filled है बुद्धा के previous life की stories उसमें भरी हुई और mainly ethics के लिए है एक तरह से वो stories आपको moral education देने के लिए था तो जटक stories जो है जटक stories को represent किया गया है ठीक है सुंगाज के time पे आप अपाएं पोस्ट मॉरियन में एक और जो अपने लिए important था सत्वाहनाज का देख लेते हैं सत्वाहनाज सत्वाहनाज के time में अमरावती स्कूल बताया था अमरावती स्कूल अमरावती स्कूल में वेंगी अमरावती ठीक है भट्टी प्रोलू भट्टी प्रोलू नागपत्टिनम गुंतापले अनाकापले यह जितने भी है यह सब जगे आपको याद रखना पड़ेगा है थोरा बहुत तो याद रख लो ठीक है अमरावती स्कूल बनता है अमरावती स्कूल बारेम क्या बताया था कि यहाँ पे स्कल्टिंग भी होती थी और स्टूपा भी बनता था बट इनका स्टूपा का एक स्टाइल था जो था डॉमिकल पहले एक स्लैब था और उसके उपर ऐसे रखाता था ठीक है तो डॉमिकल स्टूपा बनता था ठीक है डॉमिकल स्टूपा बन गया और जो जतक स्टोरीज है वो यहां पे slabs पे गिसी हुई है stories और यहां पे बनी रहती थी यह unique चीज है कि स्टूपा के उपर भी स्टूपा के ठीक है स्टूपा भी यहां पे sculpted है stories से स्टूपा के उपर केवल अमरावती में stories लिखी जाती है और यह white marble की थी तो यहां पे ऐसे अपन देख सकते हैं ठीक है अब जो तीसरा इसमें important होगा वो है cushions ठीक है cushions में कनिशका वाला टाइम है कनिशका कुशन और कनिशका यह वाला जो है अभी अपने यहां से गांधारा मतुरा यह स्कूल आएगा और यह सबसे important portion अभी अपने लिए प्रूव होगा ठीक है ठीक है तो अभी यह cushions देख लेते cushions वाला जो टाइम था इसमें इंपेरर को इंपेरर को डिवाइन फॉर्म में दिखाया गया इंपेरर को डिवाइन फॉर्म में भगवान के रूप में इंपेरर को दिखाने जाने लगा और इनके टाइम में जो मेजर डेवलप्मेंट होए उसमें आपके गांधारा स्कूल बनता है गांधारा स्कूल मत मतुरा स्कूल और नीचे सत्वाहनास के टाइम अमरावती स्कूल सत्वाहनास और वकटकर्स के इंफ्लूएंस से आपका यह बना था ठीक है और अगर मैं बोलू इसी टाइम पर बांकि यह गांधारा मतुरा स्कूल यह क्या है इसमें चलते हैं इसी टाइम पर जब मैं बताया था आपको पोस्ट मॉरियर वाले फेज में केवस भी बन रहे थे तो केवस में मैं आपको क्या बताया था कारला केवस जूनागर केवस ठीक है एकसेटरा एकसेटरा यह बता चुका ओं इन केवस में भी inscriptions कह लिजे inscription is not the right word inscription नहीं था walls पे sculpting की जाती थी यह जो caves थे इन पे walls पे sculpting की जाती थी तो Buddhist caves जो रहेंगे उसमें Buddhist जटक stories engraved होंगे यही था यह caves वाला system ठीक है और caves में ही थोरा सा मैं फिर आपको बताया हुआ हूँ बट फिर से caves कंप्लीट कर देता हूँ अजंता caves अजंता caves में sculpture भी थे sculpture क्या क्या थे बताया हुआ है मारा विजया और दूसरा आपको वो बताया था महापरी महा परी निर्वाना महापरी निर्वाना जो बुद्धा जी अपने निर्वाना अचीव करते हैं उसका sculpture अजंता में मिलता है जबकि एलोरा में हम देखें तो एलोरा में जो sculpting है एलोरा में रावना shaking एलोरा के फिस हिंदू और बुद्धिजम और जैनिजम तीनों थे बताया हुआ हूँ तो एलोरा में रावना shaking mount kelas ठीक है रावना shaking mount kelas के sculpture दिखेंगे आपको उसके बाद वो अंध का शुर्वद अंध का सुर्व एक राक्चस्ता उसका वद इसको sculpture के form में दिखाया गया है elephanta में बहुत simple simple एक एक line का है भाई sculpture elephanta में जो main sculpture है कली बत्न आपको यह discuss किया हुआ है महेश मूर्ती जिसमें three headed three headed shiva दिखाये गया है three headed shiva महेश मूर्ती three headed shiva यह आपको बताया गया है उसके बाद अगर हम देखें तो उदैगिरी खंडगिरी खंडगिरी में आपको मैं बताया था यहाँ पर जो caves थे यह जैन वाले करवेलाज के cave थे और इसमें जो inscription wise sculpture wise देखेगा इसमें दो inscriptions है एक हांथी गुमफा और एक रानी गुमफा यह याद रखना है गुफा जो बोलते हैं यह inscriptions आपको इस cave में बिलेंगे हाथी गुफा और यह यहाँ पर inscriptions है इससे पहले इसी एरिया में धौली एलिफेंट धौली जो एलिफेंट है यह मौरियन टाइम्स का है धौली एलिफेंट बता चुका हूँ धौली एलिफेंट मिल जाएगा आपको ठीक है उसके बाद उद्यगिरी जो MP में है जिसमें वरा के रूप में शिव को दिखाया गया है उसमें भी आपको स्कल्प्टिंग मिलेगी स्कल्प्टिंग है माइथोलोजिकल हिंदू रिलिजियस थीम्स यहाँ पर आपको मिल जाएंगे और अगर आप स्कल्प्टिंग के एंगल से केव्स देखेंगे तो जो और एक important है वो है रावन फाडी केव्स रावन फाडी केव्स रावन फाडी केव्स कल बताया हूँ चालुक्याज चालुक्याज के है ठीक है अरली चालुक्याज के बदामी आयोल वाले रिजन में इसमें जो आपको स्कल्चर में दिखता है वो इंपोर्टेंट है वो है नटराज बना हुआ यहाँ पे एक स्कल्चर में बिलता है ठीक है रावन फाड़ी के उसमें ठीक है और तो कुछ केव के वाइस एक अब देखिए जैसे केव के अंदर स स्कल्प्टिंग है ठीक है एक है रोक कट आर्किटेक्चर प्लस स्कल्प्चर यानि कोई एक रोक था उसको काट के मंदिर बनाए और उसी में स्कल्प्टिंग कर दिये तो इसके अगर एक्जाम्पल देखें ठीक है रोक कट जो आपके स्कल्प्चर है तो इसमें सबसे पह गुंता पल्ली, अनाका पल्ली, ये वाला जो एडिया है आंधरा में, वहाँ पे स्टूपा, थी, रॉक कट स्टूपा निकला है, रॉक कट स्टूपा, रॉक कट स्टूपा, चुकि ये आमरावती स्टाइल में है, तो यहाँ पे स्कल्प्टिंग भी मिलेगा, ठीक है, दू तेंपल है यह एक पूरा का पूरा हिल को काट के बनाया गया है और इसमें भी स्कल्प्टिंG में religious themes दिखते हैं जो तीसरा है वो पलावाज का महाबलीपुरम महाबलीपुरम ठीक है महाबलीपुरम में आपको कुछ चीज़ें मिलती है Goku सबसे पहले केव में महिसासुर मर्दिनी यह कल बताया हूँ महिसासुर महिसा सुर मर्दिनी यह जो केव है इसमें दिखता है दूसरा रॉक को काट के मोनोलिथिक रत्स बनाए गए है रत्हाज जो सेकेंड फेस था पल्लवा का आर्किटेक्चर का उसमें रत्स बनाए गए जिसमें धरमराज रत, दुरॉपदी रत यह सब बताया था पंच पांडव तो रत्ह जो है वो भी पत्थर को काट के बनाए गया तीसरा जो तीस मीटर का एक स्कल्प्चुरल पैनल है कल्प्चुरल पैनल है यहां पर स्कल्प्चुरल पैनल की बात करें 30 मीटर का जो sculptural panel है इसमें अर्जुनाज, पिनाइंस या गंगाज coming to the earth ये दिखाया गया 30 मीटर का लंबा सा उस पर खूब सारे sculpting किये गया है तो ये आप देख सकते हैं ये आपका caves से related आपका वो हो गया क्या? Sculptures caves से related sculptures हो गया इसके बाद हम थोड़ा सा temple से related sculpture भी कल ही लेते हैं फिर हम गोश जाएंगे schools जो अपने अलग से pre-standing मूर्ति जो sculpting की गई है तो temple related sculptures की अगर मैं बात करूँ temple related sculptures ये भी छोटा सा ही है, जल्दी से देख लेना है temple related sculptures में पहला जो मैं कल बताया था दसवतार temple जो है इसमें विष्णुजी को sculpting sculpture के फॉर्म में दिखाया गया दसवतार temple जो बताया था आपको गुपता पिरियेड में जो बना था दसवतार temple उसमें दिखाया गया है दूसरा temple related sculpting जो है यह regularly temples में किया गया है तो जिसका सबसे famous example खजुराहो खजुराहो में मिथुनाज बनाए गया है मिथुनाज sculpted inside and outside दोनो inside plus outside इस पे sculpting की गयी है खजुराहो temples पे orisa style में केवल outside में मिथुनाज बनाए गया है मिथुनाज ही बनाए गया है लेकिन only on outer walls inner walls orisa में नहीं sculpting किया गया था केवल outer walls किया गया था अच्छा temple से ही मैं एक वो भी निकाल लेता हूँ जो stupa जो आपका stupas है उसके sculpting बारे में शाहिद हम बात नहीं कियें तो stupas पे भी जो sculpting होती थी वो आपको देखने को मिल सकती है कहाँ तांची में बरहुत में अमरावती में और इसका favorite theme क्या होता था जतक stories जतक stories ये हो गए आपके तो stupa देखे हैं तो पहले हिंदू टेंपल गुषनेस पहले जैन वाला भी देखी लेते हैं जैन टेंपल में माउंट अबू पे माउंट अबू पे दिलवारा टेंपल इस पे बहुत heavy sculpting देखा गया है heavy खूमसारा और बहुत सुंदर लगता है आप एक बार फोटो निकाल देख ले न heavy sculpting है अब वापस लोटते हैं हिंदू टेंपल्स पे हिंदू टेंपल्स पे यदि बात करें तो जो आपका South Indian Temple है उसमें भी sculpting का जो रोल है उसमें मैं एक दो बता देता हूँ सबसे पहले आपके होई सालाज होई सालाज जो स्टेलेट प्लैन से बनाते थे उनका सोप स्टोन से बनता था मंदिर और सोप स्टोन सौफ्ट होता है तो इस पे काफी intricate sculpting की गई है जो की काफी beautiful और sharp है sharp क्यों है सोप स्टोन पे बनाना easy है तो काफी sharp किया गया है ठीक है होई सालाज के बाद अगर आप बात करोगे चोलाज का या फिर पलावास का इनके भी temples पे sculpting देखी गई है जो बाद में बता रहा हूँ पंडियाज पंडियाज हो या फिर आपके नायकाज हो या विजयनगर temples थे इसके गोपुरम पे गोपुरम gates पे काफी मतलब गोपुरम जो gates थे वो heavily decorated थे heavily decorated और इस पे खूब सारी sculpting की जाती थी चोटा चोटा story आदमी जैसा कुछ-कुछ image बना के पुरा उसको कार्व कर देते थे गोपुरम पे इसमें भी sculpting देखने को मिला है ऐसे करके हम ये cover कर चुके हैं जो temple के उस पे था अब हम चलते हैं जो normal free sculptures बनते हैं pre standing sculptures की बात अगर करते हैं pre standing sculptures में अगर मैं बात करूँ तो पहला Indus Valley Civilization का तीनों बता दिया हूँ stone metal terracotta done ये बता चुका हूँ वेधिक में के वल fire alters था उसको प्योर मतलब आप sculpting में मज जोड़िये उसके बाद Morian era में Morian era में Morian era में Dhali Orisa इसमें elephant पाया गया है Dhali Orisa का elephant फोटो निकाल के देख ले न Morian era में ये मिलता है Dhali Orisa में Elephant मिलता है प्लस popular art में क्या बताया था हमें Yaksha Yaksini Yaksha Yaksini Parakam, Didarganj और Besnagar ये तीनों में देख ले न इसका image भी काफी shiny viney था सब बता चुका हूँ अभी अपन चल रहे थे Cushants में Cushants में क्या बात किया हमें इस टाइम से Cushants के टाइम में सबसे न्यारा अपना भारत ठीक है माल लो यार कुछ ऐसा है यार ठीक है ये अपना इंडिया हो गया ये वाला जो रीजन है मैं थोड़ा कलर वालर ले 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 लेते देखने में अच्छा लगेगा ये वाला जो रीजन है आपका अफगानिस्तान पाकिस्तान यहां गांधारा स्कूल इमर्ज करता है गांधारा स्कूल यहां है मत्वरा स्कूल इधर अपना यूपी वाला इसी का एक सब टाइप इमर्ज क्या करता है बनारस के बगल में सारनाथ स्कूल एक सार्दाथ स्कूल हो गया स्कल्प्टिंग का ठीक है और इधर में क्या बोला था अमरावती स्कूल इसमें क्या है अमरावती स्कूल सिंपल अब जड़ा जल्दी जल्दी अपन देखते हैं गांधारा स्कूल गांधारा स्कूल गांधारा स्कूल ओफ आठ आर्किटेक्चर स्कल्टिंग जो भी बोलो इसमें जो मेजर चीज़ें हैं वो सबसे पहले ये हैं कि ये प्योरली बुद्धिस्ट स्कूल है यहाँ पे ज़्यादा क्या पूरा ही बुद्धा का ही इमेज है यहाँ पे हिंदुईजम जैनिजम का इंफ्लूएंस नहीं है दूसरा यह ग्रे सैंड स्टोन यूज करते हैं जो डार्क होता है तीसरा इसमें जो फीचर्स है फीचर्स यह हेलेनिस्टिक वेस्ट अब लग र प्लस लोकल इंफ्लूएंस लोकल इंफ्लूएंस देखो अगर यह इंडिया के इधर देखोगे तो जो इन्वेडर्स पहले फॉरेन आते थे वो इधर से ही आते थे तो यहाँ वो कल्चर लेक आते थे यहाँ इंडिया का कल्चर मिलके आपको गांधारा स्कूल बनता है र आपको याद नहीं रखना है बड़ समझने के लिए हेलिनिस्टिक का मतलब क्या होता है ग्रीक आर्ट जो होता था जिसमें आप जियूस यूस यह सब सुनते हो बगवान ग्रीक आट डिवाइन आट था तो उसमें क्या आदमी को थोड़ा गॉडली दिखाया जाता था जो इ अलिनिस्टिक वह आर्ट का इंफ्ल्यूएंस यहां इंडो-ग्रिक लेके आते हैं और इंडो ग्रीक के बाद जब कुष्ण होता है तो वह और इंडो-ग्रीक का cultural influence मिलते मिलते जब खुशाने रहाता है तब तक वो गंधार स्कूल बनके वहाँ पे एक गंधारा स्कूल का आर्ट फॉर्म इमर्ज करता है जिसमें ग्रीक और इंडियन और आसपास का पार्थियन बैक्ट्रियन जितने है उस जोन के सारा cultural influence उसमें दिखता है ठीक है तो अपोलो एक गॉड होते थे उधर उनकी तरह यहां बुद्धा को दिखाए गया है तो इसमें कर्ली हेर्स श्टार्प पेशियल फीचर्स प्लेन हैलो हैलो अरे वो नहीं देखते भगवान पीछे जो मुंडिम चक्रह से पीछे घूमता है उसी इक बोलते है तो उसमें प्लेन हैलो बनता था ठीक है यहां पे पहली बार बुद्धा को human form में दिखाया गया था और इसमें कुछ जानने लाइक तो है नहीं और यहां पे बुद्धा sitting और smiling form में दिखेंगे आपको smiling में नहीं sorry sitting form में दिखेंगे sitting form मतलब जब आप मतुरा स्कूल में बताऊंगा वहां पे खरे मतलब standing figures भी है जैसे कि particularly सारनाथ स्कूल जो है वहां standing बुद्धा काफी पाए जाते हैं बट यहां के बल sitting है दूसरा बुद्धिस स्कूल है और इसमें कुछ great sandstone बताए दिया lime mud stuck को use होता है यह सब कुछ काम का नहीं है अगला आपन चलते हैं सीधे अच्छा इसका example देना भी तो जरूरी है इसका example की यदि मैं बात करूँ तो बामियान बुद्धा अफगानिस्तान जिसको तालिबान ने destroy कर दिया था बट बामियान बुद्धा इसका best example है बामियान बुद्धा आप याद रख सकते हैं ठीक है पाकिस्तान में स्टूपा एक दूबर ने उसमें गांधारा स्कूल का इंफ्लूेंस है अभी जो दूसरा है वह है मथूरा स्कूल मथूरा स्कूल मथूरा अपना UP वाला स्कूल ठीक है hen मथूरा स्कूल मथूरा स्कूल पर ज्यादा कुछ difficult है नी सबसे पहले इस में बुद्धिज्म जैनिजम हिंदुइजम प्लस यक्ष्ः यक्षिनी सारे आपको sculptures मिलेंगे plus religious plus secular secular में क्या secular में जैसे कि एक headless statue of of kaniska यह देखना यह यहाँ पर पाया गया kaniska का एक headless statue है खड़े standing position में तो secular वो तो राजा थे भगवान थे नहीं तो वो भी बनाए जाते थे Hindu gods को अयुद्याज के रूप में दिखाया जाता था अयुद्याज अब आपको लग रहा होगा फिर चक्कर आ रहा होगा अयुद्याज क्या है अयुद्याज मतलब जैसे Hinduism में क्या है कि हर भगवान का एक weapon होता है ठीक है तो उस weapon जैसे शिवजी त्रिशूल है ठीक है चाहे अगर आप विश्णु जीक बात करेंगे तो चक्र है तो वो जो होता है उसी को आयुद्याज बोलते हैं Hindu gods का जो representation है वो आयुद्याज में पाये जाता है ठीक है दूसरा अगर मैं buddhist art की यहाँ पर बात करूँ buddhist art की बात करूँ तो पहले decorated hello decorated hello जो चक्र भगवान पीछे रहता है वो उसमें थोड़ा decoration रहता है दूसरा बोधी सत्वास बोधी सत्वास भी यहाँ पर है वहाँ purely बस बुद्धा थे यहाँ बोधी सत्वास भी है ठीक है और तो कुछ है नहीं इससे ज़्यादा इसके बारे हम जानके क्या करोगे एक्जामपल में एक तो देही दिया आपका एडले स्टैचू अफ कनिस्का साथ में जान लो आप कट्रा माउंड यह एक है यह इंपोर्टेंट है यहाँ पर काफी सारी चीज़े मिले हैं तो कट्रा माउंड जान लो अभी जो तीसरा स्कूल है इसका सब टाइप भी डिसकस कर लेते हैं तीसरा जो इसका सब टाइप इसी का सब टाइप है तो मैं इसको थ्री लिखूंगा तो आप एंफ्यूज होएंगे तो मैं इसको टू ए लिखता हूँ सार्नाथ स्कूल सार्नाथ स्कूल में यह आहाहा कलर इंपोर्टेंट है भाई कलर साथ खिल छेड़ छाड़ नहीं ठीक है तो सार्नाथ स्कूल सारनाच स्कूल की बात करेंगे तो सारनाच स्कूल जो है ये सब टाइप ही है सब टाइप ओफ मतुरा स्कूल ओफ मतुरा स्कूल यहाँ पे स्टैंडिंग प्लस सिटिंग सारे बुद्धा मिल गए है ठीक है खड़े भी है बुद्धा बैठे भी है गुपताज के टाइम में सुल्तान गंज बुद्धा क्या भी बताओंगा चिंता मत करो, सुल्तान गंज बुद्धा है दो मीटर के स्टेंडिंग तो यह सारनाथ स्कूल हो गया अभी अपन अपना थर्ड खतम कर ले अमरावती बता चुका हूँ अब फिर बारबार नहीं बताओंगा अमरावती पूर इसमें क्या स्टूपा पे ही स्कल्प्चर होता था तो वो भी बता चुका हूँ वाइट मार्बल में होता था अच्छा यहाँ पे नहीं बता है न भाई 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 भूल गया था यह देख लो यहाँ चुनार सैंड स्टोन यूज होता है चुनार सैंड स्टोन एक टाइप ऑस सैंड स्टोन है और यहाँ रेड सैंड स्टोन यूज होता है कहां मतुरा में रेड सैंड स्टोन और वहां ग्रे सैंड स्टोन गंधारा में ठीक है डिफ्रेंस आएगा बढ़ियास लिख देना कोई दिक्कत नहीं है जबरदस्ट नमबर आएगा लिख दोगे यह सब तो ठीक है, अमरावती पे मार्वल्स का यूज होता है मार्वल्स का यूज होता है तूपाज पे स्कल्प्चर होते है और यह डॉमिकल लोता है, इतनी बार बोल दिया होना इतनी बार यह अब याद नहीं होगा तो कभ याद होगा अब तो याद होई ही जाना चाहिए ठीक है, बाकी रावनफाडी में नतरा नतराज कर लिये हैं अब जब मैं हिंदू टेंपल्स कर रहा था तो वहाँ से एक चीज छोड़ा था, वो देख लो मोनोलिथिक यह जिनरली लोग छोड़ देते हैं, बट मोनोलिथिक जो स्टैच्यूज है फिक स्टैच्यूज वो भी एक दो बने हैं जैसे गोमतेश्वर कल बताया, गोमतेश्वर बताया था ना स्रवन, बेल, गोला, मोनोलिथिक, यानि एक जगा पत्थर से काटके बने हैं या वहीं जमा है फिर दूसरा, नंदी बुल्स नंदी बुल का बात करूँ, तो लार्जेस्ट, मोनोलिथिक स्टैंडिंग, नंदी मतलब, जो आपके नंदी बुल है, वो लेपाक्छी टेंपल में लेपाक्छी लेपाक्छी टेंपल और जो सेकेंड लार्जेस्ट है सेकेंड लार्जेस्ट है, वो ब्रेदेश्वर टेंपल तंजोर में चूलाज वाले भाई बता चुका हूं सारा बता चुका हूं ठीक है अब जब हम और स्कूल्स की बात करते हैं स्कल्प्टिंग स्कूल्स की तो एक जो स्कूल है schools of sculpting और जो sculpting के school है जब हम history मागे बढ़ते हैं Indian history में तो दो-चार काफी important आते हैं पहला इसमें गुपता school गुपता में स्तारनाथ school बताया ना स्तारनाथ school में आपके sculpting होता है इसका theme जादा तर बुद्धा रहते हैं प्लस कुछ Hindu elements भी है निभी बने हैं यक्षा यक्षिनी भी बने है इसके जो सबसे important जो बार बार बता रहो हूं सुल्तान गंज बुद्धा ययाद रखना यह सुल्तान गंज बुद्धा पुचेगा किसके time में बने गुपता के time में दो मीटर का ब्रॉंज standing statue है 2 मीटर का मतलब समझते हो 2 मीटर मैं खुद 2 मीटर का नहीं हूँ ठीक है 2 मीटर बहुत जादा होता है ठीक है तो 2 मीटर bronze standing statue पे Sultan Ganj Buddha है बहुत famous है ठीक है यह आपसे पूछा जा सकता है किस के एरा में थे किस style में बने सारनाथ गुपता में बने है bronze के बने है और standing position में ठीक है सुल्तान गंज बुद्धा हो गया अभी अपन जो गुपता स्कूल हो गया और इनहीं के बाद यहाँ पे एक पाला स्कूल भी मर्ज करता है पाला स्कूल भी largely गुपताज को follow करते हैं बस थोड़ा इनका क्या फजरियान बुद्धिजम था ये भी आपके खुब सारे सक्कूलच बनाते हैं बुद्धा के बुद्धी सत्वा के और इस समय चो की बजरियान बुद्धिजम था बजर यान बुद्धिजम तो इसमें फोड़े तांत्रिक गौड्स तारा वारा सारे मिल जाएंगे बजरियान बुद्धिजम तो बजरियान बुद्धिजम का मतलब क्या होता है बुद्धिजम प्लस तंत्रिक तंत्रिसिजम को मिल के बना है तो इसमें तंत्रिक गौड्स भी इंक्लूड हो गए थे बुद्धिजम में जिसमें सबस हम चले हैं साउथ की तरफ एक और स्कूल है जो इंपॉर्टन्ट है उसका नाम है चोला स्कूल है चोला स्कूल भी ब्रॉंस से बनाता था और यह पहले नट्राज इनका सबसे फेमस थीम था और यह पलवाज के टाइम ही चालू हो गया था पलवाज चोलाज काफी सारे नट्राज मिलते हैं आपको ब्रॉंज के हैं ठीक है स्कल्प्टर नट्राज शिव जी का नाम है जिसको नहीं पता है उसके लिए जानकारी दे देना चाहूंगा ठीक है यह आपका स्कल्प्टिंग यहाँ पर मेजर स्कल्प्टिंग जो है इंडिया का वो यहाँ पर कहानी क्लोज हो जाता है चोला स्कूल ठीक है स्कल्प्टि की यदे मैं बात करू तो तीन बताया मैं । क्या क्या बताया आपको Metal ठीक है दूसरा क्या बताया Stone और तीसरा क्या बताया terracotta तो Stone का तो यदर देखो Stone का sculpture तो सुरू में छे फेमस हुआ आटीची के time बाद में इतना जादा पेमस हुआ ने free standing बाकि stones पे बनाए गए तो on stone walls आपको मंदिर पे बता दिया हूं बहुत सारे हो गए हैं तेरा कोटा भी आइवी सीम देखते हैं बाद में बना बट कुछ ऐसा बहुत major नहीं है में जो बाद में emerge किया वो metal है तो मैं metal का एक बार आपको पूरा overall description इंडिया के map पे देना चाहूंगा ताकि आपको अच्छे से closer मिल जाए topic का closer मिलना जरूरी है पढ़के लगना चाहिए कि आपका काम बन गया है पर निक बाद काम बिग रहा हुआ नहीं लगना चाहिए ऐसा लगना चाहिए कि अब आपका काम यहां पर exam like हो चुका है ठीक है यह अपना कुछ भारत है हलांकि काफी गलत बन गया है सरकार पकर लेगी यार अलांकि देखो यार दिल से बहुत प्यार है भारत के लेकिन free hand से बना रहा हूँ तो उतना अच्छा नहीं बनेगा तो उसके लिए छमा चाहूंगा फिर से थोड़ा छोटा लग रहा है यार इसमें जो जो मेजर चीजें हुई है वो मैं बता देता हूँ सबसे पहले हरप्पा में दिखा स्कल्प्चर हरप्पा सिविलाइजेशन इंडास वैली डिख लो इसको इंडास वैली में आपको सारा स्कल्प्चर दिखता है इसमें सारा बता चुका हूँ डान सिंगल वान आगे बढ़ती है तो यहाँ पर एक चैलकोलिथिक कल्चर डेवलप होता है महराष्ट्रा के पास दाइमाबाद एक जगह है दाइमाबाद यह कुछ नया बता रहा हूं याद कर लो 1500 BCE में यहाँ पर बुल और एक चैरियट मिलता है कौपर का ठीक है क्योंकि यह कौपर कल्च दाइमाबाद ठीक है यह हो गया दाइमाबाद उसके बाद बिहार में एक जगह है जिसका नाम है चौसा यहां पर सेकंड सेंचुरी BCE में इसको हटा दू इतना जरूरी नहीं यह तो किया हुआ है ठीक है चौसा सेकंड सेंचुरी विसी में यहां पर जैन DT मिलते हैं ठीक है यहां हो गया यहां गुजरात में एक जगह है अकोटा अकोटा में फोर्थ से फिफ्थ सेंट AD में अगें जैन DT मिलते हैं ठीक है उसके बाद यहाँ पे मैं बता ही दिया हूँ आपको गांधारा स्कूल गांधारा स्कूल पता ही है भाईयों उसके बाद यहाँ बता चुका हूँ यह अपना क्या है मथुरा स्कूल ओफ आट मथुरा स्कूल ओफ आट मथुरा important है इसके बाद बिहार में यदी चलें तो बिहार में आपको क्या बताया एक पाला स्कूल और एक क्या बताया यहाँ पे बनारस के आसपास स्टारनाद स्कूल गुपता के टाइम में स्टारनाद स्कूल गुपताज के टाइम में आया है राइट सब रट लो भाई बहुत जरूरी है छोड़ना मत पिर एक विजयनगर देखो विजयनगर बारे में कुछ बताना था वो भूल गया हूँ अभी इसके बाद बता देखो विजय नगर में एक स्कूल था और यहां चोलाज का एक स्कूल था चोलाज स्कूल के बारे में बता चुका हो ना ट्राज ठीक है I guess और कुछ इसमें एक और जो इंपोर्टन बचता है जो अब तर सुने नहीं हो कस्मीर वाले एरिया में एक अलग ही मेटल का स्कूल्प्चर मिला है Four Headed Vishnu अगर पूछा जाएगा Four Headed Vishnu का मेटल स्कूल्प्चर किस एरिया में पाया जाता है Four Headed Vishnu स्कूल्प्चर यह कश्मीर में पाया जाता है निप्ता दोगे पूरा कोई दिक्कत नी है विजय नगर मारे में एक चीज़ याद रखना है वो मैं पीछे की स्लाइट पर जाग कवर कर देता हूँ चो लाज के बाद जो अपना लास्ट यहां इंपोर्टेंट है वो है विजय नगर विजय नगर स्कूल में एक खतरनाख चीज़ होता है यहां पर पोट्रेट स्कल्प्चर बनाए जाने की कोसिस की जाती है पोट्रेट स्कल्प्चर मतलब हम पेंटिंग की जेनरली करते है तो एक आदमी का पोट्रेट बनाते है यह लोग स्कल्प्चर में ऐसा करने का कोसिस करते है और इसमें राजा कृष्णदेव राए कृष्णदेव राए और उनकी वाइफ का मिला के एक पोट्रेट स्कल्प्चर एक्जिस्ट करता है तो विजयनगर अंपायर में ये हो गया तेरा कोटा में सब बता ही दिया तेरा कोटा वाला इसके आगे अपन बता रहे थे ना यार तेरा कोटा जो जगे खतम हो गया था तेरा कोटा में एक एडिशन और है दूसरा आपका है तेरा कोटा तेरा कोटा का एक स्कूल काफी इंपोर्टन है उसका नाम है विश्णूपूर विश्णूपूर इसको वेस्ट बेंगाल में है ये नाम याद रखना अगर मैं इतना जगह से निकाल के केवल विश्णूपूर बता रहा हूँ तो कुछ important होगा इसमें टकोप लास्टर यूज होता है एक बार इसका फोटो देख लेना नेट पे खोलके टराकोटा विश्णूपूर वेस्ट बेंगॉल का स्कूल है टराकोटा स्कल्चर का स्टकोप लास्टर के साथ टराकोटा प्लेक्स यूज किये जाते हैं अब यह क्या है आपको नहीं समझा रहा है मैं एक बार बता देता हूँ जैसे मालों यह एक दिवाल है तो इस दिवाल में चार टुक रहे हैं तो इसमें क्या छोटे-छोटे यहां पे स्कल्प्चर बने रहेंगे ठीक है और यह अगले दिवाल से जूरा हुआ फिर यह सकल्प्चर इसपे कम्प्लीट हो रहा होगा एक नाव है तो नाव ऐसे जाएगा फिर इस पर आएगा फिर इस पर आएगा असे नाव बनेगा तो सारा इमेज कनेक्टेद है अलग-अलग दिवाल पर ठीक है तो यह कोई दिक्कत घवराने की बात नहीं है तो आर्किटेक्चर और स्कल्प्चर कवर हो चुका है पॉटरी हम कवर कर ही चुके हैं लेकिन जो लोग थोड़ा सो रहे थे उनके लिए मैं एक बार फिर से बोल दे रहाँ रिवाइस करने के लिए जो हम पहला देखते हैं रेड एंड ब्लाक वेर ये इंडस वैली में था और इसमें सब टाइब की पॉटरी थी मिनियेचर पॉटरी, पॉली क्रोमेटिक यानि बहुत सारे कलर वाले छोटी पॉटरी, परफुरेटेड पॉटरी, इंसाइस पॉटरी सब मिलती है इंडस वैली, सिविलाइजेशन में आपको ये मिल जाएगा ठीक है? उसके बाद, जो सेकेंड है रेड एक ब्लाक वेर के बाद पिंटेड ग्रे वेर पिंटेड ग्रे वेर ये आपको कहा मिलता था? किस एरा में? वेदी कहरा में वेदी कहरा में बता चुका हो भाईयों और जो तीसरा में बता है था Northern Black Painted वेर ये Moria Nehra में Moria Nehra में Finished पूरा प्रॉपर फिनिस्ट Luxury Item ताइप दिखता था Luxury Item और Highly Polished Highly Polished एक बार फोटो खोल के देख लेना यही तीन याद रखना है इसके साथ हम Pottery भी समाप कर रहे है ठीक है Pottery के बाद अगर यदी बढ़ने की कोशिस करें Pottery तो अपना हो चुका है तो Pottery के बाद एक बार Coinage भी खतम कर लेते हैं Coinage Art and Culture के Perspective से देख लेते हैं इसके बाद फिर Painting, Music, Dance और Philosophy और Religion बचेगा सब खतम कर देंगा है चिंता मत करो मजेम खतम होगा तीन वार देखना है सारा याद रहेगा कोई दिक्कत है नहीं Coinage की अधी हिस्ट्री की बात करों तो Indus Valley में Coin तो नहीं मिलते हैं Coin नहीं बोल रहा हूँ मैं Coin नहीं मिलता है क्या मिलता है Seals मिलते है जिसका May be Purpose May be Used For Trade Purpose कौन जानता है Use होता हो Coin की तरह Coin नहीं एग्जाक्ली बोल रहा हूँ Trade Purpose में हो सकता है Use होता हो Seals इसमें Unicorn Seal Unicorn Seal मिला है Plus दूसरा कौन सा Seal बताया Unicorn Seal हो गया एक और दूसरा पशूपती Seal पशूपती Seal तो अगर मैं Unicorn Seal की बात करता हूँ तो इसमें कुछ ने एक जानवर बनाए हुए है और इसमें Unicorn Type का इसका मुंडी उंडी निकला हुए है बरिया यार अच्छा नहीं दिख रहा है मैं कुछ नहीं जानता है सम्मू है और यहां Unicorn बनाए हुए है इस टैप से ठीक है यह होगे आपका Unicorn Seal Unicorn Seal और जो दूसरा अपना है पशूपती Seal क्यों फोटो बना रहा हुँ बताऊंगा यहां पहें कि योगी टाइप के बेठे हुए है योगी कमुद्रा लगा के और यहां चार जानवर बना दिये है चार जानवर कौन है ठीक है इसका Neumonics BHEL BHEL नहीं है Oh my God BHEL नहीं है BHEL Asocan Pillar के लिए BHEL यूज करते हैं इसके लिए BETR BETR क्या है Buffalo Elephant Tiger और Rhino है यह चार है और यहां पे दो Antilog बना रखे ठीक है तो यह आपका Seals का आर्ट यहां से चालू होता है Indus Valley से और असोकन में यहां पे जैसे BETR बताया हो ना वहां भेल है BHEL असोकन पिलर को याद करना है तो उसमें बुल, होर्स, elephant और लायन BHEL यहां बेटर वहां भेल अरे रटलो जैसे रटते हो मैं ऐसे ही रटा थैयर अपनी टाइम पे तुम्हें ऐसे बता दिया जिसकोई और स्रद्दा हो वो दूसरे तरीके स्रटले कोई दिक्कत नहीं है याद रहने चाहिए पर बस याद रखना है अब जो मौरियन टाइम है यहां से पहली बार पंच मार्ग्ट कोईन्स चालू होता है पंच मार्ग्ट कोईन्स पंच मार्ग्ट कोईन्स मतलब उस पे पंच किया रहता था ठीक है और इसको पनास बोलते थे पनास ठीक है पी ए ए ए एस पंच मार्ग्ट कोईन्स ठीक है तो पंच मार के होलोल किया रहता तो मौरियन को कॉइन की बात करें ठीक है लेकिन जो कॉइन का एक्चुल कल्चर इंडिया में तगरा सथा वो अगर आपको याद हो तो फिर से अपने भारत की तरफ चलते हैं थोरा सा समझने के लिए तो जल्दिम बना रहा हूं यार लोड म इंडो ग्रीक्स कहां से आये थे ग्रीस से आये थे और ग्रीस में कोईन का कल्चर काफी स्ट्रॉंग था कोईन और कोईन आट दोनों ठीक है तो जब ग्रीक्स आके सेटल हुए तो वो इंडिया में प्रॉपर कोईन आट का कल्चर लेके आ है तो इंडो ग्रीक्स का मेजर क contribution क्या है coins standardization standardization एक तरह के coins use हो standardized हो दूसरा इसका art इस पे timeline लिखा रहता था और जो king इसको issue करता था उसका नाम या photo image उसी के अंदर coin के art को coin पे हुए art को numismatic art बोलते है numismatic art मतलब जो coin से related हो numismatic art Indo-Greek coins लेके आए standardization इंट्रोड्यूस किये art, timeline, king's name, image सिक्के भी निकाल दे होंगे पहले लोगों के लगता था कि Indo-Greeks इंडिया में gold coin इंट्रोड्यूस किये लेकिन अब इसको deny कर दिया गया है coins तो Indo-Greek लेके आए लेकिन Indo-Greeks के बाद Parthians आकाज ये सब उस एरिया में रहते हैं फिर आते हैं cushions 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 जिसमें कर इसका था cushions ये first gold coin इंडिया में release करते हैं first gold coin cushions लेके आते हैं right? cushions लेके आते हैं first gold coin इंडिया दूसरा जिनका थोड़ा coin important है वो सत्वाहनाज का है सत्वाहनाज में lead coin देखा जाता है lead lead का coin बहुत ज़्यादा है और potin potin का है potin silver और copper से बनता है silver plus copper अब जो coin का art है numismatic art वो धीरे धीरे जो greeks चालू किये थे उस पे art बनवाना यानि राजा बनाना image बनाना photo एसे राजा serious होग खड़े है ये peak करता है गुपताज के time बे peaks during गुपता period यहीं पे अपन थोड़ा art on coin की बात कर लेते हैं main चीज अपना ये था कौन क्या लाया वो तो आप additional info है बट गुपता numismatic art इसमें क्या था ठीक है इसमें kings queens even कुछ coins में gods का image सब सून है example के लिए सबसे important या फिर kings क्या करेंगे या फिर playing instrument क्या-क्या दिखाया जाता था वो बता दे रहा playing instrument hunting ठीक है या फिर normal उनका simple picture रहता था कुछ भी depicted रहता था ठीक है तो इसमें samudr गुप्त samudr गुप्त playing vina is very famous ये coin बहुत famous है ये पुछा जा सकता है samudr गुप्त को दिखाया गया है plus आपके जो ये वाले coins थे यहां से human figures रहते हैं अब अगर मैं गुप्ताज की बात करी रहा हूं तो दो चीज और बताऊंगा गुप्ताज में भी खूब सारे gold coin निकले gold coin तो gold coin का initial नाम दिनार था दिनार जो है वो Greek नाम है Greek gold coin का नाम था दिनार बाद में जब इसका इंडियन वे में redesign होने लगया कुछ टाइम बाद उसका shape, weight, designs change किया गया तो इसका नाम दिनार से तुबर्णा रखा गया और गुप्ताज के silver coin को रूपक बोलते थे रूपक ठीक है और तो इसमें कुछ है नहीं Muslims एरा जब आता है इसके बाद इसमें बताने लाइक इसमें बहुत कुछ नहीं है क्योंकि Muslims एरा में ये नुमिसमेटिक आर्ट डिकलाइन कर जाता है और इसके बाद के Hindu एराज में भी आप देखिएगा तो चुकि अंपायर डिसिंटेग्रेट होने लग गया था गुपता इतना बड़ा अंपायर ठीका था नहीं तो उस टाइम में गोल्ड कोईंस या बरे कोईंस निकालना या लार्ज नंबर में कोईं रखना जो एकनॉमिक प्रोस्पेरिटी है वो भी थोड़ा सा स्लो एकनॉमिक स्लोडाउन हो गया था गुपता के बाद थोड़ा सा छोटे चोटे अंपायर सा गये थे तो उनका एकनॉमि चुकि इतना अच्छा नहीं कर रहा था इसलिए कोईंस का नंबर आर्ट क्वाल्टी सब कुछ गिरता है और मुस्लिम एरा में ये आर्ट तो अल्मुस्ट डेड़ी हो जाता है क्यों क्योंकि human representation possible नहीं था मुस्लिम एरा में बैंड था जो इसलामिक किंग्स थे वो नहीं human representation करते थे आर्टेक्चर बता चुका हूं तो ये आर्ट उसके बाद decline कर गया हलांकि सिक्के निकले और pictures और sculpture sculpture भी यदि देखिएगा तो इसलामिक एरा में sculpture जो था वो थोड़ा sculpting बंद ही हो गया और Islamic architecture में हम अगर बात करें sculptures की तो वो calligraphy, pitradura, designs, full patti ये सब, Quranic verses या फिर आप normal design जो बताया था वैसा design बना के उसको replace कर दिये तो sculpture और coinage का वहाँ पे अपने को major कुछ मिलता नहीं है उस एरा में ठीक है I guess ये part अपना sorted है, अब we can go for another major topic, अभी तो architecture ही major topic था, sculpture उसके साथ ही हो गया और ये सब इसके साथ हो गया, तो जो next अपने लिए important है, वो है paintings, paintings start करते हैं, paintings कर लेंगे, इसके बाद अपना major issue निकल जाएगा art and culture में, ठीक है तो paintings में अभी start करते हैं, इंडिया में सबसे पहला mention जो painting का है, पहले तो इंडिया में पहली कोई book, incident, world में इससे पुरारी कोई book नहीं है, जिसमें painting बारे में बताया गया है, इंडिया में एक किताब है, जिसका नाम है विश्नु, धर्म, धर्मोतर, पुर पुरान, विश्नु, धर्मोतर, पुरान, एक किताब है, इसमें एक और, जुमेन अपने को जानना है, चित्र सूत्र, चित्र सूत्र, चित्र मतला picture, यानि painting करने का तरीका, ये book, incident, treatise है, painting पे, और ये इंडिया में है, दूसरा, दूसरी जो आपकी important इसमें है, वो है, काम सुत्रा, काम सुत्रा में भी, paintings का, mentioned है, as one of the fine arts, ठीक है, तो Indian, ancient जो आपकी किताबे हैं, उसमें paintings को important जगे दिया गया है, अभी, बिना time waste किये हुए, सीधे चलते हैं, paintings के fine details पे, जो हमको पढ़ना है, उसमें घुसने से पहले, मैं आपको 2-4 term बता देता हूँ, थाकि आपके लिए चीजें easy हो, जैसे कि mural painting, mural painting क्या होता है, mural painting मतला wall paintings, जो wall पे किया जाए, उसको mural painting बूलते है, mural paintings, wall paintings को बूलते है, इसमें कहीं कोई समस्या, कोई समस्या नहीं, जो दूसरा word है, ये सारा word use होता है, क्योंकि painting के context में इसलिए बता दे रहा हूँ, petroglyphs, petroglyphs यानि rock पे, जो art किया जाता है, particularly painting, जैसे बिम बेटका में जो है, उसको petroglyph बोलेंगे, लेकिन अजनता में जो है, वो एक तरह का mural है, mural का भी type होता है, अब वो बताता हूँ, अब mural के, mural यानि wall painting, wall painting के कुछ types होते हैं, जिसमें अपने लिए, जो important है, वो बता दे रहा हूँ, frescos, fresco painting इंडिया हम किया गया है, तो इसलिए fresco जान लो, fresco कुछ नहीं होता है, कि जब wall पे आप painting कर रहे होते हैं, पहले wall पे एक fresh lime का preparation किया जाता है, fresh lime आप लगाते हो, wall पे, और जब वो wet होता है, wet होता है, तभी paint कर देते हो, तो painted on wet surface, जब वो सूख जाता है, सूखने लगता है, दीरे तरे मालों कि आप wall को पहले lime लगा के गिला किये, फिर उस पे painting चालो किये, फिर जब वो सूखने लगता है, तो वो durably उसमें stuck हो जाता है, तो wall में काफ्य durable painting मिलता है, तो इसका जै miniature painting, ये सारे term पहले जान लो, miniature painting मतला, छोटे painting, छोटे painting मतला wall पे नहीं हुआ होगा, कपड़े पे कर रहे हो, paper पे कर रहे हो, in fact शुरू पे पत्तों पे होता था, ठीक है, तो miniature painting मतला, smaller in size, और बाद में जब painting के लिए proper, जब modern time में आप आओगे, तो canvas लगने लगेगा, य उस पे painting किया जाएगा, तो miniature painting मतला, wall painting बड़ा हो रहता है, तो छोटा painting, छोटा painting कहां होगा, paper पे होगा, या cloth पे होगा, इस तरह से, जितने होते हैं, उसको miniature painting बोलता है, और कोई term बचता है, canvas बता दिया, miniature भी हो गया, अब Brahms जब आएगा, तो बता दूगा, that's it, तो अ अब चलते हैं, इंडिया के painting tradition पे, तो सबसे पहले, petroglyph era की बात करते हैं, petroglyph era, petroglyph era मतलब, जो paintings, in ancient caves पाए गए हैं, तो petroglyph era में पहले ही बता चुका हूँ, भीमबेट का सबसे बड़ा example है, ये सब discuss हो चुका है, भीमबेट का, क्या है सिस्टम में, हाँ, भीमबेट का एक example है, और क्या था इसमें, कुछ तो सबसे हैं यार, छमा चाहिए, भीमबेट का ले लो, लखुदियार, लखुदियार भी बताया हूँ, उत्राखंड में, और अगर बात करें इसकी, तो नर्सिंग अगर, महराश्ट में बता चुका हूँ, ये सब, सारा बताया हुआ है, पचमढ़ी, ये MP में, इस तरह से, जुरू में, पेट्रोग्लिप्स थे, पेट्रोग्लिप्स मतलब केव पे, छोटे-छोटे हाथ से, जो एकदम, इंसीन टाइम है, जो आपका स्टूनेज है, उस टाइम की पेंटिंग्स थी, इसके बारे में, डिटेल में, डिसकस किया जा चुका है, अब अपन गोश्ते हैं, जहांसे पने कोँ जरूरी है, जो सेकेंड लेरा है, जो प्रॉपर पेंटिंग्स चालू होता है, पेट्रोग्लिप्स से, मूराल, ठीक है, मूरल्स की अगर हम बात करें, तो जो चयव आर्ट है, कयव आर्ट का पार्ट है सुरू में, चयव में क्या बताया था fresco paintings पाए गया है और यह अभी तक visible है यनि उत्ते साल से अभी तक durable painting था fresco paintings और इसमें जो examples बताए थे वो एक बार फिर से बता दे रहाँ ठीक है flying अपसरा बताया हुआ है dying princess dying princess direct पुछेगा ये सब नाम देखे कि ये कहां पाया गया है क्या है सीधे बता देता dying princess preaching में preaching योग या dying princess फिर preaching बुद्ध preaching बुद्ध और पद्म पानी ये चारो important है ये चारो fresco wall paintings पाये गए एक बड़ फोटो खोल के देखना नहीं तो याद रख लोगे ये चारो नाम तो काम हो जाएगा पता है एक और चीज़ एलोरा में generally लोग सोचते हैं कि paintings नहीं है paintings था अगर कोई पूछे कि अलोरा में painting बनाया गया था बनाया गया था अभी खराब हो गया इसलिए अपन recognize नहीं कर पाते तो अलोरा में भी paintings था ठीक है तो अलोरा भी ले लो थीक है उसके बाद जो अपना बजा केव्स पितल खोरा थीक है बजा केव्स हो गया पितल खोरा हो गया वैदसा हो गया यह सारे में भी अपने को mural paintings मिलते हैं mural paintings हैं हिनायान वाले केव्स में जहाँ जहाँ पे हिनायान केव्स है हिनायान उसमें human representation नहीं है बुद्धा का बुद्धा को symbols के रूप में दिखाया गया है जैसे हाथी के रूप में दिखाया जाएगा यह सब टाइप का empty तुम्हारा आसन बना दिया जाता है जिस पे बैठते हैं हिनायान में human representation एबसेंट है हिनायान केव्स जो सुरू पुराने केव्स थे और बात में जब महायान आता है तो महायान में बुद्धा को human form में दिखाया गया है ठीक है human form में भी दिखाया गया है बोधी सत्वाज को भी दिखाया गया है यह सब बता चुका हो भाई बस रिवीजन हो रहा है सारा हो चुका है यह ठीक है यह सब आपका केव हो गया उसके बाद एक और जो इंपोर्टन केव है वो है रावन छाया केव्स रावन छाया केव्स के बारे में यदि में बात करूँ तो रावन चाया केव कहा है रावन चाया केव औरिसा में है अब आपको लग रहा होगा तीन वार रावन यूज किया हो मैं एक था एक पहला जो था रावन फारी केव रावन फारी केव चालू क्यास ने बनवाया था यहां पर आयहोल बदामी वाला जो जोन है वहां ठीक है वो बता चुका हूँ एक था रावन सेकिंग माउंट के लास तो रावन सेकिंग माउंट के लास एलोरा केव में था इस बार रावन छाया है तो यहां पर भी मियूरल पेंटिंग्स मिलें इसके बाद जो जैन परस्प सितान वसल केव्स यह आपका कहा है तिरुची तमिल लाडू ठीक है तिरुची तमिल लाडू में है और यह जैन केव्स है तो यहाँ जैन पेंटिंग्स मिलेंगे आपको यहाँ पर यह भी बताया हुआ है पहले ही हो चुका है, सारा रिवाईज हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, कुछ तो दिक्कत है, ठीक है, यह होगे आपका सिता नवसाल केव्स, अब जो हिंदू केव्स का ट्रेडिशन चालू होता है, वो चालू क्यास के टाइम से चालू होता है, तो चालू क्यास के टाइम स बदामी जो केवस है ज़िसमें पटिकुलरली रावन फारी केवस बताया था रावन फारी केवस यहाँ पे हिंदू जो आपका मियूरल है उसका कलचर चालू होता है ठीक है और जो आपको ये रावन छाया बताया था रावन छाया important क्यों है रावन छाया के उरिसा रावन फारी religious था इसमें secular themes भी यूज किये गए है secular ये secular theme से related है रावन छाया उरिसा वाला ठीक है भाई ये सब नाम पहले discuss हो चुका है 5-5 बार discuss हो चुका है वीडियो में तो याद तो रखना परेगा अब जो important है वो है पलवाज पलवाज के time में भी हमको उनके मंदिर में पिंटिंग विंटिंग करने किया हुआ मिलता है लेकिन जो important चीज में बताना चाहरा हूँ वो हैं यहाँ पे महेंद्र वर्मन अब यहाँ से हम cave से हटके temples में घूस रहा है तो इसको एक नया topic ले लेते हैं छोड़ो caves का कहानी कहा गया let's make it पिछली बार क्या लिखे थे अपन cave वाला painting को क्या लिखे थे भाई cave art तो cave art से अब अपन temple art में जाते है ठीक है तो अगर मैं temple art की बात करूँ painting के perspective से temple art temple art तो इसमें पहले मैं pick कर रहा हूँ किसको पलवाज को पलवाज में भी murals मिलते हैं कोई दिक्कत नहीं है इसमें मंदिर के वाल पे painting किया हुआ murals ठीक है लेकिन जो मैं बताना चाह रहा हूँ वो है महेंद्र वर्मन यह आपको जानना पड़ेगा क्योंकि यह direct पूछा जाएगा महेंद्र वर्मन का art में बहुत इंट्रेस्ट था तो इनका तीन नाम है तीन नाम क्या क्या है विचित्र चित चित्र करा पुली और चैत्य कारी का मतलब कैसिंपल है विचित्र चित विचित्र मतलब अलग क्यूडियस माइंट इस आदमी का mind क्यूडियस था वह को लेखे कुछ नया करनी की कोसिस करता है यह जाए विचित्र चित तो रछेएटल विहार तो टेम्पल बिल्डर इसलिए इसको चैतिकारी बोलते हैं बाकि मूरल्स तो मिलें वो बताई चुका हूं पल्लावाज के बाद जो अगला चीज इसमें इंपॉर्टन्ट है सितानवसाल केव आपका बताई दिया पांडेयास के टाइम पर सितानवसाल केव अगे ये केव है बर ठीक एयर साथ में देख लो ना क्रोलोजी के हिजब से फिर आते हैं चोलाज़ के भी टेंपल पे मूराल्स मिलें मियूरल का जो theme है जिनरली शिवा से related है शिवा से जो related है उसमें कैलाज पे बैठे सिवा जी शिव जी अपने कैलाज शिवा और नटराज themes ज्यादा मिलते हैं बाकी theme भी है ऐसी बात नहीं है बड़ ज्यादा शिव जी को dedicated था मियूरल चोलाज का ठीक है और जो चोलाज में एक चीज यूनीक दिखती है ये तो simple है बड़ चोलाज के time में एक और चीज दिखती है पता है क्या चोला का जो painting बना है अपने temple पे उस पे राज-राज राज-राज कौन थे पहले बता चुका हो जो ब्रिदेश्वर टेंपल बना है तंजोर में ठीक है राज-राज-राज इस्वर टेंपल भी बोलते हैं ठीक है इनका एक portrait मियूरल में portrait paint करने की कोसिस की गई है एक portrait painting किसका है paintings लिख रहा हूँ portrait painting राज-राज को dedicated है एक चोला में चोला टेंपल में ठीक है एक portrait बनाने कोसिस की है अभी आयाते हैं विजयनगर में विजयनगर तो विजयनगर में एक आपका लिपाक्षी टेंपल हो गया लिपाक्षी टेंपल ठीक है लिपाक्षी टेंपल में जो अपने को मिलता है उसमें शिव जी तो मिलती ही है लेकिनाथ में secular themes भी दिखाए गया है इनके भी temple में अच्छा जो चूला temple था न उसपे बाद में नाइकाज भी painting कर दिया है तो painting के अंदर painting मिलता है आपको ठीक है पेंटिंग के अंदर painting मिलता है secular theme और सिवा में जो शिव जी को जड़ दिखाए गया है वो शिव पुरान नाम की किताब से inspired है ठीक है उसके बाद जो अगला है वो है वीरू पक्चा टेंपल में वीरू पक्चा टेंपल में जो पेंटिंग है वीरू पक्चा टेंपल की जो पेंटिंग है दसवतार दशवतार टिंपल विष्णू का तो इसमें देखो विष्णू जी और शिव जी दोनों है अपने विजयनगर में ठीक है अब नाइकाज नाइकाज जो बाद में आय थे विजयनगर के बाद ठीक है तो ये लोग क्या पहा भारत रमायन कृष्ण क्रिश्ण लीला ये सब दिखाते हैं बट इसमें जो इंपोर्टेंट है वो 60 पैनल 60 पैनल मूरल साथ मतलब रमायन को दिखाता है आरकौट बता देरो देखो नाइकाज का भी जो थीम था ना ये अगें रमायन महाभारत ही था 60 पैनल मूरल क्यों बता हूँ एक बहुत बड़ा सा पेंटिंग बनाए हुए है आरकौट में ठीक है उसमें रमायन को दिखाया है रमायन नहीं बताया है इसमें भी रमायन ही दिखाया गया है यहां भी रमायन दिखाया गया है और हमायन को दर्स आया गया एक 60 पैनल मूरल में नाइकार्थ के टाइम पे ये भी काफी इंपोर्टेंट है तो इसको भी आप देख लो ठीक है मोटा मोटी ये हो गया अब एक क्लास जो एड होता है मूरल्स में उसको बोलते केरल केरला मूरल्स ये थोड़ा लेट बने थे इसलिए ये अभी तक वेल प्रिजर्वड है ठीक है और इसमें केरला मूरल्स में जो इंफ्लूएंस है पहले influence का बात करते, केरला मियूरल्स important है, इसलिए देख लो, क्योंकि केरला का यह तक हम जादा कुछ नहीं देखे थे, केरला मियूरल्स याद रखना, इसमें विजैनगर का influence है, प्लस नाइकाल्स के painting का influence है प्लस जो कथा गली tradition है इंका अपना केरला का अपना कथा गली tradition है उसका influence आपको केरला के murals में मिल जाएगा ठीक है यह हो गया वही बताया late है तो 16-18th century AD में बनाए गया है ठीक है और इसका जो एक एक्जाम्पल बता दे रहों अगेन इसका भी थीम रिलिजियस है रमायना प्लस महाभारत किरला मूरल्स एक बार पोटो जरूर देख ले ना इपॉर्टेंट है और डच पैलेस कोची इसका एक्जाम्पल है इसमें है अंग्रेजुंक टाइम अंग्रेज इस टाइम में आ च ऐसे भी अम अलग से अभी तक ज़्यादा हमारे में उसका अभी तक जो भी हम पर हैं आर्खिटेक्चर में उसमें केडला बहुत नहीं आया बट पैंटिंग में ये पार्ट इंपॉर्टेंट है ठीक है तो ये जितनी हम बात कर रहे थे ये सारा वाल पे बना हुआ कहीं द थारत देखोगे तो दो लोग औलमॉस्ट सेम टाइम पे कर रहे थे वो डोलोग कौन थे तो हम चलते हैं पहले miniature painting पे miniature paintings miniature paintings right mural painting हो गया mural painting पहले अलमौस्ट अपने किया वो था बस ए unknown प्रम लॉजी देना था जितना काम की चीज़ें वो मैं बताती है अभी चलते हैं अपन मिनियेचर पेंटिंग में मैं अभी बात कब की कर रहा हूं फिर से हम अपने भारत की ओर चलते हैं भारत से दूर तो हम ऐसे भी नहीं जा सकते हैं भारत ही है जो है अपने साथ ये होगे अपना भारत अभी मैं बात कर रहा हूं 10th century की लो आज कुछ नया कलर अप्ट्राइ कर लेते हैं ये जो रीजन था ये पालाज रूल कर रहे हैं मैं 10th century की अभी बात कर रहा हूं 10th century 9th century 10th century AD की बात कर रहा हूं पालाज सबसे पहला जो आपका है सुरू करने कोसिस करते हैं miniature painting और ये जो miniature painting मतलब छोटा किसी चीज़ पे और ये use करते हैं उसके लिए palm leaves palm leaves पे try करते हैं palm leaves पे almost इसी time पे इस region में एक sorry एक अप भ्रहम स्कूल इमर्ज करता है अब भ्रहम स्कूल जो जैन आपके businessmen थे वो लोग patronize करते थे ठीक है अब भ्रहम स्कूल में और वहाँ भी miniature painting करने की कोसिस की जाती है इसी आसपास के time पे अब भ्रहम स्कूल भी emerge करता है ठीक है इसमें जैन आट particularly flourish करता है बट completely जैन आट पे ही यह सीमित रहता नहीं है तो यह ध्यान रखना है ठीक है जैन आट है अब जब यह हो जाता है यह time के बाद आप देखोगे कि थूरे time के बाद जो proper miniature start होते हैं वो next era की बात करता हूँ इसलिए अलग color ले लेते हैं उसके बाद यह वाला region जो आपका है यह emerge करता है देखो तो अगर मैं इसको phase 1 बोलू तो यह भी phase 1 हुआ लेकिन जो phase 2 है miniature painting का वो यह है phase 2 phase 2 में इसमें कौन कौन आएंगे थोड़ा बहुत डेली सल्तनत में start होता है थोड़ा बहुत ही जादा तो नहीं डेली सल्तनत में ऐसा कुछ नहीं है major major लेकिन जो यहां player है वो मुगल्स है ठीक है मुगल्स के time में immerge होता है और उसी के आसपास अगर आप देखोगे आप जो आपका phase 2 है early में मुगल्स में चालूआ इसी के साथ साथ ही इस zone में phase 2 में ही राजपूट स्कूल इमर्ज होता है राजपूट स्कूल इस time पर ही immerge होता है phase 2 phase 1 phase 2 लिख दिया हूँ ठीक है अब थोरा सा मैं को एक और चाहिए ताकि मैं आपको detail में पूरा समझा दो अगर मैं थोरे time बाद की बात करूँ phase 3 की बात करूँ यह अपना भारत ठीक ही लग रहा है भाई अब थोरा बहुत सही है इससे जादा थोरी हो पाता है या फ्री हैंड में यह पतला हो गया ठीक यह माल लो आप मोटा मोटी यह अपना भारत है अरे है की नहीं है भाई माल थोरी देर अभी में क्या बोला कि यहां पर राजपूद स्कूल का influence आता है राजपूद स्कूल जब मोगल स्कूल डिकलाइन करने लगता है जब औरंजेव का एरा आता है और सा जहां के एरा से पेंटिंग मोगल के टाइम में miniature painting decline करने लगता है जितने लोग होते उनको जो आटिस्त है पहले उनको royal patronage मिलता था अब नहीं मिलता है तो वो क्या करते हैं वो migration चालू करते हैं तो माल लो यह वाला आपका जो जो जोन है यहां concentrated थे इधर जाते हैं और इधर जाते हैं पह second school यह आपका phase 3 का बात कर रहा हूं मैं miniature painting के ठीक है phase 3 की बात कर रहा हूं बस इतना ही नाम है याद रखना है फिर से एक बार बोल देता हूं सुरू हुआ miniature painting पालाज के पास से अब ब्रहम स्कूल इधर आया उसके बाद मिली मुगल्स में मैं बोलूँगा मुगल्स को इसम आपके phase 2 में miniature painting mature करता है लेकिन जब मुगल empire week होने से पहले ही और अंजेव के time में arts का patronize करना बंद हो जाता है उसके कारण artist लोग मुगल area छोर के migrate करते हैं एक migration फुरा अलग color से बनाएंगे अच्छा दिखेगा एक migration डेकन area में होता है और एक migration पहारी areas में होता है ठीक है यहाँ पहारी school emerge करता है यहाँ डेकन school emerge करता है यह तीन phase में अपना miniature painting है तो एक एक करके अब सारा देख लेते हैं बिना time waste किये हुए जल्दी जल्दी में तो अगर मैं पहला start करता हूँ miniature miniature painting अगर मैं miniature painting की बात करता हूँ तो miniature painting में जो पहला school अपन पिक करेंगे जो पहला पिक करेंगे उसका नाम अपन रखते हैं पाला school अब इसके बारे में थोड़ा जल्दी जल्दी बता देता हूँ वजरियान बुद्धिजम से inspired तो themes वजरियान बुद्धिजम क्यों होंगे कोई डाउट नहीं इसमें पाला सेना के time पे होता है palm leaves पे start किया जाता है palm leaves पे start किया जाता है पाला सेना era 10th century AD और यह जो होता है यह proper miniature नहीं होता है तो इसको लोग compact murals भी बोलते है compact murals क्यों बोल रहा हूँ मैं क्योंकि actual miniature painting जब छोटा बनाया जाता है तो उसका detailing बहुत intense होता है sharp बनाया जाता है wall painting में क्या थोड़ा चोकी space बरा होता है तो इतना sharpness नहीं होता है miniature painting should be sharp इसमें क्या करते है compact mural जो दिवाल पे बनता था उसी को छोटे space में लाने कोसिस करते थी यह true mural true miniatures नहीं है true miniature painting नहीं है यह mural style को ही उठा के आपके palm leaves पे लाया गया था ठीक है और इसका अगर region का बात करें तो नालंदा विक्रम स्रीला ओदांत पूरी यह सब area में मिलता है और जो पहला इसका example जो miniature type का try किया गया था पाला स्कूल में वो 10th century में एक किताब थी बुद्धिजम की उसमें try किया गया था जिसका नाम है प्रजना पारा मिता प्रजना पारा मिता क्वेस्चन आया था एक बार पारा मितास किस चीज़ से related है पारा मितास बुद्धिजम से related है यहीं पता चलता है प्रजना पारामिता ठीक है 10th century का एक text था प्रजना पारामिताच एग्जाम्पल यहां फिर से लिख देता हूँ प्रजना इधर है टप नीचे चला गया उपर लिख दे रहाँ एक बार प्रजना पारामिता 10th century का एक text है 10th century Buddhist text इसमें पहली बार miniature का try किया जाता है पाला स्कूल में 10th century in Buddhist text राइट ये हो गया पाला स्कूल में इससे ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है भाईयों अभी चलते हैं अपन अप Brahms स्कूल अप Brahms स्कूल पहले इसके features थोरे distinct हैं तो ये जान लो पहला अब Brahms स्कूल भी true miniature नहीं था लेकिन आसपास पहुँच चुका था अरे true true नहीं not true miniature exact miniature नहीं था अच्छा इसका जो feature है ना वो important है feature में अगर देखोगे तो feature में क्या होता है elongated आपके face ठीक है angular faces भी बनाए जाते है angular faces और elongated eyes angular face elongated eyes face को angular दिखा के eyes को stretch कर देते हैं ये सब रहता है ठीक है elongated eyes और protruded nose ये सब कोई पूछेगा नहीं बाई चिंता मत करो लेकिन ये features distinct हैं इसलिए बताना पर रहा है ठीक है इसमें आपका बोला कि जैन इंफ्लूएंस था तो जैन तीर्थांकर जैन तीर्थांकर इसको दिखाया गया है लेकिन चुकि ये प्योर्ली बस जैन स्कूल नहीं था इ इंदूइजम में ज्यादा जो इंफ्लूएंस था वो वैस्णविजम का था जिसमें गीत गोविंद गीत गोविंद ये याद रखना क्योंकि ये गीत गोविंद पेंटिंग के पॉइंट ऑफ यू से बहुत इंपोर्टन है जैदेव ने लिखा है गीत गोविंद और इसका थीम पेंटिंग में बहुत डॉमिनेट करता है गीत गोविंद जैदेव ने लिखा था और पेंटिंग में वैस्णवाइट थीम है कृष्णा इंस में है और पेंटिंग में इसका बहुत रोल है इंडिया के ओवरॉल अभी मैं बता लिए इसमें दिखता है अब ब्रहम स्कूल में एक और चीजी मरच करता है जो नहीं बता देता हूं राग माला ठीक है और बारा मासा उटाय। पेंटिंग्स इसका क्या मतलब है इसको बोलते है ऐब्स्ट्राक्ट पेंटिंग्स अब अब इसका मतलब क्या है बता देता हूँ ज्यादा चिंता मत करो 2 मिनिट अगर मैं आपको बोलू कि इंसान को paint करो कर दोगे क्योंकि इंसान abstract नहीं सामने है कर दोगे मतलब अच्छा तो नहीं करोगे बट कुछ तो कुछ कर दोगे न रागमाला 12 मासा पेंटिंग क्यों बता रहा हूँ abstract पेंटिंग मतलब tangible चीज़ों को paint नहीं कर रहे हो कुछ चीज़ें हैं जो दिखती नहीं है बट आपको उसको painting में represent करना है ये इस school में try किया गया था रागमाला और ये बाद में आप देखोगे राजपूच स्कूल में भी इसका heavy influence है रागमाला और 12 मासा पेंटिंग क्योंकि उसी reason में राजथान और गुजरात अरे भाई इतना क्या confused हो रहे हो ये देखो यहां राजपूच स्कूल यहां ब्रहम स्कूल almost geographical proximity है पहले ये आया फिर ये आया इसका influence राजपूच स्कूल में भी दिखता है और राजपूच स्कूल में इस तरह दिखता है कि आपका ये बारा मासा और रागमाला रागमाला मतलब अरे गाना गाने में राग होता है न तो ये लोग राग को painting के तुरू present करने कोशिस करते थे painting में abstractly उसको दिखा पाऊ रागमाला को या बारा मासा यानी seasons अलग-अलग seasons को painting में दिखाने की कोशिस करते थे इसको बारा मासा painting और रागमाला painting बोलते थे इसके बाद जो तीसरा important painting का era है वो है मुगलेर मुगलेरा में बावर्न तो ज़्यादा painting कर नहीं पाए थे चार साली भारत में आये तो बावर्न ज़्यादा कुछ हुआ नहीं हुमायू के time पे क्या हुआ था कि हुमायू को सेरसा सूरी हरा दिया था और हुमायू भागा था कहां बचने के लिए काहां भागा था भाई पता नहीं है क्या यह सब history चलो history विडियों बताएंगे चिंता मत करो art in culture है बस अभी context देने के लिए बता रहा हूँ जब हुमायू को بھगाया गया इंडिया से मारके तो हुमायू जान बचाने के लिए कहा गया इरां इरान में जाके बैठा रहा है ठीक है वहां से जब आया फाइनली सेरसा सुरी के मरने के बाद वो इंडिया वापस आया राजा बने उस समय दो पेंटर ले आया है वहां से उठा के वहां पे रहता था इरान में मिनीचर पेंटिंग का कल्चर चलता था इसको मन किया मैं भी र दूसरा है, अब्दुस समाद, ये दो वहाँ से मिनियचर पेंटर उठा के, कौन लेके आगया था, हुमाईू, हुमाईू, वहाँ से दो पेंटर ले आया, अरे, ऐसा क्यों हो रहा है, हुमाईू, बोड आज, रिवॉल्ट कर रहा है, रिवॉल्यूश्नरी हो चुका है, बा आज पेंटिंग बनाने के लिए, और इस कारण से, जो मुगल पेंटिंग इनिश्यली होता है, उसमें, पर्सियन इन्फ्लूएंस, हेविली देखने का मिलता है, और इंडियन इलिमेंट तो रहेगा ही भाई, इसमें क्या चिंता है, इन्डियन इलिमेंट है, बट पर्सिय influence heavy हो जाता है क्योंकि proper miniature school का जो मुगल में start होता है उसमें जो miniature painters होते हैं वो हम हुमायू ले के आता है परसिया से ही तो और वो influence काफी दिन दख continue करता है बागी इसके time से सुरू होता है लेकिन जो काईदे का painting होता है न वो अकबर के time में कुछ फेबास है लेकिन जो peak करता है वो जहांगीर जहांगीर painting में architecture में सा जहां और political और economy में कौन अकबर ये तीन आपको याद रखना है ठीक है तो painting में जो सबसे तगरादमी था वो इनका जहांगीर था लेकिन फिलहाल के लिए अभी अकबर देखते हैं अकबर के time में भी कुछ significant चीज़े हुई अकबर ने दो कितावे करवाई एक तुति नामा एक हमजा नामा अब ये क्या है बताओं अकबर ने क्या किया अकबर book illustrations start करवाई book illustrations मतलब book illustrations मतलब कि किताब के अंदर painting बना के कहानी को दिखाना ये एक किताब इनको बहुत पसंद आती थी तुति नामा तो उसका painting कराए कि भाई इसको पहले बस text लिखा था परनिम दिकत हो रही थी तो बोले भाई painting करके दिखाओ एक तरफ कहानी रहेगा एक तरफ को लेके उसको paint किया गया है ठीक है और ये सुका सब्तती एक बुक है इंडियन बुक है सुका सब्तती उसी से स्टोरी उठाके इसका बुक बुक इलस्ट्रेशन यानि painting करा करा के एक बुक बनाए गया कि कहानी को photo के form में दिखाओ तुति नामा वैसे ही हमजा नामा एक बुक बना इसमें 1200 paintings किये गए ठीक है और कुछ इसमें है अच्छा अकवर ने painting के लिए एक और काम किया वह आप कहा दिखाओ बुक इलस्ट्रेशन तो ये सारा अगर मैं बोलू तो ये बुक इलस्ट्रेशन था बुक इलस्ट्रेशन बुक इलस्ट्रेशन ठीक है अब जो तीसरा point एक अकवर का बताना है जो और important है वो ये है कि अकवर ने एक कार खाना dedicated to painting बना दिया था painting होता था कार खाना बना दिया इससे ज़्यादा याद रखने कि कुछ जरुवत है नहीं बुक इलस्ट्रेशन चालू हो गया था ये याद रखना है अब जो अगला आदमी था इन में जिसका painting में सबसे बड़ा योगदान है वो है जहांगीर जहांगीर पहले nature-based painting पसंद करते थे nature-based nature-based में जैसे की flora fauna ये सब इनके time में अगर मैं बात करूं तो दो-चार जो major painting बना था एक बेंगॉल फ्लोरिकन ठीक है जो बेंगॉल फ्लोरिकन जो चिडिया है भाई बेंगॉल फ्लोरिकन वो बना दिये थे डोडो एक extinct जो आपका है उसका painting बना था तीसरा गर मैं बात करूं साइबेरियन क्रेन साइबेरियन क्रेन बनाया गया था यह सब आपके इसके time में important painting थे ठीक है और यह जो बनाया था इस आदमी का नाम था यह तीनों painting वह फेमस था इसका नाम है मनसूर लेकिन इनके time में बनाया था nature-based ठीक है जो दूसरा है वह है secular themes पे बना जैसे कि कोट paintings कोट को दिखाता हुआ कोट painting hunting scenes एक्सेक्टरा एक्सेक्टरा तीसरा जो चीज है वह है पोट्रेट इनके time में portrait painting काफी जबरदस्ट हो गया है चौथा चीज जो यह की है वो naturalism को लाने कोशिस के naturalism in painting नाचुरलिजम इन पेंटिंग क्या होता है देको painting दो स्टाइल से होता है एक mythical abstraction कि मैं painting ऐसा कर ही रहा हूँ कि वो otherworldly दिखे उसमें mythical elements हों abstract elements हो जो दिखते नहीं हो ठीक है और एक होता है कि naturalism जैसा मैं अभी खरा हूं कोई painter आएगा और exact बना देगा तो naturalism portrait painting होगा portrait painting में generally naturalism आएगा ही और इनके time में जो आपका Persian influence भी इंडियन paintings में decline किया जैनि proper indigenous school एक तरीक से निकल के आया पूरा decline नहीं किया बट कम काफी हो गया Persian influence decline है ठीक है अगले जो अपने भाई साब थे साजहान वो ताजमहल बनवाते रहे तो उनको painting में इतना इंट्रेस्ट नहीं था painting हुआ उनके time में बट वह quality गिर गया था जहां गीर जैसा नहीं था और और अरण्जे जानते ही है उनको भाई यह सब में इंट्रेस्ट था रहा नहीं था वो तो राजा लोग बनाते थे फोक आर्ट नहीं पर जो आपका पेंटर्स थे जो आपके आर्टिस्ट थे उनको रॉयल पेट्रोनेज देके रखा जाता था और वो बनाते थे जैसे कि मैं बताया कि अकवर ने एक कारखाना बना दिया था ठीक है उसके बाद कुछ-कुछ institutions बनान जहांगीर यह आठ गैलरी लगा दिया था आठ गैलरी जो आजका लगता है आठ गैलरी लगा दिया था ठीक है और कुछ इसमें बचता है काम का रॉयल आट है यह हो गया सेकिलर हो गया और म्यूटेड कलर्स म्यूटेड कलर्स यूज करते थे प्राइमरी ब्राइट कलर्स का यूज नहीं होता था म्यूटेट कलर्स यूज्ट म्यूटेट कलर्स जाड़ा यूज होते थे यह हो गया आपका मुगल मुगल थे अपने मिनियेचर स्कूल के तीसरे आदमी ठीक है अभी आते हैं पर चौथे वाले पर चौथा कम इंपॉर्टेंट नहीं है वहां बहुत पेंटिंग है चिंता मत करो चौथा स्कूल जो है वह आपका राजपूत या राजस्थानी स्टाइल भी बोलते हैं तो राजस्थानी स्टाइल और पेंटिंग राजस्थानी स्टाइल में भी काफी तम जाम है तो इसके लिए इस बार हम भारत नहीं जाके थोड़ा राज ठीक है माल लो भाई बस यह राजस्थान में चार तरीके के स्कूल से मेर्ज किये जो यह है यह है यह है और एक यह मारवार रीजन इनका एक अपना स्टाइल बना इसका नाम था मेवार स्टाइल और अदूती स्टाइल और इसको बोलते हैं दूंदर स्टाइल दूंदर स्टाइल, हदोती स्टाइल मिवार स्टाइल और मारवार स्टाइल अब इसके कुछ important important है पहले यहीं बना दे रहा हूं फिर बता दू मा इसमें जो सबसे important है वो है बिकानेर बिकानेर स्टाइल और किशन गरी किशन गरी पेंटिंग किशन गरी पेंटिंग यहाँ पर important है किसवे मरवार style की बात कर रहा हूँ मेवार की बात करो तो उदैपूर style है एक नात द्वारा style है और पिचवई style है पिचवई style क्या होता है नहीं हूत अभी बतारहोंे इतना चिनता मत करो क्योंकि तो बताना परेगा तो इसलिए इतना याद करना ही परेगा कोई चारा नहीं है हजोती में नोー है कोटा स्टाइल एक बुंदी स्टाइल बुंदी और कोटा दो जगे वह इतना चंता मत करो यहां अगर जाओगे इस जो यह जो याद है बाकि एक अद्वर होगा भाई में को भी याद नहीं नीं जितना काम का है उतना ही याद करेंगे अपन उससे ज्यादा याद करके पैसे नहीं मिलने वाले हैं तो Amber style और शेखावती style Done है? कहीं कोई चिंता कोई बात है क्या? Regions बता दे रहा हूँ यह region number one region number two region number three और यह region number okay यह है अपना प्यारा राजस्थान ठीक है? एक एक करके अब इसको देख लेते है मारवार style क्या है, मेवार style क्या है हदोती style क्या है, धुन्दार style क्या है तो राजपूर style में चाब है चले? कड डालते हैं भाई, important है ऐसे ही नहीं करा रहा हूँ time pass exam में पूछ देगा, फिर समझाएगा कि मैं ऐसे नहीं बोल रहा था, सच में important है, तो पहला जो important है वो है 4.1 मेवार style से सुरू करते हैं मेवार style में क्या बताया मैं आपको important नाथ द्वारा पिचवई style इसमें मुगल influence नहीं था, no mughal influence no mughal influence अब ये गुजरात के बगल में था, अगर मैं आप देखोगे तो ठीक है, यहाँ देखो नीचे इहराज थान के मेवार style इसमें अब भराम्स influence काफी जाए अब भराम्स influence अब भराम्स influence बता चुका अब भराम्स style जो था, उसका काफी influence रहता है, अब भराम्स इंफ्लूएंस भी है और तो कुछ इसमें जादा जानने की ज़रुवत नहीं है जो काम की चीज़ है वो पिछवई style के बारे में थोड़ा बता रहता हूं पिछवई style पिछवई style जो है यह क्लोथ पे किया जाता है और इसमें स्रीनाथ जी स्रीनाथ जी जो अपने भगवान है वो दिखाए जाता है वैशनव स्कूल ही है ज्यादा कृष्ण जी के थीम्स पे फोकस करता है और कुछ जानने लाइक इसमें मेरे हिसाब से नहीं है 4.1 अभी अगर चले 4.2 मारवार स्टाइल मारवार स्टाइल का रीजन दिखा चुका हूँ ठीके इसमें जो आपका बनी ठनी और वो है वो इंपोर्टन है तरह एक बार बता देता हूँ इसमें जो जो स्टाइल है वो क्या है जोदपूर बिकानेर और किशनगरी ठीक है किशनगर स्टाइल इस किशनगर स्टाइल में एक पटिकुलर है बनी ठनी पिंटिंग इसके बारे में अभी बात करते हैं पहले इसको complete कर लेते हैं ठीक है यह हो गया आपका अगें थीम religious राधा कृष्ण फेबरेट थीम है इनके आप ब्रहम्स इंफ्लूएंस है आप ब्रहम्स बगल के एरिया में यह तो आप ब्रहम्स इंफ्लूएंस रहेगा ही कोई दिक्कत इसमें है नहीं ठीक है और जो गीत गोविंद बताया था आपको राधा क्रेश्ण के साथ इसमें फिर गीत गोविंद गीत गोविंद जो जैदेव वाली है जैदेव उसका इंफ्लूएंस है अब जो बनी थेनी पेंटिंग है यह काफी famous painting है तो इसके features के बारे हम तोड़ा जान लेते हैं य यह आइगेस एक बार यूपेसी पूछ भी चुकिए बट यह famous था इसलिए पूछी ऐसा नहीं है कि यह काम का नहीं था यह जो पेंटिंग होता है इसके कुछ features होता है कुछ features में elongated face face को लंबा बनाया जाता है ठीक है sharp आपकी eyes चिन यह सब दिखाए गया है जो यह कान के पास का जो बाल होता है उस करल होता है तो curly hair यह हर painting में देखा गया है curly hair यह कान के पास में curly hair का यूज किया जाता है और आपका एक और पटिकुलर डिस्टिंक्टिव फीचर है थिन लिप्स लिप्स काफी पतले इस पेंटिंग में बनाया जाते हैं बनी थैनी पेंटिंग देख लेना ठीक है और यह female dts के बनाया जाते है पारवती जी होते है जैसे किसंगर स्टाइल में या राधा जी लोग को यूज किया जाता है आपके थीम की तरह जो थीम होता है पेंटिंग का वह होता है मारवार स्टाइल में इससे ज्यादा कुछ परने की ज़रूरत है नहीं ठीक है अभी चलते हैं अपन नेक्स्ट जो अपने काम की अधॉती स्टाइल आधॉती स्टाइल में पहला क्या बताया हूँ बुंदी स्कूल यहाँ पर हैवी मुगल इंफ्लूंस है मुगल इंफ्लूंस तो यहाँ पर थीम्स रिलिजियस हैं बट सेकुलर भी काफी है equally important यहाँ अभी जो दोनों देखे उसमें religious themes dominate कर रहे था बट इसमें secular themes का बहुत बड़ा role रहेगा ठीक है तो अगर इसमें मैं बोलूं hunting coat scene यह सब दिखाया गया है बट इसमें जो main चीज है वो है रागमाला और 12 मासा painting यहाँ पर पाया जाता है यहाँ पर बनाने कोसिस की गई थी जो बताया था abstract painting रागमाला 12 मासा painting इसको यहाँ पर बनाने कोसिस की गई थी ठीक है और इसका एक example है चित्र जैसे बनी थनी था वहाँ चित्रसला painting चित्रसला painting इसको ध्यान रखना है बुंदी का आगे अपन चलते हैं बुंदी का आगे कोटा स्कूल कोटा स्कूल कोटा एकदम बुंदी के बगल में हैं बट मुगल्स उसको अलग कर दिये थे ठीक है तो यहाँ पर जो आपका स्कूल है इसमें हिंदू प्लस मुसलिम पेंटिंग थीम्स मिलते हैं मुसलिम मतलब मुगाली उस टाइम के मुगाली पेंटिंग करते थे बागी लोग तो ऐसे पेंटिंग इतना इंटरेस्ट लिये नहीं है बट मुगल्स के हैं तो हिंदू मुसलिम पेंटिंग थीम इसमें मिल जाते हैं और इसमें वो ट्रेट्स को पर्टिकुलर्ली इंपोर्टेंस दिया गया है और जो काम की चीज है इसमें रिलिजन, पॉलिटेक्स, सोसाइटी ये सारे थीम के पेंटिंग बनाए गया है तो कोछ ज़्यादा इसमें दिक्कत नहीं है अभी हम चलते हैं 4.4 पे दोंधर स्टाइल इसमें जो सेखावती, सेखावती पेंटिंग अभी बता चुका हूँ सेखावती पेंटिंग ये कोट के दिवाल पे वाल्स पे भी पेंट किये गया है प्लस अलग से मिनियेचर पे भी पेंट किये गया है यहीं इनकी खासियत है पूरा जो आपको सेखावती वाला एरिया है वहाँ पे आपको जाओ गया तो फोर्ट या जो कोट रहता है उसके दिवाल पे भी आपको फैंटिंग मिलेगी तो जो आपकी कोट वॉल्स यानि हवेलीज है उसके खुब सारे पेंटिंग किये मिलेगे सिखावती स्टाइल में और इसमें वॉल को ही कैण्वा बना के यूज करते थे हैं यहाँ पे वॉल्स यूजड ऐस डीर या निकाल लिए उसी पर लगके पेंट इसरा स्कूल है वो एम्बर स्कूल है एम्बर स्कूल में religious themes काफी रहते हैं क्रिशन लीला ठीक है त्रिशन लीला यह हो गया और secular theme जो रहता है religious plus secular दोनों theme है क्यों इस पूरे में भी आपके मुगल इंख्लूएंस नहीं बता हैं, मुगल इंख्लूएंस भी है इसमें, मुगल प्लस जो आपका राजपूर्थ है, इन्ख्लूएंस की बात कर रहा हूं, इन्ख्लूएंस दोनों का है, तो यहाँ पर secular theme में अगर आप जाओगे, तो elephant riding, elephant riding, camel riding यह से पेंटिंग में है इसलिए इंपोर्टन है क्योंकि पूछा जाता है तो कोटा स्कूल में आपको यह देखना है बुंडी स्कूल में अट लिस्ट इतना चार-चार लाइन यार कलेक्टर बना चार लाइन बस शुरू में ही पूरा समड़ी दे दिया हूं ताकि आपको समझ आ जाए कि हम बात क क्या कर रहे हैं ऐसा ना लगे कि क्या चल रहा है यह चार आपका जो एडिया था यह राजपूत स्टाइल के लिए यह चारो एडिया अब दो और बचता है इसको निप्टा के पेंटिंग समाप्त करते हैं अब ठीक है यह होगे आपका दूंदर स्टाइल अब जो स्टाइल यह पहारी श्टाइल के राजपूत से भी लिंकेज राजपूत से लिंकेज क्यों कि मैरेगा द्विक जो पहारी राजपूतात ला तो यह इतले है इतना बुरा नहीं थोड़ा सा तो बनना ही चाहिए धंका ठीक है तो ये इसमें ये वाला जो रीजन है हिमाचल और जेन के पर्टिकुलर ली ये वाला यहां ज़्यादा पहाड़ी स्कूल इमर्ज करता है जिसमें जो पहला होता है वो जम्मों के पास एक जगे है पहला बावशॉली पेंटिंग जो दूसरा होता है वो हिमाचल प्रदेश में है गुलेर पेंटिंग और जो तीसरा होता है यहीं पर बगल में कांगरा पेंटिंग कांगरा वैली में कांगरा पेंटिंग यह तीन आपके पहारी स्कूल है पहला बावशॉली है दुसरा गुलेर है ठीक है बाशॉली गुलेर और कांगरा इसको जल्दी जल्दी निफ्टाएंगे जाड़ा टाइम नहीं लगाएंगे तो पांच का यह में पहला चलते हैं बाशॉली बाशॉली जेनके में है जम्मू में है इन फैक्ट यहां से शुरू हुई थी पहारी स्कूल की और इसमें भी गीत गोविंद का इंफ्लूएंस देखा जाता है कृष्णा अब से प्रॉमिनेंट थीम है इनके ठीक है और इनका अगर एक्जाम्पल की बात करूं तो एक देवी सीरीज है ठीक है और जो दूसरा है वो यह पेंटिंग अगेन याद कर लेना रसमंजरी यह इंपोर्टेंट है जैसे वहाँ पर अपना बनी धनी था वैसे रसमंजरी पेंटिंग पूछेगा कि स्कूल का है डाइरेक्ट बताना पड़ेगा ठीक है यह होगे आपका बास्वाली 5A अब चलते हैं 5B 5B में क्या बताया है आपको गुलेर पेंटिंग थोड़े टाइम बाद जब पहले बास्वाली में मर्ज किया था यह पेंटिंग उसके बाद गुलेर हिमाचल प्रदेश वाले एडिया में अगेन यहाँ पे जो गुलेर पेंटिंग है इसमें भी बार बार बा इसमें थीम होंगे यह आपका जेनरल थीम होगा और जो अल्टिमेटली यह पुरा इमर्ज होंके मच्योर करता है पहारी पेंटिंग वो कांगरा कांगरा स्टाइल इस दी मच्योर फॉर्म आफ पहारी पेंटिंग मच्योर फॉर्म आफ पहारी पेंटिंग इसमें भी थीम अगेन वही रहेगा जैदेव गीत गोविंद और वही क्रिष्णा ठीक है और इसका एक जो सिरीज इंपॉर्टन है जो याद रखना है वो है नायक नाईका सिरीज लेकिन यह किसका डिस्टिंटिव फीचर है जो अच्छे से बता रहा हूं कांगरा स्टाइल में वो इंपॉर्टन्ट है इसको ध्यान से याद रख लो कांगरा स्टाइल में नाचुरल पॉइजन का यूज किया जाता है पेंटिंग पेंटिंग पर कलर कि तरह नाचुरल पॉइजन का यूज यूज यूजड इन पेंटिंग किसकी बात कर रहा हूँ मैं केवल कांगरा में अब में नहीं कांगरा में अब इससे क्या होता है कि जो पेंटिंग आपकी बनती है उसपे poison यूज किया जाता है तो जो आपके उसको decomposition होता है वो slow होता है क्योंकि कीरे वीरे खा नहीं पाते हैं दि लास्ट वन यहाँ पर इस डेकनी स्टाइल डेकनी स्टाइल है डेकनी स्टाइल में क्या था देखो जो आपके मुगल वाले थे उनके टाइम के बाद ये लोग नीचे भागते हैं जो आपके बहामनीज थे ना उनके पास जाते हैं वहां रहके पेंटिंग करते हैं तो इसमें जो इंफ्लूएंस है वह अगर आप देखोगे तो मुगल जो पेंटर्स थे औरंग्चेप के आनेक बाद वह मुगल एडिया छोड़ के जाते हैं और वह पामनी इसके पास जाके वहां पर रॉयल पेट्रोनेज लेते हैं तो ठीक है और कुछ इसमें जानने लाइक है नहीं डेकन स्टाइल बस एक चीज़ जान लो जो इंपॉर्टेंट है डेकन स्टाइल में योगिनी पेंटिंग्ग उछा जा सकता है इसमें भी थीम्स आपके रिलिजियस कम है लस बट ज्यादा सेक्यूलर है सेक्यूलर में क्या क कोड सीन्स ठीक है आपके ये हो गए हैं है रिलिजियस लिखाओ का है डेकनी स्कूल सेकूलर स्कूल है रिलिजियस नहीं होगा secular में जैसे coat scenes ठीक है और इसमें ज़्यादा जो आपके राजारानी है coat scenes से भी ज़्यादा उनका जो आपका साथ कह लिजिए एक landscape type का भी बनाने कोसिस करते हैं although landscape पूरा नहीं रहते है natural natural landscape नहीं हाँ तो उसको यह बोल सकते है coat landscape coat landscapes paint करने की कोसिस की गई है coat landscapes ठीक है I guess इससे ज़्यादा इसमें कुछ जानने की ज़रूरत नहीं है इसके बाद जो painting का अगला phase इमर्ज होता है miniatures का कहानी almost खतम हो गया है तो पहला हमने पढ़ा इंडिया में phases अगर मैं painting की बात करूँ तो painting के बात में हमने क्या किया हमने लिया phase 1 फिर हमने लिया phase 2 फिर हमने लिया phase 3 अब ये सब क्या है बता रहा हूँ और फिर हमने लिया phase 4 कहानी नहीं याद रहेगी तो कुछ समझ नहीं आएगा कहानी समझने के लिए ये phases समझना जरूरी है उसके बाद तो आप सब करनी लोगें तो जो phase 1 था वो petroglyph phase था petroglyph phase जो phase 2 आया उसमें हमने दो देखा एक cave murals और दूसरा temple murals तो ये murals का phase था murals फिर हमने क्या देखा miniature का painting miniature painting अब अंग्रेजों के आने के बाद इंडिया में जो नया phase आया पेंटिंग का वो modern phase है modern phase of painting modern phase of painting petroglyph bimbit का वाला time है ठीक है painting इससे easy chronology में और मैं तो नहीं बता सकता हूँ शायब कोई और नहीं बता सकता है तो इतना तो समझना ही पड़ेगा इतना इससे ज़्यादा simple तरीके और बताया नहीं जा सकता है तो अभी हम modern school of painting पर चलते है modern school of paintings तो अगर modern school of painting की बात करें तो जो पहला था वो थी company paintings company paintings अब company ने painting क्यों बनानी चालोगी तो company का जो main purpose था वो मैं बता देता हूँ तो जो कि इंग्लेंड से इस इंडिया company आई और उस समय इंग्लेंड में एक रेनेसा का phase था जब इंग्लेंड बोल रहा हूँ पूरे यूरोप में एक नया phase आया था modernity का तो वो क्या पूरा वर्ल्ड को जानना चाहते थे इंग्लेंड में डिमांड था कि इंडिया या फिर जो आपका जिसको हम लोग बोलते हैं ना पूरा east world जो है ठीक है oriental culture इंट्रेस्ट इंग्लेंड में इंग्लेंड में इंग्लेंड में heavy interest आया लोगों का उस समय किस चीज में heavy interest in oriental culture तो वहां से painting का डिमांड हुआ और दूसरा ये डिमांड था अरे इस तो दिक्कत है इसको देखना पड़ेगा कोई नहीं अभी छोड़ो आभी मुद्दे पाओ जो आपका heavy interest in oriental culture ये डिमांड आया है इंग्लेंड के domestic crowd से कि इंडिया गया है तो उनके बारे में जानकारी आया है इंडिया को रिप्रेसेंट करके आप इंग्लेंड में दिखा सकते हो बट कम्पनी भी सप्लाइ करना चाहते थी पेंटिंग्स सप्लाइ करने सुनका क्या फाइदा था कि वो इंडिया को जिस लाइट में चाहें उस लाइट में दिखा सकते हैं तो अगर मैं इंडियन को या इंडियन कल्चर को या इंडियन लोगों को एग्रेसिव गरीब बैक्वर्ड इस तरह से दिखाऊं और जाके वहां इंग्लेंड के लोग आके उसको सही कर रहे हैं तो सप्लाई क्या था इस्ट इंडिया कंपनी अपना एक पॉजिटिव इमेज सेल करना चाहती थी कहां इंग्लेंड में ही इंग्लेंड के लोगों को लगता कि नहीं ठीक है सही कर रहे हैं जरुरत है इंडिया वा लोग की जाके कंपनी उनको सुधारे तो दो चीज़ें थी पेंटिंग में एक वहां के लोगों में एक द सब्सक्राइब के नया नया इंट्रेस्ट आफ्टर दी रहने सा एज वो जो एज था मॉडर्निटी का जो वहां आया था सप्लाई में कंपनी खुद चाहती थी कि हम ऐसा ऐसा फोटो बनाग बेचें जिससे मेरा परपस सर्व इंग्लेंड के लोग सांथ रहें उनको लगे जिसके पिइंटिंग किया जाता है वोटर कलर ऑइल पींटिंग्स ये सब चालू किया गया थीक है अभी नैच्रलिजम में काफी जो यूरोपिएन पेंटिंग्स थी उस जमानी की उसमें नैच्रलिजम में इंट्रेस्ट हा रेनिसा के बाद रेनिसा में जब आर्ट को Naturalism, Humanism पे focus किया गया है, तो जो divine art था, वो naturalistic art में, art का एक era आया था, रनेशा के बाद, वो company painting में इंडिया में दिखता है, कि वो naturalism को काफी strongly, naturalism मतलब, जो चीद जैसे हो रही है, वैसे दिखाओ, उसको divine मत बनाओ, तो painting करो, तो जो सामने हैं, वो paint करो, तो naturalism, strongly influenced, तो naturalism से influenced था, company painting, naturalism से strongly influenced था, company painting, ठीक है, और इसको paint करके कहा था, paint and send back to, England, company column, पठना column, ये सब, इसमें ये था, naturalism या इसी को realism भी बोलते हैं, realism बोलो, realism, naturalism, जो भी आपको इसमें ठीक लगे, तो इसमें portrait, और landscape, painting, important था, portrait और landscape, painting, काफी important था, example के तोर पे, company कलम, पठना कलम, ये सब है, system, देख लो, ज्यादा दिक्कत की बात हैं नहीं, simple simple चीज है, दो बार वीडियो देख लेना, सारा याद हो जाएगा, चिंता मत खरो, company painting हो गया, company painting को देखके, अपने एक भाई साब थे, राजा, रवी, वर्मा जी, राजा रवी वर्मा ने, अंग्रेजों का method देखके, Indian painting, इंडिया के लिए भी painting करने, चालू किया, और Indian painting को, showcase कर रहे थे, कि अंग्रेज, इंडियन, theme को सही से नहीं दिखा रहे, मैं दिखाऊँगा, तो इन्होंने style, western यूज किया, but theme, obviously, Indian यूज किया, यानि, यह oil painting, जो मैं बात कर रहा हूँ, oil painting, canva का यूज, यह सब यह करके, Indian themes पे लाने कोशिस किया, तो mythical, और abstract, Indian themes, modernized, इनको modernize करने की कोशिस, कोशिस की, राजा रवी बर्माने, और काफी अच्छे-ची painting करते थे, इनके famous paintings में से, दो-तीन work बहुत important है, तो वो मैं लिख देता हूँ, एक है, तकुन तला, दूसरा है, जटायूवद, और एक और important है भाई, जटायूवद, हाँ, सरस्वती जी को, ये तीन painting इनके, काफी famous रहे है, राजा रवी बर्मा के, लेकिन, राजा रवी बर्मा के काम से, कुछ Indian से खुस नहीं थे, उनको ये लगता था, कि Indian culture को दिखाने का, जो तरीका राजा रवी बर्मा ने उठाया है, वो भले ही theme Indian हो, बट वो style, अंग्रेजों का कॉपी कर रहे हैं, तो there was a group, जो इससे खुस नहीं था, ठीक है, हिस्ट्री में इसके बारे और पर है जाएगा, बट मुद्देख बाता हो, तो राजा रवी बर्मा के पेंटिंग को reject करके, Indian पेंटिंग को एक नए तरीके से दिखाने के लिए, एक नए स्कूल इमर्ज करता है, Bengal School of Art, Bengal School of Art, Disliked, Imitative, Imitative Art, और राजा रवी बर्मा, इन्होंने, किसको रिवाइब करने की कोशिस की, राजपूत एंग मुगल स्टाइल, Indian स्टाइल पे फोकस किया, कि हम उसी से पेंटिंग करेंगे, बट, जो इंस्टूमेंट्स नहीं आ गए थे, कैनवास और उससे, उससे पीठे जाना संभव नहीं था, तो रिवाइबल था, बट, तूल्स नए वाले यूज किये गए थे, इसलिए इसको नियो आर्ट स्कूल भी बोलते हैं, नियो आर्ट स्कूल, यानि, राजपूत मुगल स्टाइल हम लेंगे, बट आप पेंट बरस नए आ गया, यानि वाले बना के दे रहा है, कैनवास वानवास खरीब के, उसी बना वैर कोई पत्थर पे फिर से बनाने जाएगा, तो इसलिए इसको नियो आर्ट स्कूल बोलते हैं, और इसका जो सबसे फेमस, पेंटिंग है, वो भारत माता पेंटिंग है, जो आप जरूर जानते होंगे, नहीं जानते होंगे, तो चिन्ता की बात है, देख लो, आना चाहिए, भारत माता पेंटिंग आप नहीं पता है, तो दिक्कत है, ठीक है, यह हो गया, और इसमें कुछ जानने लाइक, मैंको नहीं लगता है, भी कर लो, प्रोग्रेसिव आणिस्ट ग्रुप, बाद में बनता है, और इसका जो एक, बिंदू राजा पेंटिंग है, राजा बिंदू, राजा बिंदू पेंटिंग, काफी फेमस है इससे ज़्यादा इसमें देखना मत जरूत नहीं है नहीं आएगा यह सब ठीक है थुरा ज्यादा हो जाता है यह ठीक है उसके बाद अपन कुछ-कुछ फोक पेंटिंग्स जो इंपोर्टन्ट है वो एक बार मेंसन कर दे रहा हूं जल्दी-जल्दी है यह फो काटे ना वहां पे बहुत डिटेलिंग पूछेगा नहीं तो आप बस मोटा-मोटी एक बार देख लेना मैं इंपोर्टन्ट दो-तीन इसमें से डिस्कस कर देता हूं पहला है कलमकारी पेंटिंग कलमकारी पेंटिंग यह modern day आंध्रप्रदेश वाले एरिया में हुआ था पेंटिंग करते हो कलम से या फिर बलौक पृंटिंग की तरह भी होता था बलौ। पृंटिंग मतलल आप एक छोटा सा ब्लॉक बना लियो एककप्रालियो उस पर एक के बाद एक के बाद एक से टाटन बन जाएगा इसमें दो स्टाइल चलता है श्रीकाल हस्ती यह और मचली पटनम यह सेकुलर थीम पर बना है मुस्लिम रूलर्स वाला एरिया था यहां सेकुलर थीम है तो यहां डिजाइन उजाइन दिखेगा आपको ज्यादा और यह स्रीकाल हस्ती रिलिजियस थीम में है इसमें कृष्ण विष्णु यह सब का इंफ्लूइंस है सब्सक्राइए को कलमकारी में एध्यों यह हिंदु थीम है तक कलमकारी पैइंटेंग इससे जायता जानकारी जरुवत नहीं है तेकहां स्टाइल लिख दे रहा हूं तू Dallas फ्रू खतिम अब चलते हैं आगे कलमकारी हो भी दूसरा है मदूबनी मधू बनी बिहार के रीजन में हैं यहां क्या होता था था मदूबनी पेंटिंग का बटा तो यह थीम है तो पहले क्या होता था कि जो आपके हट्स में लोग रहते थे तो बोलो क्या करते थे कि आप वाल पे ही अपन एक तरीके से पेंटिंग करते थे वहाँ पे जो आपका काउडंग है उसका पेस्ट वेस्ट लगा के उसी पेंटिंग बनाते थे अभी ये कावी रिवाइब हो ग उसमें, कृष्ना, दुरु गाजी, यह सब एकसेत्राइकसेक्त्रा पहलेimmer करती थि- आजकर फेमस हो गया, तो वो देखलेना मालवा पेंटिंग में ज्यादा कुछ नहीं बतांगा, दो पेंटिंग काफी फेमस्त्त्त तो यह दोनों रट लेना मालवा पेंटिंग, मालवा पेंटिंग में मैं केवल दो पेंटिंग बताऊंगा एक रसिक प्रिय रसिक प्रिय यह काफी फेमस पेंटिंग है रसिक प्रिय पेंटिंग और जो दूसरी पेंटिंग है रस बेली भाई नाम रटलो इसमें और कुछ है नहीं इससे ज़्यादा मालवा पर दिमाग मत लगाओ ठीक है अब जो दो स्कूल है वो एक साथ मैं डिसकूस करोगा तो उसको छोड़ते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट है ठीक है थनका यह देख लो थनका यह बुद्धिजम से रिलेटेड है बुद्धिजम से रिलेटेड है बुद्धिजम का स्कूल है वज्रियांग से influenced है इसमें कुछ जानना नहीं होता है फोक में नाम, जगे और क्या चीज़ से related, बुद्धिज़म से related है वजरियान से related है ठनका painting और इसमें कुछ बताने लाइक है नहीं और कपरेप होता है सिल्ख पे या कॉटन के कपरे पे पेंट किया जाता है कुछ इसमें आज सच है नहीं, याद करना पड़ेगा एक्जाम देने जा रहे हैं भाई कुछ याद भीत करोगे सब कुछ कहान ही सुनोगे पेपर है या मजाग चल रहा है ठीक है, और लास्ट में एक वरली पेंटिंग है यह भी इंपोर्टेंट है काफी वोग में है आजकल वरली पेंटिंग, तो इसके बारे में जान लो वरली पेंटिंग में कुछ नहीं है एक ब्राउन कलर का कपरा लेते हैं, ब्राउन कलोथ और उस पे वाइट कलर से पैटन बनाते हैं वाइट कलर पैटन्स बना देते हैं जनरली इसका थीम जियोमेट्रिकल पैटन्स होता है ज्यादा इसमें कुछ दिमाग लगाने लाइक है ने अब जो दो में एक साथ डिसकस करना चाहरा हूं वो देख लो मैसूर पेंटिंग और तंजोर पेंटे यह है यह दोनों एक साथ क्यों कर रहा हूं अलग भी करूँगा बट साथ भी करूँगा जब आपका विजे नगर अंपाय डिकलाइन होता है बाहमनीज के अटैक के बाद बैटल अफ कली कोटा में जब उसके बाद से डिकलाइन होने लगता है विजे नगर अंपाय तो जो आटिस्ट है माल लो अगर यह अपना इंडिया है बस अभी नीचे एक बात कर रहा हूं यह आपका विजे नगर अंपाय यह डिकलाइन होता है तो दो गुरूप बढ़ता है एक इधर भागता है जो इधर भागता है वहाँ से तंजोर स्कूल बनता है जो इधर भागता है इधर मैसोर स्कूल बनता है ठीक है तो मैसोर स्कूल वो डे आर्स वहाँ के राजा थे उनके टाइम में बनता है इसमें जो इंपोर्टेंट है वो है क्या बोलते हैं पॉइल उसको मिक्स करके मिला के पेंटिंग्स पे लगाया जाता है तो इससे ज़्यादा इसमें कुछ जानना नहीं है थीम में अगें हिंदू गॉड़ गॉड़ेस वहाँ भी हिंदू गॉड़ गॉड़ेस है कि यहाँ पे तंजोर में बट उसमें एक डिफरेंस वह बताथा वो डियार गेसो वर्क इससे ज़्यादा आपसे कोई पूछेगा नहीं यहाँ पर क्या है यहाँ पर 3D लुक लाने को सिस की जाती है मालो कि मैं गजेंश जी का पेंटिंग कर रहा हूं पॉर इग्जामपल मालो ऐसे बनाया मस्त शोटा सा ने गजेंश जी है भाहि देखो पेंटिंग बस एक इक्जामपल दे रहा हूं तो क्या करूंगा मैं कि आईज में जेंस टों डाल दूगा मतलब वो सुन्दर दिखने के लिए आमालो कहीं पर pattern बनाना है तो boundaries पर gemstone डाल दूँगा तो वो चमकने वाले पत्थर डाले होते हैं यह बस समझाने के लिए था कोई भी अच्छा नहीं बना हो उसके लिए बुरा ना माने ठीक है आस्था कोई heart करने कोशिस नहीं थी आर्ट को बताने की कोशिस थी तो ध्यान रखिएगा gemstone लगा देते थे जैसे मालो गनेश जी बनाये तो उनके जहां मालो कुछ कहीं पर आप painting करने में कुछ दिखाते हो तो वहाँ पर आप gemstones डाल दिये काफी चमकीला 3D प्लस gemstone के साथ glass embellishments भी डाले जाते हैं मतलब वह ही कि कहीं कहीं पर gemstones डाल दिये कहीं कहीं पर चोटे-चोटे सीसे डाल के उसको colorful काफी अच्छा बनाते है ठीक है और इसमें और कुछ है क्या इसमें gold boundaries डाले जाते हैं gold boundaries wooden base wooden base पे यह paintings रखे जाते हैं बनाए जाते हैं wooden base पे एक wooden base डाल देंगे और उस पर painting बनाते हैं ठीक है और इसमें कुछ है नहीं painting में इससे ज़्यादा मैं तो नहीं पर पाऊंगा आपको इक्छा होत और पर यह कोई रोकेगा नहीं फोक में और आप पर सकते examples नाम और यह जगे जितना याद हो कर लेना इतना important नहीं आएगा तो वैसे भी किस इस नहीं होगा तो वो छोड़ी देना इतना लेकिन पर लो अच्छे से इतना अच्छे से पर लोगे तो में को नहीं लगता इससे बाहर आएगा आ जाएगा इससे काम हो जाएगा आपका इससे ज़्यादा पेंटिंग में दिमाग लगाने की जरूरत और जगे दोनों नहीं है ठीक है तो अब बिना time waste किये हुए अपन चलते हैं अपने next topic पे वो है थोड़ा अच्छा नया कलर लेते हैं है डान्स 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 अगर परनिक कोसिस करे थोड़ी सी ठीक है तो डान्स के बारे में अगें इंडियन किताबों में मिंसेंड है तो जानते ही हो ठीक है तो जो किताबों मिंसेंड है पहले वो बता देता हूँ एक भरत मुनी ने किताब लिखी है नाटिय सास्त्र इसमें डान्स की बाड़े में काफी डिटेल में में सेंड है जो दूसरा important है वह अभिनव गुपत की एक किताब है कि अभिनव भारत भारती अभिनव भारती है अभिनव गुपत की किताब है यह भरतमौनी की ना सश्क दोनों किताब में अब जो डांस का पहला साइन आता है वह कहां साता है पेट्रोग्लिफ्स अरे पेट्रोग्लिफ्स भिमबेटका में भिमबेटका के पत्थर पे नाच गाना करते हुए छोटे-छोटे इमेज बनाए गया है बता चुका हूं इसमें ज्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत है नहीं और जो इंडिया में डांस का जो सबसे बड़ा सकल्ट्ट्र और या फिर आप इसमें जाओगे मन्दिर में या पेंटिंग में जो सबसे important है वो श्रिव जी का है नत्राज थीम राइट नत्राज थीम इस वेरी important नत्राज थीम भी काफी कुछ दिखाता है यह dance का एक overview ठीक है दे रहे हैं dance के कुछ limbs है dance के कुछ limbs है अंगाज यानि इसके बिना dance complete नहीं हो सकता है तीन है जानते ही होगे यह सब तो परहे होगे नृत्य ठीक है नृत्य नृत्य पेलिंग देखना पड़ता है भाई और नाट्य नाट्य सबसे सिंपल दिख रहा है ड्रामा नाट्य मतलब क्या होता है ड्रामा तो इसको क्या मोट्सम है खुश हैं तो वो एक्सप्रेशन से नाट्य मृत्य क्या होता है अंग-संचालन अंग-संचालन मतलब कि जो आपका पूरा बौड़ी है उसको आपके से कंट्रोल करते हो मूब कर ते इसको बोलते हैं और इसको क्या बोलता है पैर्बादर पद संचालन निरित निरित और नाट नाट सिंपल है अंग संचालन मतलब पैर कैसे मुप करते हो ठीक है यह डांस के लिप्स है और डांस का यहीं कवर कर लेते हैं थोटा साई है डांस के दो एलिमेंट्स है ऐसा इंडियन थियोडी बोलती है एक को बोलते हैं आपका लस्या और एक तांडवा लस्या और एक तांडवा तांडवा मतलब डांस में इन है दो ता एक softness है beauty, aesthetics है ठीक है aesthetics इस को feminine touch भी बोल सकते हैं आप डांस का लस्या ताच या element जो feminine element है feminine element बतलब lady नहीं नाच रही है male भी नाच नाँ नाच नादरların ये expression को दो तुक्रे से समझ रहे हैं, अगर एक male भी नाच रहा है, एक point पे aggressive posture है, तो वो तंडवा का बाट होगा, बट एक point पे softer stance ले रहा है, किसी point पे dance में, तो उसको लस से बोलते हैं, और तंडव मतलब, क्या हो गया? aggressive stance, ठीक है, energy, ये है masculine element, of a dance, masculine element, ऐसा नहीं कि लेडी में टंडवा element नहीं होगा, ये गलत थैमी मत रहना, कि male female का ना में टंडवा लस्या, ये elements को दो तरीके से बस समझने के लिए बताया गया है, ठीक है, theory wise, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, अब हम सीधे गुशते हैं, अपने काम की चीज़ों में, वो है, dance को दो तरीकों से देखा जाता है, एक classical dance, और एक folk dance, ये classical कौन बताया है, ये कुछ natural नहीं है, ये distinguish, खुद ही किया गया है, cultural bodies द्वारा, तो अब classical dance की बात करें, तो इं classical dance है, art classical dance है, list कर देता हूँ, फिर एक एक करके सबको समझा दूगा, तो पहला अगर जाएं, तो कथक है, दूसरा कथक अली है, simple है, फिसरा, कुच्ची पुड़ी है, चोथा, भरत नात्यम है, पाच्वा, मोहिमी यक्टम है, छट छट मनी पूरी है, साथवा, सतारिया है, और आठवा, OEC है, यह art dance इंडिया के classical dance है, तो इसको detail में पढ़ना है, और बाकी dance का एक list folk का, आप देख लेना ज्यादा आएगा निवेसे तो, बट यही art मेन है, बाकी 4-5 होगा, तो मैं बता दूँगा, वो important नहीं है, यह art ही important है, अगर dance के perspective से देखते हैं, तो, ठीक है, तो अगर dance के perspective से देखना चालू करें, तो पहला, कत्थक, कत्थक, तो अगर मैं कत्थक की बात करता हूँ, तो कत्थक जो है, वो नया है, तो 15th, 16th century से आया है, अच्छा, एक चीज पहले ही बता देता हूँ, तागी confusion ना हो, इस आठो थीम में, आठो में, साथ वैस्नवाइट हैं, यानि वैस्नव ट्रेडिशन, एक बस सेविजम का है, और वो है अपना भरत नाट्यम, इसी में बस सेविजम के influence है, बागी सब वैस्नविजम से related dance है, तो बस ये याद रख लोगे, बागी याद हो जाएगा भरत नाट्यम सेविजम, बागी सारा वैस्नविजम, सारे में विश्नु भगवान या क्रिश्न भगवान के थीम होंगे, केवल भरत नाट्यम, केवल सिंगल, वो सेविजम से हैं, ठीक है, तो ये 15th century में था, वैस् चला गया, पहले वैस्नवाइज थीम था, रिलिजियोऊ स ही पर चलता था, बाद भी नॉर्मल दान्स आपका, तो इसमें परसियन influence भी आने लग गया मुगल में Persian influence तो थे तो पर्सियन influence आने लग गया ठीक है और जो आपका यह वह से रिलीजियस जब था तो यह भगति मुव्मेंट से इमर्ज किया था भगति मुव्मेंट से इमर्ज किया था ठीक है 15-16 कोट में आया मुगल के कोट में जब यूज होने पहने अगर इसको मैं नॉर्मल समृराइज करू तो इस जोन में यह पहले भक्ति मुव्मेंट में इमर्ज किया उस समय तीम ऑगेसली वैस्टन वाइट और रिलीजियस था बाद में मुगल कोट में वी त्थक होने लग गया तो वहां टेक्लराइज हो गया एक तरीके से बाहर निकल आया और प्लस पर्सियन इंफ्लॉएंस इसमें आ गया तो इसके ड्रेस में डांसिंग में स्टाइल में म्यूजिक में सब कुछ में आपको थोड़ा पर्सियन इंफ्लॉएंस मिलेगा इसके जो बट, फास्ट फुट वर्क, फास्ट फुट वर्क, पैर काफी तेजी स्मूव करता है, कहने एक मतलब, अच्छे फुट वॉलर्स बंग सकते हैं कत्थक वाले, तो याद रखना है कि इनका पैर काफी मूव करता है नौर्थ इंडिया में, जो कत्थक वाले हैं आपके, फास् और प्हुंत में लैंगरू नहीं पता है तुम्हें क्या रहा हूं बनाना १ार यह इसां मी देखर सब्सक्राइब क्या पता भाई तरह तरह के लोग हैं एलिमेंट्स में दो तीन चीज याद रखना एक थार्ट बोलते हैं एक जुगलबंदी और एक जो चीज छुटता है वो है वंदना अब देखो यार यार ये सारा नौर्थ इंडियन नाम है तो कहीं पर भी पूछे कि वंदना थार्ट और जुगलबंदी इस रिलेटेड टू वीच ओफ दी क्लासिकल डांसेस ऑफ इंडिया कथा की याद आ जागा वंदना नौर्थ इंडियन नाम है थार्ट जुगलबंदी बचपन जुगलबंदी हम क्या होता है तबला बजा है उस ताइम में वो डांसर रुख जाती है फिर वो नाचना चालू करती है तो वो एक कॉंपेटिशन हो जाता है जुगलबंदी थार्ट और वंदना कथक में ये पाच लाइन याद रखना है इसको इतना डिफिकल नहीं बनाना है पंद्रहवा सो लवा सताबदी माया भगती मूवमेंट में स्टार्ट हुआ रिलिजियस थीम था वैसनवाइट था वहां से मुगल के कोट में जाता है पर्सियन इंफ्लूएंस लेता है और सेकलराइज हो जाता है उसके बाद पैर इसमें स्ट्रेट रहते हैं फुट वर् इतने हिसाब से कर सकते हो इसके कारण इसके कई सारे घराने इमर्ज किये हैं ठीक है कत्थक हो गया अभी चलते हैं नेक्स्ट पर कत्थक के बाद अरे कलर इंपोर्टेंट है वाही कलर इस वरी इंपोर्टेंट कत्थक के बाद चलते हैं कत्थक अली पे अगर मैं कत्थक अली की बात करूँ तो ये कहां से रिलेटेड है वाईयों किरला से ठीक है ये भी रिलिजियस है अच्छा एक चीज बताना भूल गया था कत्थक is solo dance एक आदमी करता है solo dance तूलो dance है ठीक है कत्थकली group dance है ठीक है केरला में है religious है plus पता है ये dance और drama का combo है तो जब कत्थकली होता है तो full night होता है पूरा night show होता है full night चलता है ठीक है और इसमें कहानी को narrate किया जाता है कहानी को narrate किया जाता है ठीक है कहानी को narrate किया जाता है पूरे राज चलता है और इसमें देखे हो गयार कत्थकली में जो मूँ पे अलग color लेके केरला वाला जो dance है ठीक है तो इसमें colors used on faces themes की बात करूँ तो फिर से महाभारत यह सारे आपके themes used होते हैं colors used on faces जैसे green color अच्छाई को दिखाता है green गुड रेड डेविल एकसेटर यह सब काम का नहीं है बताने के लिए बोल रहा हूं काम की चीज़ है केरला religious महाभारत रामायन का theme dance drama group dance full night colors used on face इससे ज्यादा आपको इसमें काम नहीं आएगा ठीक है और इसमें कुछ काम का है नहीं और कथा कली dance और drama यानि कथा को dance के थू कहने की कोसिस की जाती है कली ठीक है कथा कथा कली कथा मतलब कहानी कहानी को dancing के थू कहने की कोसिस की जाती ह यह दो dance इससे ज्यादा इसमें और और कुछ है नहीं रात में beautiful night colorless और यह group dance है बस इससे ज्यादा कुछ अपने को इसमें जानने की ज़रूरत नहीं है ठीक है अब जहां हम चल सकते हैं वो है तीसरा फिर color important color miss नहीं होना चाहिए तीसरा है कुछी पूरी इसको कर लेते हैं अभी ठीक है तो कुछी पूरी अब करते हैं ठीक है तो कुछी पूरी आपका कुछी पूरी आपका आंधर प्रदेश में है ये भी 7th century में स्टार्ट हुआ है और A.D. A.D. बाई 7th century A.D. और इसमें भाक्ती का strong influence है भाक्ती का strong influence भाक्ती मुव्मेंट इस टाइम चालू हुआ था वे रिलेजन में पराएंगे इंसीन में डाइवल में भी पराएंगे भाक्ती मुव्मेंट गवराओ मत तो भाक्ती मुव्मेंट का भी इसमें impact है narrative है narrative मतलब इसके थूरू कहानी कहने की कोशिस की जाती है ए यहां से चालू होता है अपना यह ठीक है और जो एक कन्या कोल इसमें word है कन्या कोल कन्या कोल मतलब पास्ट रिद्मिक लेग मुव्मेंट्स ठीक है लेग मुव्मेंट्स पास्ट और रिद्मिक को कन्या कोल बोलते हैं और इसमें कुछ काम का जो चीज है पहला एक यह है कि चुकि ये narrative है, तो इसमें speech भी use किया जाता है, जैसे dance के साथ सा, थोरी-थोरी कहानी भी बताई जाती है, तो speech is used, speech is used, for narration, और जो theme होता है, इसका theme, वो जो director होते हैं, उसको सूत्रधार बोलते हैं, सूत्रधार, सूत्रधार जो होते हैं, वो इसका theme पहले announce कर देते हैं, theme भी announce करते हैं, theme announce किया जाता है कि इसके से, सूत्रधार से, और कुछ इसमें है, men पहले करते थे, old time में केवल men करते थे, अब female भी कर ले रही है, old time में केवल men करते थे, ठीक है, और इसमें एक brass plate, brass plate को के periphery पे भी move करकर के dance किया जाता है, मतलब क्या है, बता दे रहा हूं, कुछ खास नहीं है, एक brass plate रखके, उस पे move करके, ऐसे dance करेंगे, ऐसे मालो इस पे movement होगा, ठीक है, यह आपका हो गया, ठीक है, और सर पे जो कलश रखते हैं न, वो इसमें भी होता है, तो head load भी लेते हैं, कई बार head load लेके, एक brass plate पे dance करते हैं, ठीक है, dance में मोटा मोटी यही है, फिर से इसका एक बार बता दे रहा हूं, ठीक है, कुच्ची पूरी आंदरप्रदेश 7th century में स्टार्ट हुआ है, भक्ती का strong influence है, narrative है, तो narrative में सुत्रधार पहले theme बताते हैं, फिर जो आपका dance चलेगा, उसमें बीच बीच में speech भी use होगा, sorry, गनेश जी को invoke किया जाता है, स्टार्ट करने के लिए, कन्या कोल होता है, fast rhythmic leg movements, और यह सुद्धार बता दिया, use होर men पहले करते थे, अभी female भी करने लगी है, brass plate को periphery मान के, उस पे घुम घुम के भी किया जाता है, head पे भी एक load लेके, किया जाता है, तो overall कुच्ची पु सथा नमबर तीन नमबर था, अब चोथा जो अपन करेंगे, चोथा अपन करते हैं, मनीपूरी, ठीक है, मनीपूरी कर लेते हैं, मनीपूरी, जो डांस है, यह एक इसका जो feature है पहले, एक तो वैशनवाइट है, वैशनवाइट है, दूसरा female dance है, female dance, soft dance है, तो लस्या जादा है, लस्या जो बता है, लस्या वो जादा है, लस्या बेस्ट है, soft movements है, mouth जो face होता है, face wheel से covered होता है, मूँपे परदा डालके, netted परदा, netted रहता है, semi transparent, netted, परदा डालके मूर ढखे रहते हैं, dancers, और pair movement, यहाँ पे न, जो कमर है, उसके पास से एक, ऐसा फैला सा, एक box type का पहनते, तो उसके कारण, कई बार restrict हो जाते हैं, तो leg movements restrict होने के कारण क्या होता है, जब pair strike करते हैं, तो pair turn करना possible नहीं होता है, तो pair जब strike करते हैं, जमीन पे तो जो front part है, उसको पहले strike करते हैं, यह distinct feature है, तो आप देखोगे तो आपको पता चल जाएगा, pair का front part, प्रंट पार्ट स्ट्राइक करते हैं प्रंट पार्ट स्ट्राइक डॉन ग्राउंड ठीक है प्रंट पार्ट स्ट्राइक डॉन ग्राउंड किस दीज़ का लेग्स लेग्स मुवमेंट इसमें रेस्ट्रेक्टेड है क्योंकि वो एक थोरा box type का एक पहनते हैं वो आप देखोगे तो समझ आ जाएगा Legs movement restricted है Legs movement restricted है वही क्योंकि वो पहन लेते हैं ज़्यादा female dance हो गया यह हो गया west and white हो गया और इसमें दो traditions है यह याद रखना क्योंकि यह direct पूछेंगे याद नहीं रहेगा कोई उपाई नहीं है दो traditions एक लाई हरोबा और दूसरे का नाम है खंबा थोईबी खंबा थोईबी यह दोनों आपको टर्म याद रखना परेगा कुछ कर नहीं सकते हैं ठीक है और इसमें पूंगा नाम का एक drum डिस्टिंक्ट ड्रम होता है वहां का पूंगा ड्रम यूजड पूंगा ड्रम यूजड किया जाता है ठीक है आई गेस और कुछ इसमें है कि कुछ भी नहीं है इससे आपका काम हो जाएगा ठीक है दो ट्रेडिशन लाई हरोबा खंबा थोई भी पूंगा ड्रम यूजड करते हैं फेसेस कवर्ड होते हैं एक बखसा टैप का पैर में होता है पैर का मूउमेंट रस्टिक्टेड होता है फ्रंट पार्ट हीड करते हैं वैशन वाइट है ठीक है ठीम जो है कृष्ण जी वाला ही होगा अगेन तो इतना कुछ इसमें है नहीं अब जो अपना पांचवा है चलते हैं color पांचवा है अपना कितेगरी में पांचवा क्लासिकल डांस मोहिनी डांस इसको केरला में किया जाता है female डांस है इसमें जो विश्णु भगवान है विश्णु जी ने मोहिनी का रूप लेके मोहिनी का रूप लेके मोहिनी के रूप से भसमा सुर भसमा सुर से का वद करके उनसे अमरित लिया था तो विश्णु जी वाला इसको रेपिसेंट किया जाता है फीमेल डांस है विष्णू का मोहिनी रूप पे डांस है ठीक है और फिमेल करती है सोलो डांस है अकेली फिमेल करती है इसका एक्चुली ड्रस काफी अलग होता है वाइट कपरे पहने जाते है सारी टाइप पर्टिकुलरली विद गोल्डेन बॉर्डर्स जो आपको इसका आपको किरला के कल्चर में पर्टिकुलरली इंपैक्ट दिखेगा इस ड्रस का ठीक है और इसमें कुछ है काम का अगें आपका लस्या डॉमिनेट करता है फिमेल डांस है लस्या डॉमिनेटेड लस्या डॉमिनेटेड है और कुछ जानने लाइक नहीं है भाई इसमें ग्रेस है अच्छा यह देवदासी सिस्टम जो चलता था देवदासी सिस्टम क्या होता था कि पुराने जमाने में जो मंदीर होती थे वहाँ पर डेडिकेटेड डांसर्स रखे जाते थे small age से उनको रखके देवदासी जो God के लिए dedicated है जो आपके religious dances करते तो देवदासी system में उनको देवदासी बोलते थे और उससे ही 2-3 dance इमर्ज किया जैसे औरी समझाओगे तो आप ODC हो गया मोहिनी अटम यहां हो गया तो देवदासी system का अपने पुराने टाइम में जो इंसियन में डाइवल टाइम है उसमें dance वाला जो system उसमें देवदासी system का बहुत बड़ा रोल था dance develop करने में मोहिनी अटम हो गया अभी अपन चलते हैं 6th पे जो की है ODC ठीक है तो अगेन ODC में जो आपके फिर से वैष्णवाइट है वैष्णवाइट में इसमें लौड जगन्नाथ जो वहां के हैं अपने लोकल DT जो विष्णू के फॉर्म माने जाते हैं उनसे related है classical है temples में होता था ठीक है तो temples में होता था इसमें जो आपका त्रिभंगा हालांकि बहुत सारे डांस में त्रिभंगा पोजिशन है इसमें त्रिभंगा पोजिशन बहुत clearly expound किया जाता है clearly expounded त्रिभंगा मतलब एक तरह का dance position ने नेट पे खोल के देखना जिसमें body को पतन कैसे तीन एंगल से मोड़ते हैं देखके ही समझ आता है त्रिभंगा पोजिशन इसमें बहुत clearly दिखता है वो आप देख लेना एक बार और इसके तीन सब genres भी हैं वो तीनों मैं बता दे रहा हूँ यह word याद रखना है क्योंकि direct पूछेगा एक है महारी एक है गोती पुआ और तीसरा है नर्तकी ठीक है तो यह महारी जो देवदासी सिस्टम में चलता था मंदिरों में वो देवदासी हो गया गोती पुआ जब male artist female भी बनके डांस करते थे उनको गोती पुआ स्टाइल वोते थे और नर्तकी मतलब जो कोट में होता था तो ओरिसा डांस ओरिसी जो आपकी डांस है वो पूरा सोसाइटी में स्प्रेड था मंदिर में भी अलग से जो male dancers करते थे और नर्तकी कोट में भी इसका use किया जाता था ठीक है और इसमें कुछ ज़्यादा है नहीं इसका start जब होता है तो भूमी पूजा प्लस भूमी पूजा और मंगल चरन यह दो चीजें की जाती है जो भी है डांस में आपको यह रटके रखना पड़ेगा मैं नहीं जानता हूँ और end जो होता है वो मोक्षा बोलता है ठीक है यही है और इसी में इससे ज्यादा अपने जानने जबरत ने इतने काम हो जाएगा एक्जाम भरका ठीक है यह छेट जो चीजें लिखा रहा हूँ लेकिन यह सारा जानना है इसमें से आप कुछ स्किप नहीं कर सकते हैं कि यह कम इंपोर्टन लग रहा है एकदम क्रेश्प में बता रहा हूं काम आपका हो जाएगा बट इससे कम में नहीं होगा अगर सवाल ऐगा तो आपको चाहिए होगा अब चलते हैं अपन तात्वे पे तात्वा है अपना है भरत नाट्यम है भरत नाट्यम है भरत नाट्यम में अगर मैं बताओं तो यह तमिल नाडू का डांस है को यह श्रिवजी वाला है और बुमंइन करती हैं देवदासी सिस्टम का का यह जो और जासीकल डांस है वह odc है तो यह यहां लिख सकते हो आप oldest classical dance ठीक है अब वापस आते हैं जहापन चल रहे थे भरत ना टेम हो गया भरत ना टेम में सेवाई है और इसको शेवाइट है वोमेन करती है और यह fire dance है fire dance क्यों है तांडव के elements डॉमिनेट करते हैं इसको fire dance भी बोलते हैं ठीक है उसके बाद इसमें bent knees knees को काफी bent करके दोनों मालों ऐसे knee है अपका तो उसको टेरा करके दोनों knees को रखके dance करते हैं और इसमें जो दो चार चीज़े हैं जब start होता है तो अल्ला रिपू किया जाता है एक तरह से invocation of god होता है अल्ला रिपू word is related to पूछ देगा याद रखना बरत नाट्यम अल्ला रिपू आपको याद रखना परेगा ठीक है और जो दूसरा चीज़ है वो तिल्हाना तिल्हाना और श्लोका इससे end होता है यह डांस यह याद रखना तिल्हाना श्लोका और अल्ला रिपू और यह आपको जैसे इसका तंजोर और चिदंबरम टेंपल में काफी प्रोमिनेंटली होता था भेले भारतना टेंप डांस ठीक है इतना ही है यार काम काई देखो यह अब आर्किटेक्चर यह सम नहीं है कि इसमें बहुत डिटेलिंग करना है इतनी चीजें भी जब पेपर देने जाते हैं लोग तो याद नहीं रहती है इतनी चीजें रहेंगी करने लाइक जो सवाल आएगा अराम से कर दोगे कोई दिक्कत नहीं होगा इससे ज्यादा डि म्यूजिसियन बनने नहीं जा रहे हो तो एक लेवल का इंफो इस गुड एनफ ठीक है उससे ज्यादा इसमें घुसना नहीं है सतरिया डांस असम में है अगेन इसमें भक्ती मूव्मेंट का इंपैक्ट है भक्ती मूव्मेंट पुटीन्थ 15th century में संकर देव जो की क्या थे वैस्टनवाइट उनका जो आपके रिलिजियस फॉलोर्स थे उनके में सतारिया डांस चालू वह था तो उसको क्या सत्तार्स बोलते हैं वो जो आपके संकर देव हैं इन्होंने वैस्टनव मुनास्ट्री सेट की सत्ताराज बोलते हैं उसको सत्ताराज वैस्टनव मुनास्ट्री जैसे बुद्धिस्ट मुनास्ट्री होता है जैन मुनास्ट्री जैसे बुद्धिस्ट मुनास्ट्री है वैसे वैस्टनव मुनास्ट्री सेट किये तो सत्ताराज सत्ताराज में संकर्देव सेट किये वहाँ पर यह डांस इवॉल्व हुआ सतारिया डांस ठीक है और इसमें कुछ काम का नहीं है इसमें एक चीज याद रखना वहाँ का एक लोकल बोर गीत कॉम्पोजिशन यूज किया जाता है साथ बोर गीत कोई गाना होगा बोर करके कोई गाना है वह बजाया जाता है बोर गीत बाकी भक्ति मुमेंट इससे ज्यादा आपको सतारिया जानने की सरुद्ध नहीं है ठीक है अभी थोड़े बहुत जो इंपोर्टेंट है पोक डांस वह और उसका जगह लिख दे रहा हूं नाम याद रखना है तो रख लेना मेंको नहीं लगता है पूछेगा क्योंकि जो इंपोर्टेंट है इन में से वह मैं यूनेस्को वाले में कवर करा दूंगा अभी बस नाम के लि चेने चेराओ फिर बिदेशिया फिर चाओ फिर चाओ फिर चाओ हो गया उसके बाद एक काल में लिया और बाकी पता है इसका लंबा चालिस पच जहां भी पढ़ोगे वहाँ बे एकदम पचास-पचास फोक डांस का लिस्ट है जिसके पास बहुत टाइम हो सारी तयारी हो चुके रट लो नहीं है छोड़ दो इतना इंपोर्टन नहीं है एक सवाल अगर बाइक चांस जिंदगीम कहीं से इस पर फस गया तो रट के टाइम वेस्ट मत करो समझने वाले पार्ट को करो उससे माक्स आ जाएगा तो इस पर बहुत दिमाग नहीं लगाना है बीउ असम से रिलेटेड है चेराओ थोरा इंपोर्टेंट है बताता हूं क्यों यह बैंबू डांस है बिदेशिया बिहार से रिलेटेड है बिहार के माइगरेंट्स जो बाहर जाते थे बिदेशिया उनको लेके यह फोक डांस स्टार्ट हुआ था च्छव आपका बेंगॉल औरीसा जारखंड वाले जोन खा है इसके बारे में और डिटेल में अपन पढ़ेंगे जब यूने बागी लिस्ट देखोगे तो इसमें 30-30 है पचास होगा कोई लिमिट नहीं है लेकिन मैं क्या बोल रहा हूं चाहे गरवा देख लो एक गरवा भी तो है गुजरात का यार वो पता ही है पॉइंट क्या है कि इसका लिस्ट बरता ही जाएगा अगर फोक डैंस पर होगे तो मैं बोलूगा मत परो सीधे युनेस्को का लिस्ट खोलो जो जो इंडिया में इंपोर्टेंट है केवल उसको परना है वो मैं एक बार परहावी दूँगा उससे जादा फोक चीजों में नहीं गुसना है फोक वालों से दूर रहो प्लासिकल चीजे परो उससे जादा अप ठीटर और ड्रामा करा देता हूं इसके बाद म्यूजिक कर लेंगे फिर अपना लिट्रेचर फिलोस्फी और रिलिजन वाला मिक्स एक वो निकल जाएगा ये दो चीजे निप्टाने के बाद और कुछ बचेगा नहीं थोड़ा बहुत मार्सलाष्ट ये सब का लिस्ट है वो होगा तुम लिखा दूगा मलब कोई दिक्कत नहीं है और लास्ट में लेकिन युनेस्को वाली चीजे करेंगे क्योंकि फोग आर्ट एक तो गया क्लासिकल कोड जो जो हम पढ़ें अभी तर बाकि जितना फोग चीजें है जैसे फोग डान्स फोग म्यूजिक फोग प निश्चिंत रहो क्योंकि वो युनेस्को पाहर नहीं जाएंगे यह थीटर और ड्रामा का भी इंडिया के कल्चर में काफी रोल है और इसमें संस्कृत से ही सुरू हुआ था ठीक है संस्कृत में जो नाटि सास्त्र है नाटि सास्त्र भरत मुनीका भरत मुनीका उसमें इ और ड्रामा के बारे में ठीक है और ये नाम याद रख लो एक नट नटी नट मतलब मेल एक्टर और नटी मतलब फीमेल एक्टर इसमें क्या है सो सिंपल कोई दिकत थोड़ी है ठीक है अब एक चीज जो बताने वाला वो इंपोर्टन्ट है वो धोड़ा शैलूश शैलूश क्या है शैलूश एक कमपनी होती थी पहले के इंडिया में शैलूश एक कम्पनी दी जिसमें प्रोफेशनल कंपनी टाइप था कंपनी था मतलब मॉटन कंपनी नहीं था एक ड्रूप था जो ड्रामा करवाती थी उसका नाम सैलूश था डायरेक्ट पूछता है आजकल इस टाइप का term तो कौन जामता है पूछ दे तो मज़ा आजाएगा आप आप तो आप पढ़ लियो, आपको क्या देखकत है पूछ दे तो पूछ दे अब इंडिया में जो classical dramas है क्लासिकल ट्रामाज हम उसी पर फोकस करते हैं बहुत लंबा नहीं है छोटा सा ही है जल्दी जल्दी में इसको देख लेते हैं जो पहला हम करेंगे वो अस्व घोस वेरी इंपॉर्टन परसन अभी जो ड्रामा कवर हो रहा है इस पे साथ साथ लिट्रेचर भी कवर हो रहा है ये तंस्कृत में लिखते थे बट खुद फॉलोर थे महायान बुद्धिसम के और इनकी एक किताब है अश्व घोस जिसमें ये लाइफ और बुद्धा हाईलाइट किये हैं वेरी इंपॉर्टन वेरी इंपॉर्टन ये काफी इंपॉर्टन है अश्व घोस इसको याद र आश्व घोस पूछा जा सकता है अश्व घोस ने अरे अलिगोस ने क्या लिखा था वुत बता दो आसुगोस इबता दिया बुद्ध चरित बुद्ध चरित बुद्ध चरित नाम सही है यह ध्यान रखना किस ने लिखा था आशुगोस बुद्ध चरित मैं गलती स्फिर से आशुगोस ही बता रहा था आशुगोस नहीं लिखा बर जो बुक लिखा उसका नाम था बुद्ध चरित और उसमें लाइफ अब बुद्ध हाइलाइटेड लाइप बुद्धा के बारे में काफी कुछ बताया अब इनकी जो दूसरी important work है यह तो हो गया बुद्ध चरित जो दूसरा important work है कि सौंदर नंद काव्वे सौंदर नंद काव्वे यह दो बस याद रखना है बुद्ध चरित और सौंदर नंद काव्वे असुगोस का सौंदर नंद काव में नंद एक बंदा था नंदा बंदा जो था यह वो नंदा जरा आजा नहीं है नंदा बुद्धा का हाफ ब्रदर था बॉद्धा का हाफ ब्रदर था और यह बाद में गवर्ट होता है बुद्धिजम में तो इसका life का दोनों एस्पेक्ट दिखाए गया कि पहले जब यह बुद्धिस्ट नहीं था और बाद में जब यह बुद्धिस्ट बना तो इन Isaac जिन्द कीम क्या चेंज आया ठीक है तो एक बुद्ध चरित हो गया है एक सौंदर नंद ये यार थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा है दोनों लिखा हुआ फिर से लिख दे रहा हूं ठीक है तो गलती से असुघोस ही लिख दिया था बुद्ध चरित ये दो नाम तो याद रखना होगा असुघोस ने दो प्लेज लिखे एक बुद्ध चरित लाइफ औब बुद्धा इसमें हाइलाइटेड था एक सौंदर नंद काव ये नंदा बुद्धा के हाफ ब्रदर थे ये बुद्धिजम में कनवर्ट हो गए थे तो कनवर्ट होने से पहले और कनवर्ट होने के बाद इनकी जिन्दगीम जो बदलाव आए वो इसमें हाइलाइटेड है ठीक है असुघोस इतना ही है क्लासिकल ड्रामा पहला निकल गया बहुत कम बताएंगे इसमें लेकिन जो बत था यह निवत है असुघोस जो अपने भाई साहब थे यह कनिश्का के टाइम में थे कनिश्काज कनिश्काज एरा यानि मैं कम की बात कर रहा हूं पर्स सेंचुरी एडी कुशन का पीरियड उसके टाइम में असुघोस यह लिख रहे थे संस्कृत में लिखे थे चरित और सौंद्रनंद नंदकाव्य इन्होंने लिखा था इसके बाद सुद्रका जो हैं यह अपने भाई साहब हैं गुपताए राके गुपताए राके और इनकी जो एक किताब है मुरिच कटिकम मुरिच कटिकम यह लव अफेयर के बारे बताता है पूरा बॉल्यूड ड्रामा लिखे थे जैसा बॉल्यूड ड्रामा होता है चारुदत और वसंत सेना थे ना वसंत सेना चारुदत एक गड़ीब ब्रामन था पूर ब्रामिन पूर ब्रामिन इसको वसंत सेना से प्यार हो गया इसको सेसाधी करने थी बट हर बॉल्यूड मूवी तरह यहां भी एक बंदा था जिसका नाम था समस्तन का यह जो था यह विलेन था ऐसे नहीं बता रहा हूं थोरा सा समरी जानना पड़ेगा इसमें चारुदत और वसंत सेना और समस्तन का यह अपना विलेन भाही था यह उसको फसा दिया था चारुदत को लेकिन लास्ट में इंडियन ड्रामा जों क्या है अच्छा एंडिंग हो था हमेशा जैसे बॉल्यूड मोता है तो लास्ट में चारुदत को फसा देता एक चोरी के उसमें लेकिन वसंख सेना लास्ट में आके कोट में इसको बचा लेती है दोनों की साधी हो जाती दोनों मस्त जिंदगी जीते हैं जवरदस्त वाली मिर्चकटि का सुद्रकान लिख थी और उसके बाद जो एक इनका बुक और इंपोर्टेंट है वो वीना वसावा दत्त देखो यह मैं डैस डैस लगा के पिछली बार भी लिखा था बुक्स वे से डैस लगा के नहीं लिखा रहता है एक साथ जोर देता है तो वो पढ़ने में याद करने मुश्किल होता है इ इसे याद रखो वीना वसावा दत्ता इनके टाइम में एक और इंपोर्टन किताब थी गुपता एरा के आदमी थे 200CAD जो भी बोलना है इस टाइम में ठीक है और तो इसमें कुछ था नहीं और इस पूरे चारुदत वाले एपसोड में चारुदत पूर ब्रामिन जिसको वसन सेना कोट की लेडी होती उससे प्यार हो जाता है ये पावरफूल होता है समस्तन का ठीक है तो समस्तन का उसको फ वीना वसावादत्ता ये दूसरा बुक है इसका डिटेलिंग मेरे को भी नहीं पता है लेकिन ये नाम इंपॉर्टेंट है मिर्च का ठीक है इतना इंपॉर्टेंट है कि उसके अंदर का कंटेंड भी थोड़ा बहुत पूछ सकता है इसलिए वह जांग लो सुद्रका हो ग गुपता टाइम लिट्रेचर का भी बहुत सांधार पीरियड था मैं पहले ही बता चुका इंडियान आर्ट, कल्चर, अर्ठिटेक्टर का सच में गुल्डेनेज था गुपता पीरियड तो लिट्रेचर में तो धुमाधार काम हुआ था लिमिट ही नहीं है गुपता पी in some of his place some of his place कुछ कुछ प्लेज में यह थीम भी यूज किया जाता है अपना religious गुपतायजम पहले ही बचा चुका और religious और secular दोनों काम होता था अब यहां जो important है वो स्वपना वसावदत्त इनकी फिर से एक प्ले है स्वपन वसावदत्त इसमें एक यह अगैन वेरी important है यह आपको याद रखना परेगा तेरा प्ले में एक याद रखना है स्वपन वसाबव दत्त ठीक है अब पिछले में भी ऐसा नाम था भाई बस वीना की जगह सवपन लगा दिया वीना वसाव दत्ता सुद्रका लिखे सवपन वसाव दत्ता वीना की जगह सॵपन डालना है वो अपने भासा भाई लिखे इसमें एक king होता है उद्यान ये story अगेन बॉलिवूड टाइप की स्टोरी है उदयान थे किंग उदयान और इनकी जो क्वीन थी उनका नाम था वह सावाद अब इनकी स्टोरी थोरी से जान लो याद रखने में भी आसान रहेगा और अगेन इसका कंटेंट इंपोर्टेंट है फिर से इसमें क्या होता है कि उ उससे साधी करने बोलते हैं कि साधी कर लो मैरेज अलाइंस फोर्ज कर लो और इससे अपना किंगडम सेफ रहेगा बट क्या राजा पहले से मैडिट था वसावदत्ता के प्रेव में एकदम पागल किंग उद्यान ने बोला कि मैं साधी नहीं करूँगा प्यार में लेकिन उस case में क्या हुआ कि वसावदत्ता ने एक घर में आग लगाया और जलने का नाठक किया उसके बाद वो गायब हो गई King Udyyan, सब लोग ये सोचे कि Vaisabh Dutta, कि मृत्यू हो गई है जल के साधी कर लिये, नहीर लाने से Kingdom तो बच गया उसके बाद जब साधी फाइनली हुई तब Vaisabh Dutta जहां छिपी होई थी, वो निकल के आ गई FINALLY राजा, अपनी दोनों Queen के साथ खुसी-खुसी रह रहे थे वसावदफ्ता Legendary Queen उद्यान की ये कहानी है एक play तो अब बोला ने Indian stories जितने वे drama है वो generally ending अच्छा-च्छा दिखाने कोसेज करते हैं सब problem खतम हो गया लोग must जी रहे हैं उस type का कहानी यहाँ भी था ठीक है इनके कुछ other works है जो और भी important है एक यह हो गया other notable works जो important है वो बता दे रहा हूँ उसमें एक बाल चरित है उरू भंगा है एक उरू भंगा है उरू भंगा है और तिसरा एक पंच रात्र पंच रात्र चार work इनका याद रखना है भासा का 13 लिख है सौपन वसावादत्ता जिसका स्टोरी बता दिया बाकी other work में बाल चरित, उरू भंगा और पंच रात्र इतना तो याद करना पड़ता है भाई collector बनने आये हो मजा करने नहीं आये हो तो काम कैसे चलेगा इसके बाद अपने आते हैं दी लेजेंडरी कालिदास कालिदास greatest dramatist है कोई doubt ही नहीं है इसमें greatest और particularly संस्कृत में लिखते थे तो संस्कृत के greatest कह सकते हो आप without doubt ठीक है अब इनकी जो time था वो बता देता हूँ 4th century AD चंद्रगुप्त विक्रम आदित्य के time में थे यार देखो कालिदास नहीं भी कुछ परहे लिखे होगे तो कालिदास का नाम भारत में रहके अगर आज के देश में जब तुम 20-25-30 साल के होगे और भारत में कालिदास का नाम कभी नकविच सुने यह उगे नहीं सुने हो तो बहुत समस्याग बात है विचार करो किन लोगों बीच तुम रहते हो अगर कालिदास का नाम नहीं सुने हो यह चिंता की वाद भारत में 20-30 साल वेतीत करने के बाद कालिदास का नाम एक ना एक बार आपको जिंदा रहने में सुनना ही परेगा सुनी लेते हैं लोग चंद्रगुप्त विक्रम आदित के टाइम में 4th century AD में कालिदास आते हैं और लिमिटेड है इतना तो याद करना पड़ता है इससे कम में काम नहीं चलेगा ठीक है हलाकि यह डिफिकल्ट होता याद करना लेकिन याद करना आज सुभोस में बुद्ध चरित और यह दो आपको सौंधरी नंद काव यह याद रखना है उसके बाद आपके सुद्रका हो से मिर्च कठिका और वीना वसावादत्ता हो गया और सुद्रका में स्वप्न वसावादत्ता उरू भंगा बाल चरिता और पंच रत्रा यह आपको साथ आठ छे नाम तो अभी तक आया है अब कालिदास का मेजर वर्क सारा याद रखना परेगा कोई उपाए नहीं है तो स मित्रम मालविका अगनी मित्रम मालविका जो है यहां पर एक मेड रहती है मेड और अगनी मित्रम ओवियसली प्रिंस रहते हैं राजा रहते हैं इन फैक्ट अगनी मित्रम इस दी किंग राजा को मालविका को और अगनी मित्रम को एक दूसरे से प्यार हो जाता है अगें ब पॉलिवुट समझ रे हो इंडिया का फे इंस्पाइर Prevention है जा भले ही आजकल चितना भी cultsर से अपरूटेट दिखा खुद को बट है culture से इंडिया में जितने भी drama हैं वो Indian culture से inspired है love stories का इंडिया में पूराना tradition रहा है Malvika अगनी मित्रम में maid को king से प्यार हो जाता है King already married होते हैं तो जो queen होती है obviously उसको बुरा लगेगा quite natural Malvika को वो jail में डलवा देती है गुस्से में लेकिन जब कोट में सजा देने का टाइम आता है जाच परताल होती है तो पता चलता है कि मेड खुद एक रॉयल लीनियज से बिलॉंग करती है देखो आज का जमाना मोनोगेमी का जमाना है अभी एक मेल एक फिबिल साधी करते हैं पहले ऐसा नहीं था दूसरा रॉयल लाइन के कुईन या फिर जो आपकी स्वारी प्रिंस से साधी करके वहां एक लाइन्स फोर्ज करने कोसिस करते थे मेड जैसे यहां रॉयल लीनियज की साबित हुई पहले मेड थी बाद में दीरे-दीर पता चला कि वह किसी पहले किसी रॉयल हेरिटेज वाली है तो बाद में स्वालिदास का मेजर वर्क है यह स्टोरी है एक है विकरम उर्वशिया इसमें भी कुछ नहीं है विकरम और गुवसी न हम का रोमैंस, लव स्टोरी, वही सब है, लव स्टोरी और विकरम एन उर्वशी, ठीक है भाई, जो कंटेंट है वही बताऊंगा ना, खुझ से थोड़ी बता दूगा, जो है सो है, अभिज्ञान सा कुंतलम, अभिज्ञान सा कुंतलम, ये कालिदास के one of the greatest works में, अभिज्ञा है, और इसमें, हस्तिनापूर का राजा, एक प्रिंस होते हैं, डुश्यंत, और इनका एक नेबरिंग, कोई प्रिंसेस होती हैं, शकुंतला, अगेन इनके बीच का लव और रोमांस, अपेर, सारा दिखाया गया है, वेरी इंपोर्टेंट, उसके बाद जो अगला होता है, मेगदूत, मेगदूत, स्टोरी ओफ क्लाउड है, नाम से ही है, तो इसमें एक बंदा होता है, जो मेसेंजर ओफ क्लाउड बनता है, जो क्लाउड लाउड बुलाता है, भगवान जाने क्लाउड का कोई भी कहानी हो, परा तो मैं भी नहीं हो, जितना जानता हूँ, मेगद ठीक है messenger of cloud इतना ही रटना है कि एक बंदा होता है जो अपना गाना वाना गाव आके बारिस बुलाता है कुल मिला कहानी इतनी है इससे ज़्यादा मेरे को भी नहीं पता है परहा तो नहीं हूं कभी पर होंगा तो फिर बता दूंगा यार की detail में क्या था जहां जहां जितना detail मिला है उतना उठा लिया हूं काम लाइक इससे ज़्याद आपको एक्जाम में भी काम आएगा नहीं मेगदूत में पूछेगा क्या पता है ultimately कि मेगदूत इन में से यह जो वर्क्स बता रहा हूं इसमें पांच वर्क लिखेगा और पूछेगा इसमें से कौन-कौन कालिदासक है और एक उसमें कालिदासका नहीं होगा सुद्राखा का गूसा देगा तो बस आपको आइदिफाई करने कि कौन-कौन-कौन-मेही धिए एकजाम में इतना ऐए खेल केले से लिएा यह, आप उतना नहीं पकर पारहे हो तो फिर अगला साल हैlor इसमें तो घखान से related यह play है ठीक है रितु संबरा हो गया और उसके बाद एक रघु वाम्ष यह important है रघु वामष रघु कुल किन से related है प्रभु स्री राम त्री राम जिनको जानते हो रगुकुल से डिलेटेद है रगु वंस में जीनियो लॉजी और लॉड स्री राम डिसकर्स्ट है और इनका कुछ वर्क बचता है एक कुमा संभवम है वो भी लिख लो या कुमा संभवम इसमें कार्तिकेई को जानते हो तिव जी के दो संताने गनेश एक कार्तिकेई की स्टोरी इसमें दी हुई है कुमा संभवम रगु वंस रितु संभरा ठीक है यह रटना परेगा वाई मेग दूत अविज्ञान साकुंत्रलं विक्रम और वशी और मल्विका अगनिमित्रम यह सारा कालिदास का प्ले है और सारा इंपोर्टेंट है सारा नाम आपको याद रखना परेगा पसंद आए या ना आए इसमें ज्यादा ऑप्शन आपको दिया नहीं जा सकता है क्योंकि उप्यसी आपको ऑप्शन नहीं देगी यहाँ पूछेगी तो बताना तो परेगा कर क्या सकते हो फिर जो अपने next player आते हैं इसमें वो है भावबूती भावबूती सहाब अब लोग थोड़ा कम प्ले लिखेंगे चिंटा मतले हैं मेजर पाट निकल लिए भावबूती सहाब सेवंथ सेंचूरी मारते हैं सेवं सेंचूरी सी और इनके फिर से मालती माधव नाम ही सुनके लग रहा है क्या होगा मालती और माधव का लव तोरी ना सिंपल है मालती माधव ठीक है महा वीर चरित एक मालती माधव हो गया एक महा वीर शिवा कुछ करना नहीं है और एक है उत्तर राम चरित थीं नाम है मालती माधव महावीर चरित और उत्तर राम चरित ये तीनों वर्क रटलो इससे ज्यादर भाव सुस्ती में आप गुसना नहीं है जो अपने तीसरे इसके बाद जो आदमी आते हैं, उनका नाम सुने हो गए हर्षा, हर्षा वर्धन जो किंग थे, इन्होंने भी तीन प्ले लिखे थे, हर्ष वर्धन नाम सुने हो, भाई किंग थे इलिया के, तेवन सेंचुरी में, इंसियंट का लास्ट ग्रेट रूलर ज इसको बोला जाता है, हलांकी, पुलकेसिंद, हरा दिया था इनको, बट फिर भी इनकी जो प्रसस्ती, प्रसस्ती मतलब बरहत बताता हूं, इनकी जो तीन किताबें पहले वो देख लेते हैं, एक है रतना वली, रतना वली, अरे यारी, यह क्या हो रहा है, रतना वली, प्र प्रियदर्सिका और नागनंद नागनंद ये तीनों याद कर सकते हो इसमें रतनावली और उदयान का लव स्टोरी है रतनावली और उदयान का लव स्टोरी दिया हुए रतनावली में प्रियदर्सिका और नागनंद ये तीन प्लेज हैं जो हर्सवर्दन ने खुद लिखे खुद फीको से जो लिखे थे लिखे थे वो तो सही में इनके बारे में बारे में जो लिखा था वह बराई कर रहे हैं एक धर्टी विजेता जीते हुए हैं तो उस हिसाब से हर्षा बात नहीं कर रहा हूं जेनरल ही पुराने जमाने में जो कोट में लोग लिखते थे वो राजा की खूब बराई करते थे लिमिट पार क्यों उनको फाइदा होता था उनका पोजिशन बना रहता था राया खुश होत साथ जवर्दस्त बराई करने वाले लोग बहुत आगे जाते थे खर्शा की बराई बानभट पने की थी किताब का नाम था अर्ष चरित हर्ष चरित में हर्षा की खूब बराई लिखे हैं और यह एक जयसे की गुप्ता एज में पिलर्स प्रसस्ती राजा के खुब बरहा चरह के लिए जाता था तो ऐसे ही हर्ष चरित अपने वानवोट भाय साहब की किताब थी लाइप अफ हर्षा और जो दूसरी इनकी important वर्क है एक तो हर्ष चरित है पताने क्या सिस्टम दिक्कत है और दूसरी जो इनकी इंपॉर्टेंट है वो है कादम बड़ी भाई देखो इसमें कोई चारा नहीं है यह सब याद थोरा थोरा करो गें पूरा बनाग दे रहा हूं पीपीटी उठाना बाद में वीडियो के बाद और यह दो दो ती इन तीन है दस ड्रामा अपन 10 ड्रामा राइटर से बारे बात करेंगें, उनका एवरेज थीन है तो तीस याद करना इतना याद करना पड़ता है कादम बड़ी और हर्स चरित बान भठ का इतना कर लो उसके बाद अपने पास तीन और लोग बचते हैं जिसमें पहले विश शाक़ दत्त का तु नाम सुने ओगे विशाक़ दत्त का भी नाम नहीं सुने हो विशाक़ दत्त का जो प्ले है वो काफी फिमस हुआ था और विशाक़ दत्त गुपता पिरिय Luck में थे और इनका एक यह एकदम important है, super important, मुद्रा राक्षश, मुद्रा राक्षश में, मुद्रा राक्षश में इन्होंने कैसे मौरिया, चंद्रगुप्त मौरिया power में आता है, चंद्रगुप्त मौरिया का ascent to power, चंद्रगुप्त मौरिया कैसे power में आता है, नंदाज को हटा के, यह इसमें बताया गया है, मुद्रा राक्षश में बहुत important है, इसी के थुरू हमको चंद्रगुप्त का story पता चलता है, और दो play है, इसी से हमको आपको चानक्या के बारे पता चलता है, इस play में सब है, कि चंद्रगुप्त मौरिया कैसे, नंदाज को हराखे, पावर में आते हैं, यह मुद्रा राक्षश में दिया हुआ है, इसको आपको याद करना परेगा, जो महेंद विक्रामन, महेंद विक्रामन, यह अगले अपने important आदमी है, यह पलवा king थे, पलवा king, फुद पलवा king थे, एक हरसा लिखता था, महेंद विक्रामन और इनकी बुक है, मट विलास, मट विलास, मट विलास आपको याद रखना परेगा, महेंद विक्रामन पलवा king थे, इन्होंने मट विलास लिखे थे, ठीक है, इसके बाद अगर मैं जाओ, last, इसका बुक बारेव नहीं जाना है, बट यह आदमी, क्यों important है, यह मैं आपको बता रहता हूँ, इनका नाम था, विद्यापती, विद्यापती, जो थे अपने भाई साहब, इन्होंने, प्लेज लिखना चालू किया, हिंदी, प्लास, अदर रीजनल लैंग्वेजेज में और इनके बाद ये पहल गया पूरे भारत में, कि हिंदी और जो लोकल लैंग्वेज है, उसमें प्लेज लिखो, इससे पहले जादा क्लासिकल संस्कृत ये सब में प्लेज लिखे जा रहे थे, तो विद्यापती उस एंगल से important है, यहाँ पर हमारा ड्रामा का section भी खतम हो क्रामा प्लेज करना हो, याद करना परेगा, मैं एक वर देख लेता हूँ कि कुछ और बता कि आपके लिए कुछ easy curve हो, chronology किस आप से बता दिया हो, इसको आपको रटना परेगा, कम है, टोटल जोर के 20 किताबे, 25 किताबों का नाम है, इसको आपको याद करना परेगा, पे ठीक है, ठीक है, ठीक है, अच्छे से निख देता हूँ, ठीक है, इसको जितना easy बनाया जा सकते था, अपन बना दिये हैं, अब अपन चलते हैं, अपने next section पर, जिसका नाम है, music, music, अब अपन स्टार्ट कर सकते हैं, music, music करेंगे, music के बाद अपना limited चीज़े बचेंगे, literature, philosophy और religion, इसको एक साथ merge करके करेंगे, और फिर UNESCO वाला सारा list उठाके, उसमें बाकी जो miscellaneous चीज़े हैं, उसको detail में discuss कर लेंगे, और उसके साथ अपना पूरा story खटम हो जाएगा, तो सीधे, music पे अभी switch कर सकते हैं, ठीक है, तो music देखो, एक तो पहले बताते तो, ना मैं music के expert हूँ, और उमीद करता हूँ, आप होगे, तो मोटा मोटी अपने को काम की जो चीज़ें वो देखना है, सवाल आ है, नंबर उठाना है, मजेम रहना है, ज्यादा expert बनने कोशिस नहीं करनी है, तो अगर मैं music में गुस के सीधे स्ट्रेट गुस हो, तो उस पहली चीज़ जो आपको जानने जरूरत है, उसका मतलब है, नाद, क्योंकि ये बारवार ये सब्द कई बार आपको use होगा, नाद का मतलब sound होता है, ठीक है, अब जिनरली हम कुछ भी पढ़ते हैं, तो उसमें पहले इंडिया क का सुरुवात होता है, और oldest instrument के हिज़ाब से एक जान लो, वीना, जो है, वीना, वोई oldest instrument है, oldest instrument, वीना है, ठीक है, oldest instrument, वीना है, ठीक है, उसके बाद, जो अपने को जानना है, सामवेद के बाद, जो भरत बुनी का नाट सास्त्र बता चुका हूँ, नाट सास्त्र, ये second century, पिछली बाद नहीं बताया था क्या ये, कोई नहीं, अभी जान लो, second century BC से, second century, इसको, second century BC से, second century AD तक लिखा गया था, इसमें भी, music पे dedicated chapters मिलेंगे आपको, नाट सास्त्र में, 6 chapters, music पे dedicated हैं, 6 chapters है, ठीक है, इसका मतलब music, अपने culture में बहुत significant है, Indian music का अपना एक tradition रहा है, ठीक है, और, अब जो final है, ये जो book है, नाट सास्त्र जो, अभी मैं literature पराऊंगा, ता आपको बताऊंगा, कि, वेद का एक उपवेद भी होता है, ठीक है, तो जो आपका साम वेद है, उसका एक उपवेद है, गांधर्व वेद, ये है वेद, ये है उपवेद, और इस पे music वाले सारे chapters जो हैं, नाट सास्त्र के, वो इस पे बेस्ट हैं, ये तीनों word में, music से related चीज़ें आपको मिल जाएंगे, वत्सायन, वत्सायन, जिन्होंने काम सुत्रा लिखी है, उसमें भी music का मिनसन है, पिर कल भी बताया था, आपको वत्सायन जो है, इससे पहले आपके, डांस में भी, नाट सास्त्र और काम सुत्रा, दोनों का मिनसन आया था, फिर जो समुद्र गुप्त, एक सिक्के पे, प्लेइंग वीना, प्लेइंग वीना, यहां पे भी दिखाता है, कि भाई, इंसियंट इंडिया में भी बहुत स्ट्रॉंग टेडिस्ट, समुद्र गुप्त का जो सिक्का है, जिस पे बताया था, कि वीना बजाते हुए, ठीक है, जो आपका न्यूमिस्मेटिक आर्ट है, कॉइन आर्ट, उसमें वीना बजाते हुए, समुद्र गुप्त को दिखाया गया, हर्सा, हर्सवर्धन जो थे, जिनकी अभी बात किये थे, हम लोग रतना वाली, नागनन्द, यह सब जो लिखे हैं, उसमें ये खुद, एक, एकम्प अब, जो इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट वर्क्स हैं म्यूजिक के हैं, हम उनको देखते हैं, ठीक हैं, मेजर वर्क्स में, जो पहला आपको मिलेगा, वो एक मतंग रिशी थे, उनकी एक किताब है, ब्रिह देशी, ब्रिह देशी, सेवन्थ, एट्थ, सिंचुरी, एडी में है, इंडियन म्यूजिक पे किताब है, और इसमें अगर कुछ जो मेजर चीज़ें हैं, वो अपन देख लेते हैं, इसमें राग, रागाज, और अच्छे से लिख देताओं बराबरा, रागाज, रागाज, फर्स्ट, टाइम, मेंशन हैं, रागाज क्या होते हैं, वो कोई बता दूंगा, पहली बार, राग के बारे में, मतंग के ब्रियादेशी में बात की गई है, और इसमें डिस्टिंग्विश किया गया है, संगीत को, दो-तीन तरीकों से, एक है, मार्ग, संगीत, एक है, पाठ्थि संगीत, संगीत मतलब, गाना वाना, गाना बजाना, ठीक है, और एक है, देशी संगीत, देशी संगीत तीनों बता देतों मार्ग संगीत जो है यह क्लासिकल म्यूजिक को बोलते हैं क्लासिकल देशी संगीत फोक को बोलते हैं ठीक है और पार्ट संगीत एजुकेटिव परपसेस जिस गानों में मेसेज होता था कोई मेसेज छिपा हुआ है वो पाधि संगीत होता था मोटा-मोटी इससे जधा मतंके प्रीय देशी important है तो इतना ही जानना है इससे जधा इसको जानने की जरूरत नहीं है ठीक है इस रट लोगे यार राग राग का पहला मेंसन और तीन मार्ग संगीत पाट संगीत और देशी संगीत को मतन के प्रिय देशी में अलग किया गया उसके बाद म्यूजिक के परस्पेक्टिव से जो अगला बंदा important है उसका नाम है आमीर खुश्रो नाम सुने हो अलाव दीन खिल जी के टाइम में थे और जो इनका major role है ये उर्दू के development में है प्लस हिंदी में भी ये poems लिखे थे हिंदवी हिंदवी में poems भी लिखते थे उर्दू में भी इनका ये है बाकि musical instruments में सितार और तबला इनको attributed है कि इनोंने सितार और तबला खोजा जो भी है फिर एक form of music खयाल ठीक है उसके बाद कवाली ये इनका invention माना जाता है ठीक है और कुछ इसमें बचता है नहीं खड़ी हिंदी के आपके वो ये poem हो गया और इनके जो compositions है दो important है वो बता दे रहाँ compositions ये याद रखना क्योंकि ये direct पूछ सकता है इनके composition में दो बहुत important है एक जो Indian tradition में अभी तक इसका नाम लिया जाता है लेला मजनूर और एक आइने सिकंदरी ये अलाउदीन खिल जी के उपे dedicated है कि इतना चीज जानना परेगा आमीर खुसरो बहुत important आदमी है music के perspective से और एक तो अलाउदीन खिल जी प्लस ये निजाम उद्दीन अलिया के भी बहुत बड़े भगत रहे हैं तो इतनी चीज़ोंस ज़्यादा आपको आमीर खुसरो नहीं जाना लाउदीन खिल जी टाइम में निजाम उद्दीन ओलिया ये दोनों इन पर major एक तो राजा ही था एक का influence था इन पर उर्दू के development में इनका बहुत बड़ा रोल था खरी हिंद भी खरी हिंदी पर भी खरी हिंदी लिख लो यार हिंद भी दोनों poems लिखे हैं सितार और तबला ढूड़े खयाल कवाली ये सब जो आपका गाने का फॉर्म है इवन तराना तराना style जो fast composition होता है तराना भी ये सब इनका ढूड़ा हुआ composition में लैला मजनू और आइने सिकंदरी ठीक है तो दो ही अभी तक तो दो नाम बताया important एक आपके मतंग रिशी हो गए मतंग ब्रिदेशी और आमीर खुसरो इसके बाद एक और बंदा important है सारंग देव हाँ तो सारंग देव सारंग देव की एक किताब है जिसका नाम है संगीत रत ना कर संगीत रत ना कर ये भी आपको याद रखना परेगा ये भाई साब अपने 13 संचुरी वाले हैं 13 संचुरी ठीक है और इन्होंने पहली बार हिंदुस्तानी यानी North इंडियन and कार्नेटिक South इंडियन Music Systems को Systems को differentiate किया और एक को लिखती है हिंदुस्तानी और कार्नेटिक म्योजिक स्टम्स differentiated कितना simple है ठीक है संगीत रतनाकर ठीक है और संगीत रतनाकर का detail में एक और चीज़ याद रखना पड़ेगा इसमें 7 chapters है इसलिए इसका नाम सब्त सब्त अध्या सब्त सब्त अध्याई लिखा हूँ है सब्त अध्याई भी है सही कर देता हूँ यार पढ़ाने पढ़ाने थोड़ा spelling गलत हो जाता है ध्यान रखना सब्त अध्याई साथ चैप्टर से music पे तो इसका नाम सब्त अध्याई रखा गया है और इसमें जो mention किया गया है वो 234 264 रागाज 264 264 रागाज है बिन mentioned इस book में music के हिसाब से ये तीन नाम बता दिया ये तीनों आपको याद रखना पढ़ेगा इन पर direct question आ सकता है लेकिन music का एक और face था जो Indian music को काफी shape किया वो है भक्ती movement अगर भक्ती movement की बात करूँ तो शुरू से ही भक्ती movement में अगर आप देखोगे तो songs भजन किर्तन इस सब का important role रहा भक्ती movement पर आएंगे history में लेकिन अभी तक कुछ तो पता होगा भक्ती movement में भक्ती movement में songs, भजन, किर्तन important role प्ले की है और यहाँ से Indian music के growth में काफी help मिला ठीक है तो इस में से कुछ-कुछ जो important works है उसकी बात कर लेते हैं important works जहां से music के development काम हुआ एक हजार बार बता चुका हूँ जैदेव एक थे जैदेव जैदेव और इसा से थे भाई साव अपने जैदेव इन्होंने गीत गोविंद लिखी गीत गोविंद ये बहुत काम आया उसके बाद जो दूसरा है सूरदास सहाव अपने सूरदास सहाव ने मीरा की मलहार मीरा की मलहार और जो दूसरा है सूरदासी मलहार ये तो इनके नाम पर ही है ये दोनों चीज इंपोर्टेंट है इसको याद रखना पड़ेगा ठीक है अब सूरदास ये जो बंदा है सूरदास थे ये अकबर के टाइम पर थे ये ध्यान रखना है ये अभी आगे बारवार इनका नाम और लो जो तीसरा सेट था वो अभंगाज है अभंगाज कहाँ डेवलप हुए थे महराष्ट में महराष्ट में जो आपका मराठी भक्ति मुव्मेंट था हलांकि मराठी भक्ति मुव्मेंट कुछ नहीं है बर समझाने के लिए जो मराठी में लिखते थे उसमें अभंगाज ठीक है मराठी भक्ति ये विश्णु के एक फॉर्म थे गॉड उनके डिबूशन में अभंगाज कम्पोज किये गए थे ठीक है अब अपन अश्ट चाप पे चल सकते हैं यहार मैं रेफरेंस के लिए अपना स्ट्रक्चर बनाक रखा हूं ताकि कुछ मिस्स ना हो जाए तो एक एक बार देखना परता है कुछ छूटे नहीं आर्ट इन कल्चर में एक एक करके इतने रैंडम चीज़ें कि छूट सकते हैं तो मैं अपना साथ में रखता हूं जस्ट अश्ट चाप बुक नहीं है यह पूरा एक म्यूजिक है जो की अभी हम आगे पढ़ेंगे एक पुष्टी मार्ग सेक्ट पुष्टी मार्ग सेक्ट जो की सुद्ध अद्वैत फिलोसफी के साथ डेवलप हुआ था इसमें अश्ट चाप म्यूजिक काफी बना और इसमें स पुष्टी मार्ग सेक्ट बुलते हैं इसमें अश्ट चाप आपका सॉंग्स जो था वो काफी इंपोर्टेन चीज हुआ जो वलवाचारी थे जो सूर्दास के बारे में बता रहा हूं सूर्दास के ही डिसाइपल वलवाचारी के ही डिसाइपल सूर्दास भी थे लेकिन वल्लबाचार के एक और काफी prominent disciple हुए जिनका नाम मिया तांसेन है मिया तांसेन का नाम एक पांडे जी रामतनू पांडे भी था ठीक है मिया तांसेन को रामतनू पांडे के नाम से भी जाना जाता है ठीक है मिया तांसेन ये जो है ये धुरुपद धुरुपद स्टाइल ये सब क्या होता है अभी बताओंगा चिंता मत करो बत याद रख लो धुरुपद स्टाइल को पूरा धुरुपद स्टाइल के बेस्ट सिंगर्स में कह सकते हो काफी पपलराइस किया इन्होंने दुरुपद को ठीक है मिया तांसेन और इनका जो फेमस कॉम्पोजिशन है वो मिया की मलहार और मिया की तोड़ी याद रखना पड़ेगा मिया तांसेन अकबार के टाइम में थे ठीक है वलवाचार के डिसाइपल थे डिसाइपल अब वलवाचारी अपने पुष्टी मार्ग वाले सुद्ध अद्वयत क्या होता है यह सब ही बताएंगे चिंता मत करो ठीक है जो इनका एक और कंट्रिबूशन है इन्होंने चार हजार रागाज को राग को सिंप्लिफाइड इन्टू म्यूजिक सिस्टम को सिंप्लिफाइड कर दिया चार हजार राग को सिंप्लिफाइड करके सिंप्लिफाइड टू पोर हंड्रेड रागाज चार हजार राग को रिड्यूस करके चार सो राग में कर दिया था कि music simplify हो गया ठीक है इसके बाद रंगीला से पहले जो आपका सिखिजम में भी आप देखोगे कि वो जो आपका religious music है जो प्रे करते हैं वो बहुत important है तो उसको शबद्स बोलते हैं ठीक है जो गुरुद्वारा से music आता है religious शबद्स उसको बोलते हैं ये भी एक को जानना है और जो last आदमी अभी अपन बात करेंगे जो music के perspective से important है वो है मुहमद साह रंगीला ये लेटर मुगल था हिस्ट्री में परहे होगे नहीं परहे हो तो आप परलो क्योंकि परना परेगा चिंता की बात है अगर आपको मुहमद साह रंगीला नहीं पता है इसके टाइम में नादिर साह का आक्रमन हुआ था जाने दीजिए वो सब मुहमद साह रंगीला music में बहुत interested था राजपार्ट में नहीं ठीक है मुहमद साह रंगीला लेकिन कवाली music कवाली music इसके टाइम पर पीक करती है काफी interested था तो कवाली खूब पेट्रलाइज किया इनके टाइम में दो लर्कों का नाम अधरंग और सदरंग था अधरंग सदरंग और सदरंग ने खयाल के लिए भी खयाल को निव हाइट्स पे ले गया इनके टाइम पर खयाल music ठीक है खतम इससे जादा music में लोगों का नाम जानने की ज़रुवत नहीं है बताने की ज़रुवत फिर से है नहीं ये सारा आपको याद रखना परेगा नाम है इसको कर लो इतने से जादा music आएगा नहीं अब अपन घुस्ते music अभी तो क्या है इंडिया में अपन music का एक बार देखे की important लोग कौन थे कहां से अभी तक का Indian music आता है लेकिन अब हम जहां घुसेंगे वह है music के अंदर composition तो Indian music की यदि बात करूं मैं के तीन component है major तीन component है तीन component क्या है वो एक बार देख लेते हैं थुरा सा color बजलते हैं अच्छा लगेगा पहला स्वर स्वर क्या है स्वर के बारे में अधर मैं बताऊं तो यह जो है यह है notes in an octave ठीक है Indian स्वर seven basic स्वराज अब फिर आपको लग रहागा note in an octave क्या लिख दिया यह बस समझने के लिए मुद्दा देखो बहुत simple है स्वर मतलव स्वर मतलव कुछ नहीं जो आप बचपन सुनते आ रहे हो सा रे गा मा पधनी कितना हुआ एक दो तीन चाल पाँच छे साथ इसी को स्वर बोलते हैं overall जो music बनता है उसमें जो आपका lyrical part होता है वो इसी से चूर के बनता है तो इ इसको notes in an octave ये exam में लिखने के लिए इतना सा रट लो बाकी समझते थोई इसमें क्या होता है दूसरा पार्ट जो है जो मैं बार बार अभी बोल रहा था है राग राग की बात जब मैं किया था अभी तो मैं आपको क्या बताया था राग के बारे में पहली बार ब्रिया दे इसी अभी जस्ट बताया हूं ठीक है तो जो राग है ये अब होता क्या है राग का मतलब होता है color, color is important, राग का मतलब होता है music का mood, musical mood ये depend करता है mood पे, time पे, etc, etc, ठीक है? इसका अपना एक राग के बारे में बोलू तो कुछ राग, राग जो है depends on mood and flavor, तो अब अगर राग मैं समझ नहीं आ रहा है बता दूं, राग में कुछ नहीं है, माल लो जैसे मैं सारे गामा पाधा निशा बोल रहू हूं, ठीक है? तो अब इसको गाने का बहुत तरीका हो सकता है, लोग बोलते हैं राग अलाप रहा है, राग अलाप ना मतलब एक बार दुख में गा रहा हूं मैं, तो मैं कैसा है? इकदम खीचूंगा उसको लंबा सारे, लेकिन कभी उसको फास्ट भी कर सकते हैं, सारे गामा, तो यहां पर देखो कुल मिलाके किसी को राग बोलते हैं, जब आप अपना स्वर को अलग-अलग तरीकों सगा सकते हो, उसको राग बोलते हैं, राग पे यदि मैं बात करूं तो नौर्थ इंडिया में, यानि हिंदुस्तानी म्यूजिक, हिंदुस्तानी म्यूजिक और कार्नेटिक म्यूजिक, दो की बात करते हैं, कार्नेटिक म्यूजिक, ठीक है, तो अगर हिंदुस्तानी म्यूजिक में मैं बात करूं, तो हिंदुस्तानी म्यूजिक में, छे ह्? हे थे तरीकों से सारे गामा पागा से कर सकते हो ठीक है। 6 प्रामेरी राग है लेकिन कर्णेटिक म्यूजिक में 72 रागा सिस्टम है। 72 रागा सिस्टम और इसको मेला कारता सिस्टम बोलता है मेला कारता सिस्टम याद कर लो पूछ देगा मुह बन जाएगा याद रखना जरूरी है 6 प्राइमरी रागा यहां 72 प्राइमरी रागा यह simple इस पर सवाल बन सकता है भाई, इसलिए याद रखना परेगा कोई दूसरा चारा है नहीं अब जो तीसरी चीज़ है कॉंपोनेंट ऑफ म्यूजिक में यार नोट्स का फॉर्मैट खराम नहीं होना चाहिए न अच्छा पी ले तो समझ गया 좋다 की समाज़ गया इंडियन म्यूजिक के तीन कॉंपोनेंट के अंब बात कर रहे है तो नोट्स का स्फॉर्मैट वही ले कर चलेंगे अगले मैं चलते veil तो दो पार्ट हो गयाका श्वर राग और जो तीसरा चीज है उसका नाम है ताल बुलते हैं न सुर है न ताल है ताल वही है ताल अब ताल क्या होता है ताल is the rhythmic part ठीक है of music यह पूरे music को binds the music together पहले थियोरी बताता हूँ फिर समझाऊंगा है क्या binds the music together ठीक है यह अपना एक fixed pattern पे fixed pattern पे repeat होता रहता है ठीक है एन इडिपेंडेंट आप दी music confusion हो रहा होगा वाजीब सी बात है मैं भी जब परहा था तो मेरे को भी हुआ था अब तीनों को एक बार समझा देता हूँ तुआर आपको पता चल गया सारे गामा पाधानी यह हो गया स्वर लेकिन जब राग की बात करूंगा उसी सारे गामा पाधानी को बोलने का बहुत सारा तरीका हो सकता है दुख में बोल रहे हैं खूब लंबा स्ट्रेच करके सारे और तेज करने ते एक दम सारे गामा पाधानी सा बीच में और बहुत टाइप से हो सकता है तो उसका 6 और 72 से 6 और 72 का सिस्टम आपको समझा दिया हूँ ताल क्या है ताल क्या है कि जब आप स्वर और राग एक साथ चला रहे हैं तो बैक ग्राउंड में एक म्यूजिक चलता रहता है जिसको इससे कोई लेना देना है नहीं है कि गाया किस रेट पे चीज़ें कर रहे हैं वो एक फिक्स्ट बीट का सिस्टम इसको बीट का भी सिस्टम बता सकते हैं अगर आपको समझना है तो सिस्टम ओफ बीट और यह तीन से लेके 108 बीट का पैटन मालो खट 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 फिर खट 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 फिर खट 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 यह तीन यह पीछे अपना चलता रहेगा बैक ग्र आए आपना चलता रहेगार đi टेसे जो पीछह करो लेकिन ताल पीछह से चलता रहेगा Volt एंडिपेंडेंट अप्क्या कर रहे हैं और इसमें जो बीट अधा इंडियन म्यूजिक में ठीक लेके 108 बीट तक का एक pattern बनाके फिर आप repeat करते हो सकता है तीन का हो, पाँच का हो, साथ का हो या 108 का हो यही मोटा-मोटी जानने की जरुवत थी अब अपन घुशते हैं अपने core area में यह भी exam के लिए जरूई था भाई मजाक नी चल रहा है अब जो India का music system है उसके दो चलो तो ऐसे देख लेते हैं Indian music system Indian music system की यदि मैं बात करूँ तो दो major system है दो major system है उसमें थोड़ा थोड़ा बता के फिर अपन detailing कर लेंगे पहला हिंदुस्तानी music हिंदुस्तानी फिर हिंदुस्तानी हिंदुस्तानी music हिंदुस्तानी music को नौर्थ इंडियन स्टाइल भी बोलते है नौर्थ इंडियन स्टाइल ठीक है और इसके जो example है वो बता देता हूँ आपके जो फिमा से वो है दुरुपद खयाल ठीक है उसके बाद आपका तराना एक्सेट्रा अभी सारा बताएंगे दूसरा करिनेटिक system इसको south indian style भी बोल सकते हो south indian style south indian style ठीक है south indian style की बात करू ठीक है इसमें ज़्यादा variant नहीं होता है south indian style karnetic system unified system है इसके बारे में अभी दोनों के बारे में अब discuss कर सकते ये दो style है अब एक करेके दोनों discuss करते है पहले हिंदुस्तानी music में चलते है राइट चले फिर कट डालते हिंदुस्तानी system हिंदुस्तानी system अब आगे पर देश पहले छोटा सा ग्यान दो मिनिट के लिए ग्यान सुनिए फिर आपको समझाएगा indian system में as such initially कोई हिंदुस्तानी और कार्णेटिक system था completely एक unified system था लेकिन अलग-अलग cultural elements के जूरने से जो नौर्थ इंडिया में है वो एक नया ही system music का आ गया तो शुरुवात जो हिंदुस्तानी music की हुई थी वो वेदिक chanting से ही हुई थी वेदिक chanting से हुई लेकिन जब बाद में डेली सल्तनत के टाइम से या जब Muslims इंडिया में आना चालू हुए तो उनसे परसियन और Muslim elements मिलके एक fusion हुआ music का और इसलिए हम देखते हैं कि उसी एरा में संगीत रतनाकर में distinguish किया गया है किसको हिंडुस्तानी और कार्नेटिक music है 13-14 century का सपस जब Muslim साना चालू है ठीक है तो यहां से fuse होके यह दोनों से fusion होके आपका हिंडुस्तानी सिस्टम of music बनता है हिंडुस्तानी music ठीक है अब इसमें जो major player हिंडुस्तानी सिस्टम में होंगे वो obviously अमीर खुसरो हैं और जो दूसरा बोला तांसेन भाई साहब है तूरदास भाई साहब है कवाली के रंगिला के टाइम अधरंग सदरंग भाई और अभी contemporary time में तो इसके singer सब हैं पर वो में को नहीं लगता एक्जाम में आप उसे पूछेगा तो वो जाने दो अब अगर इसके बारे में थोड़ा सा characteristic की बात करूँ छे राग आज बता चुका हूँ छे राग छे ही राग नहीं है छे primary राग है primary राग 6 है बाकि mix होके और राग उससे निकल सकते हैं बढ़ 6 राग आपके जो है वो primary है इंदुस्तानी में ठीक है दूसरा time theory को बहुत strongly follow करता है time theory मतलब राग time dependent है सुबा का राग अलग होगा तीजन के हिसाब से राग अलग होंगे इस तरीके से time theory बहुत strongly follow करता है अभी इंदुस्तानी music का तुकरों की बात करें अगर तो एक होता है अलाप और एक होता है बंदिश ये दो words याद कर लो अलाप start में गाया जाता है start वो बोलते हैं राग अलाप रहा है तो वो start करते हैं एकदम अलाप अलाप करना मतलब starting off आपका हिंदुस्तानी music जब धीरे धीरे tempo बिल्ड करते हैं उसको अलाप बोलते हैं और बंदिश जब short poetic part आता है किसी भी music का कोई भी music आप गा रहे हो तो उसमें poetic part होगा जिसमें must all lyrical अपनी चीज़ें बात कर रहे हैं दूसरा जो हिंदुस्तानी music का है वो है कि यह vocal भी है बट इसमें instrumental भी support काफी strong instrumental काफी strong part है आपके किसका हिंदुस्तानी music का ठीक है तो अब इसके जो important parts है वो देख लेते तो जो पहला है इसको आगे ही कर लेते हैं ठीक है तो हिंदुस्तानी का जो पहला part होगा जो important आपको देखना है वो मेरे हिसाब से पहला धुरुपद है धुरुपद ठीक है तो धुरुपद देख लो धुरुपद के बारे में अगर बोला जाए तो सबसे पहले यह religious है religious spiritual music है spiritual ठीक है धुरुपद में देखोगे धुरुपद मतलब होता है fixed और पद मतलब होता है word तो इसमें fixed कुछ words है उसी को repeat किया जाएगा तो यह vocal genre हो गया ना vocal genre है हिंदुस्तानी music का vocal genre है ठीक है और यह old भी है old system यही है oldest system यही है आपका music का नॉर्ड इंडियन स्टाइल में ठीक है और इसमें ज्यादा कुछ है नहीं अब इसमें जो दो तीन चीज़े है पहले यह male singers dominated है male singers से dominated है ठीक है और strict है time theory को लेके time theory को लेके time theory of ragas को लेके काफी strict है यानि उसमें ज्यादा freedom allow नहीं करता है जिस हिसाब से आपको राग गाना है उसी हिसाब से आप गाओगे ठीक है और इसमें जो जो इनका दुरुपद music का star boy तांसेन है मिया तांसेन मिया तांसेन is the star boy दुरुपद music का इसे ज्यादा कुछ नहीं है religious, spiritual हो गया जुरुप fixed word है, vocal genre है क्योंकि same word को repeat किया जाता है और उसमें राग में बहुत freedom नहीं है कि आप अपने हिसाब से कुछ भी करो उसका जो pattern है, तरीका है उसके हिसाब से ही आपको मोटा मोटी चलना होगा, male singers गाते है oldest system है और तांसेन इनका सबसे important गायक दुरुपद का वही है यानि दूसरा जो system है वो है खयाल खयाल music खयाल music आमीर खुसरों के time में develop होता है आमीर खुसरों, obviously हिंदुस्तानी music है तो इसमें वो element तो है ही दूसरा के elements लेकिन इसमें Persian influence भी है ठीक है, जो तीसरी बात है यह romantic romantic music है वो क्या था? दूसरा दूसरा spiritual music, यह romantic music है ठीक है, और खयाल जो romantic music है इसमें imagination का बहुत बड़ा role है imagination तो रहेगा, इसलिए इसका नाम खयाल है romance में generally एक लबर, दूसरे लबर को imagine करके ही गाता है तो imagination romantic music में वैसे भी important role play करेगा खयाल का major component यही है और जो कहने की बात एक है कि इसके structure में structure और form में काफी आ जादी है freedom जादा है freedom जादा है यानि मैं अगर गायक हूँ तो मैं अपने हिसाब से rags को थोड़ा amend कर सकता हूँ स्वर को भी amend कर सकता हूँ तो amendment का chance जादा है freedom जादा है दुरूपर्ड में कम था ठीक है और इसका दो important सब्द जो है वो है तांग ठीक है और एक है बोलतान बोलतान क्या है और तान क्या है कि जब आप गार हो तो notes जब आता है तो उसी को तान बोलते है इससे ज़्यादे आपको जानने ज़रूरत नहीं है इस music का star boy अमीर खुसरो ही है इसके star boys लिख देता हूँ अमीर खुसरो तो है ही अमीर खुसरो है कवाली ववाली भी होगा न इसमें अदरंग भी लिख लो अदरंग सदरंग भाई साहब ठीक है ये इस music के आपके star boy हो गए ठीक है और एक और चीज़ जो दोनों में distinguish कर सकते हो वो क्या है अभी बताया न आपको अलाप और बंदिश बंदिश मतलब short poem अलाप जब आप start करते हो और जो आपका हिंदुस्तानी music है उसके start part को अलाप बोलते हैं और फिर जब गाने लगते हो तो बीच में एक poetic part आता है जिसको बंदिश बोलते हैं धुरुपद में single ठीक है single short बंदिश allowed है राइट लेकिन खयाल में दो बंदिश allowed है जिसमें एक short रहता है और एक long रहता है यानि दो बंदिश allowed है जो poem बाला है अरे अभी बता रहा हूँ अलाप से आप हिंदुस्तानी music चालू करते हो वो एक part हो गया जब music peak पकरता है तो उसमें एक बंदिश बीच में आता है जो poetic part है जहां पर poetic last में भी आप यूज कर सकते हो पहले भी तो धुरुपत style में केवल एक बंदिश allowed है और वो छोटा सा होता है खयाल में दो बंदिश तक लोग यूज करते हैं एक छोटा होता है एक बरहा होता है short and long इससे ज़्यादा हिंदुस्तानी म्यूजिक में घुसने की ज़रूरत नहीं है जो other important forms है वो मैं आपको लिखा देता हूँ तीसरा है थुमरी थुमरी भी बहुत freedom based है North Indian style ये गाने का हिंदुस्तानी है freedom ज़्यादा है गाने का और ये भक्ती movement से inspired है भक्ती movement से काफी inspired है भक्ती movement का इसके development में बहुत बड़ा role रहा है ठीक है अच्छा थुमरी का दो style था वो देख लो ये East UP में ढूंडा गया था East UP में develop हुआ था और इसका दो style है एक पूरब style और एक पंजाब style थुमरी हो गया ये सारा word आपको याद रखना परे एक्जाम में एक तराना हो गया तराना वही है इसमें थोड़ा सा fast music रहता है ठीक है एक अपने पंजाबी भाईयों वाला टपा टपा music पंजाबी है पंजाबी music है ठीक है एक धामर भी होता है धामर धामर में ये सारा नाम याद रखना है बस अगर पूछ दे कि कौन सा music है तपा और धामर में कृष्णा की स्टोरी से होली से रिलेटर उसको गाने में गया जाता है होली बेस्ट व्यूजिक है अंदामर ये तो कुछ तो समस्या है भाई बोर्ड में इसको देखवाना परेगा बट इससे ज़्यादे आपको जानना नहीं है जो पर मेजर दो कोड़ चीज़ें है खयाल और धुरुपद वो आपको बता दिया हूँ ठीक है ये अपका हो गया एक बर कलर कोड़ देख रहे हिंदुस्तानी सिस्टम इससे ज़्यादा जानने की ज़रुवत नहीं है ठीक है अलाब बंदिस सब बता दिया कोई दिककत नहीं है दुरुपद हो गया खयाल हो गया थुमरी में भी थोड़ा वहुत काम की चीज़ें बता दिया हूँ तराना याद रखना है वस तप्पा और धामर याद रखना है कि यह सब हिंदुस्तानी स्टाइल म्यूजिक है अब जो दूसरा स्टाइल आता है उसको बोलते है अहा हा कलर यह नहीं था कलर यह था और कलर इंपोर्टेंट है जो दूसरा है वो है कार्नेटिक म्यूजिक का Indian style है बट उसमें बाद में Muslims आए तो उनका influence हो गया तो वो purely indigenous नहीं है वो Indian plus external है Carnetic music is purely indigenous form indigenous form पहले तो indigenous form याद रखना है दूसरा इसमें ज़्यादा vocal music है ये instrumental का role कम है नहीं ही है से ये vocal form है music का ज़्यादा vocal form इसलिए इसको गायकी style भी बोलते हैं गायकी style क्योंकि गायक गायकी style गायकी style भी है indigenous form है ठीक है उसके बाद सदन में है ही और इसका जो सबसे ज़्यादा development हुआ वो जैसे आप इंदुस्तानी का देखोगे तो उसमें दिल्ली सल्तनात हो गया या मुगल्स उनका बहुत बढ़ा रोल रहा है इसमें विजयनगर अंपायर विजयनगर अंपायर का बहुत बढ़ा रोल रहा है इनके टाइम में ही सबसे ज़्यादा कार्नेटिक म्यूजिक फ्लॉरिश किया है ठीक है विजय नगर अमपार के टाइम में अब अपन चलते हैं जो अपने काम की चीज है वो इसके भी सब जो बड़े-बड़े लोग है कार्नेटिक म्यूजिक के जो आपके पोस्टर बॉईज ओफ कार्नेटिक म्यूजिक पोस्टर बॉईज ठीक है poster boys of carnatic music जितने star boys सब है carnatic music के उनके बारें भी जान लेते है poster boy नहीं लिखना चाहिए ऐसे कोई disrespect नहीं कर रहा हूँ but carnatic music के star सब जो हैं उसमें सबसे पहले पुरान I guess जो अपने को discuss करना चाहिए वो पुरांदर दास पुरांदर दास इनको पादर या पितामा भीष्म पितामा है न पितामा of carnatic music कहा गया है carnatic music कहा गया पुरांदर दास को और इन्होंने जो system बनाया है system इनका बनाया हुआ system his system his system is used used in learning and teaching carnatic music आज भी इन्ही के system से carnatic music परहा जाता है तिखाया जाता है तो यह बहुत बड़ी बात है पुरांदर दास जो अपने हैं दूसरे अपने भाई साहब है वेंकट माही क्यों इम्पोर्टन्ट है वेंकट माही ने ही मेला कार्ता system मेला कार्ता system के जनक वेंकट माही साहब है इन्होंने ही 72 राग सिस्टम डिवलप किया 72 राग सिस्टम ठीक है वेंकट माही और पुरंदरदास ये दो नाव आपको याद रहेगा नहीं रहेगा तो समस्या है इतना याद करो भाई गिन के 10-10 नाम एक टॉपिक में आ रहा है यार उतना याद करना परेगा ना भाई खेल थोड़ी है प्रिलिम्स देने जाने हो एक्जाम का साम याद करो अगर चाहते हो याद हो और मन नहीं कर रहा है तेक बार जिस दिन एक्जाम थेकाओगे उस साम को खयाल मिलाओ इमाजिनेशन में खुझ समझाएगा कि याद रखना जरूरी है क्योंकि उस साम तुम्हारा मूँ नहीं उतरना चाहिए इसके लिए आपको ये सारा रटना पड़ेगा जो तीसरे इसमें इंपोर्टेंट आदमी है उसको बोलते हैं ट्रिनिटी उनको बोलते हैं ट्रिनिटी ओफ कार्नेटिक म्यूजिक देखो जो सिस्टम था वो पुरंदरदास बनाए राग का सिस्टम आपको वेंकट माही साफ बना दिये लेकिन ट्रिनिटी ओफ कार्नेटिक म्यूजिक आज जो Carnetic Music का status है, जो compositions है, उसमें सबसे major role इन तीन आदमी का है, और इन तीन आदमी को, इसलिए हमको हमारा करतब भी बनता है, जो एक नाम ढंग से रट ले हम लोग, ताकि एक्जाम में उनके साथ न्याय हो सके, सवाल पूछा जाए, तो उनका नाम तो हमें याधी हो, ठी है, तो हमारा क्या करतब बनता है Carnetic Music के लिए, कि हम यह तीन नाम रट लें, वो तीन नाम क्या है, सेंट, प्याग राज, ठीक है, उत्तु स्वामी, दिक्षितर, ठीक है, बहुत सिंपल है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तीन नाम है, यह तीन नाम आपको याद रखना परेगा, एक सेंट, त्याग राज है, मुत्तु स्वामी, दिक्षितर है, और स्यामा सास्त्री है, इनको Trinity of Carnetic Music बोलते हैं, क्योंकि इनके टाइम में Carnetic Music में सबसे ज़्यादा Compositions लिखे गए, जबरदस्ट ग्रोथ हुआ Carnetic Music का, तो यह आपको याद करना परेगा, अब Carnetic Music में थोरा सा घुषते हैं, जितनी ज़रुरत है उतना ही घुष रहे हैं भाईयों, उससे ज़्यादा ना मेरे को इंट्रेस्ट है, ना आपको इंट्रेस्ट है, अगर मैं Musician होता, तो यहाँ क्लास नहीं ले रहा होता, तो काम लाइक, एक्जाम लाइक तो पढ़न ताल, यह तो आपका नौर्थ में भी था, बस इसमें एक और याड़ कर दो, शुरूती, यह डाइरेक्ट पूछ देगा, कि चार एलिवेंट्स कहां है, या सुरूती किसका पार्ट है, कार्नेटिक या हिंदुस्तानी, याद रखना, शुरूती भी इसमें एड़ करना है, वोकल है, यह तो बता चुका हूँ, गाई की स्टाइल बता चुका हूँ, ठीक है, अब इसमें, जो तिन-चार इसके नाम है, पहला वो याद रख लो, किर्ती, जो कॉम्पोजिशन्स है, ट्रिनिटी के, कॉम्पोजिशन्स, अफ दी कार्नेटिक ट्रिनिटी, उन्होंने, किर्ती मतलब, इन लोगों के जो कॉम्पोजिशन्स है, वो एकदम एक तरह से नए कॉम्पोजिशन्स हैं, कार्नेटिक म्यूजिक लिए, तो उसको किर्ती बोला जाता है, एक, वर नाम, वर नाम, अलाप का काउंटर पार्ट है, अलाप का काउंटर पार्ट, तो जैसे मैं हिंदुस्तानी म्यूजिक बता रहा था, हिंदुस्तानी म्यूजिक के स्टार्ट में अलाप था, और बाद में बंदिस था, दो वर्ड याद करने बोला था, तो अलाप को वहां दूसरा नाम, वर नाम भी होता है, और कहीं कहीं वह आपका अलापना भी बोलते हैं अलापना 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 भी नौर्थ इंडिया में अलाप यूज होता है साउथ इंडिया में वर्नाम या अलापना होता है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है दो नाम बोल सकते हैं ठीक है और तीसरा जो कई बार कार्णेटिक म्यूजिक के context में वर्ड सुनोगे वो है पदम, पदम क्या है? romantic music का एक type है, romantic music और इसका जो genesis है genesis वो भक्ती movement से है भक्ती movement से है, जो चौता चीज है, पदम और चौता चीज है, तिलाना अब सोच रहे होगा तिलाना क्या? तिलाना कुछ नहीं जैसे वहाँ पे आपका तराना था ना नौर्थ इंडिया में वैसी का counterpart पिलाना है, यानि इसको कई बार fast गाया जाता है जबकि normal जो कार्णेटिक music है, वो बहुत disciplined music है उसके compositions आप छेरचार नहीं कर सकते हैं जैसे चल रहा है, वैसे ही चलना है बट तिलाना में थोड़ा change किया जा सकता है, इसमें fast tempo use करते हैं और इसका counterpart जो आपके north इंडिया में है, तिलाना counterpart of तराना north इंडिया में है, ये south इंडिया में है, ठीक है अब basically 3-4 difference लिख देता हूँ फिर इसकी कहानी close कर देते हैं ठीक है cut डाले यहाँ है इंडुस्तानी यहाँ है carnatic color थोड़ा सा बदल लेते हैं ठीक है basically ये तो बता दिया, ये north style है ये south style है ये Indian plus परसियन या बाहर से ये indigenous है कोई दिक्कत है क्या ये vocal plus instrumental है instrumental और ये बस vocal है ठीक है इसमे freedom जादा है freedom जादा होने से freedom जादा होने से variety जादा होती है composition में जो दूसरी चीज होती है वो क्या होती है freedom करन घराना system develop होती है यहाँ पे freedom come है, composition थोड़ा सा rigid है, composition थोड़ा सा rigid है, और इसलिए no घराना system, घराना system missing है, ठीक है? यहाँ पे color, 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 color के साथ खिलवार नहीं, यहाँ पे 6 rag system है, 6 rag system, यहाँ 72 rag system, use किया जाता है, 72 rag system में का नाम मेला करता है, इतनी बार बोल दिया हो, इतनी बार बोल दिया हो, कि भूलने के लिए जादा महनत करना परेगा, याद करने से, फिर भी कोई भूले, तो फिर मैं क्या कर सकता हूँ, मेरी कोई गलती नहीं है, यहाँ 3 component था, यहाँ 4 component, 4 component में शुरूती add हो जाती है, शुरूती added to स्वररागें ताल, ठीक है? यहाँ के composition को, यहाँ के composition को, थाट, यह जानलों इसको थाट बोलते हैं, नौर्थ इंडिया के, ठीक है? और वहाँ मेला करता system था, यहाँ के composition को, मेलाज बोलते हैं, और तो कोई major difference नहीं बचता है, देख लेता हूँ, कुछ छोट रहा हूँ तो, instrumental, हो गया, हो गया भाई, arrow प arrow मत बनाओ, इतने हम कहानी खतम है, arrow प arrow मत बनाओ, इतना याद रहके, pre-main, सब में लिखाओगे न, अगर, इतना number मिलेगा, इतना number मिलेगा, पागल हो जाओगे, ठीक है? इतना काफी है, ठीक है? इतना काफी है आपके लिए, इस से ज़्यादा, इसमें जानने की ज़रूद नहीं है, अब, music को खतम करने से पहले, पहले, हलाकि बहुत important नहीं है, लेकिन, दो मिनट लगता है, तो पढ़ने में दिक्कत क्या है? चार टाइप का instruments होता है, चारो मैं जल्दी-जल्दी में बता देता हूँ, एकदम जल्दी-जल्दी में सुन लो, पहला जो होता है हो, तन्तू, तन्तू या string-based instruments, एक्जामपल बताओ, अरे बाए, तुमको ये पता होना चाहिए, string-based में क्या हो गया? वीना, सितार, सरोद, नहीं पता है क्या ये सब, अरे string-based इसमें string होता है, बजाते हो, गिटार उटार जो आजकल चल रहा है, ठीक है? ये सब को तन्तू instruments बोलता है, जो string-based है, जो दूसरा, तन्तू बाद एक फूक ने, जो बजाते हो, ठीक है, जैसे सहनाई हुआ, वो, सुसेर या, विन्ड-based, एक हो गया तन्तू, string-based, दूसरा हो गया सुसेर, विन्ड-based, इसमें, रे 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 रे, क्यों हो रहा है, ये, क्यों हो रहा है, सैनाई, पूंगी, एक इसमे, लिमिट नहीं है या या इसमें, अरे रे रे, फिर कलर गरवर हो गया, कलर इंपोर्टन्ट है, कलर नहीं गरवर करता है भाईयों, ये जाड़ा काम का नहीं है , या आर,ismo है, परहना, में परहा दे रहा हूं, पॉंगी हो गया सेनाई हो गया और क्या है नाजस्वरम कोई लिमिट नहीं है जितना फुक्टने वाला इंस्टूमेंट देखना है देख लो नेट पे खोल के टाइप्स याद रखना जादा जरूरी है तांतू टाइप, सोसेट टाइप अवनाद टाइप अवनाद मतलब परकुषं अरे परकुषं बेस इंस्टूमेंट में जैसे दोला कोलाख है पीट पीट के बजाए जाते है ठीक है इसमें आपका दोलख खोल खोल बेंगॉल में यूज होता है ठीक है, उसके ऊहाद पखावज पकावज एक्सिट्रा देख ले न भाई ज़्यादा काम का है नहीं है वैसे तो PCS उसमें थोड़ा ज़्यादा पूछता है उप्यस्यम ये पूछता नहीं है लेकिन कौन जानता है कहीं पूछी दे फिर एक गहाना बेस्ट होता है गहाना बेस्ट जैसे की जैसे की गहाना बेस्ट की बात करूँ मैं तो मंजीरा सिंबल बेल एक्सेटरा अरे जिसमें मेटल लेकर जैसे घंटी है तन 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 कर रहे हैं इसको गहाना बेस्ट बोलते हैं या सिंबल एक नहीं होता है जो उंगलिम बांध के ऐसे मंजीरा जो चलाते हैं वो मंजीरा हो गया यह सब आपका instruments हो गया चाट टाइब का instrument बताया को दिकत इसमें difficulty कुछ है ने simple सा instruments के वारे में तंतू string based का example दे दिया सुसिर wind based का example दे दिया अवनाद उपर तो इसका और एक्जामपल स्टेट PCS देने जाओ थोड़ा सो और देख ले ना बाकि UPSC में इस से ज़्यादा इसमें पूछेगा नहीं म्यूजिक की कहानी यहां खतम होती है और अब हम चालू कर सकते हैं क्या अब हम चालू कर सकते हैं रिलिजन और फिलोसफी फिर लिट्रेचर भी मिक्स है जैसे हम ड्रामा पर है उसमें भी लिट्रेचर था थोरा बोत लिट्रेचर बात ही यहां भी कि Clara literature करेंगे और बाद में जो बचा हुआ रहा literature का वो उसके बाद करके फिर यूनेशको वाला करके कहानी close कर देंगे art and culture का तो अब हम शुरू करते हैं अगला जो अपना section है वो important है सारे ही important है बट वो भी important है तो अगला जो हमारा है वो है religion philosophy और इसमें literature भी mix रहेगा बाद कि फिर जो अलग से literature बचेगा उसको एक साथ पूरा बता के इसको close करेंगे फिर यूनेशको में जो जो अपने cultural elements है उसको करेंगे कहानी sum up हो जाएगी वहाँ पर ठीक है तो सीधे अपन स्टार्ट करते हैं हिंदुईजम से हिंदुईजम से स्टार्ट करते हैं हिंदुईजम से स्ट्रेट स्टार्ट कर लेते हैं ज्यादा टाइम लिए भी ना सीधे अपन हिंदुईजम में भोशते हैं ठीक है तो हिंदुईजम का जो आपका overall philosophy कहो या जो भी कहो literature कहो ये अगर हम broadly categorize करें तो पूरा जो आपका हिंदु लिटरेचर है वो दो में आएगा एक शुरूती और एक स्मृती ठीक है शुरूती और स्मृती बता सकते हैं इसको तो सबसे पहले अपन देखते हैं शुरूती क्या होता है शुरूती शुरूती क्या होता है कि शुरूती मालो की जैसे आपका एक religious philosophy या literature है उसमें कुछ aspect ऐसा होता है जिसको eternal माना जाता है eternal eternal unquestionable unquestionable इसको आप question नहीं कर सकते हो unquestionable है इसको शुरूती मतलब जो सुना गया हो what has been heard what has been heard heard मतलब ये एक तरह से revelatory है भगवान में reveal किया इनसान में सुना इसलिए ये eternal है unquestionable है change नहीं हो सकता है और ऐसे चीजों को canonical भी बोलते है canonical aspect canonical यानि इसमें change नहीं होगा इसको कोई change नहीं कर सकता है इसी को canonical बोलते है इसके अगर example बोलू मैं तो example में जैसे की वेदाज हुए ठीक है उसके बाद आपके आरन्यक हुए अभी ये सब क्या है बताएं के चिंता मत करो आरन्यक हुए ब्रह्मनाज हुए ठीक है ये सारी चीज़ें आपके प्रूती बोला अरे रे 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 ठीक है ब्रह्मनाज हुए चलो ब्रह्मनाज ऐसी यहां लिख लेते हैं भाई ब्रह्मनाज हुए ये आपके सुरूती पार्ट में आते हैं और स्मृति पार्ट जो है स्मृति स्मृति का मतलब exact canonical नहीं है non-canonical non-canonical कहने का मतलब non-canonical का मतलब यह supplementary है स्रूति के supplementary philosophy है supplementary knowledge है ठीक है और changeable है time change हो सकता है तो किसी भी religion में किसी भी religious philosophy में दो aspect होता है एक जो change नहीं हो सकता है canonical form और एक जो changeable है ठीक है इसके example में देखोगे तो पुराना जा जाएंगे ठीक है अपने विदांगा जाएंगे ठीक है आपके जितने आपके स्मृति में जैसे की आपका वो है मनु स्मृति हो गया यह सब स्मृति का example है ठीक है यह सब changeable है इसको आप बदल सकते हो ठीक है इसमें सद दर्शन philosophy भी लिखलो शद दर्शन यह भी changeable है सद दर्शन उपवेद यह सब changeable ठीक है यह सब क्या चीज़ें हैं अभी बताएंगे घवरानी की कोई जरूरत नहीं है ठीक है समृति हो गया अभी सीरे घुसते वेदिक लिटरचर में बिना time waste किये हुए अपन श्टार्ट करते हैं वेदिक ठीक है वेदिक लिट्रेचर ठीक है तो वेदिक लिट्रेचर की अगर बात करें चारवेद है यह भी बताने की ज़रुवत है क्या नहीं है तो सीधे अपन चारवेद लिख लेते हैं पहले रिगवेद यजुरवेद ठीक है तामवेद अथर्ववेद अथर्ववेद यह चार अपने वेद हैं यह तो पता ही होगा सबको ठीक है रिगवेद जो है यह पहला लिखा गया था और इसमें हाइम्स है ठीक है जो गौड को प्रेज करते हो उसके हाइम्स है इसी से गायतरी मंत्र आता है गायतरी मंत्र भी इसी से आता है और नीचर गौड पर फोकस है यह तो वेदिक टाइम में नीचर गौड पर फोकस था इसमें कोई दिककत नहीं है रिगवेद का ही रिदमिक और मेलोडिक फॉर्म सामवेद सामवेद में उसी को मेलोडिक फॉर्म में पोईटिक फॉर्म में लिखा गया है किसको कैसे पढ़ना है यजुरवेद में आपके रिचूल्स and राइट्स की बात की गई है तो अभी तक क्या था केवल हाइम्स था जो हम पढ़ते हैं जैसे गैत्री मंत्र हुआ यह हाइम है भगवान को यह आप पूजा कर रहे हैं बट इसमें यजूर वेद में रिच्वल्स और राइट्स के बारे बें मिंशन्ट है अधर्व वेद बुक आफ मैजिक बोलते हैं इसमें मैजिक चाम्स एंड स्पेल्स जादूगरी धनवंत्री के बारे में इसी में मिंशन्ट है धनवंत्री पहले मेडिकल मैन की तरह मिंशन्ट है अधर्व वेद में यह चार आपके वेद का बेसिक डिस्क्रिप्शन है रिगवेद सबसे पहले लिखाया था पता ही है पंद्रा सौ से हजार तक बोलते हैं और उसके बाद यह सब कंपाईल हुआ है आपका हजार के बाद छे सो तक में अब इस चार वेद में जो अपने पहले तीन है यानी की जो तीन वेद हैं रिगवेद प्लस यजूरवेद प्लस सामवेद इनको एक साथ त्रेई बोला जाता है त्रेई अथरवेद को छोड़के बाकी को त्रेई बोला जाता है और यह प्रिश्टली क्लास ने लिखा है यह प्रिस्टली क्लास ने लिखा है ठीक है जो चौती बुक है अथर्व वेद जिसमें magic और spells है यह प्रिस्टली क्लास द्वारा नहीं लिखा गया not by प्रिस्टली क्लास प्रिस्टली क्लास यह नहीं पूजा पाठ करने वाले प्रिस्टली क्लास के बारे में प्रिस्टली क्लास ने ये बुक नहीं लिखी है अधर्वेद की ये हो गया आपका काम का इन्फो इससे ज़्यादा इसमें जानने की ज़रुवत है क्या नहीं इससे ज़्यादा इसमें जानने की ज़रुवत नहीं है अब वो हो गया, अब जो आपका वेदिक लिटरेचर है, जो वेदाज है, चलो इसी से चलते हैं, वेदाज जो है आपके, वेदाज, उसके चार पार्ट्स होता है, four parts, ठीक है, वेदाज के हर वेद, जैसे चार वेद बताया तो माल लो, यह अपने चारो वेद रखे हूं है, चारवेद हो गये, चारों के अंदर चार पार्ट हैं, ऐसे समझने के लिए, तो माल लो ये हो गया 1, 2, चारवेद अपने हैं, एक दम अच्छे समझ लो, चारवेद है, चारों वेद के अंदर चार पार्ट है, तो ये हो गया माल लो A, ये हो गया B, ये हो गया C, ये हो गया D हर वेद इसी तरह इसमें जाओ के इसके भी 4 format होंगे हर वेद आंदर 4 ते तो वह जो चार पाइट है उसकी बारे में थोरा सा बता देता हूं जो पहला है उसको बोलते हैं संहिता है सारा इसे में नहीं बता रहां सारा इंपॉटन्ट है एक्जाम में आ जाएगा आराम से एक्जाम में आ सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, इसलिए ध्यान से सुन लो, इसको मिटा देता हूँ, कोई मतलब नहीं है, समझाने के लिए था पहला है समहिता, कोई भी वेद, चार वेद में कोई भी एक वेद उठाओगे, पहला पाट मिलेगा समहिता समहिता क्या है normal जो हाइम्स था उसमें पूरा हाइम्स लिखा रहता है core content core जो आपका content है तो जो हम लोग अभी वेद समझते है actually वो वेद समहिता है समहिता is the core content of that book core content आपको समहिता में मिलेगा यहां से खेल चालू होगा समहिता तो आपका वेद मतलब वही समहिता है या actual होता है जो समहिता है वो वेद है but उसके बाद एक होता है brahmanaz यह second part of ved है brahmanaz, brahmanaz क्या है पता है अब वेद में कुछ स्लोक लिखे गा है वो समहिता में है उसको कोई explain करेगा ना वो brahmanaz तो brahmanaz learned man को बोलते थे cast wise मच जाओ brahmanaz learned man को बोलते थे तो brahmanaz में explanations है explanations of times या फिर rights and rituals by learned man तो इसलिए इसका नाब brahmanaz है कि ये जो हाइम और कौन content हर वेद उठाओगे तो उसका जो main हाइम होगा उसका explanation दिया हुआ है मतलब कोई learned आदमी उसको interpret करके लिख दिया है ताकि आपको समझने में सहुलियत हो उस पार्ट को brahmanaz बोलते हैं बट ये जो interpretation है ये day to day life के लिए day to day life यानि normal कर्म कांड से जुरा हुआ है कर्म कांड day to day आपका जो कर्म है उससे जुरा हुआ है तो ये basically ग्रिहस्त आशरम वाले लोगों के लिए है ग्रिहस्त आशरम ग्रिहस्त आशरम मतलब जो घर पे रहते हैं villages में पराजाता था ये village में इससे लोगों को ज्ञान मिलता था villages में ब्रामनाज राइट अभी चले आगे ये क्यों बता रहा हूं villages समझ जाओगे ब्रामनाज समझ गए कि learned man द्वारा इसका interpretation वो उसमें लिखा हुआ है जो आपका समहिता में लिखा होगा उसको explain करके ब्रामनाज में दिया गया है by learned man day to day life का कर्म कांड समझाया गया है और उसमें जितने rights हाइम्स इसमें दिये है उसका explanation दिया हुआ है और ये वो हाइम्स को समझाया गया है जो day to day काम में cater करते हैं लोगों के लिए उसके लिए जिनको जिस हाइम्स को recite करने की जरूरत है जो day to day काम करते हैं उनके लिए ब्रामनाज है अभी चलें third पर ये क्यों बता रहा था क्योंकि जो third part है उसका नाम है आ रन्यकाज आरन्यकाज अगीन एंड फिलोसोफी और हाइम्स एंड राइट्स आफ तमीता लेकिन इसका नाम आरन्यक क्यों है बताता हूँ अलग क्या है इसमें अभी जो हम परे उसमें भी explanation था उसमें भी ब्रामनाज में भी explanation था यहाँ पे भी मैं बोलना हूँ explanation है तो फिर अलग क्या है अलग इसमें क्या है वही बता रहा हूँ तीन हो गया यह आरन्यक ठीक है अब इसमें अलग क्या है वो बताता हूँ आरन्यक में अलग यह है कि this is to be read in the forest आरन्यक मतलब जंगल तो यह to be read in forest वहाँ to be read in village बोला था अब यह क्यों है हिंदू जो आपका आसरम विवस्था है उसमें चार विवस्था बोलते हैं पहले आप ब्रह्मचारी का पालन करते हो जब आप पढ़ते हो student होते हो फिर ग्रिहस्त जीवन जीते हो ग्रिहस्त से वानप्रस्त जाते हो और फिर सन्यास होता है वानप्रस्त ट्रांजिटरी फेज है आरण्यक वेदाज के उन स्लोक के बारे में उन हाइम्स के बारे में उन राइट्स के बारे में है जो ऐसे लोगों को चाहिए जो की ग्रिहस्त से वानप्रस्त की और जाना चाहते हैं आप normal day to day life जी लिए अब आपको religious spiritual ज्यान चाहिए किस चीज के लिए जो larger आपके spirituality salvation में help करें तो इसलिए इसको बोला जाता है to be read in forest ज्यानि जो लोग और ज्यान other worldly मतलब दुनिया से खतम करके ascetic बनने की रापे हैं उनके लिए कि आप ये low और isolation में जाके ये सुनो पर हो औ और नया ज्यान low आप इसलिए इसको forest बोला गया कि village में पढ़ना विलेज में अगर आप day to day life में involved है तो ये आपके लिए नहीं है आप उससे हटो normal day to day life वांपरस्त की तरफ बर रहे हो दुनिया से आपको अब हटने का time आ चुका है दुनिया से मतलब आपके day to day life से और आ larger knowledge चांदना चाहते हो तो आनन्यक्स आपके लिए है जंगल में जाके इसकी परहाई करो ठीक है और इसमें क्या था यही थियो सॉफी थियो सॉफी मतलब religious studies होता है spiritual knowledge ये तीसरा पार्ट है वेदा का ये सब के लिए नहीं जो आपके forest hermits या sage बनना चाहते है ये वहाँ जाके इसकी परहाई कर सकते है अब जो चौथा पार्ट है इस पे बहुत दिमाग नहीं लगाना है क्योंकि ये सब लोग जानते हैं although it is very important उपनिशद उपनिशद मतलब जो actual knowledge of Vedas है knowledge of Vedas knowledge of Vedas मतलब इस समरी and philosophical philosophical teachings philosophical teachings of the summary and philosophical teachings of जो वेदा है वो उसके लास्ट पार्ट उपनिशद में compile किया गया है कि जिसको knowledge चाहिए Vedas क्या actual ज्यान देते वो philosophical level पे उपनिशद में compile करके रखा गया है आप इसको पर है ज्यान लें और जो वेदास का true essence है वो समझने के लिए आपको उपनिशद यूज़ करना पढ़ेगा यह सब बताने के बाद मैं एक चीज़ और बताना चाहूंगा एक जो वेदिक हाइम्स था यह important है ब्रह्म वादिनीज यह important है important क्यों है जो वेदिक time था मैं आपको शुरूम बताया था कि जो ब्रह्म वादिनीज है ब्रह्म वादिनीज जो है वो लोग क्या जो आपका वेदिक वो रहता है ब्रह्म वादिनीज जो वेदिक हाइम्स होता है वो जब recite होता था compiled होता था इसमें बस male involved नहीं थे female involved थी तो वो यह वो women है जो women who helped in compiling compiling vedic हाइम्स बनाने में, compile करने में, बोलने में इनका बड़ा युगदान था और इसका example, लोप मुद्रा, मैत्रेई, यह सारे female उसमें mentioned है जो female लोग time बनाई है और एक घोशा नाम था ठीक है? राइट, लोप मुद्रा, मैत्रेई, यह ब्रह्म वादिनीज इनको बोलते थे ठीक है? अब इसमें से कुछ-कुछ important वो है, वो मैं बता देता हूँ एक है, ब्रिहत आरण्यक ब्रिहत आरण्यक जो है, यह largest है, longest कहलो जो भी सबसे बड़ा ही है, longest आरण्यक यह है और इसमें टोरी है, यजन वालक्य और गारण्यक यजन वालक्य प्लस गारण्यक का और यह करते क्या है, वो भी बता दूँ, यह साथ में है, philosophical debate करते हैं इस बुक में, philosophical, philosophical debate on nature of dharma, धर्मा के nature पे philosophical debate करते हैं, राइट? बड़ा तारण्यक इसलिए, याद रखना जरूरी है, अब जो अगला है, ठीक है, वो है आपका छंदोग्य, छंदोग्य उपनिशद, छंदोग्य उपनिशद, छंदोग्य उपनिशद में से ओम, ओम, जो भी है, अरे जो यह हैं अपने, ओम, ओम जो इंदुईजम में यूज होता है यह चंदों के उपनिशद में मिंसंड है एक है मुंड़का यह सारा नाम याद रखने है क्योंकि यह इंडिपेंडेंडेंटली क्वेस्चन बन सकता है मुंड़का मुंड़का में क्या है सत्यमेव जैते सत्यमेव जैते मुंड़का उपनिशद में है यह यहाँ से उठाया गया है और एक और कथा उपनिशद है जो इंपोर्टन्ट है एक है कथा उपनिशद कथा उपनिशद में फिर से दो लोग बात कर रहे होते है कौन-कौन यम और नचीकिता यम और नचीकिता का कनवर्सेशन इसमें दिया गया है खथा उपनिशद में यम और नचीकिता का कनवर्सेशन दिया गया है और यह आत्मा और परमात्मा की नीचर पर बात करते हैं ठीक है discussion discussion हुआ है यम और नची किता का किस चीज को लेके discussion on the nature of आत्मा and पर मात्मा आत्मा और परमात्मा के बीच का discussion आपके कथा उपनिशद में डीवी होता है अरे रे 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 इससे अच्छा तो ऐसे ही लग रहा था उपनिशद ठीक है यहाँ पर समझ गये यह कुछ important उपनिशद थे तो यह बता दिया ठीक है अब जो वेद होते हैं जो वेद होते हैं उसके साथ कुछ उपवेदिक लिटरेचर भी है उपवेदिक उपवेद लिटरेचर उपवेद लिटरेचर क्या है उपवेद लिटरेचर मतलब जब आप वेदिक चार आपके वेद तो वेद से जो अपलाइड नॉलेज निकलता है कलर बदल लेते हैं थोड़ा सा जो अप्लाइड नॉलेज निकलता अप्लाइड नॉलेज अप्लाइड नॉलेज प्लस टेक्निकल नॉलेज फुरा इन किताबों में दिया गया है वो क्या है वो मैं एक बार आपको बता देता हूं ठीक है तो अगर मैं बात करूँ यही लेते हैं तो चार अपने वेद थे एक दो तीन और नंबर तीन के बाद तो पता ही होगा चार आता है तो यहां रिगवेद है यहां सामवेद है यहां यजूरवेद है और यहां अथर्ववेद है यह चार आपके वेद हैं तो इससे रिलेटेड चार उपवेद होंगे उन चारो उपवेद को अभी देख लेते हैं कुछ नाम लाइफ में जरूर सुने होगे रिगवेद के उपवेद को बोलते हैं आयूरवेद सुने हो आयूरवेद तो सुने होगे भाई सामवेद का अभी बताये थे थोड़ी देर पहले गांधर्व गांधर्व वेद इसको बोलते हैं गांधर्व वेद ये सामवेद म्यूजिक पर है गांधर्व वेद म्यूजिक पर है अभी जब म्यूजिक पराये थे तो उसमें बताये थे आपको यजुर्वेद में धनुर् धनुर्वेद क्या है जो पीरवीड चलाते थे पुराना जो महावारत का एपसोड आता था उसमें देखे होगे कि धनुस चलाने से पहले इसे पगर के भगवान को मंत्र मार के मारते थे तो धनुर्वेद धनुर्विद्या का जानकारी भी है प्लस उसका कामधाम जितना है धनुर्वेद वो यजुर्वेद का उपवेद है और जो लाश्ट आपका बचता है अथर्ववेद इस किताब का नाम सुने हो अर्थ अर्थ सास्त्र जो बुक है पॉलिटिक्स एकोनमी ठीक है अर्थ सास्त्र जो चानाच की लिखे है वो अथर्व वेद का उपवेद है ये चान हो गया उपवेद का भी काम निकल गया ठीक है और कुछ दिक्कत इसमें नहीं तो अब अपन चलते हैं वेदांगाज पर अब एक और क्लास ओफ लिट्रेचर है वो वेदांगाज है वेदांगाज लिट्रेचर वेदांगाज लिट्रेचर लास्ट वेदिक लिट्रेचर है इसके बाद और वेदिक लिट्रेचर डारेक्ट वेदिक लिट्रेचर नहीं लिखा गया था, तो almost इसको आप last Vedic literature बोल सकते हो, last Vedic literature, last Vedic literature को वेदंगाज बोलते हैं, इसके 6 पार्ट है, इसको पानी नहीं mention करते हैं, ठेक है, और इसके 6 पार्ट में लिख दे रहा हूँ, रचलो 6 arms of Vedic literature इसमें mentioned है, 6 arms of Vedic literature, 6 arms of Vedic literature इसमें mentioned है, यहाँ से start करते हैं, चलो यहीं start करते हैं, इसका जो एक है, सिक्षा, दुसरा, कल्प, यह दो इधर करते हैं, बाकी आगे करेंगे, ठीक है, तो सिक्षा phonetics पे है, phonetics, यह phonetics को describe करता है, इसमें, वेदिक literature को पढ़ने के लिए, जो 6 tools चाहिए, उसके बारे में 6 tools या 6 चीजों पे जो वेदिक literature चर्चा करता है, उसका parts बताया गया, तो सिक्षा जैसे, phonetics हो गया, कल्पा, ritual हो गया, right, इदर कितना हुआ, दो, थोरा सा format, maintain करना जरूरी है, तो यहां से, अपना format बना रहे, अब अपना चलेगा, तीन, तीसरा जो है, वो normal है, व्याकरन, व्याकरन मतलब grammar होता है, इसमें भी कोई दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, चोथा, निरुकता, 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 मतलब etymology है, etymology, यार इधर जो समझा रहा हूँ, उसमें पता है कि नहीं, phonetics तो normal grammar समझते हो, ritual समझते ही हो, ritual क्या होता है, grammar समझते ही हो, etymology नहीं समझते होगे, etymology मतलब होता है, word root, माल लो, कि आज के जमाने में जो हम word बोलते हैं, वो कभी न कभी, किसी छोटे words चालू होगा, तो वो root of the word ढूंडना, उसको etymology बोलते हैं, तो जैसे कई बार जैसे democracy पर होगे, तो उसमें demos लिख के बताएंगे, ये एक Latin word है, इसका ये मतलब है, उसको बोलते हैं, जब आप word का root ढूंडते हो, उसको etymology बोलते हैं, तो ये भी एक पार्ट है, अब आपका जो पाच्वा है, वो छंदाज, चंदाज हो गया, और एक जोतिशा हो गया, जोतिशा हो गया, जोतिशा समझते ही हो, astrology, और चंदाज हो गया, matrix, matrix मतलब measure करने के tools, etymology बता चुका है, जोतिशा है, astrology थोड़ा, और जोतिशी, जोतिशी से जोतिशा है, पानी खतम, ये छे आपको याद करना परेगा, विदांगा literature, छे चीज़ों को बात करता है, छे arms of Vedic literature, ये छे वर्ड आपको रटना परेगा, इसका कोई रास्ता दूसरा नहीं है, लेकिन, वेदी केरा यहाँ पर समाप्त होता है, फिर post-Vedic केरा चालू होता है, हिंदू religion को अगर आप देखोगे, तो वो philosophically सबसे diverse religion है, सबसे diverse है, मैं ऐसे ही नहीं बोल रहा हूँ, actual में सबसे diverse है, क्योंकि एक simple philosophy पे पूरा हिंदू वर्ड एलाइन नहीं है, हिंदू वर्ड में diversity of philosophy बहुत जादा है, तो जैसे ही वेदे केरा समाप्त होता है, तो वहाँ से दो स्कूल सिमर्ज करते हैं, एक तो वो इपके interpretations चालू हो जाते हैं, जो सदंगा स्कूल, ठीक है, सद दर्सन, सद दर्सन, छे दर्सन, छे तरीके के philosophy की बात करते हैं, वो एक बार बताऊंगा, और उसके आगे जो हिंदू philosophy डवलप हुआ है, वो बताऊंगा, तो जैसे ही वेदे केरा समाप्त होता है, actually दो क्लास बट जाता है, एक orthodox school होता है, और एक heterodox school होता है, ठीक है, तो माल लोके जैसे हिंदू philosophy या इंडिक philosophy तोड़ा उपर ले लेते हैं, इंडिक philosophy, यानि पूरा इंडिया ले लो, अभी इसमें हिंदुईजम, जैनिजम, बुद्धिजम, सब आ गया, इंडिक philosophy का दो टुक रह है, इंडिक philosophy का दो टुक रहा है, इंडिक religions मतलब जो religions इंडिया में originate किये, ऐसा नहीं कि इसलाम, कृष्णा, जैनिटी और जुदाइजम अपनी देश का religion नहीं है, इंडिक philosophy या इंडिक religion उनको बोलते हैं, जो इंडिया में originate किया, जैसे बुद्धिजम, जैनिजम, हि इंडिक religion है, इंडिया में इनका origin इंडिया में है, राइट, इसमें दो स्कूल से इमारिज करते हैं, एक है और्थोडॉक्स स्कूल, और एक है, हीट्रोडॉक्स स्कूल, ठीक है, और्थोडॉक्स स्कूल का मतलब, जो unquestionable, unquestionable faith, on veracity and in fallibility of vedas यानी यह vedas पे कभी question नहीं लगाएंगे वेदाम जो लिखा है वो in fallible truth है उसको कोई नहीं बदल सकता है यह orthodox school का sign है orthodox school believe करता है कि वेदा जो है वो है उसमें कोई बदलाव नहीं हो सकता है वो absolute truth है they are more liberal in their philosophy liberal इस sense में liberal का मतलब यहां वो नहीं है जो liberal आप समझते हो liberal मतलब यह ज़्यादा diverse school है and they can question any truth any truth can be questioned liberal भी है और एक diverse group है जिसमें मालो आप जैनिसम बुद्धिसम यह सब हिट्रोडॉक्स स्कूल में आएंगे orthodox और हिट्रोडॉक्स हो गया अभी अपन चलते है यह एक तरीका है लेकिन जब पोस्ट वेदिक एरा आता है वहां हिंदुईसम के अंदर ही एक diverse philosophy डिवलप होती है अलग-अलग लोग अलग-अलग टाइप की philosophy डिवलप करते हैं उसको डिसकस करेंगे और उसका नाम है सद दर्शन सिस्टम श्रद दर्शन सिस्टम और इंडियन फिलोसफी या फिलोसफी ले लो या हिंदू फिलोसफी ले लो यार कुछ भी ले लो ठीक है श्रद दर्शन सिस्टम और फिलोसफी श्रद दर्शन ठीक है श्रद मतलब छे तू समझा रहा होगा इसमें छे फिलोसफी होगा अगेन इसमें जो पहला फिलोस्फी है उसका नाम है सांख सांख तांख भी बोल सकते हो संख्या नंबर तांख जो फिलोस्फी है यह जो फिलोस्फी का बेसिस है पहले यह भगवान को नहीं मानता है ठीक है यह भगवान को नहीं मानता है पहले ये बताई नहीं और इसको जो इसके जो प्रिपाउंडर है वो हैं कपिल मुनी और इन्होंने जो किताब लिखिया है उसका नाम है सांख सूत्र सांख सूत्र में इन्होंने इस फिलोसफी का वर्णन किया है तो ये पहले तो no god साम की philosophy, कपिल ने दिया है, साम की सूतर, ये बोलते हैं, no God इसमें बात की गई है, पुरुष और प्रकिरती की पुरुष और प्रकिरती पुरुष मतलब जो नॉर्मल मेल हैं ये कहते हैं कि बहुत सारे लोग हैं वो पुरुष हैं वो सब अलग हैं बट सिमिलर हैं ऐसा कोई डिफरेंस ने ना कोई उपर है ना कोई नीचे है अल्टिमेल्टी पुरुष को पुरुष और प्रकिर्ती का मिलना जरूरी है और यह होगा यह होगा कैसे नॉलेज गीन करके तो मैं जैसे एक आदमी हो आप जैसे एक आदमी हो हर आदमी एक पुरुष है पुरुष यहां मेल फी मिल नहीं है पुरुष मतलब जीव जो जिन्दा है और प्रकिर्ती पुरुष और प्रकिर्ती जोड के पूरा यूनिवर्स बनाते हैं पुरुष और प्रकिर्ती तो आप गेन करता है तो वो प्रकिर्टी का हिस्सा में बन जाता है knowledge gain करता है इससे ज़्यादा complex मत करो GS में इससे ज़्यादा philosophy नहीं चाहिए knowledge gain करके ठीक है salvation आप पा सकते हो प्रकिर्टी से जूर के क्योंकि कोई भगवान नहीं है तो आप knowledge gain करो पुरुष जब true knowledge gain करके सही consciousness gain करेगा तो वो प्रकिर्टी के साथ जूर जाएगा इससे ज़्यादा इसमें खाहनी जानने की जरुरत नहीं है यही salvation और liberation का तरीका है ठीक है साम philosophy इससे ज़्यादा अपने को जरुरत नहीं है किसी ज़्यादा इक्छा हो तो philosophy optional लेके खूब detail में पर हो मजे में कोई दिक्कत नहीं है दूसरा योगिक philosophy ये अपने योग सूत्र किताब का नाम है और लिखे हैं पतंजली साहब पतंजली साहब ने लिखी है योग सूत्र उसमें इसका वर्णन है ठीक है तो ये जो school है ये सबसे पहले God पे चलते हैं ये God को मांता है God exists बट इसका God का नीचर अलग है God is like a guru and guide guru and guide who will help you attain salvation salvation लेना ही Indian philosophy का ultimate aim है तो God here is guru and guide जो की help करते किस चीज में? helps helps in liberation and salvation तो God को ये deny नहीं करता है ठीक है? फिर ये बताता है yogic techniques योगिक techniques जिसके तूर आप ये पा सकते हो liberation और salvation और वो yogic techniques की यदी में बात ठीक है yogic techniques की बात करता है और वो जो yogic techniques है अभी अंदर चल रहा है अपना मामला yogic techniques जो है techniques आठ हैं वो मैं लिस्ट कर दे रहा हूं आपके लिए खूब रटिए खूब आगे बढ़िए यम खूब रट के खूब आगे बढ़िए यम नियम ठीक है ये योगा के जो चाट टुकरे बोलते हैं आशन प्रानायाम ठीक है उसके बाद आपका इसके बाद साथ नंबर पर ध्यान और आठ नंबर पर समाधी समाधी स्टेज पर पहुंच गए तो आप salvation ले लोगे ठीक है यह आपके टेक्निक्स आर्ट जो है इसको implement करके आप God आपके philosopher और guide हैं वो आपको help करेंगे आप यह आर्ट टेक्निक के थुरू salvation achieve कर सकते हैं यही है योगा में पतंजली बता दिया हूँ ज्यादा कुछ दिमाग लगानी का जरूआ था इसमें ह नहीं है अब आते हैं मुद्दे पे मुद्दा है अपना तीसरा तीसरा जो वो है यह है न्याए philosophy न्याए philosophy न्याए philosophy और यह गौतम आहा हाँ कलर यार सब जगे ग्रीन ले रहा है न तो और कलर कर ध्यान रखा करो यार क्या कर रहे हो यहां गौतम गौतम रिशी है यह न्याए philosophy लाया है गौतम रिशी न्याए philosophy is the philosophy यह school philosophy of logic यह logical thinking पे जोड़ देते हैं इस में इस philosophy में जो आपको किया गया है यह analysis analysis of logic and epistemology ठीक है analysis किया गया है logic का और epistemology epistemology क्या होता है epistemology is nothing but theory of knowledge क्यों इतना tough word दिया हूं क्योंकि साथ exam में direct लिख देगा epistemology ठीक है तो इसलिए यह जानना पड़ेगा epistemology epistemology और logic इसका analysis किया गया epistemology मतलब theory of knowledge यानि how knowledge is gathered कैसे आप knowledge gather करते हो उसका जो theory तरीका है उसको epistemology बोलते है ठीक है इसमें ज्यादा कुछ है नहीं तो इसमें आपको लगेगा logic और knowledge यही तरीका है salvation पाने खा तो salvation through true knowledge true knowledge और true knowledge ग्यादर करने में क्या लगेगा sound logic समझ गए कोई दिक्कत है इसमें तीन लाइन याद करना है वाई difficult लग रहा है मैं क्या करूँ छे philosophy है इंडिया में तो है याद करना पड़ेगा simple है तीन लाइन बोलाओ एक logic का स्कूल है logic और epistemology यानि knowledge ग्यादरिंग हो की analysis इसमें दिये है गौतमा जो है जिन्होंने नियाई philosophy लिखी है salvation का तरीका true knowledge है और वो पाने के लिए sound logic की जर्रत होती है इतना simple और क्या चाहिए जिंद्धियों ने collector बनने के लिए चाहर लाइन रटना है फिर वी लोग नहीं रटना चाह रहा है तो फिर उसमें उसकेस में कोई क्या कर सकता है चोता जो सकूल है उसका नाम है वैसेशिका स्कूल वैसेशिका स्कूल वैसे सिका स्कूल वैसे सिका स्कूल करना डखा है अब ये देखो इसके बारे मुझरूर सुने हो गए ठीक है ये वैसे सिका कौन सा करनार हो गया वैसे सिका स्कूल अबजेक्टिव स्कूल है अबजेक्टिव स्कूल अबजेक्टिव स्कूल objective school है objective school objective school ये atom जो अपन modern science में पढ़ते हैं उस तरह की बात किये है atom type की theory दिये है atom type theory और ये जो fundamental particle बताते हैं जिससे सब कुछ बना है काण को वो एक तरह का atom बोलते हैं जिससे सब कुछ बना है उसके बाद क्या बोलते हैं पूरा world कुछ द्रव्य पदार्थोंस बना है the whole world the whole universe so as to say is made up of certain fundamental elements simple philosophy by fundamental elements कुछ नहीं बोलते हैं सबसे छोटा जो atom type का चीज है universe में वो कण है और पूरा universe कुछ-कुछ चीजों से बना हुआ है जो simple जानते हो air, water, fire, ether, earth ये लिखना है लिखने एक जरुवत नहीं है वही जल पानी जो अपन जानते है air, water इससे मिलके पूरा universe बना हुआ है ये इनकी theory है अब theory complete हुई नहीं है ये क्या कहते हैं कि ये जो universe बना हुआ है सब चीज से मिलके इस पूरे universe को जो back end पे force है जो सब कुछ ये particle का जो system बना है कण से और ये पाचों चीज से back end से operated by God उसको भगवान चलाते हैं operated by God God इसको चलाते हैं तो ये God में obviously believe करते हैं ये भगवान इसको motion में डालते हैं ये इनकी जो core philosophy है तो ये भगवान को मानते हैं तो ये orthodox nature के हो गए God में believe करते हैं God में deep believe वाले लोग क्या बोलेंगे आपको कि God का रास्ता ही salvation का रास्ता है road to God जो लोग God में believe नहीं करते हैं वो तरह तरह का philosophy देंगे knowledge लो ये लो जो बोलते हैं भगवान है यानि आपको निर्वाना चाहिए सब दुखों से आजादी चाहिए तो रास्ता क्या है road to God is road to salvation तो जहाँ भी मैं God का बात करूँ वहाँ salvation का बात करने का मतलब ही नहीं है God है मतलब God is the ultimate path to salvation और कोई दूसरा तरीखा है यही नि भगवान के रहते और आपको कौन पार लगा सकता है भगवान ही तो है वही पार लगाएंगे सब कुछ ठीक है पेपर में भी यही सोच रहोगे भगवान पार लगा दें भगवान पार नहीं लगाएंगे क्योंकि बहुत लोग है पार लगवाने के लिए अपना पार खुद लगाओ पर हो अभी कुछ होगा भगवान मदद नहीं करेंगे अच्छा इसमें वो बताया था कन्नड ने किया है हाँ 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 ठीक है फिर कोई दिक्कत नहीं है हो गया वैसे शिका भी कोई दिक्कत नहीं है अब पांचमा जो बोलते है उसको बोलते है पूर्व मिमांसा पूर्व मिमांसा पूर्व मिमांसा बोलते हैं तो पूर् इतना इसमें छोटा-छोटा फैक्ट है ना कि में को ज़्यादा लगता है भूलना जाओं तो आप कम से कम याद कर लेना अगर वीडियो अभी तक देख रहे हो तो पढ़ना इसको दो-तीन वार पढ़के याद कर लेना नंबर देगा जरूर कोई दिक्कत नहीं है पूर्पमिवान सा जो है ना ये पूरा वेदिक स्कूल है अरे जब वेदा लिखाया तो शद दर्सन आए छे स्कूल सफ इंडियन के लौस्टी कुछ नए स्कूल आए कुछ वेद को भी तो मानेंगे तो ये वेदिक स्कूल है जो कि किसको मांगता है ब्राह्मनास एंड समहि पूरा बिलीव करता है तो वेदा इटर्नल है वेदिक स्कूल है तो वेदा जार इटर्नल और इनको बिल्कुल गलत नहीं मानता है तो बोलता है वेदिक नॉलेज ही ट्रू नॉलेज है वेदिक नॉलेज लो वेदा परो उसको फॉलो करो अपनी जिद्गी मुतारो सब जाएगा आपका तो इसमें कहीं कोई दिक्कत वाली बात है नहीं काफी समझदार जैसा फिलोस्पी लगा ज्यादा दिमाग ही नहीं लगाना है चुप चाप जो वेदास बोल रहे हैं वो माल दिमाग लगाओगे क्या पता फस जाओगे इसलिए चुप चाप माल लो फिर जो अगला स्कूल है उत्तर मिमांसा उत्तर मिमांसा और इसी को विदान्ता स्कूल भी बोलते हैं विदान्ता स्कूल ठीक है उत्तर मिमांसा और विदान्ता और ये स्कूल बद्रायन ने दिया है और इसी में आदी संकराचार जिनके वारे माभी बताएंगे आदी शंकराचार्य जी इसके प्रपोनेंट रहे बद्रयान थे में आदमी जो पहली बार लेका है वैसे इसको फेमस कौन की है आदी शंकराचार्य जी और इन्होंने में चीज जो उत्तर में मांसाम अलग है है तो ये वेदिक स्कूल इसमें डाउट नहीं है लेकिन ये वेदान्ता को मानता है वेदान्ता accepted बत मुद्दे की बाद जितने भी ritualistic elements है Ritualistic Elements of Vedas Ritualistic Elements of Vedas Ritualistic Elements of Vedas को ये reject कर देता है सारे Ritualistic Elements of Vedas को reject कर देता है कोई दिक्कत है इसमें अरे वेदाज में वेदानता जो है philosophy है true knowledge है उसमें rituals नहीं है तो जो philosophical God का ज्यान है उसको तो ये मानते हैं उत्तर में मात्सा वाले लोग लेकिन जो Ritualistic चीज़ें है उसको deny करते हैं कि यार ये सब हटो ये सब नहीं हो पाएगा ठीक है अब यहां से Hinduism के सायद पूरे इतिहास में Hindu धरम के लिए अगर आदमी कोई है जो सबसे prominent है तो वो आदी संकरा चारी जी है आदी संकरा चारी जी जो अपने है ये सबसे prominent आदमी है इन्होंने Hinduism में मठ सिस्टम लाया चार मठ अलग-अलग कोने में देश के बनाए जिसमें एक चार मठ क्या-क्या था यार भूल गया हूँ मैं भी लगता है एक तो बदरीनाथ हो गया ट्राइगर देख लेते हैं एक अपना द्वारका हो गया एक स्री रंगम हो गया और चौता इस्ट में में को लगता है पूरी होगा तो देख रहे हो ये क्या किये मठ सिस्टम जो बुद्धिजम में चलता था उसको वो हिंदुईजम में लेकर आए ताकि हिंदुईजम में भी स्ट्रॉंग आपका एक इंस्टिटूशनल सेट अप हो जाए मठ सेट हो जाए पूरे इंडिया में ठीक है तो अगर मैं इसको मैं थोरा सा मैप पे दिखाई देता हूँ देखो इनका स्कीम क्या था हाओ आदी संक्राचार बुद्धिजम से मठ वाला लर्निंग लेके हिंदुईजम के प्रेड और फ्यूचर में कैसे रोल प्ले किये वो मैं अभी आपको थोरा सा बताऊंगा जादा नहीं ठीक है तो ये क्या किये इस चार जगा मठ बनाए एक यहां उत्रा खंड वाला रीजन है बदरीनाथ फिक है तो ये होगे आपका बदरीनाथ ये होगे आपका द्वार का चार कोना पक्रेदेश का यहां आपका स्रीरंगम और यहां पूरी ये चार मठ आगे चलके हिंदुईजम के स्प्रेड में उसी तरह जैसे बुद्धिस्ट मौंक सबका आपका जगे होता था मठ्स वो हेल्प करता था ये स्प्रेड ओफ हिंदुईजम में आक्च्वली बहुत रोल प्ले किया और इससे ये पूरे इंडिया को कवर कर पाए हिंदुईजम के स्प्रेड में ये बहुत वड़ा गीम चेंजर था ये चार मठ सेट करना लेकिन अभी हमारा मुद्ध ये नहीं है ये तो साथ में बता दिया अमारा मुद्ध है इनकी फिलोसफी पहले तो एक विदान्तिक फिलोसफी की बिलीवर थे तो आदी संक्राचारी के बारे में पर हैं तो follower and proponent of विदान्तिक फिलोसफी विदान्तिक फिलोसफी काफी विदांतिक philosophy बहुत अच्छे से समझते थे और इनफैक्ट बनारस में तो काफी अच्छा debate हुआ था जिसमें ये सारा debate हरा देते थे किसी को भी जो भी philosophical debate इनसे करता था विदांतिक philosophy में इनका बिलीव था कोई debate में चीत नहीं पाता था सबको defeat करते थे और obviously defeat होने एक बाद लोग इनके philosophy को superior मानें गई क्योंकि बचता नहीं था कुछ उनके पास argument तो क्या करेंगे लेकिन इस point पे हमारा मुद्दा वो नहीं इस point पे हमारा मुद्दा है अद्वैत वाग अरे अभी जब मैं music परहा रहा था कुछ गरवर किया हूँ मैं sorry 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 एक गलती हो गई भाईयों उसको correct कर लेते हैं कोई बात नहीं है आगमी हूँ बताते बताते में एक गलती कर दिया था उसको correct कर लेते हैं गया कहा एक बार देख लेते हैं यह नहीं है यह तो अभी चल रहा है दो मिनेट में इसको करेक्ट कर लेते हैं अभी तो वेदिक लिट्रेचर ही चल रहा है म्यूजिक मैं वलवाचारी आपको बताया था सूर्दास यानि यहीं पे होंगे जरूर ठीक है म्यूजिक में ही एक गरवर हुआ है उसको सही कर लेते हैं शायद गरवर हुआ है क्यों मैं बोलने में कुछ गरवर किया हूँ ऐसा मुझे लग रहा है सुद्ध अद्वैत कर दिया हूँ और राइट यहां है एक गरवर सुद्ध सुद्ध अद्वैत नहीं है यह अगया क्या ठीक है यह सुद्ध द्वैत है सुद्ध द्वैत है द्वैत अभी बताओंगा सुद्ध द्वैत है सुद्ध अद्वैत नहीं है शुद्ध द्वैत ठीक है अब अपन रिज्यूम करते हैं जहां चल रहते हैं यह सुदद द्वयत देख रहा हूँ simple एसे कितना दिकत हो सकती है वलिवाचाढ चुद्धू द्वयत वाले थे इस जो पूश्टी मार्ग बता रहाता आपको आपको चाप प्रिंटिंग यहां कैसे आ गया है चलिए वो देख लेगे अभी यहां आते हैं ठीक है अद्वैत वाद अद्वैत वाद यह किसका है अभी तो बताया अद्वैत वाद अद्वैत वाद अद्वैत वाद अद्वैत वाद अद्वैत वाद मतलब द्वैत नहीं है दो लोग नहीं है एक है इसका मतलब नॉन डुएलिजम का बात कर रहा हूं नॉन डुएलिजम एपसॉल्यूट मोनिजम की बात कर रहा हूं अब इसका मतलब क्या ह इसका मतलब ये है कि जो आपके आदी संक्राचारी थे वो ये बोलते थे कि आत्मा और परमात्मा आत्मा और परमात्मा सेम है इसका मतलब क्या है काईदे सुलों आदी संक्राचारी क्या बोलते है कि अभी तक जो हम सोचते हैं नॉर्मली जो लोग सोचते हैं कि भगवान उपर कहीं बैठा है और हम इनसाने और हम उनकी पूजा करते हैं और वो हमारे पर दया करते हैं वो बोलते हैं नहीं भगवान और इंसान अलग नहीं है परमात्मा complete universe मिलके एक परमात्मा है और हम भी उसी के टुक रहे हैं हम भी परमात्मा के ही टुक रहे हैं हमारे अंदर भी परमात्मा का कुछ element है तो ये क्या बोलते हैं कि इंसान और भगवान अलग नहीं है वो उसी का part है ठीक है और सही knowledge लेने से जो अभी हम सोचते हैं कि हम अलग है हमारा ये consciousness जो गलत है कि हम भगवान से कुछ अलग है ये true knowledge के साथ खतम हो जाएगा आत्मा और परमात्मा बीच जो दूरी हम गलत ग्यान से बना लिये हैं वो खतम हो जाएगा और हम वापस परमात्मा में विलीन हो के परमात्मा बन जाएंगे उसका एक टुकरा यानि जितने भी लोग हैं, इंसान हैं, समान हैं कुछ भी inanimate object, निर्जीव चीजें भी उसी परमात्मा का पाठ सब कुछ परमात्मा का ही पाठ है हम भी परमात्मा के हिस्से हैं बस हम अभी सही consciousness नहीं, इसलिए हम सोचते हैं हम अलग हैं, ऐसी बात नहीं हैं भगवान के हिस्सा, तो हम उसके अंदर वापस से सही knowledge लेके भगवान के साथ चले जाएंगे, और हम अभी जो ले रखे हैं जो अभी हम सोचते हैं, empirical world देखके कि हम भगवान से अलग हैं, empirical world is nothing, empirical world is illusion is a illusion जिसका नाम माया है माया है, माया देखके हमको लगता है, भगवान टुकरा नहीं है, बट हम भगवान के टुकरा है, ये माया जिस दिन हटेगा हम समझ जाएंगे, कि पर्मेश्वर के साथ, हम भी विलीन हो चुके हैं, हम ही पर्मेश्वर हैं, हम से मिलके ही पर्मेश्वर बनते हैं, अहम ब्रह्मास्मी यही बोला जा है, मैं ही ब्रह्मु हूँ आप भी ब्रह्मु हो, सब कोई ब्रह्म है हम सब भगवान के टुकरे हैं, हम वाद ही इन पे डिबेट होना चलू हुआ और एक एरिया में नए स्टार आए जिनका नाम था रामानुजाचारिया रामानुजाचारिया तमिल्लाडू साउज साते थे और इन्होंने विशिष्ट अद्वैत दिया विशिष्ट अद्वैत अगर अब देखो आदी संक्राचारी क्या बोले कि माया के कारण हमको अलग लगता है तो हम जैसे ट्रू नॉलेज लेते हैं हमारा कॉंसियस्नेस खतम हो जाता है और हम परमेश्वर के ही हैं ऐसा नहीं कि हमको जुड़ना है हम जुड़े हुए बस हमारा माया खतम हो हम भगवान मे आटोमाटिक कंप्लीट जूर जाएंगे ठीक है तो दो चीज कभी एक्जिस्थी नहीं करता था संक्राचारी जी के लिए रामनुजा चारी 12 सेंचुरी एडी की बात कर रहा हूँ इनका फिलोस्फी है विसिस्त अद्वयत विस्त अद्वयत क्यों है यह actually यह भी non-dualism में बिलीव करते हैं बट यह non-dualism में भी dualism इंट्रोडूस कर देते हैं वो मैं बता देता हूँ कैसे ये बोलते हैं ये बोलते हैं कि ब्रह्मन यानि जो ultimate reality है ultimate reality वहाँ भी था आत्मा परमात्मा यही परमात्मा है परमात्मा ब्रह्मन ठीक है संक्राचारी जी बोले कि उसमें कोई अंतर नहीं है आत्मा और परमात्मन ये बोलते हैं की ब्राम्बन का दो टुक्रे हैं दो टुक्रे हैं एक उनका mental aspect है और एक उनका physical aspect है पूरा अंत्रिक्ष ब्राम्बन ही है बट उसके अंदर दो टुक्रा है ठीक है दो टुक्रा है हम सब जो इनसान है धरती है समान है वो ब्राम्बन का physical aspect में physical aspect में all physical things everything everything is a part of physical aspect of the ब्राम्बन बट उनका एक mental aspect है वो उनको हम उनके ही पार्ट है फिर भी वो उनको एक distinct आदमी बनाता है तो इसमें आप देखोगे कि dualism भी है non-dualism भी है कहना क्या चाह रहे है कि सब कुछ है तो एक ही पर्मेश्वर खा ब्राम्बन का लेकिन उनके दो aspect है जो physical being, world, universe, जितना तम जहाम है वो everything is physical aspect of the ब्राम्बन, it cannot become the mental aspect तो अलग है वो, तो visist अद्दुएत, कि हैं तो दोनों same, बट भगवान का एक visist aspect है एक visist aspect है जो इनसान नहीं पा सकता है या universe में कोई और नहीं पा सकता है आदी संक्राचारी बोल रहते है भगवान और इनसान में कोई अंतर नहीं है दोनों मिलके same है ये बोलते हैं कि हम भी सबकुछ भगवान के टुकरा हम भी है लेकिन भगवान के अंदर एक छोटा सा quality है जो बाकी कोई भी चीज attain नहीं कर सकता है वो mental aspect और इसलिए वो बोलत है है कि बहगवान के close जाने का यहां से भक्ति tradition का start होता है रामनुजाचारी के टाइम से यह भक्ति को तरीका बताते है भक्ति as method of salvation salvation के लिए भक्ती होनी चाहिए भक्ती भक्ती कब यहां से चालू होता है रामनुजाचारी से ठीक है दो एस्पेक्ट है बता दिया तो दोनों अलग भी है येट वन भी है ठीक है तो इसलिए यह बिसिस्ट अद्वैत है कि डुएलिटी तो नहीं है दोनों है सेम अद्वैत द्वैत मतलब अलग अद्वैत मतलब सेम सेम है बड़ विसिस्ट एक विसिस्ट कॉंपोनेंट है भगवान का जो इंसान नहीं एटेन कर सकता है कहानी समप्त करें ठीक है अब ये फिलोसफी और डेवलप होता है और जो तीसरे इसमें आते हैं जो नई टाइप की बात करते हैं उनका नाम माधवाचारिया है माधवा चारिया और ये दुएतवाद की बात करते हैं दुएतवाद दुएतवाद की बात कौन करते हैं माधवाचारी जी माधवाचारी बोलते हैं कि भगवान और इंसान सेम नहीं है ठीक है तो ये ब्रह्मन को पहले तो गौड बताते है कि जो ultimate है वो गौड है हम अलग है हम उनके हम जीव है नौर्मल ठीक है तो ये गौड है और जो हमारे सामने existing reality है उसमें animate objects जीव है और inanimate objects inanimate objects तो इनकी philosophy में तीन component हो गया गौड जीव यानि नौर्मल इंसान और inanimate objects यानि non-living things ये क्या बताते हैं कि अब ये देखो तो इनका जो overall दोयतवाद है इसमें monism नहीं है monism यानि सब कुछ एक monism absent and pluralism evident pluralism evident है अड़े यहाँ पे component इनकी philosophy के तीन है गौड इंसान और non-living things तो pluralism है न प्लूरलिजम कैसे हुआ भाई बता दे रहा हूँ confused मतो simple है जितना बताया जा रहा है pluralism कैसे है उसमें God इंसान inanimate सब मिल के God थे यानि ब्रह्मा सब से मिल के था कोई अंतर नहीं था इंसान में भगवान में और किसी सावान में सब एक ही है यहाँ पे तीनों को यह अलग मानते हैं तो यहाँ pluralism clearly evident है मादवाचारी इनका time 15th century था 15th century AD obviously ठीक है चले आगे तो मादवाचारी जी के बारे में अभी पूरा बताया नहीं हो यह क्या बोलते हैं कि इनका philosophy में liberation कैसे होता है कि God एक highest plank पे बैठे है highest plank पे वहाँ कोई ने पहुँच सकता है ठीक है और God के नीचे सब लोग एक hierarchy में है पूरा hierarchy है hierarchy hierarchy एक पूरी hierarchy है God के नीचे ठीक है और hierarchy में मालो यहाँ very good यह good मजाग नहीं करता हूँ समझाने के लिए ऐसे average average आते हुए यह worst तो जो भी आदमी जानवर inanimate लोग वो इस किसी position पे place हो सकते हैं और place होने का तरीका भक्ती है भक्ती में है शक्ती जितनी होगी भक्ती उतना आपका position very good की तरफ बरहेगा और भक्ती अगर कम होई है तो नीचे जाता जाओगे hell पहुच जाओगे worst में और आप सारी नरक की यातना आपको जहिलनी परेगी तो गौड की भक्ती करो गौड के करीब पहुचो very good position तक तो तुम जीव होतो जा सकते हो उससे उपर नहीं जा पाओगे क्योंकि गौड अलग है इनसान अलग है क्योंकि ये philosophy अलग है philosophy दो एतवाद की है यानि भगवान और इनसान कभी एक नहीं हो सकते हैं भगवान और इनसान अलग हैं भगवान भगवान हैं हम अलग है नहीं कर सकते हैं at max हम भक्ती करके भगवान के करीब जा सकते हैं अच्छे अच्छे कारी करो भक्ती करो तो आप भगवान के करीब जा सकते हो बट भगवान नहीं बन सकते हैं ठीक है भगवान नहीं बन पाओगे ये माधवाचारी जी का कहना है ठीक है ये पूरा hierarchy open है अपन जान जानवर और नॉन लिविंग तिंग्स उनका जोन ये है यहां से यहां तक जीव जीव प्लस इननिमेट्स जगह ऑक्यूपाई कर सकते हैं सब प्लूरल हैं कोई भी भगवान से मिल नहीं सकता है भगवान अलग हैं इसमें आप उपर से नीचे कर सकते हैं यही मादवाचार का फिलोसफी था छोटा सा सिंपल सा ज्यादा डिफिकल्ट कुछ है नहीं इसके बाद जो चौथा फिलोसफी है वो है वल्लभा चारी जी का जो मैं आपको परहाया था कहा अभी पेंटिंग में सॉरी म्यूजिक में अश्ट चाप जो इनका म्यूजिक था चाप ये वल्लभा चारी जी के फिलोसफी का नाम शुद्ध द्वैत है गलती से मैंने शुद्ध द्वैत बता दिया था करेक्ट करा दियों शुद्ध द्वैत वाद ये भी ड्वैलिजम यानि भगवान ड्वैलिजम भगवान और इंसान अलग है द्वैत वाद का मतलब क्या होता है द्वैत वाद ये भी द्वैत वाद के believer है God and Jeev are different तो ये क्या बोलेंगे सुद्ध द्वैत कुछ भी करो तुम भगवान से दूर भगवान नहीं बन सकते भगवान all powerful है तो भगवान की भक्ती करो और इसके लिए इनका sect जो है उसका नाम है push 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 work push party जिसपे we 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 हरे रामा हरे क्रिष्णा करते रहो लगातार भक्ति करते रहो इस्वर की इस्वर नहीं बन सकते हो इस्वर परम पुझनिये हैं इंसान कभी भगवान नहीं बन सकता इंसान भगवान की भक्ति कर सकता है तो खूब भक्ति करो ठीक है यही कहानी है और इसमें ये ये भी बोलते हैं कि जो आपके ये God बता तो दिया God and Jiva are different और God इंसान कभी बन नहीं पड़ेगा तो पुष्टी मार्क कृष्णा भक्ती से केवल कृष्णा से bond बनाया जा सकता है bond with the God but you cannot become God bond with the God इसके साथ ही Hindu philosophy का कहानी खतम होता है अब जो अपने एक देखना है ठीक है वो देख लेते हैं last ज़्यादा difficult थोड़ी है simple अच्छे समझा दिया हूँ confusion होते एक बार notes देख लो अच्छे वीडियो पीछे करके देख लेना दो तीन बार देख लेना मस समझा जाएगा इतना difficult नहीं है भाई इतना difficult नहीं है भाई अभी जब हम शुरू में वेधिक literature पर रहे थे तो हमने दो तरह की literature की बात की थी एक शुरूती और एक स्मृती शुरूती मतलब canonical जिसको question नहीं किया जा सकते है eternal truth है और that must be followed that is unchangeable लेकिन साथ में मैंने एक और बात की थी स्मृती लिट्रेचर स्मृती लिट्रेचर में भी तो हमें थोड़ी सी चीजें कवर करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए भाईयो बहनों बताओ करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए करनी चाहिए तो स्मृती लिट्रेचर स्मृती लिट्रेचर में पहला जो है नाम सुने हो मनू स्मृती का मनू स्मृती इसको मानव धर्म शास्त्र भी बोलते हैं मानव धर्म शास्त्र मनु स्वृति नाम में ही दिया है कौन है राइटर इसके मनु जी ठीक है इसमें धर्म ड्यूटी ओब्लिगेशन अलग अलग लोगों का क्लास कास्ट जेंडर सब पे बेस्ट लोगों का ड्यूटी ओब्लिगेशन लिखा हुआ है मनु की फिलोस्फ मनु ने इसको लिखा है इसमें उनिवर्स के बारे में भी बताया गया है ओर्जीन ओफ यॉनिवर्स ओरिजीन ओफ यॉनिवर्स का भी थियरी दिये है तोर्ज ओफ लौ law कैसे आता है यह सब भी बताया गया है बट यह changeable है क्योंकि यह स्मृति है ठीक है marriage सही तरीका गलत तरीका marriage का क्या है वो बताया गया है उपनयन जो sacred thread ceremony है जो जनव पहनते हैं लोग उसके बारे में बताया गया है बाकी जो violate करेगा violation का punishment भी है violation of all these codes के साथ कैसे हम फिर हमको क्या करना परेगा कौन से rights और rituals है जो violation अगर इन codes का हो गया या जो religious codes है तो फिर हमको purification के लिए क्या करना परेगा वो भी इसमें बताया गया स्मृति लिटरेचर में स्मृति में मनुस्मृति अपना इससे ज़्यादा जानने एक ज़रूत नहीं है चिंता मत करो इससे ज़्यादा कोई नहीं पूछेगा ठीक है जो second है ये interesting है यजन यलक का स्मृति यजन यलक मृति यजन यलक कि स्मृति ठीक है इसमें दो किताबे interesting हैं एक का नाम है मिताक्षरा और एक दयाभाग दयाभाग जिमवुत वाहन जिमवुत वाहन ने लिखी है दयाभाग और ये विजनेश्वर विजनेश्वर ने लिखी है विजनेश्वर जी ने लिखी है मिताक्षरा दयाभाग लिखी है जिमवुत वाहन ने दयाभाग जो है ये बेंगॉल वाले रिजन में चलता है और ये रेस्ट ओफ इंडिया में मिताक्षरा चलता है इसमें inheritance, property rights ये सब बाते की गई है दो सिस्टम है याद रख रहा इसमें female का inheritance right का पहली बार बात किया गया था मिताक्षरा में female inheritance right के बारे में पहली बार बात किया गया था दयाभाग में woman को ज़्यादा rights दिये गाए इसमें भी inheritance वारे में है एरिया और किन्होंने लाया है वो याद कर लो यहाँ विजनिश्वर जी है और यहाँ पर जिम्वुत बाहन है ठीक है कोई दिक्कत इसमें कोई दिक्कत I guess है नहीं तो अब चलते हैं अपना हिंदू लिटरेचर का अल्मोस्ट सारा कहानी खतम हो गया है except for one उसका नाम है पुरान ये भी इतनाम सुने होगे भगवती पुरान पुरान भी तो जानना जरूरी है कि पुरान क्या है पुरान पुरान का नाम में पुराना लिखा हुआ है पुराना मतलब old stories old mythological जो हिंदू stories है उसका collection पुरान है ठीक है पुरान बोलते ancient legends ठीक है तो गुपता एज गुपता एज में almost complete हो गया था almost बाद में भी कुछ लिखाया बट गुपता एज इसका सबसे prime time होगा और अब पुराना के content की बात कर लें तो again इसमें theory of universe theory of universe cosmos कैसे बने universe का कैसे गठान हुआ इस सबका theory है दूसरा चीज जो content में है वो genealogy है वो genealogy है genealogy genealogy किसका of gods demigods kings and sages रिसी जितने है इन सबका genealogy है कि कौन जिन्यो लाजी नहीं समझते हो या और कि खांदान वांदान बताना कि ये इसके बन सच थे वो उसके बन सच थे ये सब चीजें थी इसमें पुरान में ये content ही अभी discussion हो रहा है ठीक है तो content में चलते है content अभी continue हो रहा है पुरान का content अभी discuss हो रहा है philosophy भी है Hindu philosophy बट Hindu philosophy जो इस टाइम का ये corrupted form है corrupted form corrupted क्यों बोल रहा हूं क्योंकि यहां काफी superstitions भी भरे गए जैसे कि आप देखोगे जो आपका वेदिक सिस्टम था उसमें ज्यादा फिलोस्फिकल बाते थी यहाँ पे ज्यादा मरने के बाद क्या होता है जिंदा होने में क्या होता है बिलीफ पे है बट एकैडमिकली उसको लोग सुपरस्टीसियस मानते हैं कि भाई ऐस सजा मिलेगा वैसा सजा मिलेगा तो यह जो कंटेंट है इसको कई लोग सुपरस्टीसियस मानते हैं अकैडमिकली बाकि जो फेथ है उस पे कुछ कर नहीं सकते हैं लेकिन इवन इसमें वेदिक जो स्कूल है उसमें फिलोसॉफिकल चीज़े जादा है जो पुरानिक स्कूल है पुरानिक स्कूल में स्टोरीज यह सब जादा है तो इसलिए सुपरस्टीसियस भी बोलते हैं प्लस इसके कंटेंट में आपको अवतार्स अवतारवाद जो हिंदुईजम का है अवतारवाद जो हम अवतार में बिलीफ करते हैं हिंदुईजम में उसका काफी लेंगे उसके बाद जो अपने काम की चीजे हैं वो यह है कि पॉलिथिजम जो हिंदुईजम में है वो यहां से पूरा ट्रंदेन होता है पॉलिथिजम ठीक है अब पुरान में लेकिन एक चीज अच्छा था जैसे वेदास थे एक चीज डिस्टिंक्ट था वेदास से कि वे अक्सेसेबल था तू वोमें एंड तो कॉल लोवर कास्ट्स यानि हिंदु समाज के सारे लोगों को पुरान पढ़ने किया जादी दी गई थी ठीक है इससे ज़्यादा इसमें कुछ है नहीं corrupted form of Hindu philosophy क्योंकि जो आपका वेदिक या वेदान्तिक philosophy है वो complete high level abstract philosophy है यहाँ कहानी आती है ठीक है तो यहाँ पे आपका पुरान की कहानी खतम होती है इसके साथ ही हम almost Hinduism से related content और art and culture की चीज़ें almost खतम कर चुके है ठीक है यह slide में क्या दिक्कत हो गया भाई कोई नहीं देख लेते हैं इसको अब इसके बाद जो हम start करेंगे वो Buddhism अगें इसमें भी हम इसके literature और philosophy पे focus रखेंगे इसका जो history है कि बुद्धा कपैदा हुए और कहां से कहां गए और कहां पर उनको निर्वाना मिला कहां क्या मिला यह इंसियंट में history के form में परहा जाएगा art and culture में हमारा focus थोड़ा लिट्रेचर बुद्धिस्ट लिट्रेचर और बुद्धिस्ट philosophy पे होगा exactly जैसे हिंदुईजम में हम philosophy और literature पे focus कर रहे थे ना कि history पे history इंसियंट में परहेंगे यहां हमारा focus again literature and philosophy पे होगा तो बुद्धिस्टम जैनिजम और सिखिस्टम दोनों एस तीनों ऐसे देखने के बाद फिर हम literature complete कर देंगे ठीक है तो बुद्धिस्टम में जो सबसे important चीज है यह पहले यह एक reaction था reaction कि तू दी और्थोडॉक्सी of Hinduism Hinduism उस समय orthodox हो गया था वर्ण विवस्था वर्ण विवस्था आ गई थी caste system यह सब और जो बुद्धिस्टम उस समय पीक पे आ रहा था तो बुद्धिस्टम उस पे एक reaction था बुद्धिस्टम के कोर चीज़ों पे बात करें तो जो ultimate चीज़ है वो निर्वाना attain करना है निर्वाना attainment इससे salvation मिलेगा निर्वान चाहिए सबको ठीक है निर्वान चाहिए और अगर बुद्धा के बारे मोले तो transmigration of soul पे बिलीव करते हैं transmigration of soul कर्म ये सारा जो हिंदू philosophy की चीज़े थे इस पे यहां भी बिलीव था जब बुद्धा से गौड के बारे में पूछा गया कि गौड है या नहीं remain silent on God तो कुछ बताए नहीं है remain silent on God गौड के बारे में कुछ बताए नहीं तो कुछ लोग गौड मान लेता हैं कुछ लोग नहीं मानता हैं उन्होंने छोड दिया वो followers पे कि भाई खुद देख लो ठीक है अब जो philosophy है Buddhist philosophy उसकी बात करें तो बुद्धा घर चोड़े घर चोड़के एक aesthetic का life जीने लगे ठीक है और वहां से उनको निर्वान प्राप्त हुई निर्वान जो भी उनका निर्वाना लेने के बाद बुद्धा प्रीचर बन गए जो बुद्धिजम के बारा जो message था उनका वो लोगों को बताने लगे ठीक है बुद्धा का जो philosophy था वो ये था कि ज world है अपना world philosophy की बात करते हैं world is full of pain and sorrow world is full of pain and sorrow ये बुद्धा बोलते हैं पूरा world में pain और sorrow भरा हुआ है बट इसका reason reason है desire इक्छाएं इक्छा इंसान को दुख देती हैं ऐसा बुद्धा का कहना था तो desire को minimize करना minimize करने से आप अरे करने से को हिंदी मिलिठ दिया minimize desire ठीक है यहां से यही root है निर्वान प्राप्ति का निर्वान is a state of bliss state of bliss ठीक है महापरी निर्वान जो होता है वो डेथ होता है कि आप जीवन मृत्यू के चक्र से आजाद हो जाएं लेकिन निर्वान is a state of bliss यह achieve करना है तो आपको अपने desires control करने परेंगे यही बुद्धा का philosophy था बुद्धा प्राकृत में संस्कृत की जगा प्राकृत यूज करते थे और जो बुद्धिस लिट्रेचर शुरू का रहा वो भी प्राकृत में रहा बाद में हलांकि संस्कृत में गया प्राकृत होने से accessible था क्योंकि यह people's language था accessible to all लोग प्राकृत यूज करते थे scholars soundsiggered यूज करते थे तो प्राक्रित हो गया दुसरा जो बुद्धा ने और एक चीजा किया नंस को किया था अपने संघा में थलगा में के नंस को allowed किया तो वोमें के लिए भी इजी हो गया निर्वाना प्राप्त करना और कुछ इसमें है नहीं जो इनका टीचिंग्स में देखोगे तो थ्री फोल्ड पाथ की बात हुई है थ्री फोल्ड पाथ में बुद्धा खुद संगा और धम्मा बुद्धा पता है संगा मतलब जो इनका ओर्डर था मोनाश्ट्री वहाँ जाओ जॉइन करो और धम्मा मतलब सही मूरल पाथ पे चलो तो आपको निर्वान मिल जाएगा थ्री फोल्ड पाथ ठीक है और बाकी जो वो दुख और डिजायर को रोकने क लिए एट फोल्ड पाथ की बात किये थे ठीक है यह जो आपका है हाँ इसके इसके लिए एट फोल्ड पाथ की बात किये थे एट फोल्ड पाथ एट फोल्ड पाथ जगे नहीं बचा है आगे लिख देता हूं यह तो हो गया एट फोल्ड पाथ को अलग से लिख देता हूँ फिर से एट फोल्ड पाथ जो है एट फोल्ड पाथ उसको अस्टांगी का अस्टांगी का मार्ग बोलते है ठीक है ये बुद्धिस्ट फिलोसफी में इंपोर्टन्ट है और जो एक है overall बुद्धिस्ट फिलोसफी का जब आप कोर देखिएगा तो बुद्धिस्ट फिलोसफी मद्यम मद्यम मार्ग दी मिडिल पाथ की बात करता है अब ये क्या है बहुती सिंपल सी चीज़ है कि बुद्धिस्ट फिलोसफी extremes में नहीं जीता है बोलता है दो चीज़ें गलत है क्या क्या extreme indulgence की worldly affair में extreme indulgence गलत है पूरा आप दुनिया के मजे में जीवन में अपने normal जीवन में अगर पूरा involved हो गए हैं गलत है दूसरा आप सब कुछ त्याग करके self mortification टाइप के stage पे एकदम साधू बनके सब कुछ त्याग करके खाना पिना छोड़ दिये ये भी गलत है बुद्धा बोलते हैं एक balance बना के बुद्धिजम का जो principle है जो philosophy है वो मद्यम मार्ग सजेस्ट करता है कि ज्यान रखो extreme indulgence मत रखो बीच का रास्ता लो उससे तुम निर्वाना भी पा सकते हो और अपने जय विजय हो जो ऐस अप जीवन में चीमेदारियां है उसका भी निर्वाहन कर सकते हो यही पे बुद्धिस्ट फिलोसफी यही पे अपना खतम होता है major बुद्धिस्ट फिलोसफी में idea इतना ही है फिलोसफी पार्ट से इतना ही है कुछ मिस नहीं किया हूँ I guess सब कुछ काम का बता दिया हूँ इससे ज़्यादा बुद्धिस्ट फिलोसफी ने बुद्धिस्ट का हिस्ट्री फिर हम इंसेंट में कर लेंगे चिंता मत करो absolute truth है इसको question नहीं किया जा सकता है इसको change नहीं किया जा सकता है absolute truth canonical must be followed must be followed इसमें त्री पिताकाज त्री पिताकाज एंड ने त्री पिताका ही आएगा बाकी आपके उसमें जाते हैं ठीक है तो त्री पिताका में बाकी non canonical में जाते है canonical का जो पहला पिता का है उसको सुथ पितक सुथ पितक बोलते हैं सुथ पितक में क्या है सर्मन्स and teachings of बुद्ध सर्मन्स and teachings of बुद्ध इसमें कोई doubt है कि जो बुद्धा ही बोलके गए हैं वो तो follow करना ही परेगा बुद्धिष्ट बढ़ने के लिए इसको change कैसे किया जा सकता है तो यह हो गया सुथ पितक जो दूसरा है उसका नाम है विनय पितक विनय पितक में rules and regulations of the monasteries rules and regulations of बुद्धिष्ट monastery है इसको भी follow ही करना है कि monastery में रहना है तो कैसे रहना है क्या करना है कब पूजा करना है किस तरह का ब्यवहार करना है जो भी विनय पितक में है यह भी canonical है must be followed और तीसरा अभी धम पितक अभी धम पितक इसमें बुद्धिजम की philosophies है of Buddhism philosophies of Buddhism यह भी must to be followed इसमें question mark नहीं लगा जा सकता है एक चीज जो यहां बताना चार्ट भूल गया था सुत्पितक में एक और इसी सुत्पितक में निकायाज निकायाज बुद्धिस्ट टेक्स्ट इसी के पाठ है इसी के पाठ है तो डाइरेक्ट निकायाज आएगा तो वो बुद्धिस्ट लिटरेचर का हिस्सा है और यह सुत्पितक का पाठ है निकायाज ठीक है यह हो गए आपका बुद्धिस्ट में केनोनिकल वाली चीज़ें केनोनिकल चीज़ें कवर हो गई अब बुद्धिस्ट में बुद्धिस्ट लिटरेचर के नॉन केनोनिकल फॉर्म यानि सप्लिबेंटरी लिटरेचर नॉन केनोनिकल non-canonical मतलब supplementary and can be changed can be changed according to time and needs बदलाओ, संभव है इसमें तो इसमें जो पहला है जो पहला है वो है जतक स्टोरीज बता चुका हूँ जतक स्टोरीज क्या है बुद्धा के past life की स्टोरीज है बुद्धा के past life की स्टोरीज है इसमें moral messages छिपा हुआ है moral messages moral messages इसके अंदर है आपके जतक स्टोरीज में moral messages है और यही आपको जो आपका sculpture बनता था स्टूपा और यह सब जो परहाया था तो उसमें जतक स्टोरीज जैसे कि सांची स्टूपा है अमरावती स्टूपा है उस पर जैसे सांची स्टूपा आके गेट और वेदिका पर जतक स्टोरीज का वर्दन है image के थ्रूँ उसी तरह अमरावती में image के थ्रूँ जतक स्टोरीज है ठीक है तो जतक स्टोरीज non-canonical है इसके बाद जो दूसरा है वो है दीप वम्स ये chronicles of the island इस सब्द का मतलब है स्रिलंका में पाया गया था स्रिलंका में और इसमें बुद्धिस्ट हिस्ट्री पे काफी ज्यान है दीप वम्स के साथ एक और किताब का नाम है महाबंश ठीक है एक और किताब है मिलिंद पन हो मिलिंद पन हो मिलिंद मियंडर एक इंडो ग्रीक किंग था जो आके आपके नॉर्थ उएस्ट इंडिया में था और इनका नागसेना नाम के एक गुरूप से सवाल जवाब है एक गुरूप बोल दिया एक गुरूथ है नागसेना बुद्धिस्ट गुरू थे उनसे मियंडर बहुत सारे सवाल पूछता है और नागसेना उसका जवाब देते हैं और जब मियंडर कण्विंस हो जाता है यह भी important है और कुछ बचता है क्या Buddhist literature में एक तो कल बता वो पहले ही आपसे discuss हो चुका है अश्वगोस का बुद्ध चरित यह discussed है already ठीक है और इससे ज़्यादा कुछ मुद्ध बचता है क्या नहीं तो यहाँ पर बुद्धिजम वाला literature भी खतम होता है और एक जब हम करी ही ले क्या उसको या sect करेंगे तब कर लेते हैं उसको छोड़िये तो इसको खतम करते हैं अभी सेक्ट भी करेंगे तो करते हैं अभी अपन चलते हैं सीधे अपने next topic पर जो है जैनिजम ठीक है जैनिजम जैनिजम में जो basic चीजे हैं वो सब जान लो कि जैनिजम जो word बना है जिना जिना से जिना मतलब conqueror ठीक है अब इसमें भी जो major आपका चीज है वो निर्वान प्राप्त करना है जो निर्वान प्राप्त कर लेता है ठीक है मोक्ष इसमें मो मोख्ष सेमी होता है कोई बड़ी बात नहीं है तो सिद्धा बोलते हैं जो लोग भी मोख्ष प्राप्त कर लेते हैं उनको सिद्धा बोलते हैं ठीक है जिना कनकरर को बोलते हैं और यह महावीर जी को भी बोला जाता है ठीक है अब सिद्धा जो लोग मोख्ष प्राप्त कर प्लस, दे हेल्प टू, रिवाइटलाइज, जैनिजम, जो जैन टीचिंग को, रिवाइटलाइज करेंगे, आपके सिद्धास, उनको हम लोग, तिर्थांकर बोलते हैं, तिर्थांकर मतलब, जो में जैन गुरू है, या भगवान है, जो भी बोलो, लोग के बिलिफ सिस्टम है, वो उनको तिर्थांकर बोलते हैं, ठीक है, तो टोटल, जैनिजम में, 24 तिर्थांकर्स, माले जाते हैं, 24 तिर्थांकर्स में, जो पहले हैं, उनका नाम है, आदिनाथ, या रिशवदेव, रिशवदेव भी बोलते हैं, आदिनाथ भी बोलते हैं, इसमें कहीं कोई दि लिकत नहीं और जो सिग्निफिकेंट है अपने लिए वो 23rd पार्षबनाथ जी पार्षबनाथ जी है और 24 अपने महावीर सहाब है यह लाश्ट तिर्थांकत महावीर सहाब है पार्षबनाथ जी तक जो आपका जैनिजम था इसमें चार चीज़ें बताई गई थी क्या-क्या सत्य अहिमसा असते और अपरी ग्रह अपरी ग्रह सब का मतलब जानते हो नहीं जानते हो तो सत्य तो पता है ट्रुथ हुआ कि आप non-violence किसी को injure मत करो असतेई का मतलब होता है non-stealing non-stealing और यहाँ अपरीग्रा जो होता है इसको अपरीग्रा मतलब non-position position के पीछे मत भागो position के पीछे मत भागो यह अपरीग्रा होता है तो एक से लेके पहले यह बता देता हूँ कि जो आपके तिर्थांकर है उनके एक से लेके 23rd जो अपने तिर्थांकर है 1 to 23rd जो तिर्थांकर है उनके teachings को उनके teachings को जो एक से लेके 23 तक तिर्थांकर है उनके teachings को पूर्व पूर्वा बोलते हैं पूर्व ठीक है अब ये जो आपके principles हैं इसमें अपने महवीर सहब जो आपके 24 तिर्थांकर थे इन्हों ने एक चीज और add कर दी वो है celibacy यानि ये चारो principles retain किये पूर्व से जो पहले के तिर्थांकर बता के गए थे कि ये चीज़ें आपको करनी परेगी अगर आपको निर्वाना प्राप्त करना है प्लस उसमें celibacy जिसको ब्रह्म चारिये बोलते हैं ब्रह्म अचारिये उसको भी इसमें include कर लिया तो total जब ये महावीर ने किया महावीर जी ने इसको भी include कर लिया यानि ये चारो principle को retain करते हुए इसमें पाचवा principle add कर दिया ठीक है अब इसके बाद हम तो सबसे पहले soul soul in everything हर चीज में आत्मा है यानि God में animates में यानि जिसमें life है इंसान जानवर in animates में in animates में यानि पत्थर कुछ भी हो सब के अंदर एक आत्मा है तो ये soul में believe करते हैं ठीक है और जो इनका है three-fold path इनका एक three-fold path है इनका भी एक three-fold path है बताई देता हूं right faith knowledge भी right होना चाहिए और conduct भी right होना चाहिए ये तीन चीज़े हैं इनका belief system में ठीक है God में belief करते हैं God में belief करते हैं बट ये जिना के नीचे गौड को place करते हैं God belief बट placed below जिना यानि जिना सबसे उपर है उसके बाद God आते हैं God में belief system इनका गौड में भी है बाकी कर्मा transmigration transmigration of soul transmigration of soul मतलब कई सारे life होंगे एक life के बाद दूसरा life के बाद तिसरा life transmigration of soul कर्मा ये सब में belief करते हैं ठीक है और कुछ बचता है इसमें काम का जो जानने लाइक है एक तो उनका major अभी philosophy बताऊंगा ही but as such कुछ जो छूट रहा हो बता दो आये पराकृत में ये भी बताते थे पराकृत पराकृत का ही बहुत सारा form होता था जैसे अर्ध मगधी मगधी ये भी people's language यूज करते थे मुद्दा क्या था people's language ठीक है और और जो इनका main philosophy है वो अने कांत वाद है यानि multiple viewpoints multiple viewpoints accepted multiple viewpoints टेम चीज को देखने का बहुत सारा नजरिया हो सकते और जैन philosophy उसका space देता है diverge viewpoints का ठीक है इसके बाद और कुछ काम लाइक नहीं है सब कुछ अपन देख चुके हैं हाँ एक चीज जो बचता है जो छूट रहा था वेदाज को reject करते हैं बट कास सिस्टम के against नहीं है कास सिस्टम के against clearly नहीं है कास सिस्टम not rejected ठीक है और अनिकांत वाद हो गया सारा कहानी खतम है जैन में जैसे बुद्धिसम में पहले ही बता चुका हूँ विहार और चैते होता था चैते होता था जहांपे बुद्धिस्ट लोग पुजा करते थे मौंक्स आपके और विहार होता था जहांपे रहते थे वैसे ही इनके मुनास्ट्री को स्थानकाज बोलते थे स्थानकाज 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 स्थानकवासी करके question आ चुका है इनके मुनाश्ट्री को स्थानकाज बोलते थे अब जैनल लिटरेचर में थोड़ा सा जैनल लिटरेचर में थोड़ा सा देख लेते हैं तो इनमें जो अपना दो मेजर ग्रूप है वो है सुईतामबर सुईतामबर में अगामाज और ये सब्त है ठीक है सुईतामबर स्कूल जो है वो स्थूल भद्र की है और जो दिगामबर स्कूल है पहले ये देख लेतें दोनों लेकि नाम न भूल जाओ बताना दिगामबर स्कूल जो है स्थूल बद्र हो गया ये भद्र बाहू ये भद्र बाहू हो गया इन में अगामा अगामा लिट्रेचर है अगामा लिट्रेचर डाइरेक्ट पुछेगा अगामा लिट्रेचर किस चीज़ से रिलेटेड है याद नहीं रखोगे, मुँ बाके आजाओगे एक जाम में, ध्यान से याद रखो, अगामा लिट्रेचर, अगामाज, अगामाज, और अगामाज के अंदर ही, इसी लिट्रेचर में का बारा अंगाज है, बारा अंगाज, अगामा और अंगाज, दोनों शब्द याद रखो अगामास और अंगास ये दोनों वर्ड याद रखना परेगा आपको ठीक है और जो दिगांबर में है कल्प सूत्र कल्प सूत्र ये तीन चीजें याद रखनी इतनी डिफिकल्ट नहीं होनी चाहिए कलेक्टर बनने चले हो थोड़ा बहुत तो याद करना ही पड़ेगा और याद नहीं रहेगा तो काम कैसे चलेगा इस देश में बिरोक्राइट बनना है देश के कल्चर के वारें जानकारी नहीं होगी तो आप कल्चरली सेंसिटिव नहीं होगे यह सेंसिटाइजेशन किया जा रहा है अपका ठीक है यह खतम अब भी देख लेते हैं थोरा सा यह भी अपना इंपॉर्टेंट है रिलिजिन बट यह बहुत मॉडर्न है तो इतना दिक्कत नहीं है यह काफी मॉडर् इसलाम का फ्यूजन है बट इसमें गुरू को बहुत ही मतलब उपर पोजिशन दिया जता है गुरू प्लेस्ट वेरी हाई गुरू ही सही ग्यान का रास्ता है तो गुरू का टीचिंग्स बहुत इंपॉर्टेंट है ठीक है हिंदुईजम इसलाम का फ्यूजन हुआ था बाकी गुरू आपके बहुत हाई है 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 रार्की में गुरू का जो ग्यान है उसको बहुत हाईली जद दी जाती है और वो फॉलो किया जाता है इसमें जो दो चीज़ें अपने देखनी है वो है गुरू अंगद और गुरू अर्जुन देव इन्होंने गुरू मुखी स्क्रिप्ट स्टार्ट की ठीक है और गुरू अर्जुन देव जो है आपके वो गुरू ग्रंद साहिव जो सिक्रेट टेक्स्ट है सिक्के सम की गुरू ग्रंद साहिव पॉर्मुलेट करवाए गुरू अर्जुन देव और हो गया इसके आगे अपन चलते हैं भाक्ति मूव्मेंट यहां से भी कुछ इंपोर्टेंट लिट्रेचर निकले हैं वो भी देखना परेगा अपने को भाक्ति मूव्मेंट भाक्ति मूव्मेंट में यदि जाए ठीक है अब यार जल्दी-जल्दी में लिस्टिंग कुछ छूटे नहीं सबसे पहले अलवर्स आये थे अलवर्स वैश्नवाइट थे बाकि भाक्ति मूव्मेंट का हिस्ट्री हम फिर परेंगे इंसियंट में अभी हम इसको केवल आर्ट और कल्चर के अब तरीके से देख रहे हैं वैश्नवाइट थे और इनकी किताब जो है नालायरा दिव्य प्रबंधम है नालायरा दिव्य प्रबंधम है ठीक है अलवर्स और इसी टाइम डीप साउथ की बात अभी चल रही है ये डीप साउथ से भाक्ति मूव्मेंट चालू हुआ था तो जैसे ये इंडिया है यह अभी हम यहां का बात कर रहे हैं अलवर्स औ दोनों आये थे अच्छा इनका नालाहरा दिवी प्रवंधम कलर अलग रख लें क्या यह नात मुनी ने लिखी नात मुनी अधिक है अब नयनार जो थे यह शेवाइट्स थे शिवजी के भग्त शिवजी के भग्त थे यह शेवाइट्स थे और इन में किताबें ज्यादा हैं और जगे कम है तो नयनार की किताबें उधर कवर करते हैं नेक्स्ट पीज पे चार है नयनार्स में चार किताबें अपने को देखनी है एक है तेवरम ठीक है दूसरा है तिरुवा सागरम तेवरम तिरुवा सागरम किसी को चकर आ रहा है तो कुछ नहीं किया जा सकता है यह नाम याद रखना परेगा यह भक्ती मुव्मेंट में नयनार्स की किताबें हैं डायरेक्ट पूछ देगा आपको करना परेगा थोड़ा बहुत तो यह याद आपको करना परेगा कोई उपाई नहीं है यह याद क तिरुमुरही और शैव सिद्धान्त शैव सिद्धान्त ये चार किताबे आपको याद रखनी पड़ेगी और जो दो नाम याद रखने इसमें मन्नी मन्नी का वसागर इनकी किताब है ठीके और ये नाम भी की किताब है यार इतना याद कर लो भाई कोई चारा नहीं है इसको याद करना पड़ेगा एक जगे लिख के दे रहा हूँ रट लेना तेवराम तिरुवा सागराम मनिकावा सागर का है और तिरुमुराई और सेवजिधान ठीक है नम भी इसमें बाई मेरे पास भी कोई दूसरा तरीका नहीं है होता ता अपके लिए मैं जरूर कुछ उपाय करता बट आपको याद करना परेगा कोई उपाय नहीं है फिर वेर वीर सेविजम वेर लिख धirt वीर सेविजम वीर सेविजम क्या था इन लिंगायत सेक्ट इससे बना था लिंगायत सेक्ट ठीक है लिंगायत सेक्ट और ये बसावना गुरू है बसावना जी इन्होंने और इनके जो लिटरेचर है बसावना फाउंडर थे और जो इनका लिट्रेचर है वचनाज बोलते है ठीक है अगर मैं एक बार भक्ती मुवमेंट आपको जल्दी से बता दू ताकि आपको थोरा सेंस बनाएगा तो मैं थोरा सा पता दे रहा हूँ कि हम कर क्या रहा है अभी ये पता रहना ये पता रहना जरूरी है कि हो क्या रहा है हो ये रहा है कि जब भक्ती मुवमेंट स्टार्ट हुआ था तो वो दीरे दीरे स्प्रेड होता है जब सुरू हुआ था तो वो डीप साउट से चालू हुआ था तो डीप साउट ये है यहाँ पे अलवर्स और नया नर्स मिले यहां फिर यहां से करनाटक आता है यहां दो यहां पे आपको वीर सेविस आऊं अब फिर यह spread होता है बाद में सब जगे तो यह महराश्ट जो है महराश्ट का आपको पहले ही बता चुका हुँ मैं महराश्ट में भी काफी strong influence था ठीक है उसके बाद यहां पे गुजरात में भी स्प्रेड होता है यहां नर सिंग महता और यह सवाते हैं रास्थान में आपको मीरा बाई वाला जोन उधर यूपी में आपको जो अपने कबीर हैं राम सागर सूरदास ठीक है यह जितने है रामचरित तुलसी दास रामचरित मानस लिखने यह इधर यहां पे जाओगे तो सिख्खिजम में गुरुनानक आते हैं बाबा फरीद आते हैं यह सब जगे यहां पे फैलता है उसके बाद यहां जाओगे तो चैतन्य महाप्रभु आएंगे यह सब हिस्ट्री में बताऊंगा अभी बस समझाने के लिए यहां जाओगे यहां शंकर देवाते हैं नाम अभी नहीं लिखता हूं तो यह पूरे इंडिया में भक्ती मुव्मेंट स्प्रेड कर गया था ठीक है तो हम एक एक करके जहां जहां से सिग्निफिकेंट कुछ लिट्रेचर के लिए है वो उठा रहे है ठीक है तो वीर सहविजम में वचनाज है अब इसके बाद में क्या बोला तीसरा महरास्ट से पहले अपन थोड़ा सा नौर्थ देख लेनी चलो महरास्टी देख लेते हैं महरास्ट क्योंकि पहले कवार्ड ह महरास्ट में विष्णुजी पूजा होती थी और इनक्या जो विष्णुजी काफर्ण था विठल के नाम से विठल भगवान के नामसे ठाए और अभंगा लिट्रेचर ये बता चुका हूं अभंगा लिट्रेचर बताया जा चुका है अभंगा लिट्रेचर लेकिन इसमें दो और नाम याद रखने हैं वो भी बता देता हूं साथ में जो दो किताबे इंपोर्टेंट है एक कि जनादेव का कि ठीक है जने स्वरी जने स्वरी इस किताब में क्या है भगवत गीता पे मराथी कोमेंटरी और भगवत गीता और यहाँ पे एक किताब और लिखाता है दास बोध यह रामदास्ची लिखते है रामदास्ची सिवाजी के गुरू थे यह रामदास्ची की किताब है रामदास्ची ने किताब लिखी है दासबोध he's also the guru of शिवाजी the great शिवाजी यह महरास्च हो गया आपका ठीक है यह लिटरेचर इंपोर्टेंट है दासबोध जनेश्वरी और अभंगा पहले ही बता चुका हूँ तो अभगाम कोई लोड नहीं है अब थोरा सा नौर्थ आ जाते हैं नौर्थ में अगर मैं बात करूं तो सिखिजम का बता ही चुका हूं तो बचता क्या है बचता है तुलसिदास जी का तुलसिदास जी का जिया था ये नहीं पता है न अगर गेहरी समस्या है ठीक है तूर्दास जी भी लिखे थे सूर्दास जी की ये तो पता होगा सूर्ष आगर रामचरित मानस तो पता होगा यार ठीक है सूर्शागर साहित दिलाहिरी तीन किताबे हैं की और तीसरा जो है वो सूर्व सरावली यह तीन किताबे सूरदास जी की हैं तुलसिदास जी की हैं यह आपको याद रखना पड़ेगा और कभीर के दो हैं कभीर के दोहाज यह प्राइमरली लिटरेचर में आपका नौर्थ इंडिया में काम हुआ ठीक है महराष्ट हो गया है अब थुरा से चलते हैं आपन कश्मीर में सोमदेव ने कथा सरीट सागर कथा सरीट सागर लिखी थी कथा सरीट सागर यह संस्कृत में जो बुक्स लिखी गई मेडाइवल इंडिया की सबसे फेमस सबसे फेमस बुक है ये मेडाइवल इंडिया की संस्कृत में ठीक है कथा सरीत सागर सोमदेव ने लिखी और कुछ इसमें बताना है कुछ नहीं बताना है तो यहाँ पे अपना भक्ती लिटरेचर का भी कहान खतम हो जाता है अब हम चलते हैं अपने फिलोसफी पे थोरा सा वापस आते हैं क्योंकि कुछ अधर फिलोसफी भी थी जिसको साथ में कवर करना जरूरी है अधर फिलोसफी बस दो कवर करेंगे यार ज्यादा लोड मतलो एक अजीवी का अजीवी का सेक्ट इनके फाउंडर थे गोसाला ठीक है अजीव का सेक्ट जिसका लोमस रिसी केवा सोका ने दिया था याद है गया में उसका अजीव का सेक्ट की बात कर रहा हूँ अजीब का सेक्ट जो सेक्ट था इसका belief system की अगर मैं बात करूँ थी ये fate fatalist थे इनके philosophy को नियती philosophy बोलते हैं नियती philosophy और इनके philosophy का मतलब क्या है? all things are predetermined fate fatalist कहने का मतलब क्या है? बता देता हूँ predetermined spelling देख लेना है बच्चे तो नहीं हो predetermined का अजीब का सेक्ट में क्या कहा जाता है? कि जो होना है वो होगा आपको जो करना है कर लो तो fate fatalist, fate को छोड़ दिये fate से हार माल लिये कि देखो हम कुछ कर नहीं सकते हैं जो होना है वही होगा जो करना है कर दो तो अजीब का सेक्ट गोसाल का था ठीक है? fate fatalist थे, नियती, philosophy इनका नाम है वही नियती यह सब fix है all things are predetermined जो अगली philosophy थी जो अपने को पढ़नी है वो है चारवाक की लोकायत लोकायत philosophy यह क्या है? यह गॉड को नहीं मानते नो गॉड गॉड को नहीं मानते यह क्या बोलते हैं? pleasure low hedonistic philosophy है pleasure low hedonism की ask करो जिंदगी में seek all pleasures just enjoy the life no worries ना भगवान है ना कुछ है कर्म का कहीं लेखा जो खा नहीं होता है जो करना है करो बस मज़े में जिंदगी निकालो यही इनकी philosophy है ठीक है? hedonism की philosophy है materialism की philosophy है कि अगर pleasure में मज़ा लेने में materialism की जरूरत है तो material भी acquire करो कोई रोकने वाला नहीं है pull materialism पे focus करो ठीक है? यही है hedonism materialism का philosophy है कोई god नहीं है nastic school तो है ठीक है? I don't think इससे ज़्यादा इसमें कुछ जानने की जरूरत है sensual हो गया इसका शलोग लोग तो मोदी जी भी पर्लियमेंट पढ़े थे सुन लेना मुद्दा यही है pleasure पे focus करो materialism पे focus करो कोई भगवान नहीं है कोई कर्म का लोखा जो लेखा जो का नहीं लिखा रहा अच्छा काम बुरा काम कुछ नहीं होता है मजे वाला काम ही सारा अच्छा काम है जो मजे में है वो सही है जो कष्ट में है वो मूर्क है यही यह philosophy कहता है ठीक है? इसके बाद आगे बढ़ते हैं इसमें ज़्यादा कुछ दिक्कत होगी नहीं चैरवाग की philosophy simple ही है pure materialism जो आज कल चल रहा है capitalism में चैरवाग कह गये थे काफी पहल ठीक है? तो यहां से अब हम थोरे से sects की ओर बढ़ते हैं religion में sect पढ़ना भी तो जरूरी है sect क्या होता है? एक छोटा religion में या तो कई बाद divergence छोटे छोटे groups बन जाते हैं वो sect होता है या फिर एक छोटा सा group किसी religion से तूटके अलग होके नया religion बनाने की कोशिस करता है उसको sect बूलता है ठीक है? तो sects भी पढ़ने जरूरी है तो थोड़ा सा पहले हम घुषते ही हिंदूइजम में सारा देख लेते हैं हिंदूइजम में इसमें नाम ही सारा याद रखना है तो मैं कुछ कर दें सकता हूँ नाम याद रखना परेगा वैशनविजम यहाँ दिक्कत थो लिए है अब जो बताने वाला हूँ वो दिक्कत है वैशनविजम में जो जो आपको याद रखना है सेट वो मैं बता दूँ अलग कलर में दे देता हूँ ताकि आँख पे चमके एक का नाम है वरकारी पंत वदिक्कत वरकारी पंत राम नंदी उसके बाद ब्रम ब्रम पंत एक तो बता चुका हूँ ये easy होगा उस्टी मार्ग उस्टी मार्ग बताया जा चुका है और एक निम्बर का देख लो यार याद करना हुट कर लेना ऐसे तो मुश्किल है बट डाइरेक्ट सब्द में पूछ देगा ये किसका सेक्ट है तो इतना तो देख के जाना कि करें पहकी एटलिस्ट आंख से पहचान तो पाओ ये पाछ सेक्ट वैश्नविजम है हिंदूईबिजम में चार्ट टुकरें हैं तुकरे नहीं है उसी के अंदर का सब्दिजन कहलो एक वैश्नविजम हो गया तो वैश्नविजन सेक्ट वता दीजिए एक शेविजम हो गया शिवजी शिवजी वाले लोग हैं ये जो सिवजी को ही परम गुरू मानते हैं उसके सेट्स की बात करें तो एक सिद्धाज हैं सिद्धाज एक नाथ पंथीज हैं एक आपके जो कपालिकाज है न अगोरीज अगोरीज हैं कपालिकाज हैं कालमुख कालमुखाज ठीक है ठीक है इसी में एक पशुपत स्कूल भी आता है पशुपत स्कूल पशुपत स्कूल अगोरी नहीं कपालिकाज और कालमुख पशुपत स्कूल में आएंगे यह भी इस्सिमिलर ही है ठीक है अगोरीज अलग हैं पशुपत स्कूल में कपालिका और कालमुख कालमुख आएंगे ठीक है और कुछ एक और है लिंगायत्स अभी बता दिया ये भी शिव जी को मांगते हैं लिंगायत्स जो बसा बना के थे भक्ती मुव्वेंट पे ठीक है और एक और बता देऊं दस नामीज मेरे क्या है लिख दे रहा हूँ यह नोट्स में रहेगा सारा exact याद रहे यह ना रहे देख के जाना ताकि अगर option में आए तो at least you can identify कि क्या बोला जा रहा है वहाँ पे आप इतना तो कम सकम identify कर लो कि क्या बोला जा रहा है ठीक है उसके बाद hinduism में दो और part हैं दो और sect हैं एक सक्टी और दुसमा दूसरा स्मर्तिजम नाम याद रख लो इससे ज़्यादा ज़रूरत नहीं परेगा तो शैविजम, वैशनविजम, स्मर्तिजम और सक्तिजम यह चार आपको याद रखनी परेगी यहाँ पर आपका हिंदुईजम का सेक्ट खतम होता है हो गया क्या खतम, जबर्दस्त बहुत आगे जा रहे हो आप लोग, सब पर डाल रहे हो इस वारतो ठीक है, अब आते हैं अपन, बुद्धिजम पे बुद्धिजम के सेक्ट में अगर मैं देखूं तो कुछ तो जाते ही हो, कुछ भी नहीं जाते हो, तो दिक्कत है पहला, जो आपका बुद्धिजम में है, वो है हिनायान, हिनायान यानि ओल्ड बुद्धिजम जो आपका और्थोडॉक्स orthodox buddhism ये buddha को symbol के form में दिखाता है हजार बार हजार बार इस वीडियो में discuss हो चुका है हिनायान दूसरा mahayaan mahayaan यानी buddha को human form में represent करता है god मानता है buddha को human form और god मानते है god वहाँ पे guru मानते थे यहाँ पे guru और यहाँ पे God ठीक है? महायान में आपका बोधी सत्वा का भी बोधी सत्वाज बोधी सत्वाज क्या है? डेमी गोड है, एक्च्वल गोड नहीं है ये वो लोग हैं जो निर्वाना प्राप्त कर चुके हैं बर धर्ती पर रुके हुए हैं जो बाकी लोगों का पार लगा रहे हैं कि इनको सिखा सिखा के पहले निर्वाना दिलाओ, हम लास्ट में लिग ठीक है? इसमें अब लोग किते स्वर, अमिताब, वजरपानी पदमपानी और मंजूसरी मैत्रे ये सारे लोग हैं नाम भी लिख दूँ क्या? लिख ही देता हूँ भाई लिख ही देता हूँ, एटलीस्ट एक जगे रहेगा तो, जिसको इक्छा होगी, रट तो पाएगा बिचारा बोधी सत्वाज जिसको नहीं इक्छा हो मत रटना, जिसको हो वो जरूर रट लेना अव लोग की तेश्वर पदम पानी वजर पानी मेत्रेय और कुछ बचता है मंजूसरी कितना याद करोगे भाई मंजूसरी इससे आपका काम हो जाएगा तो महायान, हिनायान, कवर हो गया अब सुरू में दो-तीन नाम और था बुद्धिजम में जो अब इतना सिग्निफिकेंट नहीं बचा बट वो सब भी तो एक सेक्ट है तो याद तो रखना परेगा स्थावीर निकाए स्थावीर निकाए किस से रिलेटर है बुद्धिजम से स्थावीर निकाए महा संगी का ठीक है और एक थेरा वदा थेरा वदा old gods old gods जो old age के लोग है यह थेरा वदा बुद्धिजम उसको बोला जाता है old teachings old gods and old teachings यानी इसको sect of elders भी बोल सकते हो sect of elders old teachings इसमें परे हुए हैं और यह पाली में है और इसका particular influence आपको ज़्यादा बुटान उटान में मिलता है ठीक है थेरा वदा हो गया इसके बाद जो अपना last buddhism का sect बचता है वो वज्रयान बुद्धिजम है वज्रयान बुद्धिजम वज्रयान बुद्धिजम में अगर देखें तो वज्रयान बुद्धिजम में जो आपका normal बुद्धिजम था normal बुद्धिजम था उसमें tantrism का influence आजाता है tantrism इंडिया के अंदर ही एक tribal philosophy एक great tradition का roll लेती है अगर मैं tantricism अगर बता दू tantricism क्या था कि indigenous tribal philosophy philosophy धीरे धीरे organize होके एक great tradition का role रूप लेने लगता है great tradition और religion like features religion like features so करने लग जाता है tantricism ठीक है यहीं बता देता हूँ क्योंकि यह बस समझने के लिए religion like features so कर देता है अब इसका influence tantricism का influence धीरे धीरे हिंदुईजम पे भी पड़ता है आपके जो end of ancient era है इंडिया का और वहां से लेके early medieval times में tantricism का strong influence पड़ता है और इसका influence बुद्धिजम पे भी पड़ता है बुद्धिजम पे जो सबसे clear indication है वजरियान बुद्धिजम के clear science वो जब तारा देवी एक गौड इमर्ज करती है जो एक tantric goddess थी उनको बुद्धिजम absorb करके अपने में एक गौड का दर्जा देता है थारा देवी ठीक है अब लेकिन tantric philosophy जब मैं बता रहा हूं tantric philosophy में एक चीज और यार कर ले ना tantric philosophy अकेला अकेला शायद सिखिजम भी है जो पूरा non-patriarchal philosophy था non-patriarchal इसमें male और female में कोई distinction नहीं था tantric philosophy में बाद में सिखिजम में भी कई हद तक आप बोल सकते हो कि अपना अगला है अरे बुद्धिजम से आगे नहीं बढ़ सकते अभी बुद्धिजम का एक तो और बताया था को यह आ चुका है क्योंकि एक स्कूल और बचता है भाईयों समा कर दीजेगा एक स्कूल मैं बताना भूल गया वो बता देता हूं मध्य मका स्कूल मध्य मका स्कूल मध्य मका स्कूल यह सेकेंड सेंचूरी एडी में ही आ गया था ठीक है और इसमें नागरजुन और दो गुरू थे नागरजुन और आर्यदेव नागरजुन और आर्यदेव यह जो है और यह बुद्धिजम के फिलोसफी को अपने हिसाब से इंकरप्रेट किये थे यह नाम याद रख लेना नागरजुन और आर्यदेव यह दोनों आप्शन्स में UPSC यूज़ कर चुकी है बट यह एक स्कूल प्रॉमिनेंट है ऐसे से यह याद करो और यह स्कूल इसकिया था हाउस और सत्वाहनास में रख नागरजुन और आरेदेव इनके प्रोपाउंडर रहे तो कोई दिक्कत है क्या नहीं है अभी अपन चलते हैं स्ट्रेट बीना टाइम वेस्ट किये हुए सिधे जैनिजम पे जैनिजम जैनिजम के अगर सेक्ट देखें जैनिजम में पहले ही मैं बताया दो ग्रूप मेजर था क्या-क्या सुवेदामवर और दिगामबर सुवेदामबर मतलब जो वाइट रोप है ने दिगामबर नेकेड होते थे जो complete worldly चीज़ें छोड़ दें उनको बोलते थे ठीक है सुवेदामबर ये बता चुका हूँ ये बता चुका हूँ इसमें स्थूल भद्र founder रहे और इसमें भद्र बाहू बट ये मैं यहाँ पे कौन founder थे ये बताने के लिए ये topic revisit नहीं कर रहा हूँ revisit में कर रहा हूँ कुछ नाम बताने के लिए जो आपको याद करना पड़ेगा क्योंकि कोई चारा नहीं है ये इनके sects हैं जो आपको याद करते हैं एक है अनक वासी और एक हैं मूर्ती पूजक मूर्ती पूजक स्थानक वासी और मूर्ती पूजक ये दो नाम आपको याद रखना है स्थानक वासी डारिकली उप्यस सी पूच चुकी है sect की किसका sect है ये और यहाँ पे दिगांबर में एक मूल पंथ था मूल संग एक हैं मूल संग मूल संग याद रखना है बिश्पंथी और तेरा पंथी याद रखना है बिश्पंथी तेरा पंथी ये आपका sect देखो भाई इतना नाम याद कर ले न इससे अंदर यूप्यस सी नहीं गुशती है क्योंकि वो फिर बहुत डीपली हो जाएगा आपको religion और sect के एंगल गुशना that becomes very difficult but the name at least ये दो चार नाम याद रखना simple ये स्थानक वासी मूर्ती पूजक बिगंबर में मूल संग बिस पंथी तेरा पंथी इतने नाम याद रखोगे direct सब्द मिलेंगे नंबर लाओगे मजेम घूमोगे collector बनके तो इसको आराम से देख लो ठीक है अब अपना जो section स्टार्ट होगा उसका नाम है literature इसमें बहुत ज़्यादा उमीद मेरे से मत करना क्योंकि यहाँ पे आपका महनच ज़्यादा लगेगा मैं चीज़ें आपको jot down करा दे रहा हूँ चीज़ें थोड़ा बहुत जहां पे बतानीक जरूरत होगी बता भी दूँगा लेकिन अल्टिमेटली सच बोलू तो आपको यह याद करना पड़ेगा दा गुड पार्ट इस कि मैं आपको एक जगे लिखके दे रहा हूँ आप बस इतना याद कर लो इससे आपका नंबर आजाएगा इतना गैरेंटी है कोई दिक्कत नहीं है इससे ज़्यादा बाहर आएगा नहीं तो सबसे पहले संस्कृप्ट और हिंदी अच्छा कुछ लिट्रेचर अपन अल्रेडी कवर कर चुके हैं कुछ लिट्रेचर जब हम म्यूजिक पर है डांस पर है ड्रामा पर है फिलोसफी पर है रिलिजन पर है सेक्ट पर है सब और वक्ती मुव्मेंट बारन देखे सब में हमने लिट्रेचर को कवर की है अब कुछ रिमेनिंग चीज़े हैं जिसको लिस्ट कर देता हूँ इस सब चीज़ को तीन वार पर के जाना तीन वार ज़रूरी है तीन वार पर लोगे क्योंकि लोडेड है बट इसकी गैरेंटी है कि करने लाइक सारे क्वेस्चन इससे हो जाएंगे अगर आप इतनी चीज़ें याद कर लो इसका 50-60% भी रिटेन करके पेपर में गए तो 50-60% सवाल आट इन कल्चर के हो जाएंगे इसी तरह इंसेंट और मेडाइवल देखके 15 सवाल में 60% भी रिटेन कर पाए तो 10 सवाल, 8 सवाल अराम से करोगे 7-8 सवाल करोगे 14 नंबर आएगा कहानी खतम, प्री निकल जाएगा चिंता मत कर इस पार्ट से बागी अब पॉलिटी, एकॉनमी वो सब भी तो पर रहे हो कुछ नंबर उधर से भी तो लाओगे ठीक है? तो यहाँ अपन करते हैं काम जो अपने को किताब हों क्या एक तरह से लिस्ट ही है बड़ थूरा जल्दी जल्दी बता देता हूँ सबसे पहले अपने जो स्टारबॉइ है, वो है पानिनी पानिनी सहब ने, यह तो सिंपल है अश्ट ध्याई लिखी अश्ट ध्याई ग्रामर की किताब है पानिनी सहब ने अष्ट ध्याई लिखी जो की grammar की किताब है इस पे comment होते वर्थिका लिखाया था बड़ आडर रखते हैं कत्यायन कत्यायन साहब ने वर्तिका लिखी वर्तिका वर्तिका is again commentary on अष्ट ध्याई अष्ट ध्याई पे commentary है वर्तिका ठीक है पानिनी ने अस्ट द्याई लिखी कत्यायन ने वर्तिका लिखी ये आपको याद करना परेगा फिर अपने पतंजली साहब पतंजली साहब को मैंने शर्दर सन्मिन की दो किताबें एक तो बता चुका हो भाई योग सूत्र जिसमें जो फिलोस्फी वाला स्क भाश्यें फिर से ग्रामर की किताब है ग्रामर की किताब है महाभाश्ये और योग सूत्र इसमें कुछ समझाने लैक नहीं है यार यह नाम यह आ यह आपको याद रखना पड़ेगा मैं लिख के दे दे रह Committee कर लो जहाँ जहां पर जो जो डिस्क्रिप्शन थो रहा वो च पॉटिल्ली साहब को विश्णु गुप्त भी बोलते हैं, विश्णु गुप्त साहब, इनकी जो किताब है, वो दो किताब हैं, और दोनों शामदार हैं, एक का नाम है नीती शास्त्र, जिसको चानक के नीती बोलते हो, चानक के नीती, नीती सास्त्र, चानक के नीती और पॉलिटी, इंटरनाशनल रिलेशन, इकॉनमिक, सबके एंगल से अड्मिनिस्ट्रेशन, सबके एंगल से लिखी हुई, साइध, वन अफ दी ग्रेटेस्ट वर्क्स, नॉट जस्ट इन इंडिया, बट इन दी वर्ल्ट, उस टाइम पे कौन लिखता था यार, ऐसी किताब है, उस टाइम पे तो लोग खापी के मस थे, क्यों इतना दिमाग लगाएंगे, पॉलिटी, एकॉनमी पे, बट ठीक है, ये आपका, चानकी साहब की दो किताबे हैं, ये आपको, I guess, पता ही होगा, बट नहीं पता होगा, तो याद रख लेना, पिर एक अपने भाई साहब थे हरी शेना, ये कोट पोएट थे किसके, समुद्र गुप्त के, समुद्र गुप्त के, तो ये भाई साहब श्पेसलाइच थे, प्रसस्ती लिखने में, बराई लिखे थे, अलाहबाद पिलर पे, अलाहबाद पिलर पे, प्रियाग प्रसस्ती लिखे थे, प्रियाग प्रसस् यानि खूब सारा बराई समुद्र गुप्त का ठीक है प्रियाग प्रसस्ति हिस्ट्री में भी ये आएंगे क्योंकि ये तो आपका पिलर्स है न वहां पे काम आएगा ये बट हरी सेना याद रख लो साथ में हरी सेना सहाब प्रसस्ति लिके थे समुद्र गुप्त की खूब बराई किये थे कहा प्रियाग प्रसस्ति अलावाद पिलर पे ठीक है और अब जो अपने अगले आदमी है इनका नाम तो सुनी होगे आरिभट साहब आरिभट अपने गणितग इनकी दो किताबे हैं एक है सू तूरिसिदान्त तूरिसिदान्त एस्ट्रोनॉमी की किताब है और एक है आरि भट्टिया जिसमें mathematics, algebra, arithmetic, सारा तामझाम आपको आरिभट्टिया में मिलेगा आरिभट साहब की ये किताब है फिर एक भाई थे वागभट वान भट नहीं वागभट तारे उस टाइम में एक गलती गलती नहीं है जो है सो है ये वाई साब फिजीसियन थे उस टाइम में डॉक्टर थे वागभट साहब फिजीसियन रहे कोई medical college पता नहीं कहा हो गया है कौन जानता है अस्टांग संग्र इनकी किताब का नाम है अस्टांग संग्रा अस्टांग संग्रा भाई अस्टांग संग्रा रट लेना भाईयों अस्टांग संग्रा लिखके दे रहा हूं एक जगह पे आपको करना ही क्या है तीन बार पढ़ना है रट लेना है एक्जाम में पहुँच जाना है नहीं याद भी रहेगा तो पर के जाओगे न अपने भाई साब इनका नाम सुने हो गया है विश्नु सर्मा ये तो अपने बच्पन की किताब लिखते थे पंच तंत्र की कहानिया ये तो पता होगा पंच तंत्र 90 वाले लोग पंच तंत्र की कहानिया पता होगा विश्नु सर्मा विश्नु सर्मा जी का पंच तंत्र ये राक्षष मुद्रा राक्षष में इन्हों ने जो आपका कैसे नंदाज को हरा के चंद्रगुप्त आये थे वो बताया था लेकिन जो इनकी दूसरी किताब है वो देवी चंद्रगुप्तम देवी चंद्रगुप्तम चंद्रगुप्त टू और एक धुरुव देवी थी धुरुव देवी इनके बीच की कहानी है ओविसली लव स्टोडी रोमेंस ही रहेगा यही तो तब लिखा जाता था तो इनके बीच के romance है देवी चंद्र गुपतम में और मुद्रा राक्षस तो कल बता ही चुका हूँ पहले ही आपको मुद्रा राक्षस कहां बताया था मुद्रा राक्षस ड्रामा मनं बताया था कोई समस्य वाली बात इसमें रहनी जाती है ठीक है ये भी clear है अब देखो भासा सुद्रका ये सब बता चुका हूँ जो जो नई चीजे हैं वही बता रहा हूँ बाकी पीछे से रटते चलोगे पूरा एक जगा पे रहेगा तैसे भी रटने में दिक्कत होगी और गैनिकली बीच में जहाँ पे थीटर आएगा वहाँ पे दस प्रिंसों की कहानी है डांडीन की किताब में डांडीन के बाद भरावी ये बहुत इंपोर्टन्ट है भरावी किर्था जुनिया ये बहुत इंपोर्टन किताब है भाई पल्लवा में थे पल्लवा के कोट पोयर्ट थे किर्टा जुनिया इनकी किताब का नाम है और इसमें अर्जुन और शिव का कन्वर्सेशन है highly important highly बहुत important है ये भरावी किर्टा जुनिया याद रखना है भरावी लिखा था किर्टा जुनिया अब चलते हैं आगे एक 7th century में माघ नाम के राइटर रहे माघ गुजरात में थे ये गुजरात एरिया में अब इनकी जो किताब है वो है शिशुपाल बद शिशुपाल बद हिंदू माइथोलोजी हिंदू धरम के स्टोरियों में शिशुपाल का वर्दन है उन्हीं की वद की कहानी माघ ने लिखी थी माघ ठीक है माघ ने शिशुपाल वद लिखा है जैदेव का गीत गोवित बता चुकाओं बार बार क्या ही बताओं फिर अपने जो अगले भाई साहब है वो कलहान है कलहान साहब बताएं गीत गोवित जैदेव ने लिखी थी बहुत बार बोल चुकाओं तो अगले पा जाते हैं कलहान साहब ने राज तरंगणी राज तरंगणी कस्मीर के यिस्ट्री पे है और यह प्रसस्ति नहीं है, राजा की ब्राही नहीं है तो ये history writing के हिसाब से कलहान की रजत रंगिनी काफी famous किताब है काफी famous दूसरा कश्वीर में सोमदेव अभी बताया था कथा सरित सागर तो वो रहने देता हूँ अब जो नया है वो है नयन नयन सहाब ने हित उपदेश लिखी थी हित उपदेश ऐसा उपदेश जो आपके हित में हो आपके लिए फाइदा करे और अगला जो important है वो है चांद बरदाई चांद बरदाई चांद बरदाई सहब ने पृत्वी राज रासो लिखी पृत्वी राज रासो ये हिंदी में थी हिंदी की पहली किताब पोयम बोला जा सकता है इसको हिंदी में थी हिंदी पृत्वी राज रासो इसमें पृत्वी राज चोहान के बारे में लिखी गई है तो त्विराज रासो ठीक है नयान नहीं तो अटेश लिखी इससे ज्ञादा संस्क्रीट और हिंडी का राटना नहीं है अब अपन चलते हैं का मिल लिट्रेचर पर कामिल लिट्रेचर यह है इंपोर्टेंट है संगम वंगंग मैं वैरी इंपोर्टेंट तो इसमें संगम एज की बात करते हैं पहले संगम एज में सबसे पहले थोरा सा जानकारी दे देता हूं संगम एज जो है 400 BCE से लेके 3rd century AD तक चला था कहा जाता है टोटल 3 संगम हुए थे और उसमें male female सारे male female सारे poets आके खुब सारा संगम गीत गाये थे उसका compiled literature है यह secular literature religious नहीं है secular literature इसमें moral चीजें politics religion सब चीज़ां पर बात की गई है secular literature है male female तीन संगम हुआ था और पंडियास का काफी important role रहा इसमें पंडिया भाई साहब लोगों का ठीक है यह संगम के बारे में थोड़ा दे दिया तो यह वाला जो time था इसको संगम age बोलते हैं 300 century AD तक संगम मेज था इसके बाद अगर आप साउथ की history देखोगे ते कालवरास का एरा आता है और यह संगम मेज में आपके तीन जो मुविंदर जो राजा लोग होते थे वो तीन थे मेन चेरा चोला पंडियास पिर कालवरास का यह जाया और उसके बाद वापस रीवर्च किये यही लोग पलवास चोलास पंडियास का सेकेंड फेस चालो होता है ठीक है तो संगम यह सबसे पुराना आज है अब इसके लिटरेचर में घुसते हैं बिना टाइम वेस्ट किये हुए तो अगर मैं लिटरेचर की बात करूं अगर इनके लिटरेचर की बात करूं संगम और यहां से हम फिर पोसंगम में घुस जाएंगे संगम लिटरेचर की बात अगर करें ठीक है तो जो सबसे पहला है वो तोलका पियम तोलका पियम रिटेन बाए तोलका पियार तो कोई दिक्कत इसमें है ही नहीं तोलका पियम ठीक है तोलका पियम अब जो ने उसको इट्टू टो गई बोलते हैं इट्टू टो गई एट एंथोलोजीस आठ किताबे हैं एट एंथोलोजीस आठ किताबों का कलेक्शन है जिसको इट्टू टो गई बोलते हैं तोलगा पियम इट्टू टो गई और एक पट्टू पट्टू है पट्टू पट्टू यही है भाई तो यही है इसमें 10 वर्क्स का कलेक्शन है यह सब संगाम लिट्रेचर का पाट है ठीक है इट्टू टो गई पट्टू पट्टू तोलका पियम अब जो हैसो है अगला जो नाम है वो और तगरा है किलकनक्कू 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 ठीक 18 किताबों का collection है और इसमें कुछ जादा जानने की जरुवत नहीं है तो इसमें author का नाम याद रखने की जरुवत नहीं है multiple authors रहेंगे obviously तोलका PM के author का नाम बता दिया हूँ और ये ethics and morals पे based है कौन किलकनकू पूरा ही अब जो किलकनकू है ना किलकनकू में किलकनकू में किलकनकू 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 जो बोलने मजा रहा है वही बोलो बोल के देखो किसमें मजा रहा है किलकनकू या किलकनकू जो मजा रहा है वो बोल दो ठीक है में को कोई दिकत नहीं है इसमें जो south के एक बहुत बड़े philosopher है नाम जरूर सुने होगे तिरुवलुवर तिरुवलुवर इनकी थिरुकुरल थिरुकुरल एक पाथ है किलका नक्कू का एक बाथ ये ए तिरुवलुर की थिरुकुरल ये important है? ठीक है? कोई दिक्कत इसमें? नहीं है और फिर later में later संगम में लेटर संगम में दो और किताब हैं जो इंपोर्टेंट है ये बता देता हूं दो है यही पांच नाम है और यह वो भी कितना मज़ेदार नाम है खिलकनकू, पट्टू, पट्टू, इट्टू, टोगई, तुलका पियाम, थिरुकुरल, रतलो मजा ताहिरा है बोलने में ठीक संगो अडिगल की किताब है अडिगल, अडिगल, थोड़े अडियल थे, जो डिस्रिस्पेक्ट ने याद रखने के लिए तो सील, सील मत पत्थर की तरह अडे हुए थे, सील, पद्दी करम, अडिगल ने लिखी है और जो अगला है मनी, मेगलाई, मनी, मेगलाई, जो है य सत्तनार मन्य मेग लाई और सील में जो आड़िल होता ही है तो याद कर लो सीलपध दिकर हम अडिगल परकी कैसे याद करना ही मेरा चिंधा नहीं मैं लिक के देधी हूँ जैसे याद होता है करूं मैं नहीं से वह तो आपको रटना परेगा उतना सा effort तो बनता है तो वह आप डालिए वह मैं को नहीं पता कैसे होगा वह आप डालिए अब हम वहीं पे पोस्ट संगम एक लेट संगम था अब संगम के बाद पोस्ट संगम literature भी कुछ कुछ important है वह बता दे रहा हूं ठीक है एक कमबारा कमबारा मयनम कमबारा मयनम एक किताब है अगली किताब परिया पुरानम है यह तो important है परिया पुरानम परिया पुरानम ठीक है? उसके बाद कुंतल केशी कुंतल केशी सिंता मनी ठीक है? कुंतल केसी कुंतल केसी ठीक है इसको सी भी कहीं कहीं लिखा जाता है ठीक है इसको नाग सेना लिखे थे इसको नाग सेना लिखे थे कुंतल केसी को उसके बाद कुंतल केसी के बाद सिवाका चिंतावनी शिवाका चिंतावनी ठीक है सिवा का चिंतवनी थेवर लिखे थे थेवार यार इंपोर्टेंट अभी लिखा रहा हूँ पोस्ट संगा में पांच नाम है होने वाला है एक कमबा रामायणम कमबा रामायणम एकदम वालमिकी की रामायण की कॉपी नहीं थी इसमें कुछ चेंजेस किये गए थे और ये कमबम ने लिखे थे ये चोला में थे चोला पोएट थे चोला के टाइम में थे चोला में कमबम ने लिखे थी कमबा रामायणम पोस्ट संगम में ये इंपोर्टे दिक्कत हो किसी को तो इतना ही तो है लिट्रेचर में देखो तोल पक्किया में टू गोठाई पट्टू-पट्टू किल कनक्कू ठीक है किल कनक्कू के अंदर आपके तिरुवल्लू का थिरुकुरल है फिर संगम के एकदम क्लोजिंग एरा में दो किताबे आती है सील कुंता लिखाऊं कुंतल केसी सिवाका चिंतमनी और कुंबा रमायृणम कि इतना ही है इससे ज़्यादा उधर नहीं रटना है अब हम वापस आतें नॉर्थ की और सलतनत मुगल फीरियड कि सल्तनत मुगल पीरियड में मैं अगर मैं बात करूँ अगर बात करें तो मुगल में ही लेते हैं कलर बदलने इसको फाइदा तो होगा नहीं रटना तो फिर भी परेगा तो फिर वापस चलो पहला कौन आया था इंडिया में मुगल में बावर बावर की किताब है तुजुक ए बावरी टर्किश में लिखी है और यह काफी रिकॉर्ड करती है बावर किधर किधर गया इंडिया कैसे आया कैसे इंडियाम कैप्चर किया ताम जाम जितना भी था इसका तुजुक ए बावरी ठीक है इसको पर लेना इसी को बावर नामा भी बोलते है बावर नामा बाद में इसको परसियन में ट्रंसलेट क पाया क्या पता थोरा कम प्रहँ लिखा हो कौँ जानता हैं तो हुमायू नामा की गुल-बदन बेगम कौन थी हुमायू की sister यह अगबर का time वा रहा है तो अकवर टाइम में थोड़ा सा आगे चलते हैं क्योंकि अकवर के एरा में काफी सारे चीज़ें हैं जो अपने को जाननी है सबसे पहले अकवर के एरा में कई सारे अपने इंपोर्टेंट भक्ति वाली चीज़ भी लिखाई थी जैसे कि तुलसी दास ने राम चरित मानस लिखी थी इनका भी सूरदास का भी बता चुका हूँ सूरसागर ठीक है एक सेक्टरा जो तीनों किताबे थी इनकी ये उस टाइम में लिखाई हैं अकवर में ठीक है एक इनके टाइम में एक और खतरनाक चीज़ हुई थी वो है अल्लाहो उपनिशद एक अंदुईजम और इसलाम का फ्यूजन दिखाता है अल्लाहो उपनिशद इनके टाइम में भाई सापके टाइम में लिखी गई थी राम चरित मानस बताई चुका हूँ सूरदास इसी टाइम में लिखते थे सारा बता चुका हूँ कोई दिक्कत नहीं है अब एक आदमी था जो थार्ड पार्ट है थार्ड पार्ट थार्ड पार्ट को जो अकबर नामा है उसका थार्ड पार्ट थार्ड पार्ट आईने अकबरी बोलते हैं अबुल फजल ने अकबर के टाइम पर लिखी ठीक है जांगीर जो भाई साब थे ये अच्छा कासा परहे लिखे हुए थे जहांगीर तो इन्हों ने अपनी किताब खुद से लिखी यानि औरे लिखे आदमी रहे होंगे तो और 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 गराफि लिख डाले लेकिन अगला जो आदमी था सा जहां सा जहां की किताब है पाजसा नामा पाजसा नामा है इसको पादसा नामा भी बोलते हैं तो इसको अबदुल हामिद लाहौरी ने लिखी थी ठीक है? इससे ज़्यादा इसमें कुछ जानने लाइक नहीं है इसका नाम भी बता दू क्या? ये किताब जो है पादसा नामा यार इतना गंदा स्पेलिंग लिखा रहा है पादसा नामा अब कौन सा अच्छा हुआ? भी बित गंदा ही दिख रहा है नामा और ये अबदुल हामिद लाहौरी ने लिखी थी अबदुल हामिद लाहौरी ने ठीक है? ये भी खतम सब रट लोगे? सिंपल है इसमें तो इजी इजी है सब अपने नाम का आगे नामा नामा लगा दिये हैं कोई दिक्कत है नहीं लेकिन एक जो तगरा काम हुआ था अकबर की टाइम में उसका नाम है रजम नामा ये कुछ अलग था रजम नामा में अकबर ने ट्रांसलेशन करवाया किसका महा भारत का महा भारत का ट्रांसलेशन करवाया along with illustrations photo के साथ किस language में परसियन में परसियन में करवाया और इसका नाम रजम नामा है और जो दूसरे अपने भाई साथ है और अरंग जेव जेनरली पता ही है ये समझादा interest था निए लेकिन औरंग जेव के ये भाई साथ थे दाराशिकोग दाराशिकोगने उपनीशद्स को अपनिशद्स को परसियन में ट्रांसलेशन कर लाया कुछ ज़्यादा इसने ज़्यादा जानने की ज़र्वत है नहीं अल्मोस सारा चीज अपना कवर हो गया इसमें ठीक है और दिल्ली सल्थनत की जो के टाइम में जो सबसे फेमस किताब थी वो है पदमावत मलिक मुहमद जैसी ने लिखी थी और इसमें अलाउद्दीन खिल जी रानी रूपमती अरे पदमीनी रूपमती नहीं थी वो तो अमधावन्द जो आपके छित्तौर की थी उनको पाने के लिए अलाउद्दीन खिल जी मार्च करता है राजा की स्टोरी है काफी फेमस है एक तरह से नॉवेल टाइप है ठीक है यह हो गया और तो कुछ इसमें जानने लाइक है नहीं इतना ही है मुगा लेरा का भी कहानी यहां से खतम हो जाता है लिटरेचर में इस है इसको मैं जल्दी-जल्दी एक जगह लिख दिया हूं अप इसको याद करो दो तीन बार देख ले ना याद कर लोगे याद हो जायेगा ज्यादा चिंता मत करना बहुत स्पल है है वी में इस सारण हम देखे सिंपल ही है इतना कुछ दिखकत नहीं है अब हम चलेंगे साइन्स टेक्नलोजी कि मैथमेटिक्स का जो लिट्रेरी ट्रेडिशन रहा है इंडिया में या एस्ट्रोनॉमी बोलो फॉर बैट मैटर इंडिया में इसको एक बार देख लेते हैं ठीक है जो सबसे पहतला है वो है सूल्व सूत्र सूल्व सूत्र में जोमेट्रिक जोमेट्रिक्स काफी था जोमेट्री पे ज़्यादा था क्यों क्योंकि यह जो आपके वेदी केज में फायर अल्टर्स बनते थे फायर अल्टार् उसका geometric shape swipes की बाद sulv sutra में की गई थी sulv sutra से आगे बढ़िएगा तो इसमें एक बंदा है बौध धायन बौध धायन का sulv sutra बौध धायन का sulv sutra ये एक sulv sutra है out of many sulv sutras बट ये important क्यों है क्योंकि इसमें pythagoras pythagoras theorem discussed है और py का value निकालने की कोशिस की गई है ठीक है तो sulv sutra उसमें बौध धायन का sulv sutra important है ठीक है pythagoras theorem और py की बात की गई है आगे चले आगे जो अपने भाई साब थे वो भी कोई छोटे मुटे आदमी नहीं थे वो थे अपने पिंगाला साब ठीक है पिंगाला साब पता है क्या यह और खतरनाक थे binary numbers binary numbers cover कर डालेते भाई उस जवाने में अपने सभी नहीं हो पा रहा है ठीक है और morse code इसका computer में काफी important है morse code और इन्हों ने जो book लिखी थी उसका नाम था छंदा सास्त्रा छंदा सास्त्रा यह D नहीं है यह C है डी नहीं है छंद सास्त्रा ठीक है इस बार मज़ा आया मिटाने में सही से मिटा है तो यहां है छंद सास्त्रा ठीक है यह हो गए इसके बाद जो अपने अगले भाई साब है आरिभट साब आरी भट साहब के बारे में डिसकस कर चुका हूँ आरी भटिका अरे आरी भटिका इतना गलती क्यों हो रहा है spelling का ध्यान नहीं है कि आप लोगों पढ़ाई पर आरी भटिका एकदम ध्यान रखो spelling गलत मत करो आरी भटिका ठीक है इसमें zero algebra geometry जीरो की बात नहीं की गई था जीरो की बात आगे होगी अभी नहीं algebra geometry arithmetic trigonometry साब है और इनकी जो सूरी सिदान दिका थी सूरी सिदान दिका जो दूसरी किताब बता चुका हूँ पहले है उसमें astronomy की बात की गई थी तो इससे आगे बढ़ते है ठीक है वरा मिहीर वरा मिहीर कौन से छोटे आदमी थे इनोंने एक और किताब लिख डाली इनका नाम था ब्रिहत समहिता ब्रिहत समहिता यह mathematics से related था और इसमें actually जो आपका rotation वाला rotation बोल रहा हूँ जो revolution का system है न revolution का system किसका किसका sun earth moon moon earth के round घूमता है और यह पूरा system sun के round घूमता है यह वरा मिहीर ने ब्रिहत समहिता में समझाया है फिर आते हैं अपने ब्रह्म गुप्त साहब ब्रह्म गुप्त साहब ब्रह्म गुप्त यह भी important है वरा मिहीर याद रख ले न ब्रह्म गुप्त ने ब्रह्म ये बहुत इंपोर्टन है ब्रह्म गुप्त के टाइम में ब्रह्म सब्त सिद्धान्तिका ब्रह्म सब्त सिद्धान्तिका एक किताब लिखी थी और इसमें clearly zero को discuss किया गया है zero कहा जाता है कि इंडिया में और पहले से first century AD से ही लोगों को पता था बट उसको literature में जो जगे मिला उसके explanation को वो ब्रह्म गुप्त ने दिया ब्रह्म सप्त सिधान्तिका में ठीक है इसको रट लेंगे दिक्कत नहीं करेंगे यह नाम एक-एक तो याद रख रहा है अब जो भासकर हैं वो मैच्स में दो बार आते हैं एक 7th century में 7th century में जो आते हैं उनका नाम है भासकर वन और एक बाद में आएंगे 12th century में भासकर टू इनकी तीन किताब है भासकर वन की एक आरि भट्टी का भास है मतलब जो आरि भट्टी की किताब है उस पे इन्होंने एक कोमेंटरी लिखी है और एक महा भासकरिया एक मैच्स की किताब लिखे हैं और एक लगू भास करिया यह तीन आपकी मैथवैटिक्स की किताबे यह लिखे हैं यह तीनों आपको देखना है वेरी इंपोर्टेंट है रुखना नहीं है पूरा रट जाना है सेवन सेंचुरी भासकर वन ठीक है और अब एक और नाम रट लो नाम ही तो लिखना है दो तिन नाम दे देंगे LCM जो आज कर लिखा लते हो LCM मैथ्स में इसके बारे में जो लिखे हैं उनका नाम है महावीर अचारी महावीर अचारी में LCM खो जाता है महावीर अचारी महावीर अचारी ने गनित सार संग्रह लिखी थी गनित गनित मतलब मैथ गनित सार मतलब समरी गनित सार संग्रा गनित सार संग्रा यानि मैथ के समरी का कलेक्शन उसको आपको LCM निकालने का मेथड महवीर आचारी ने लिखी थी दो मैथमेटिसियन और बताएंगे ज़्यादा चिंता नहीं करनी है खतम होने वाला एक स्रीधर साहब है अपने स्रीधर साहब 10th century में थे स्रीधर साहब 10th century में थे और इन्होंने किताब इनकी किताब मैथ स्किप था इनका नाम गनित सार था गनित का सार यानि समरी यानि पूरा मैथ का कमपाइलेशन था complete mathematical knowledge जो जब तक तब तक आया था उसको एक जगा रख दिया अब जो अगले अपने भाई साहब आते हैं वो भासकरा चार यह 12th century वाले 12th century वाले मतलब भासकर 2 है यह भासकर 2 एक भासकर पहले बता चुका हूँ अभी भासकरा चार है वो जो भासकर थे वो पहले आर भटी का भास से लिखे थे ठीक है उनके राइ सिद्धांत सीरो मनी सिद्धांत सीरो मनी यह डाइरेक्ट पूछेगा ध्यान देना यह बहुत इंपोर्टेंट है सिद्धांत सीरो मनी इसके चार पार्ट्स है चार पार्ट्स अलग कलर से बता दे रहा हूँ एक का नाम है लीला वती एक का नाम है बीजगनित ठीक है एक क नाम है गोल अध्याए गोल अध्याए और एक का नाम है एस्टोनॉमी पे ग्रह गनित ग्रह गनित जो लोग हिंदी जानते हैं उनको पता होगा लीलावती मतलब होता है अरिथ अरिथमेटिक्स इसमें था बीज गनित मतलब एलजेबरा गोल गनित ये स्फियर्स के बारे में होगा गोल और गरह गनित मतलब एस्टोनॉमी ये सारा सेक्षन इनके एक किताब में था सिधान सिरोमनी जो भासकराचारी ने लिखा था अब अपन चलते हैं मेडिकल के दो ती किताब देखते हैं खतम है अब मेडिकल की किताबे देखते हैं मेडिकल की जो पहली किताब एक तो वेद में ही मैं बताया हो थोड़ा बहुत जो आपका अथर्व वेद था लेकिन प्रॉपर मेडिकल की जो बात है वो हजार बीसी में हजार बीसी में सोच रहे हो तो शुर साहब केटरेक्ट पे इनका काफी पहला केटरेक्ट खुद किये थे ठीक है और इनकी जो किताब है वो शुशुरुत समहिता है शुशुरुत समहिता ठीक है इसके बाद 300 BC में एक और मेडिकल की बहुत इंपोर्टन किताब बनी उसका नाम है चरक समहिता चरक समहिता चरक ने लिखी थी कितना सिंपल है चरक साहाब ने चरक समहिता लिखी थी और इसमें आयूर्वेद यहां से डिवल्लट होता है आयूरवेद ये father of medical education है इंडिया में ठीक है चरक समहिता और सुसरूत समहिता simple अब अपना कहानी यहां खतम अब अपन कुछ miscellaneous किताबे देखेंगे और ये topic को बाई-बाई कह देंगे ये topic में सबस्जादा आपको रटना परेगा लेकिन easy है मतलब तीन बार वीडियो देखो और ये जो जहां पर लिख दिया हो पाथ साथ स्लाइड है उसको चार पांच बार देख लो आपको याद हो जागा इतना अब थोड़ा miscellaneous literature देख लेते हैं अल्रेडी डिसकस्ट है बट फिर भी एक बार बताना मेरा करतव पहला Megasthenes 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 के नाम सुने हो Megasthenes अरे चंद्रगुप्त मौरिक वाले जगह पे सेलुकस निकेटर के टाइम आके वहाँ पे छोड़ गया था एक ambassador इनकी किताब है Indica Important है काफी ठीक है बाकि फिर फाहियान और इन लोग के accounts है उसको हम हिस्ट्रीम डिसकस करेंगे फिर अगला जो important किताब है जो बाहर के लोग लिखें उसमें El Biruni है अल Biruni ने किताब उल हिंद किताब फिर अगले इबन बतूता सहब इबन बतूता अच्छा ये कब आये थे ये तो मैं बता दी आपको ये कब आये थे ये चंद्रगुप्त मौरी के टाइम आये थे चंद्रगुप्त मौरी के टाइम ये थाउजन्ट एडी में आये थे ठीक है गजनी के साथ आये थे थाउजन्ट एडी में ठीक है और ये जो इबन बतूता इनके किताब का नाम है रिहीला और ये कब आये थे इबन बतूता तुगलक एरा में तुगलक MBT के टाइम पे तुगलक एरा में इबन बतूता था ठीक है फिर मुगल टाइम में जाओगे तो एक राश खान थे राश खान राश खान मुस्लिम थे जिन्होंने कृष्णा के बहुत बड़े भक्त बने और इनकी किताब का नाम था प्रेम वाट और कुछ बचता है हाँ एक वारिष्णा है यह इंपोर्टेंट है इसलिए बता दे रहाँ वारिष्णा ने हीर रांजहा लिखी थी हीर रांजहा इंडियन फोकलोर में अभी भी बहुत इंपोर्टेंट है इसलिए आपको पता होना चीए कि किस ने लिखी हीर रांजहा है ठीक है और एक किताब जो डारेक्ली इंडिया में important नहीं है बट इंडिया के बारे में बहुत कुछ बताती है ये actually फिरदौसी ने लिखी थी और ये इरान में है Kings की story है और इस किताब का नाम है शाहनामा शाहनामा ठीक है ये भी पता होना चाहिए आपको ये book of kings भी बोलते हैं शाहनामा is book of kings भाई fortunately इतना ही आपको रठना है यहाँ पर अपना literature खतम होता है literature में थोड़ा heavy read है याद करने में समस्या होगी लेकिन याद करना जरूरी है तो इसलिए जो जरूरी है वो करना परेगा एक्जाम में एक बार पर लो तीन बार वीडियो देखो के तीन बार हो गया और उसके बार दो बार और पर लेना एक एक शब्द याद हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं है मैं भी एक्जाम में ये वाला क्या एक खागज में निकाल लेता था जब जाता था और वही तीन बार पर हाँ खाते खाते टाइम में एक बार देख लिया इस टाइप से 4-5 बार देखता था easily याद होता था जब कम ही हलांकि फसा but भाई जब प्री निकला मेरा तो मैं तो बोलूँगा कि हाँ important है मेरे को फाइदा हो रहा था इससे आपको होगा अगर आप रट पाएंगे तो बिल्कुल होगा इसलिए मैं बोल रहा हूँ अपने experience से बोल रहा हूँ सच में फाइदा होता है रट लो confidently जाओगे it's not necessary कि इसमें से सब कुछ आएगा ही literature से आएगा तो एक आएगा लेकिन वो जो confidence paper के time में आप अंदर जाते हो और जब आपको चीजें याद रहती है ना अब already 10% लोगों बचते हो या 5% लोगों में 45% तो इस tension में paper देने जाते हैं कि में कोई याद ही नहीं हुआ है तो इसलिए याद रहना जरूरी है आपके confidence के लिए वो बहुत जरूरी है नहीं तो जो लोग confidence में नहीं है वो सही option भी नहीं मार पाते हैं आते हुए में भी confused होते हैं उनको लगता है शायद मेरे कोई याद नहीं आता question भी गलत होता है इसलिए confidence जरूरी है अब हम अपने culture के last segment पे जो UNESCO वाला part था उस पे चलते हैं martial arts का 4-5 नाम है वो देख लो बाकि इसमें वो सब आ जाएगा अलग से वो परहने का शरूरत नहीं है folk traditions आप खुझ से देखो उसको एक बाइ लिस्ट में देख लो बट आएगा भी नहीं मैं तो बोलता हूँ छोड़ दो अगर ये वीडियो का content आपको याद है छोड़ दो कुछ नहीं होगा वर्स्ट के scenario में अगर martial arts और आपका ये block printing और puppetry इसमें से एक सवाल आ ही जाता है जाने दो ना भाई कोर content याद करो प्री में काम आएगा मेंस में काम आएगा इंटर्वियूम काम आएगा ये जरूरी content है आटन कल्चर मौत थोड़ा वहत एक दो लिस्ट जो बचता है पपेट्री का फिर आपका वो ये जो टेक्स्टाइल्स सब रटना है तो लिस्ट निकालके रट लो कोई दिक्कत नहीं है बट वह काम उतना आता नहीं हो छोर भी सकती हूं मैं कभी नहीं रटता था कोई काम नहीं आता है उसमें कुछ story नहीं है बट इसमें क्या ये सब आप means में लिखोंगे लिए number उठाऊगे में लिखोंगे इन्टर्वियू में भी आप से चर्चा किया जा स सकता इंडियन कल्चर आर्ट हिस्ट्री पर तो यह काम आता है तो इसको छोड़ो मत ठीक है तो अब सीधे अपन युनेस्कों गुशते हैं और जो पार्ट में छोड़ा नहीं हूं पपेट्री और यह सब में जो जो चीजें इंपोर्टेंट हैं वो युनेस्कों अल्रेटी कर चुका है तो यह भी एक ट्रिक है कि वो इस वीडियो में जितनी चीजें बस वही पर हो क्योंकि जो पापेट्री मार्सल आर्ट्स जो चीजें अभी बची है वो इसमें आ जाएंगी जो जो इंपोर्टेंट हैं परस्पेक्टिव से ठीक है तो इसको ढंग से देख लो युनेसको ने जिसको रिकोगनाईस किया है वो ही इंपोर्टेंट है काईदे से सुनो सारा सुनो और इसके बाद कल्चर समाप्त हो जाएगा चिंता नहीं करनी है ठीक है तो युनेसको भी क्या इंडिया में जो कल्चर है कल्चर के इंपोर्टेंट एलिमेंट्स है उसको करता है कल्चर के अगर हम ऐसे देखें अब्स्ट्रैक्ट ली तो कल्चर के अब्स्ट्रैक्ट में मतलब मैं अगर कल्चर को दो एसपेक्ट में देखने को सिस करूं जैसे यूनेस को देखता है तो एक टैंजिबल एसपेक्ट है टैंजिबल मतलब जो देखता है और इन टैं स्को वर्ल्ड हैरिटेज साइट्स ढूनता है वर्ल्ड हैरिटेज साइट्स का बात करों तो इसमें कल्चिरल जो इंडिया से लिया है उसमें 34 साइट्स रिकॉंगनाईज्ड है नाचुरल में सेवन साइट्स हैं और एक मिक्स्ट होता है जिसमें कल्चरल और नाचुरल दोनों हो तो उसको मिक्स्ट बोलते हैं मिक्स्ट में एक साइट है बस कंचन जंगा ठीक है यह आपका इतने साइट्स वर्ल्ड हेरिटेज साइट है इंडिया में इसमें 34 कल्चिरल है साथ नाचुरल मतलब जैसे एकोलजी एको सिस्टम वहाँ पर होगे इंवाइर्मेंट में नैचुरल साइट्स और मिक्स है इंटैंजिबल में क्या है इंटैंजिबल टोटल इंडिया से रिकोगनाइज है 15 इंटैंजिबल साइट नहीं है यह कुछ कल्चिरल ट्रेडिशन्स है जिसको युनेस को सिग के एक बार देख लो most of the sites आप पर चुके हो खुझ से जानते हो या फिर इस पूरे लेक्चर में मैं कवर कर चुका हूँ उसमें नौदस sites हैं जो लेक्चर में कवर्ड नहीं है अभी तक उसको कवर कर लेते हैं तो टैंजिबल में UNESCO का tangible जो list है UNESCO का इसमें world heritage sites है जो अभी तक इस lecture में covered नहीं है केवल उन्हीं को cover करूँगा बाकि covered 10 ऐसे sites हैं जो covered नहीं है उसको मैं cover करूँगा बाकि आप एक बार list खुद खोल के देखो बाकि already cover हो चुका आपको समझाएगा सब किया हुआ है तो जो पहला है वो है शांती शांती निकेतन ये रविंद्रनाथ टेगोर ने established किया था और इसमें ancient Indian heritage और culture को परहाया जाता है और training भी दी जाती है यहीं है आपका शांती निकेतन में जो आपको जानने की ज़रुवत है और कुछ ज़रुवत नहीं है और ये residential school है residential residential school है इसको UNESCO ने इसको अपने tangible world heritage site में जगे दी है शांती निकेतन को चलें next दूसरा जो है उसका नाम है रमप्पा टेंपल रमप्पा टेंपल ये हम कवर नहीं किये हैं ये काकातियाज काकातियाज के टाइम में बना था 11th 12th century AD में ठीक है स्टिव जी को डेडिकेटर है शिवा टेंपल है ग्रेनाइट में है और इसमें जो इट या पत्थर जो यूज़ किया है वो इतना हलका है ताकि जो वो जो पिरामिड पिरामिडल विमान है इसमें वो काफी हलका है तो structure के stability में help करता है तो क्या बोल सकते हैं लाइट वेट स्टोन यूज़ यूज़ स्ट इन पिरामिड फिक है इस से ज़्यादा कुछ जाननेक जरूरत ने हैं रुद्रेश्वर Sea Temple भी इसका द्थरा नाम है रुद्रेश्वर रुद्रेश्वरा temple ठीक है एक रमपपा temple था काका तियास का ये भी हो गया और इसमें कुछ जानना ये तेलांगना में है काका तियास वहीं थे तेलांगना हिस्ट्री में काका तियास आएंगे चिंता मत करो जिसको पहली बार ये term सुने हो उसके लिए चिंता की बात नहीं है फिर से आएंगे ठीक है अब हम चलते हैं अपने third site पे जो हम अभी तक नहीं पर हैं इसमें ज्यादा कुछ नहीं बताऊंगा जैपूर जैपूर सिटी भी है ठीक है जैपूर का पिंक सिटी जो बनाया गया है वो रिकोगनाईजड है पिंक सिटी में सवाई जैसिंग बनवाये थे इससे ज्यादा इसमें आट एंग कल्चर हम कुछ सिगनिफिकन नहीं पिंक सिटी जो है आपका वो इंपोर्टेंट है जो था भी बहुत बड़ा कुछ नहीं है चंडी गड़ को भी रिकोगनाईज किया गया है चंडी गड़ का जो आर्किटेक्चर आर्किटेक्चर ले कॉर्ब्यूसियर ने बनवाया है ये भी इंपोर्टेंट है ठीक है ले कॉर्ब्यूसियर का आर्किटेक्चर जो चंडी गड़ में है चंडिगट के कुछ 17-18 बिल्डिंग में है शायद और पूरा डिजाइनिंग इसको वर्ल्ड हरीटेज साइट में रिकोगनाईज किया गया है और कुछ इसमें जानने की सवरत नहीं है नाम याद रखना है बाकी आपको एक बार लिस्ट खुद से देखनी है ठीक है लेक और सिंचुरी एडी में बनाया गया है ठीक है रानी की वाओ ये भी देख लेना ठीक है सरस्वती रिवर है सरस्वती रिवर बैंक पे है सरस्वती रिवर बैंक पे है ये इतना जरूरी नहीं है वर ठीक है दो तिन लाइन कुछ तो सीखोगे ना इसके बारे में और ये भीम द वन को डेडिकेटेड है रानी की वाओ ठीक है इसको भी एक बार फोटो तो देख लिए मैं नेट पे खोलके जरूरी है युनेस को बता रही है इंपोर्टेंट है तो इंपोर्टेंट तो होगा ही ठीक है अब एक और चीज जो है वो है हिल फोट्स हिल फोट्स कहां है सबसे ज्यादा भाई राज्थान में पूरे फोट्स भड़े हुए ठीक है तो जो छे इसमें फोट्स को रिकोगनाईज किया गया है छे फोट्स को वर्ल्ड हरीटेस साइट माना जाता है तो वो मैं बता दे रहा हूँ एक बर एक है चित्तौरग शित्तौरगर फोट एक तो अपना बताया है अभी जैपूर वाला जैपूर फोट है एक जैसल मेर फोट है जैसल मेर फोट जैसल मेर फोट भी याद है यह सब तो सिंपल है जित्त और गर जैपूर जैसल मेर फोट एक जालावर जालावर फोट है चार पाजवा एक सवाई माधोपूर है यह यह भी इंपोर्टेंट है यहां भी लोग जाते हैं बहुत भूमें सवाई माधोपूर फोट है और जो लास्ट है वो कुम्बलगर है कुम्बल फोट ये छे फोट को UNESCO ने recognize किया है राजस्थान के कि ये world heritage sites है इसका भी नाम याद रखना है इसमें 3-4 तो easy है सवाई माधोपूर तक भी easy है कुम्बलगर भी easy है जो राजस्थान के होंगे उनके लिए बहुत easy है जो नहीं है वो एक बार ये याद कर लें क्योंकि जगे के नाम पे ही ज़्यादातर है तो कोई दिकत नहीं है easy है वो तो एक बार इसको देख लेना आप फिर अगला जो है वो जंतर मंतर जंतर मंतर दिल्ली वाला नहीं राजस्थान वाला राजस्थान वाला इसको भी recognize किया गया है 18th century में बना था 18th century में बना था और ज़्यादा इसके बारें कुछ जानना नहीं है जंतर मंतर के use क्या होता है राज्थान वाला जंतर मंतर ये आपका साथवा साइट है ठीक है आटवा जो साइट है वो आपका ये नाम सुने होगे शायद Mountain Railways इंडिया का बहुत फिमस है Mountain Railways Mountain Railways जो इंडिया का है इसको भी UNESCO ने World Heritage Site में जगे दी है और इसमें तीन है दार्जिलिंग वेस्ट बेंगॉल में है जिन लोगों को नहीं पता है उनके लिए बता दे रहा हूँ नीलगिरी तमिल नाडू में है तीन है टोटल नीलगिरी तमिल नाडू में है नीलगिरी तमिल नाडू और कालका सिमला वाला लाइन कालका शिमला ये कहा है हिमाचल प्रदेश में ये तीन रेल्वे लाइन है ये बहुत ब्यूटिफुल है काफी ये जहां बनाए गया है छोटी लाइन है ट्रेन की और इसको मतलब युनेसको और कल्चर के एंगल से बहुत सराहा गया है तो उसको भी युनेसको ने रिकोगनाईस किया है अब जो अपना एक है वो है Churches of Goa Churches and Convents of Goa Churches and Convents of Goa इसमें Saint Francis Xavier वाला जो चर्च है इनको दूसरा Bon Jesus भी बोला जाता था यह सबसे इंपोर्टेंट है Churches of Goa को भी Saint Francis Xavier को Bon Jesus बोला जाता था इनका चर्च प्लस जो बाकी चर्च वहां के हैं उसको भी World Heritage Site घोसित किया गया है और एक जो मतलब इसका नाम ही याद रख लेना चमपानेर पावागड़ यह गुजरात में है और चैलकॉलिथिक साइट है चैलकॉलिथिक साइट है चैलकॉलिथिक साइट का मतलब पूरे वीडियो बाद नहीं पता है क्या चैलकॉलिथिक साइट मतलब कॉपर कल्चर जहां था चमपानेर यह आर्कियो लॉजिकल पार्क है और यह भी World Heritage Site है बाकी जितने 34 में यह 10 के बारे मां अपन चर्चा नहीं किये थे वीडियो में बाकी 24 की चर्चा अल्रेडी हो चुकी है एक बार आप देख लेना पूरा लिस्ट निकाल के देख लेना सब आपको पता होगा बस यह 10 अलग से कराने की जरूरत थी तो यह 10 अपन कर चुके हैं अब टैंजिबल के बाद यूनेसको ने इंटैंजिबल इंटैंजिबल कल्चिरल हेरिटेज इंडिया के कुछ कल्चिरल हेरिटेज को रिकोगनाईज किया है टोटल पंदरह पंदरह रिकोगनिशन्स मिले 15 चीज़ हैं जिसको यूनेसको रिकोगनाईज करती है अपने को वो पंदरह देखना है अभी तक में कोई दिक्कत हुआ क्या कोई दिक्कत नहीं हुआ ठीक है कुछ था नहीं यार इसमें क्या बता हूँ अलग से कुछ अलग बताने लाइक नहीं है युनेस्को का टैंजिबल इंडिया का चौतिस कल्चरल साइट से उसमें से दस के बारे में अपने पास वीडियो में नहीं आया था तो उसको एक बार डिसकस कर लिए है बाकि जो 24 है वो अल्रेडी वीडियो में डिसकस्ट है तो कोई दिक्कत नहीं है अब ब गुजरात का ठीक है नवरात्री में होता है कि नतऱ के बारे में जानते ही हो तो कोई दिक्कत इसमें बहुत ज्यादा नहीं है डिवोशनल और स्प्रिच्वल और डिवोशनल डिवोशनल और स्प्रिच्वल डान्स है नहीं है ठीक है कोई दिक्कत इसमें नहीं है पंदरा है पंदरा कर लेते हैं दूसरा वेस्ट बेंगॉल का दुरगापुजा कुछ बताने एक ज़रुवत नहीं है दस दिनों का फेस्टिबल है टेन डेज फेस्टिबल इस पूरे सेलिब्रेशन को यूनस्को ने इनटैंजवल कल्चरल हेरिटेज की तरह रिकोगनाईस किया है जो तीसरा है वो है कुम्भ मेला कुम्भ मेला 12 साल में लगता है 12 एर्स ठीक है इंडिया में इसका लॉउंग ट्रेडिशन रहा है जो साइड्स है वो अलाहाबाद अलाहाबाद नहीं है प्रिया अगर आज, उजयन, यह सब पता है कि नहीं है पता, उजयन, नासिक, और हरीद्वार, यहां लगता है, कुम्ब मेला, कुम्ब मेला, ठीक है, कहा जाता है, कि हर्षा, हर्षाज टाइम से यह, कंटिन्यूसली चल रहा है, ब्रेक नहीं हुआ है, ठीक है, हर बारा साल में कुम्ब आता है, कुम्ब के बारे में बहुत बताने जरूरत नहीं है, यह वेस्ट बेंगॉल में था, ठीक है, यह तीन चीज़ें हैं आपकी, जो चौती चीज़ है, जो अगेन इंपॉर्टेंट है, वो है, योगा, योगा बारे में मैं कुछ नहीं बताऊंगा, क्योंकि अल्रेडी बता चुका हूँ, योगा पता ही आपको, पाचवी चीज़ है, नवरोज, नवरोज क्या है, इंडिया में, पार्सी कम्यूनिटी इस पार्ट ओफ आर कल्चर, इनिशियली इरान में थे, जो रैस्ट्रियन, ठीक है, कल्चर में, पार्सी कम्यूनिटी थी, वहां से माइग्रेट करके इंडिया माई थी, नवरोज बोलते हैं, इसका भी बहुत स्ट्रॉंग कल्चरली, कल्चरल सिग्निफिकेंस है, युनेस्को के हिसाब से वर्ल्ड में ये, एक कोई मेजर एक कल्चरल हेरिटेज है, और चुकि इंडिया में ये एक्जिस्ट करता है, तो इंडिया से इसको पिक किया गया है, ठीक है, फिर, अब एक जो है, वो है ट्रडिशनल, ब्रास, एंड कॉपर, ट्राफ्ट, ये ओरल ट्रेडिशन था, ओरल ट्रेडिशन, जो बहुत सालों से चले आ रहा था, यूटेंसिल मेकिंग का, ओरल ट्रेडिशन, और यूटेंसिल, बर्तन बनते हैं इन से, यूटेंसिल मेकिंग, यूटेंसिल मेकिंग का एक कल्चर है, कॉपर और ब्रास से बनाता है, और जो कमिनिटी करती है, उसका पंजाब ठीक है ओरल ट्रेडिशन युटेंसिल मेकिंग का ठीक है और महराजा रंजीत सिंग इसको पेटरनाइस किये थे इनका जो तरीका है या जो ओरल ट्रेडिशन है जिसके थुरू ये सीखते गए जेनरेशन जेनरेशन ठठेराज कमिनिटी जो ब्रास और कॉपर का क्राफ्टिंग करते हैं युटेंसिल बनाते हैं इसको भी उनेसको ने रिकोगनाईस किया है मैं भी जानता नहीं हो बट कुछ ना कुछ स्पेशल होगा इसमें जरूर ठीक है लेकिन अपने को याद रखना एक्जाम के लिए तो वो जरूरी है संकीर्टन संकीर्टन एक्जाम में आ चुका है संकीर्टन एक्जाम में आ चुका है यह मनिपूर में चलता है संकीर्टन और अगर संकीर्टन में जाएं तो इसमें रिच्वल Singing Drumming और Dancing ये साथ में चलता है Ritual मनिपूर में है मनिपूर में हिंदुईसम में वैस्नवाइट Influence है तो ये वैस्नवाइट है वैस्नवाइट यानि विष्णू जी के ये Ritual Ritual Dance Singing और Drumming है तो विष्णू जी का एक तरह से पूजा करने के लिए संकीर्तन यूज होता है मनिपूर में ठीक है इसमें वैस्नवाइट है और इसमें Krishna के Life की Stories Narrate की जाती है Krishna's Life Krishna is a form of Vishnu तो Krishna's Life वैस्नवाइट है Krishna's Life is Narrated और इसमें Drumming, डोल, वोल बजाके Symbol, विंबल बजाके मस संकीरतन चलता है वनीपूर में इस से ज़्यादा इसमें जानकारी की जरुरत नहीं है ये भी UNESCO रिकागनाईस किया है हम वही पढ़ी रहे हैं जिसको UNESCO ने रिकागनाईस किया है तो obviously ये बहुत culturally significant है फिर एक लद्दाख में Buddhist chanting जो वहाँ पर अपने Buddhist monks अब हैं Buddhist monks उनके बीच जो Buddhist आपका knowledge है उसको लिरिकल बुद्दिस्ट knowledge को लिरिकल प्लस musical फॉर्म में musical फॉर्म में इसकी chanting करते हैं गाते हैं साथ में ठीक है जो monks हैं वहाँ के वो जो Buddhist knowledge यानि उनके literature में लिखी हुई जो चीजें होंगी verses होंगे जो ग्यान होंगे उसको लिरिकल और musical फॉर्म में chant करते हैं और ये tradition of singing in a particular way ये culturally बहुत significant है स्को रिकोगनाईस किया गया है और यहाँ पर जितना आप जानते हो जो लद्दाख वाला area है इसमें महायान प्लस वज्रियान बुद्धिजम का influence है तो महायान होने करण क्या होगा यहाँ बुद्धा के साथ साथ बोधी सत्वा का भी dedicated song होगा क्योंकि महायान का भी influence है तो बोधी सत्वा का भी influence होगा इनकी stories भी chant की जाती है इससे ज़्यादा इसमें कुछ जरूरत की चीज़ है नहीं इतने आपका काम बन जाएगा शौरी चावडांस चावडांस अगेन आपका इसमें महाभारत रामायन ये सब की प्लस लोकल स्टोरीज इसके थुरू इस डांस के थुरू नेरेट की जाती है ठीक है इसमें जो डांसर्स होते है में एक जो चीज़ है डांसर्स एक मास्क पहनते हैं देखना नेट पे काफी बड़ा सा एक बनाते हैं except एक मयूर भंज स्टाइल है मयूर भंज स्टाइल के जो डांसर होते हैं वो मास्क नहीं यूज करते हैं डजन्ट यूज मास्क एक बार फोटो जरूर देख लेना चाओ डांस का इंपोर्टेंट है ठीक है और ये स्प्रिंग फेस्टिबल को स्प्रिंग फेस्टिबल का सेलिबरेशन में ये डांस किया जाता है रात भर चलता है गोल नाइट मेल डांसर होते हैं और गोल नाइट और कुछ इसमें है काम का अब इसका टाइप्स बता देते हैं तो छाओ डांस जो है ये राइबल मार्शल आर्ट्स प्लस डांस है राइबल मार्शल आर्ट के एलिमेंट से इस डांस में इंक्लूडेड हैं और इसके तीन सब जॉनर्स है ठीक है इसमें मार्शल आर्ट के भी एलिमेंट है मारसल आठ के एलिमेंट मिक्स है डांस के साथ और इसके तीन स्टाइल है एक है पुरूलिया छो दूसरा तो अभी बताया मयूर भंज मयूर भंज छो पुरूलिया आपका वेस्ट बेंगॉल में हो गया ये उरिसा में हो गया और अपना एक जारखंड वाले भाई साथ तो गया नमतव नाम भूल रहा हूँ सिराई केला सिराई केला छो ये आपका जारखंड में हो गया राइट ये तीन तरह का छो है इसमें मयूर भंज में वो फेस पे मास्क नहीं लगाते हैं बता चुका हूँ इससे ज़्यादा इसमें कुछ जानना नहीं इतना जान जाओगे काम हो जाएगा चाओ डांस में ठीक ठीक है बहुत लोग को लगता है कि UPSC folk traditions से सवाल पूछती है ऐसा कुछ भी नहीं है folk traditions अगर देखोगे इंदिया इतना बरा देश है इतनी communities हैं इतने cultures हैं कि folk traditions अगर सब जगे का रटने जाओगे तो एक दो साल folk tradition ही रटते रह जाओगे उसकी बजाए UNESCO ने कुछ important folk traditions को recognize किया है classical traditions हम पूरे वीडियो म पढ़ लिए अब folk traditions के कुछ important चीज़ों को UNESCO ने recognize किया है उसको पर लो UPSC generally उसी सवाल पूछती है कभी-कभी एकाद question ही धर उदर जाता है उसको जाने दो अगर यहाँ देखोगे छव पे सवाल आ चुका है संकीरतन पे सवाल आ चुका है आगे काल बेलिया पर हूँगा उसके सवाल आ चुका है यह सब 7-8 साल में हुआ यानि UNESCO में जो इंडिया का दो ट्रेडिशन एक classical tradition वो पूड़ा परू folk tradition का list है उसमें से केवल वो पिक्खरो जो significant है UNESCO के हिसाब से सवाल उसी से आता है एकात बाहर से भी आ सकता है जाने दो यार दो नमबर सारा नमबर लेक कहा जाओगे कुछ भी जो इंसान कमाया है वो लेके कहीं जा पाया है कुछ नहीं कर पाया इंसान तो बस उतना ही कमाओ जितने इंह काम चल पाया यानि प्री निकालने के लिए वो दो नमबर जरूरी नहीं है आठ सवाल आएगा उसमें वो दो नमबर के लिए मत मरो जो नहीं हो रहा है साथ सवाल से जो 14 नमबर आ सकते हैं उस पे फोकस करो वो आना चाहिए जिनरली क्या होता है जो कुछ नया दिखता है लोग वही पढ़ने में रश कर जाते हैं उसमें मत गुसो जो करने लाइक है वो करो जो तुम बुक से पर रखे हो जो तुम अपने सोर्स से पर रखे हो वो सवाल गलत हो रहा है तो चिंता की बात है जो सुने ही नहीं हो उसके पीछे मत भागो जाने दो न हो तो रैंडम कुछ पूछ रहा है दो-चार सवाल यूपे असी भी मज़े लेती है आप उसी इम पूरा साल निकाल देते हैं उसको जाने दो जो सुने हो उस पे फोकस करो ठीक है अभी हम कहा थे चव डान्स पे थे न भाई नौ हो गया है छे बचे हैं निप्टा ही देते हैं स्वाज दस शओ के बाद देखो अगला ही आ गया बोल रहा था काल बेलिया काल बेलिया फोक डांस राजस्थान में चलता है काल बेलिया साब टाइब का फॉर्म होता है इसमें जो लेडिज होती है वो ब्लैक कलर का ब्लैक कलर का फ्लोइंग स्कर्ट फ्लोइंग स्कर्ट पहन के डांस करती है विच रिजेंबल स्नेक सर्पेंट स्नेक एं सर्पेंट का खेल है काल बेलिया साब टाइब का काल बेलिया ठीक है लेडिज और जो मेल है वो क्या करेंगे वो instruments बजाएंगे male instruments पर focus करते हैं male instruments पर focus करते हैं instruments में दो होता है एक खंजरी एक पुंगी खंजरी और पुंगी ये तो रटलो भाई क्या कर सकते हैं छोटा सा नाम है खंजरी और पुंगी रटलो इतना तो करना ही परेगा और कुछ है, इसमें, स्नेक कैचिंग है, कालबेलिया ट्राइब, ठीक है, राज्थान में है, स्नेक टाइब का डान्स है, बता हिदि दिया हूँ, तो कालबेलिया हो गया, चलो अगला आपकरते हैं, मुड़ी ये टू, मुड़ी ये टू केरला में है, मुड़ी ये टू, मुड़ी ये टू केरला में, ये पंदरा है, तोटल है, इस पंदरा को याद रखना परेगा भाईयों, कोई चारा नहीं है, ये ट्रेडिशनल थियेटर है, ट्रेडिशनल थियेटर, ट्रेडिशनल थिय ड्रामा डांस और ड्रामा दोनों होता है किरला का है लिखाओं कि ने किरला का है ठीक है तीन-चार लाइन ही याद रखना है इसमें गौड़ेस काली काली माता और उनका कंफ्लिक्ट हुआ था दारीका नाम के एक असुड से उसी के थीम पर बेस्ट है जो आपके डेमन है दारीका और गौड़ेस है काली ठीक है और ट्रेडिशनल थीयटर फॉर में डांस ड्रामा होता है कुछ है नहीं मुद्डिय पट्टू इतना हो गया और इसमें हेवी मेकप किया जाता है हेवी मेकप एक बार फोटो जरूर देख लेना ठीक है हेवी मेकप फोटो देखने से मजा आता है लोगों की याद रहता है ठीक है और विलेजेज में होता है किरला के और कुछ बचता है कुछ नहीं बचता है आगे बढ़ जाएं बढ़ने दो भाई कुछ नहीं बचा है इसमें इतना ही तील लाइन याद कर अब आते हैं बार रम्मान यह इंपोर्टेंट है रम्मान उत्तराखंड में है उत्तराखंड के चमॉली डिस्ट्रिक चमॉली डिस्ट्रिक के एक गाउं में यह होता है उस गाउं का नाम है सलूर दूंगरा विलेज अब फिर से बोलोगे भाई कोई मदद नहीं कर सकता हूं गाउं का नाम यही है सलूर दूंगरा विलेज यहाँ पर चमॉली जिला है चमॉली पर हो वैली ओफ लार से यहाँ एकदम उपर हाँ तो वहाँ चमॉली में रम्मान उत्राखंड का है यह भी बहुत है यहाँ एक व विलेज डी टी उनका नाम है भू मी आल भू मी आल यह देवता है गाउं के इन्हीं के पूजा पाठ में यह रम्मान चलता है ठीक है और इसमें सिंगिंग ओफ लोकल लेजेंड्स लोकल कहानिया जो वहाँ की ट्रेडिशन होगी कहानिया वो देवता के गलोरी में गाया जाता है इससे ज़्यादा इन्फोग ज़रुरत नहीं है रम्मान बचा हुआ है तो सायद रम्मान UPSC जल्दी पूछने वाली है तो ध्यान रखन इससे ठीक है आप जलते हैं नमबर 13 यह तो एजी है जैतिक चैंटिंग का ट्रेडिशन और यह झांटिग अ चैntिंग न ओर ट्रडेडिशन है। कर आहिं अ और व कर दो गादिशने डर्वल करा है ठीक है इसमें several पार्ट किये जाते हैं several पार्थास ठीक है involved और कुछ जानना नहीं है वेदिक चैंटिंग में और क्या बता हूं वेदिक लिटरेचर पुरा परहाई चुका हूं उसी से जो आपके हाइम्स है ठीक है उसी की चैंटिंग की जाती है चोदहवा जो है वो है राम लीला राम लीला पूरे नौर्थ इंडियाम होता है राम लीला अक बारे हम क्या ही बता हूं सब पता है राम लीला यानि जो रामायन की स्टूरी है उसको ड्रामा के फॉर्म में प्ले के फॉर्म में दिखाया जाता है रामलीला का ट्रेडिशन ये भी कल्चरली बहुत इंपॉर्टेंट एक एस्पेक्ट है और इसको युनेश को रिकॉगनाईज करती है और लास्ट कुट्टी यट्टम ठीक है ये एक इंपॉर्टेंट चीज है ये संस्कृत थियटर है आज भी संस्कृत थियटर संस्कृत में अभी भी एक थियटर इंडियाम चल रहा है वो ये है ठीक है और इसमें केरला का लोकल ट्रेडिशन भी मिक्स रहे गाई only surviving in this world कुट्टी ये तब केडला में ठीक है कुट्टाम पलंज कुट्टाम पलंज कुट्टाम पलंज एक और वर्ड याद रख लो काफी वर्ड याद एक एक बोल के बहुत सारा वर्ड याद करने के लिए बोल दियां आटन कल्चर में लेकिन आटन कल्चर में थोरा तो ही रहते हैं यह यह थिएटर्स का वहां का नाम है कुट्टाम पलम ठीक है उसी में कुट्टी एट्टम होता है संस्कृत थिएटर है किरला का ठीक है और इसमें बहुत डीटेल्ड बहुत ही डीटेल्ड स्टोरी टेलिंग उस ड्रामा में होता है बहुत डीटेल्ड स्टोरी में होता है कि ये कई बार बहुत दिनों तक चल जाता है ठीक है ये आपका UNESCO का Intangible Cultural Heritage भी खतम होता है इसके बाद जो मैं आपको बताना चाहूंगा वो बस ये है All the best आपके एक्जाम के लिए Art and Culture यहाँ पे close होता है इसके बाद incident की एक वीडियो आएगी और फिर Medival की वीडियो आएगी इसमें केवाल हमने culture के aspect से चीजें cover की सेम सेम timeline को अब हम incident में एक वर cover करेंगे और मेडाइवल में cover करेंगे इस तीनों को जोरके incident, medieval, Art and Culture, फिर से सुरूम बता है था अभी फिर बता रहा हूँ तेरा 14 questions आएंगे यानि 26 से 28 marks 200 में आएंगे और मैंनी बोल रहा हूँ तेरा 14 होगा बट अगर पूरा स्टेटिक है पहले तो इसमें करेंट का खेल है नहीं और अगर धन से करके जाते हो तो साथ आठ सवाल आप कर सकते हो डूएबल आते हैं तीन चार तो एकदम डिफिकल्ट आते हैं तुसको भूल जाओ उसके पीछे भागो ही बत अब बचता है दस सवाल का पूल उसम अगर आप साथ आठ निकाल के लिए आते हो तो पंद्रा सोला नंबर निकल जाएगा पंद्रा सोला नंबर आज के टाइम में जब पच्छत्तर असी नबबे इसके बीच ही कट आफ जाएगा पिछले साल साथ पच्छत्तर गया होगा भी आया नहीं I don't know बट अगर असी से नबबे भी मानूम है ठीक है तो भी आठ सवाल सोला नंबर पंद्रा नंबर सोला पच्छे असी ओल्मोस्ट बीस परसें मार्क्स तीन स्टेटिक चीजें परके आप उठा सकते हो जो आपके एक्जाम के चांसेस बहुत बढ़ा देंगे औल्दो ये अकेला सेक्षन नहीं ह मैं हमीसा बूलता हूँ किसी एक चीज़ पर रिलाई मत करो अगर आपको एक्जाम देना है तो आठ सब्जेक्ट यूपेसी ने बोली है आठो को ड्यू रिस्पिक दो किसी को भी छोरो मत किसी को भी ज्यादा मत करो सब में बैलेंस बना के रखो अपने आप आपका सारा स् ठीक है अगर आप इंसेंट में डाइवल के लिए मेरे पास वापस से वीडियो में नहीं आते हैं तो आपके लिए अल दी बेस्ट अगर आप आते हैं तो तीन वार अल दी बेस्ट मिलेगा आपको अच्छा करिए थैंक यू